यह आपकी कक्छा दस्वी की बिग्यान है और आप सभी लोगों को मालू होगा कि इससे पहले हम लोग इसका आधा बार यानि कि आप कहिए कि 8 चेप्टर हम लोग कवर कर चुकी है ठीक है और वो आपको पिछली क्लास में जाएगी आपको कि जो आपकी प्लेलिस्ट सोची ब जरूरी है उन सब की क्लास में भी आपको वही टली होई है ठीक है और एक बात और याद रखिए आपकी इतनी टेलीगर जो पीडिया फेन की वो टेलीगराम पर डाल दे गई है वहां से आप लोग पढ़ते रहे हैं अगर आपने लास्ट क्लास देखी है इसकी यानि कि एक लेकिन आपके सामने इस तरह की सुविधा नहीं है इसलिए के तब कि जो करिया कलाब है इसमें उसे अपने दिमाग में बैठार लीजिए और निकल जाएगा और उसके नीचे जो पैराग्राप दिया जाता है एक तरह से उपर का निस्कस दिया जाता है उसे बड़े द्या आठ चेप्टर हम लोग डिया और आठ चेप्टर इसके लास मैं लोग कबर कर ली ती कॉन्गों से आठ चेप्टर आपकी कबर की एटी तो इसमें देखा था हूं लोग ने रसाइनिक अपकिरी आएं एवं समीकरण, अमले छारक और लवन, तीसरा था धातु एवं अधातु, चौतरा था कारवन एवं उसके योगे, पाच बाधा था तत्तों का आवर्थ वरी एकरण, छट बाधा जेव पिक्रम, साथ बाधा नियंतर्ण एवं समनबै, आठ बाधा आपका जीब जनन कैसी करते हैं, लेकिन इस से हम लोग आँगे, यानि की नौवे चेप्टर प्रे, यहां से हम लोग देखेंगे इसके लास में, अनुबानसिक का एवं जैब विकास, दसबा होगा पिकास परावर्थन और अबवर्थन, ग्यारा होगा मानो नेत और रंग संसादनों का संपोसित प्रवंदन, याद रखें इसमें कोई आपको जाना दिमात नहीं लगाना है, आप बड़े धहर से सुनिये या पढ़िये, मैं तो कहता हूँ कि आप लोग पढ़ने पर जोल दिया करेगा, इस किलास को आप ना देखें तो भी चलेगा, लेकिन आप आपको NCEIT पढ़ना जरूर है, जैसे भी पढ़ना है, जैसे भी कबर करना है, कर लीजी आप लोग, ठीक है? तो चली हम लोग 9 चेप्टर से 16 चेप्टर तक इसमें देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग 11 कर्चा 11 की NCEIT जो आपके लिए जरूरी है, उन्हें भी हम लोग बुक्स के बारे में, तो इसमें हम लोग कच्छा 10 की अपकी विज्ञान यानि की साइंस देख रहे हैं, इसमें आपने लेका होगा कि 8 चेप्टर हम लोग कटम कर चुके हैं, लास्ट आठवा चेप्टर था आपका, जीत जनन कैसी करते हैं, आज की इस किलास में हम लोग पात करेंगे अनुबान सिक्ता एवं जैट, पिकास के बारे में, एक बात और याद रखिए, मैं धीरे धीरे जैसे ही टाइम मिलता है, वैसे कवर कर रहा हूँ, इसी तरह से हम लोग उने कच्छा छटवी से लेकर अभी तक कि जो भी आपकी लिए ज़रूरी बुक्स हैं, Civil Services State PCS के लिए, तो वो कवर करवा दी गई है, तो जैसे ही टाइम मिलता रहेगा इन्हें भी हम लोग कवर कर लेंगे, लेकिन आप लोगों के पास टाइम है तो आप बहुत जन्दी से कवर कर सकते हैं, और बहुत साधारन सब्दों में लिखी गई हैं, किसी की मदद की आपकी क्लासें ली गई हैं, बो सभी NCEIT पून कवरेज के नाम से जो फिले लिस्ट सूची बनाई गई हैं, उसी में डली हुई हैं, तो चलिए इस चैप्टर को लोग देख लीते हैं, और यही बिग्ज्ञान में आपको देखने को मिलेंगे कि इनी कि कुछ चैप्टरों से आपके कुष्टन अधिकतर आते हैं, और यही बढ़ने कि आपको सलाय भी दे जाती है, आप सोच रहे हैं कि आप अगर सिविल सर्वेंट बन रहे हैं, या कहीं स्टेट PCS में जा रहे हैं तो आप लोगों को कम सही कम, आप सोची मानो बिग्ज्ञान जो ऐसी है, कि आप लोगों वहां रह रहे हैं, तो वहां कोई बीमारी पहले है, या कोई और भी प्रोब्लम हा रही है, तो उसके बारे में आप कुप मालुत होने चाहिए, एक तरह से आपको जनता की सेवा, देखें, नेता जनता की सेवा नहीं करते हैं, उसे आप लोग बात को भी जानते है एक तरह से उनकी सेवा करते हुं। नेता तो कहने के लिए जनता की सेवाथ है। हम ने देखा कि जनन पे करम द्वारा नई जीव, ब्रश्टी उतपन होते हैं। जो जनक के समानת ही में घंषी हैं. हमने यह चार्चा किये हैं कि आलेंगीक जनन में भी कुछ विभिननेताएं कैसे उत्पन होती हैं अधिकतम संख्या में सफल विभिननेताएं लेंगीक पे जनन द्वारा ही पराप्त होती हैं यदि हम गन्य की खेत का अवलोकन करें तो हमें ब्रष्टी गत पौधों में बहुत कम भिननेताएं देखने को बिलती हैं दिखाई पड़ती हैं मानों एवं अधिकतर जन्तु तो लेंगेक जनन द्वारा संपन उत्पन होती हैं इनमें ब्रष्टी गत इस तरव अनेक भिननेताएं परिलक्षित होती हैं जैसे अध्याय में हम उन क्रियाविधियों का अध्यन करेंगे जिनकी कारण भिननेताएं उत्पन एवं वनसागत होती हैं विननताओं के संचैन के लंबे समय तक होने वाले अनुवर्ती पिवाओ का अध्यन अत्यंत प्रोचक है तथा जय विकास में आम इसका अध्यन करेंगे अब आप मैसे कई लोग कहते थे कि वह अंतर होता है विननताएं क्या होती हैं मन उसमें आप देखते होंगे कि दो पैर आपके दादाजी के थे और आपके भी चले आ रहे हैं और आपके आँगे भी पीडीज में चले आएगे दो आखें भी थी एक मुह भी था दो हाथ भी थे लेकिन आप सूचिए कि इस तरह से आपको दिखाई नहीं देगी भिननताएं आपको आपने देखा होगा कि आपका बिलेट ग्रोप अलग है उनका बिलेट ग्रोप अलग है देखते होंगे आप लोग तो इस तरह से भी थे नताएं रहती हैं चली आँगे और भी जाते हैं जनन के दौरान बिविननताओं का संचेन पूर्वर्णती पीडी से बनसाग बिविननताओं एवं कुछ नई बिविननताओं उत्पन होगी चित नौ दसमलव एक में उस इस्तिदी को दसाए गया है जबकि केवल एकल जीब जनन करते हैं जैसे कि आलेंगिक जनन में होता है लेकिन मानाओ में आप देखते हैं कि दौई लेंगिक जनन यानिकी फेमेल और मेलकर दोनों का बरावर योगदान होता है यदि एक जीवाडू विभाजित होता है तो परड़ाम ता दो जीवाडू उत्पन होते हैं जो पोनाहा विभाजित होकर चार दरश्टी जीवाडू उत्पन करेंगे जिन में आपस में बहुत अधिक समानताएं होंगी उनम पेक्चाकिट और अधिक होती हैं, इसके विशाय में हम अनुगान सिक्ता कि नीमों की चर्चा की समय देखेंगे, यहां आपको दिखाई दे रहा होगा, चित नंबर 19.1, उतरुत्तर पीडियों में पिवित्ता की उत्पत्ति, सीज पर दसाई गई पहली पीडि, कि जीव मा दिखाएगे चार बरिष्टी, जी बरिष्टी इस तरपर एक दूसरे से बेन्नोंगे, कुछ बिविन्नताएं बिश्ठ होगी जब की कुछ उन्हें अपने जनक से प्राप्त हुई है, जो स्वें मापस में एक दूसरे से बेन्नों, यहां आपको दिखाई दे रहा हो, दे क्या किसी species में इन सभी विन्हताओं के साथ अपने अस्तित में रहने की संभावना एक समान है, निश्चित रूप से नहीं, प्रक्किती की विवित्ता के आधार पर विभिन जीवों को विभिन प्रिकार के लाब हो सकते हैं, उष्णनता को सहन करने की छंता वाले जीवों, जीवानों को अधिक गर्मी से बचने की संभावना अधिक होती है, उसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं, पर्यावन कारकों दवारा उत्तम परिवर्थ का चैन जेब विकास का पिक्रम कादार बनता है, जिसकी चर्चा हम आँगे, करेंगे, अभी जो आप लोगों ने उप उपर टॉपिक देखा है, एक तरह से इसी से सम्मंदित कुश्चन से आपके, सबसे महत्कून है आपके लिए अनुबान सिक्ता, इसे जानना बहुत ही जरूरी है, जनन पेक्रम का सबसे महत्कून परिडाम संतती के जीवों के समान डिजाइन अभी कलपना का हुआ, अनु अनुद सागत लक्षन, बास्तों में समानता है वहम विभिन्यताओं से हमारा क्या अभी का है, हम जानते हैं कि सिसू में मानव के सभी आदारगू लक्षन होते हैं, फिर भी ये पून रूपिर से अपने जनकों जैसा दिखाई नहीं पड़ता है, मानव समस्ती में यह वि यह उसलीर को घ्येक काम से निकल जाईएगा, अपनी कछा की सभी चात्रों के कान का लbn का अकष्यान कीजिए ऐसे चात्रों की सुची बनाएए, जिनकी करण पाली सुतन्त, जुड़ी हो, जुडए करणपाली वाले चात्रों की पितिसथ की गढ़ना कीजिए, vacuum आ इस ट्रेक्षन की आदार पर करड़ पाली के बंसा गती के संभावेट नियम का सुझाओ दीजिए। आपको देखने को बिलेगा कुछ की अलग देखने को बिलेगा दोनों में भिनताएं कई लोगों में देखने को मिलेगे। इन्हें आप लोगों को देखिए कर्दे नहीं बैठना है। अब आप सभी के कानों की आउलोगन करते बैठ गए तो मालू चला कि एक से दो साल इसी में आप लोगों ने बुजारती है। तो आप लोगों को केवल करिया कला पढ़ना है और निकल जाना है आराम से। ठीक है। एक कान एक है और बी कान सुतंत कान और जुड़े कर्ड़। देखिए यहाँ लोगों को सुतंत देख रहा होगा। नीचे आपको यहाँ बिल्कुल जुड़ा होगा दिखाई देख रहा होगा। कान की निचले भाब को कर्ड़ पाली कहते हैं या कुछ लोगों में सिर के बार सुमें पूर रूप से जुड़ा होता है परन्तु कुछ में नहीं सुतंत एबन जुड़े कर्ड़ पाली मानव समश्टी में पाए जाने बाली दो परीव वर्थ हैं। आप लोग अपने चेक कर सकते हैं और नेचे आप लोग लिख भी सकते हैं यहीं आप समुम मीलकर हम लोग देख भी सकते हैं। संतत्ति यानि कि सिसु में इस्थानांति करते हैं, यानि कि दोनों का बराबर यगदान होता है, लेकिन ये अलग बात है कि आपके समाज में देखा जाता है कि लड़की पैदा होती तो उसके लिए आप महलाओं को जिम्मेदा ठहरा देते हैं, उनके साथ बेदबाव किया ज होते हैं, एकसे मिलकर आपकी महला मतलब लड़की का जनम और एकस भाई पुरुस मतलब लड़के का जनम, तो इसके लिए आप कभी विचार कि अगर ये कौन ये मेदार है, फिर भी हम लोग उल्टा, वही है कि उल्टा कोदवाल, उल्टा चोर कोदवाल को डाटे, वही हा बॉक्स में देखिए इस पेकार की वंसागती के कुछ मुख नियम पिस्तुत किये गए हैं, उनों प्रयोगें के बारे में जानना अतिन्त रोचक होगा और जो उसके लगभग एक सतापदी से भी पहले किये थे, देखिए, पहले हम लोग इनके बारे में जान लेते हैं, फिर आंगे बढ़ते हैं, ग्रेगर जोन मेंडल, इनका जीवन रहा है 1822-1884 तर, मेंडल की प्यारम विक शिच्चा ग्रिजागर में हुई थी, तथा वो बिग्यान एवं गडित के अध्यन के लिए बेना बिस्विद्ध्या ले गए, अध्यापन ही तू साइटिपिकेट की परिक्षा में आस्पल होना, उनकी बिग्यानिक होज की प्रिवित्धी को दवा नहीं सका, वो अपनी मोनिष्टी में बापस गए और मतर पर प्योग करना प्यारम किया है उनके पहले भी बहुत से बिग्यानिकों ने मतर एवं अन्य जीवों के वंसागर गुड़ों का अध्यन किया था, परन्तु मेंडल ने अपनी विग्यान इवं गर्तिय ग्यान को समर्शित किया वह पहले विग्यानिक थे, जिन्हों ने पितेक पीडी के एक एक पौधे द्वारा पिदर्शित लक्षणों का रेकॉर्ड रखा तसंगर ना की, इससे उन्हें बंसागर न लंबे बौने पौधे, सफेद बैगनी फूल, इत्यादी, उसमें विभिन लक्षणवाले मतर के पौधों को लिया, जैसे कि लंबे पौधे हो गए, या बौने पौधे हो गए, इससे पर आप संतत्ती पीडी में लंबे एवं बौने पौधों की बितीसत की गर्णा की, आप देखेंगे पिथम संतत्ती पीडी, अत्वा एबन, में कोई पौधा बीच की उंचाई का नहीं, बीच की उंचाई का नहीं था, सभी पौधे लंबे थे, इसका अरत था कि दो लक्षणों से मिलकर केवल एक पित्रक जनी की ये लक्षणी दिखाई देता है, उन दोन पिकार के पैत्तक पौधों, पौधों इवन एबन, पीडी के पौधों को सो परागन द्वारा उगाया, ये आपको देखने को मिल रहा होगा, एबन, एब, एब इंटू एब, बन, लंबा पौधा और बोना पौधा, लंबे, सभी लंबे संगर्थ पौधे, इससे यानि क मिलकर आप देखेंगे कि इस तरह के आपको देखने को मिलेगे, यहां लंबा इंटू लंबा पौधा, यहां आपको देखने को मिलेगा एग लंबा हो गया, लंबा पौधा, लंबा पौधा, बोना पौधा, तो यानि कि सीधा से कमल उतने का मतलब ही कि दो बीज हैं, माल उससे अगर मतलब उन्हें से छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी आपको देखने को मिल सकता है F1 PD के पौधों को सौपरागंड द्वारा होगाए गया पैत्रक पीणी की पौधों से प्राप्त सभी संतत्ति भी लंबी पौधे की थी परन्तु F1 PD के लंबे पौधे की दूसरी PD अर्थात F1 PD के सभी पौधों पौधे लंबे नहीं थे वरन उम्हें से एक चोथा ही संतत्ति भौने थे यह एंगित करता है कि F1 PD द्वारा लंबाई एवां भौने पन दोनों में से इसको लक्षणों की बंसानुगती होई है उनके जनक पर निर्भट करता है इस पर इक अलपना के आधर पर उनसा नूंगती कत्यार किया गया और एक पैटर्ण चित 9.3 में दर्स आये गया है यहां आप लोगों ने देख लिए ऐसे ठीक है किरिया के लाब 9.9.3 में हम कौन सा प्रेयोग करते हैं जिससे यह सुने चित होता है कि F2 PD में बास्ताव में TT और T small t तथा small tt का से यूजन 1 अनपाते 2 अनपाते 1 अनपात में प्राप्त होता है इस ब्याक्या में TT एक capital TT और T small t दोनों ही लंबे पौधे हैं जबकि केवल आप देखने को मिलेगा कि small tt बौने पौधे हैं दूसरे सब्दों में हम कहें तो T की एक पिट्ती ही पौधे को लंबा बनाने के लिए परयाब्त है जबकि बौने पन के लिए small t दोनों पिटियां T की होनी चाहिए टी जैसे लक्षण प्रभावी लक्षण कहलाते हैं जबकि जो small t लक्षण small t की तरह बिवार करते हैं आप प्रभावी कहलाते हैं चित नौदों समलों 4 में कौन सा लक्षण प्रभावी है तथा कौन सा आप प्रभावी है आपको यहां आप लोग देखते होंगे कि यहां आप देख रहा होगा आपको, इह ने इंसे मिलकर आप का लमबे लबवधू रहे हैं। यहां आपको देखने को मिलेगा कि, देखे, बोना पौधा तभी मिलेगा आपको जब small t और small t देखने को मिलेगे, आपको लक्षण वाले देखने को मिलेगे, और बाकी, देखे, ती जो capital T है, एक तरह से इसे कह सकते हैं, आप लोग 30 साली है, एक तरह से आप सोचे, small t को हा संक์न कराया जाए, गोल बीज वाले लंबे पौधे का यदी शुरी दार, बीजों बाले बौने पौधे से संक्रन कराया जाए, तो प्राण TH related कैसी होगी? F1 PD के सभी पौधे लंबे एवं गोल बीज बाले होंगे अताहा लंबाई तथा गोल बीज प्रभावी लक्षन कहलाएंगे क्या कहलाएंगे प्रभावी लक्षन कहलाएंगे परन्तु क्या होता है जब F1 संतती की सोनिस्टेशन से F2 PD की संतती परात होती है मेंडल द्वारा किये गए पहले प्रियोग के आधार पर हम कह सकते हैं कि AB2 की संतती की कुछ पौधे गोल बीजवाले लंबे पौधे होंगे तथा कुछ चुरीदार बीजवाले बोने पौधे होंगे परन्तु AB2 की PD की संतती की कुछ पौधे नए सयुजन पिदरसित कि उनमें से कुछ पौधे लंबे परन्तु चुरीदार बीज तथा कुछ पौधे बोने परन्तु गोल बीजवाले होंगे यहां आप देख सकते हैं कि किस तरह AB2 PD में नए लक्षणों का सयुजन देखने को मिला जब बीज के आकार बारन को नियंतित करने वाले कार्गों कि पुनर सयोजन से योगमनाज बना जो AB2 PD में अगनी रहा अता लंबे बॉने लक्षण तथा गोल चुईवाले लक्षण सुतंत रूप से बंसा नूगत होती हैं एक और उधारन चित 9.5 में दर्स आए गया है यहां 9.5 आपका चार है से भी देख लिजे संकरन सोने सिसन और यहां आपको देखाई दे रहा होगा चित 9.5 दो अलगला लक्षण वीजों की आकती इवं रंग की सुतंत बंसा नूगती है यहां आपको देखिए गोल हरे बीज इस तरह आपको चुईदार पीले बीज देखने को मिल रहे हैं यह दोनों संकरन कर रहे हैं गोल पीले पीले बीज आपको मिल रहे हैं यह आपको देखाई दे रहा होगा 315 गोल पीले और 108 गोल हरे और चुईदार पीले और 32 चुईदार हरे बीज यह एक तरह से पैडामेंड का आप लोग जब भी आपने देखने को मिलते भी है काकि कि आप देखेंगी कि कौन-कौन प्रभा काल है एक तरह से कम प्रभावी रहता है कौन अधिक प्रभावी पूरी तरह से रहता है ठीक है यह अलक्षन अपने आपको किस पेकार व्यक्त करते हैं अनुबांसिक्ता कारविधी किस पेकार होती है कोशिका कि DNA में प्रोटीन संसलेशन के लिए एक सूचना स्रोथ होता ह DNA का हुआ है भाग जिसमें प्रोटीन संसलेशन के लिए सूचना होती है उस प्रोटीन को का जीन कहलाते हैं उसे क्या कहते हैं प्रोटीन का जीन कहलाता है प्रोटीन विवेंनल लक्षनों की अभीवक्ती को किस पेकार नियंतित करती है इसकी हम यहां चल्चा करते हैं आई हार्मोन की मात्रा पर निर्वर करता है हम लोगों में भी आप देखते हैं कि हार्मोन होते हैं जो एक तरह से आपके लंबाई के लिए भी जिम्मिदार होते हैं जिससे आप लोग बिद्धी हार्मोन भी करते हैं, पौधे के हार्मोन की मात्रा उस पे क्रम की दक्षता पर निर्वर करेगी, जिसके द्वारा यह उत्पादित होता है, इन्जायम इस पे क्रम के लिए महत्पूर है, यदि यह इन्जायम दक्षता से कार करेगा, तो हार्मो परियाप मात्रा में बनेगा और पौधा कैसा होगा लंबा यद इस प्रोटीन की जीन में कुछ परिवतन आते हैं तो बनने वाले प्रोटीन की दक्षता पर प्रिभाव पड़ेगा वह कम दक्ष होगा अताहा बनने वाले हार्मोन की मात्रा भी कम होगी और इससे आपको बह भर करेगी, ठीक है, यदि मेंडल की प्रयोंग की व्यक्षिया जिसकी हम चर्चा कर रहे थी, ठीक है, तो इसकी चर्चा हम पिछले अध्या में कर चुके हैं, लेंगे पिजिनन की दौरान संतत्ती के डियने में, दोनों जनक का समारूप से योगदान होता है, यानि की माता क का उपितागा, यदि दोनों जनक संतती की लक्षन की निधारन में सहथा करते हैं, तो जोनों जनक एक ही जीन की एक पिट्टी-कित्टी संतत्ती को पिदान करेंगी, इसका आरत है कि मतर के पिदेक पौधी में सभी जीन दो सेट होगी, पिदेक जनक से एक सेट की सेट किस पिकार बनता है या संतत्ति पौधे को जनक पौधे से संपूर dessert प्राप्थ होता है तो चित 9.5 में दर्सायय परियु सफल नहीं हो सकता है क्या नहीं हो सकता applause you सफल नहीं हो सकता है क्या आपने देख का है托्य, है और इसका मुख्य कारेन है कि दो लक्षण आर तथा बाई सैट में एक दूसरे से सब्धार रहेंगे तथा सुतंत रोब में आयरेद नहीं हो सकते हैं इससे इस तथ की आधर पर समझा जा सकता है कि वास्ता में एक जीन सैट केवल एक डिने सिंखला के रूम में ना होकर ड पितेग एक गुर्षूत कहलाता है। अता पितेग कोश्का में पितेग गुर्षूत की दो पितेग इतिया होती हैं, जिन में से एक नर्ग और दूसरी मदा जनक से प्राप्त होती हैं, यानि कि मेल और फीमिल। पितेग जनक कोश्का पित्ता कत्वा मात्रक से गुर्षूत के पितेग जुड़े का केबल एक गुर्षूत थी एक जनक कोश्का में जाता है। जब दो योगमों का सलगन होता है, तो बने हुए योगम नज में गुर्षूत्रों की संख्या पुना समान हो जाती हैं, तथा स प्रेवगों के पड़ीदाम की ब्याक्या हो जाती इसका उपयोग लेंगि कजनन वाले सभी जीवot करते हैं, परंथु- आभिशन मानव निनदहरन, यहां हम लोग लिइन निनदहरन की बात करेंगे और यही यह इस तरह से आपको को समझ में आना चाहिए ठेक है पहले देख लेते हैं चित फिर भी आंगे भी देख लेंगे यह आप देख रहे होंगे नर्व यानि कि कहने मतलब और यहां केवल एक्स देखने को मिलेगा आप लोगों से जो बोल रहा है अगर बच्चा पैदा लड़्गी पैदा होती है तो इसके एक तरह से आप देखते हैं गीसमारी में आज भी वह दारणा मनी हुए तो इसमें आपको साथ देखा ही दे रहा होगा, कि जैसे उनका जितना यह उदान था वो दे रही है, लेकिन अब आपको निर्वल करता है, यानि कि पुरोष, यानि कि मेल पर, कि उसकी तरफ से कितना है, देखे यहां अगर X-X मिलता है, तो आपको मदा है, यानि कि फिमेल देखने को मिलेगी, यानि कि लड़गी, और X यह इसका भाइट पुरोष, यहां आपको सुक्राण में, जो भाई गुर्ष उत रहेगा, अगर A मिलता है X से, तो X-Y होगा, और यहां क्या देखने को मिलेगा, मेल, यानि कि नर्क, यानि कि लड़का देखने को मिलेगा, यह कुछ सामान चल्चा है, आप लोग कक्छा दस्वी है, शुरू में नौ भी दस्वी में आप लोग इन्हें बहुत बहतर तरीके से पढ़ावी होगा, इस बात की चल्चा हम कर चुके हैं कि लेंगिक जनल में भाग लेने वाले, दो एकल जीवों जीब, किसी ना किसी र दारन निसेशन अंडे, यह गुमक की उसमायन ताप पनिर्वा करते हैं, कि संतती नर होगी या मदा, गोंगे या नि गहेंगे, जैसे कुछ प्राणी अपना लिंग बदल सकते हैं, जो इस से बात का संकित हैं कि इसमें लिंग नेधारन अनुवांसिक नहीं है, लेकिन मान होगी, पल तो अभी तक हम मानते रहें कि दोनों जनकों में से एक जैसे जीन सैट संतिती में जाते हैं, यदि या सास्वत नियम है, तो फिल निंगनादारन वनसानुगत कैसे हो सकता है, लेकिन आपको इसमें देखने को मिलेगा दोनों बराबर जिम्मेदार, एक तरह से आप कहिए कि नर्भी और मदावी, एक तरह से आप लोग ये सामान मुझे लगता है जानकारी है, कि आपके पास आप सोचे कि एमान लिजे एक को धारन ले लिजे, कि एक क्या करते हैं, एक डंडे को काट देजे, या आप कुछ भी लिजे, एक आप मैप्स है आपके पास, 27 आप सोची अभी करेंट में आपके 28 राज्चे, कितने 28 राज्चे और 8 के अंदसा सित्रेस हैं, यह बात कर रहा हूं मैं, अक्टूबर 2020 में, आंगे बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं, इस समय इतना इगी है, आप सोची कि आप 28 लोग है, आप सबको 28 एक तरह से आ जोड़ना हुगा, समझ रहे हैं तो इस तरह से कह सकते हैं कि दौनों के आप जिम्मेदार हैं, लिकिन यहाँ थोड़ा अंतर यह ऐ है कि पुरुस के लिए, यानि कि लड़के पैदा पैदा के लिए, लड़का अगर पैदा होता है, तो पुरुसों को जिम्मेदार ठ browser ना क्योंकि इसमें उनका कोई देख तरह से योगदान नहीं है क्योंकि आजकल आप समाज में देखते हैं कि कई इस तरह की परमपरागत नियम बने हुए है परमपरा बनी हुए है जो ही हो ठीक है इसकी व्याख्या इस तत्त में नहें थे कि मानों कि सभी गुरसुत पूर योगम नहीं होते हैं मानों में अधिकतर गुरसुत माता और पिता की गुरसुत्रों के पिती रूप होते हैं इसकी संख्या 22 जोड़े हैं परंतु ये एक योगम जिसे लेंगे गुरसुत कहते हैं यानि कि कहने के मतलब तो आप देखते हैं तेइस जोड़े होते हैं लेक इस तरह से आप कहिए कि इससे आप लोग बता भी सकते हैं कि क्या क्या हो सकता है ठीक है यहाँ ठीक जैसा कि चित्त 9.6 में दर्साय गया है कि साफाल आधे बच्चे लड़के एबंद आधे लड़की हो सकते हैं सभी बच्चे चाहिए लड़का हों अत्बा लड़की अपनी माता से एक्स गुर्षूत पराप्त करते हैं अता बच्चों से बाई गुर्षूत बंसानुगत होता है वह लड़का होता है तो जो हम लोगों ने उपर टॉपिक दिखा है उसी से संबंदिते कुष्चेंस दिए इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं ठीक है अब बात करते हैं हम लोग विकास यह वह विकास नहीं है जो आप देखते किती में तुटियों एवं लेंगिक जनन दोनों से उपन होती है आए हम एस परवर्ति के कुछ पैडामों का अध्यन करें एक द्रिष्टांत सोचिए कि बारे लाल भेंगों का एक समूज है बिहरी पत्ति वाले जाडियों में रहते हैं उनकी समश्टी लेंगिक पिजनन द्वारा विद्धी कलती है तथा विभेंदने ताएं उत्पन हो सकती है हम इसकी भी पर कल्पना करें कि कोई यानि कि कोई भेंग को खाते हैं यानि कि कहने का मतलब जिससे क्या कहते हैं कोई या फिर आप लोग जो भी आपकी बहता उसमें कोई कोई जितने ब्रहंगे खा हैं यहां आप लोग देखिए एक समस्टी में विविणनेताएं वंसानुगत तथा अन यहां आपको देखाई देरा हुगा हाति का प्यर विच रूराँ पिथह मिस्तिती में जनन के दौराने एक रंग की विवनिताया का ओधवाओ हो सकता है जिसमें समस्टी में लाल के बज़ए एक हरा भेंग दिखाई दिता है हरा भेंग अपना रंग अपनी संतान को वंसाल नुगत आहरित कलता है जिसके कारण इसकी सारी संतितियों का रंग हरा हो जाता है, यहां आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, कोई हरी बक्तियों की जड़ियों में हरे भेंग को नहीं देख पाते हैं, अता उन्हें नहीं खा पाते हैं, क्या होगा, हरे भेंग की संतिती का सिकार नहीं होता है, में गविए विखी होते हैं कि, तोता और बाकी आप देखते हैं कि, को वा लए ता है हम रहती हैता है। कि अब्ला भी रहता है। कि हम तोता क्या इतक है प्लेकि पासुप जाता है, तो स्का रंग भी हरा होता है तो कोई सकार भी नहीं कर पाता है तो इसी तरह यहां भी दखाए है कोई नीली लाल भेंगों को हरी पत्तियों में पहिचान कर उन्हें खा सकते हैं प्यारम में क्या होता है समश्टी का आकार जैसे बढ़ता है उसमें बहुत कम नीली भरंग है परन्तु अधिकतर भरंग लाल थे परन्तु इस तितिती में एक हाती वहां आता है तथा उन जाड को रोन देता है जिससे यह बहुत से बहुत से बहुत मारे जाते हैं सहयोक से कुछ नीले बहुत जाते हैं इसकी समश्टी दीरे दीरे बढ़ती है परन्तु इसमें अधिकतर भरंग नीले है जहाती देखिए मसलिये अगर इस तरह का आप सूची पैर रखता है तो वह किसी पीणियों में आविट्ती में परिवतन आये क्योंकि जीन के लक्षणों का नेंतर करते हैं अता हम कह सकते हैं कि किसी समश्टी में कुछ चीन की आकिट्टी पीणियों में बदल जाती है या जैब विकास की परीकल्पना का सार भी है परन्तु दोनों परिस्तितियों में जिससे समश्टी में और अच्छी तुरह से रह सकते हैं दोस्ते ही इस्तितिति में हम कहें तो रंग परिवतन से स्टित के लिए कोई लाघ नहीं मिला है बास्तों में यह मात सयोगी था कि दुरगटना के कारण एक रंग के भरंग समश्टी बच गई जिसी कि समश्टी का स्वरूप बदल गया यदि भरंग की समश्टी का आकार बड़ा होता है तो हाती का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता अता छोटी समश्टी में दुरगटना किसी जीन की आविट्टी को प्रभावित कर सकती है जबकि उनका उत्तर जीवता है तो कोई लाख ना हो यह अनुवांसिक अबबात का सिद्धात है जो बिना किसी अनुपूलन के भी भिमिन्निताएं उत्पन करता है एक बात और रिया में नाया हो कोई टाफ आपको सब्द नहीं हो सालारन सब्दों में लिखी गए इसलिए तो गहता हूं कि आप लोग जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी एक से दो बार आप लोग NCEIT को अपने आप से पढ़ लें उसके बाद कहीं प्रोब्लम होती है तो अहां आम लोग ब मैं सभी टेलीग्राम पढ़ डालने एक प्रोब्लम यह बनी होई थी जरूर के कौन सी पढ़ने है कौन सी नहीं पढ़ने है इनके बारे पर विस्ताह से बात की थी हम लोग है और आप की इसलिए सभी वही वही ले गई है जो आपके लिए जरूरी है केवाल ठीक है आप त दुर्वेशे की स्तिति में भ्रंगों की कुछ पीडियों के उपरान जब पौधी की रोक समाप्थ हो जाते हैं तो भोजन की प्रयाप मातला उपलब्द होती है तब भ्रंगों के भार में क्या परीवत तना आएगा इस पर विचार कीजिए आप देखेंगे नॉर्मल सी बा के कारण भ्रंगों के सरीर के भाग में कमी आती है तो इससे जनन कोछ काओं के डियेने के संगठन पर कोई प्रवाव नहीं पड़ेता है अता बूब भूचन के कारण यदि समस्टी में कुछ भरंग कम भार के हो तो भी इसे विकास की संग्या नहीं दी जा सकती है इसका वो ऊत्कों में होने वाली परिवतन लेंगे कोछ काओं के डियेने में नहीं जा सकते हैं किसी व्यक्ति के जीवन काल में अरजित अनुभव क्योंकि जनन कोछ काओं के डियेने में कोई अंतर नहीं लाथा इसलिए इसे भी जैबिकास नहीं कर सकते हैं क्या नहीं कह सकते है आईए एजानले के लिए एक अर्जित अनुबाव लग्जन जैब विक्रम द्वारा अंगली पीडी को बंसा अनुगत नहीं होते एक प्रेव द्वारा समझते हैं कि यदि हम पूँछ वाले चूहे का संबर्धात करें तो उसकी अंगली पीडी की संतिती के भी पूँछ वही जैसा मैंनृमान लगा रहे थने अब यदी इन चूहों की पूँच को कई पीडी तर कारते रहें तो क्या है नोन्य चूहों से बिना कूँच विहन्वाली संतिती परापत होगी इसका उत्तर है नहीं एक ग्यान गोंगों ने इसा इसा चुबा हो गया और तो आप सोची कि पूच काटने के बाद भी आपको देखने को लेगा उसका जो भी आने वाली पीड़ी होगी वो पूचवाली ही होगी जो सोभाविक भी है कि पूच काटने से जनन कुछ का कि जीन पर कोई प्रवाह नहीं पड़ता है सीधा कहने का मतलब यह है कि आप सोचे कि पूच का योगदान नहीं है जनन करने में ठीक है अगर जनन करने में पूंच का यह भी यह उगदान होता तो यह आपको बदलता हुआ दिखा रहा है दिखाई देता हुए चार्ल्स रोबर्ण डार्विन अठारे सो नौ से अठारे सो ब्यासी तक इनका जीवन रहता है इनका नाम भी काफी आप संते रहते हैं चार्ल्स डार्विन जब 22 बर्स के थी तो उनकी इस यात्रा ने जय बीवित्ता के विसय में उस समय ब्याक्त द्रिष्टी कोण को सधा के लिए बदल दिया यह भी अतेंत रोचक है कि इंग्लेंड बाबा सानी के बाद वह पुना किसी और यात्रा पर नहीं है उन्हें मेंडल के प्रेयोंगों का लाब मिलता है परन्तु ये दोनों वेक्ति विग्यारिक नातो एक दूसरे को और ना ही उनके कारेओं के विसाय में जानते थे हम डार्वेन की किबल उनके जैपिकास बाद के कारण ही जानते हैं परन्तु वह एक प्रक्तिती साच्ति भी थे तथा उनका एक सोध भूमी की और वरता बनाने में केंचुवे की भूम का किविसाय में भी था केंचुवे को आप देखते होंगे कि किसान का वित्ति भी कहा जाता है किसानों के लिए एक तरह से भूमने के लिए लाबदायक होता है यही कारण है कि अनुवान सिकता कि एबं वंसादू का ती जिनकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं का ज्यान जैप विकास बाद को समझेने के लिए आवस्त के यही कारण है कि 19 भी सिताबदी में प्राक्तिक प्रेयों के महत को जाना होता है मैंडल भी डार्विन के सिध्धान से अविन अन्विक थे अब बात करते हैं पिद्वी पर जीवन की उत्पत्ति एवी काफी आफ लोगों में दिल्चस्पी रहती है कि जीवन पर पिद्वी पर जीवन कैसे आया कि डार्विन के सिध्धान कि सिध्धान्त हमें बता दें कि पितिवी पर सरल जीवों से जटल सवरूप बाली जीवों का विकास किस पेकार हुआ है, मैंडल के प्रयोंगों से हमें एक पीडी से दूसरी पीडी के लक्षणों की वनसानुगति की कारविधी का पता भी चलता है, परन्तु दोनों भी ये जटल जीवों में परीवतन उतरा, लेकिन आखे जीवन कहां से आए, इससे बताने में दोनों लोग आसमलत रहे, एक बैटिस बिग्यानिक JBS, हाल्डेन, जो बाद में भारत के नांग्रेक हो गए थे, ने उन्नेस वन्तीस में सुझा दिया कि जीवों की सरप इत्नम के समय बने थे, उसकी कल्पना की, उसने कल्पना की, कि पितवी पर उस समय का बातावण, पितवी के वर्कमान बातावण से सरवता भेन था, इस प्रात्मिक बातावण में संभवता कुछ जटल कारवनिक अड़ूं का संसलिशन हुआ, जो जीवन के लिए आवस्त थे, तथा हेराल, सी उरेद्वारा, उन्ने सो तिरेपन में किये गए प्रयोगों के आदार पर की जा सकती है, उन्होंने किंतिम रोप से ऐसे वातावण का निर्मार किया, जो संभव होता प्रात्मिक प्राचिर वातावण के समान था, इसमें अमोनिया मेतिन और हाइड्रोजन सल्फाइड के अदू थे, परन्तु ऑक्सिजन के नहीं थे, पात में जल्बी था, इसे सो डेरी सल्सियस से कुछ कम ताप पर रखा गया, गैसों के विस्तरन में चिन गारियों उत्पन की गई, जैसे आकास में बिली एक सब्ताय के बाद 15-30 कार्वन मेथिन से सरल कार्वन इन कुश्चन को भी आप लोग देख सकते हैं, अब बात करते हैं जाती उद्भाव, यह जाती उद्भाव आप सोचें कि आप इस जाती के उस जाती के, यह उसकी बात कते ही नहीं की जा रही है, ठीक है? यह तो आपकी निताओं के लिए उप्यव करने के लिए वो जाती बनाई गई है, कि बोट बेंग के लिए वो आपको जाती पाती सिखाते रहें, करते रहें. अभी हमने जो कुछ भी समझा, वो असूक्च में विकास था, इसका आते हैं कि यह परितन बहुत छोटे हैं, यह भी मात्पूर हैं, फिर भी यह विसेष्ट इस्पिसीज की समर् लक्षणों, स्वरोग में परिवतन लाते हैं, फरन्तु इस से यह नहीं समझा जा सकता है, कि नई इस्पिसीज यानि कि जाती का उत्वा कुस्पेका होता है, यह तभी कहा जा सकता है, कि जबकि वरहंगे का यह समगोग, जिसकी हम चल्चा कर रहे थे उपर, दो बिवेन स समझ्टियों में बट जाएं, तो आपस में जन्न करने में आसमर्ट हों, जब हम इस्तिती उत्वन्न हो जाती है, तब हम उन्हें सुतंत स्पिसीज कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, सुतंत स्पिसीज, यानि कि सुतंत जाती कह सकते हैं, तो क्या हम उन कार्णों का विस्तारन क के लिए निर्वार करते हैं एक परवस इंखला के विहत शित्र में फैल जाएं पैडाम स्वरों समस्टी का अकार भी विसाल हो जाता है परंतु विरिष्टी विंग अपने भूजन के लिए जीवन भर अपने आसपास की कुछ जाड़ियों पर यह निर्वार करते हैं वे बह कुछ सहसी व्रंग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं अथवा कोवा एक ध्रंग को एक स्थान से उठाकर विनाहानी पहुंचाए दूसरे स्थान पर छोड़ देता है यानि कि एतना भी एक तरह से जो मतलबी कोवा नहीं होगा वही एक आल सकता है या पर ऐसा हो सकता है कि आप सोचे कि कोवा ने मुई में दवाया और दूसरी जगह गया और धूपिय से छूट जाए तो भी हो सकता है दोनों ही स्थित्यों में आप प्रवास्ती ब्रंग इस्थानिय समस्टी के साथ ही जनन करिया फ़यदाम सो रूप आप प्रवास्ती ब्रंग के जीन न दी आ जाए तो दोनों समस्टीयों रधिक पित्थक हो जाएगा दोनों की मद जीन प्रवा का इस्तर और भी कम हो जाएगा उत्रुदतर फीडियों में अनुवांसिक विचलंग पितेक उप समस्टी में बिभिन परियुतनों का संग्रण हो जाएगा भागली गिरूप से बिलग इस समस्टियों में प्राक्तिक चैन का तरीका भी बेंद होगा अताओधारन के लिए एक उप समस्टी की सीमा में उकाव चील द्वारा कुए समात हो जाते हैं पर अंतु दूसरी उप समस्टी में यह गढ़ना यह गढ़ना नहीं होती है जहां पर कोवा की संख्या ब जुपराक्तिक वरण चैन की सहिवत प्रभाव के कारण प्रितिक समस्टी एक दूसरे से अधिक भिन होती जाती है यह भी समबवाए की अंतिता इस समस्टीयों के सदस आपस में एक दूसरे से मिलने की बात की अंतर जरन में आस्नमर्थ हों अनेक परीके हैं जिनके द्वा में आसनमर्थ हो सकती हैं अत्वा संभव ये भी है कि ऐसे जी विभनिताएं उत्पन हो जाए जिसमें हरे रंग की मदा भेंग लाल मल रंग के नर्व भरंग के साथ जनर की चमता हो दें वैकेबल हरे रंग की नर्व भरंग के साथ ही जनर कर सकते हैं यह हरी रंग के प्राक्ति वरंड के लिए एकत्यन्त द्रड़ परिस्तिती है अब यदि किसी हरी मदा भरंग दूसरे समू के लाल नर्ड से मिलती है तो उसका विवहार ऐसा होगा कि जनन नहों फर्डाम सरूप भरंगों की नई इस पिसीच का उदभाव होता है यह भी आप पाहिजाने वाली विवन इस पिसीच के विच विकायस थ किए संबंदिश थाविद कर सकते को यह एक प्रकार से समय। घड़ी से पीछे जाना है हम ऐसा विवन इस पिसीच के अविलग्ष नों के पदा अनुक्रम का करनेधारण कर सकते हैं इस पिक्रम को संझने के लिए ह कौन से अभी लक्षन जीवों के मद्दा धर्बूत विविन्यताओं का नेड़े करते हैं तथा कौन से अभी लक्षन कम महत्पूरत अंत्रों का नेड़े कर लेते हैं अभी लक्षणों में उसे हमारा क्या विपा है, यानि कि क्या होते हैं, बाहे आक्रती अत्वा बिवार का वितरण अभी लक्षण कहलाता है, क्या बाहे आक्रती अत्वा बिवार का वितरण क्या कहलाता है, अभी लक्षण, दूसरे सब्दों में विसेश्त व सौरूप अत् होते हैं और यह है अभी लक्षन है पौधों में पेकास थे श्रसिलेशन होता है यह भी एक ना होना है, जो बिभेने जीवों में विन्न हो सकता है, जीवानों कुष्का में केंदरक नहीं होता है, जबकि अधिक तर जीवों की दूसरी जीवों की कोष्काओं में केंदरक पाये जाता है, केंदरक तर जीवों केंदरक तो कोष्का वाले जीवों, एक दूसर एक कोषिक अत्व आचिव होने का गोड सारे रेख अभीकल्प में एक आदार गूत अंतर दर्साथ है, जो कोशीकाओं एभवं उत्कों कि विश्यित्टी करन के कारण है, बहु कोशीक जीवों में परकास अंत्रलेशन का होना या ना हो न बगीकर्ण का अंगला इस तरह है उन बहु कोसिक जीवों जिनमें प्रिकास अंतलरेसर नहीं होता है में कूछ जीव ऐसे हैं जिनमें अंता कंकाल होता है तथा कूछ में बाहे कंकाल का अभीलक्षन एक अंपिकार का आधरबुथ अभीकल अंपर है इन थोड़े से पिसनों को हाँ जो हमने यहां वूचे हैं कि द्वारा भी हम देख सकते हैं कि पदानुकरम विक्सित हो रहा है जिसके अधार पर वगीकर्ण के लिए समूब बना सकते हैं दो इस पिसीज के मत जितने अधिक अभी लेक्षर समान होगे उनका समन्द भी उतना ही निकट यानि की फास होगा जितनी अधिक समानता हैं उनमें होगे उनका उदभाव की निकट अतीत में समान पूरवजों से हुआ होगा जैसे आप देखते हैं न बंदर हमारे निकट वरती कहलाते है या पूरवज कहलाते हैं इसी तरए इसे हम उदारन की सायता से समझ सकते हैं इक उदारन एक भाई बहें अती निकट सम्मान दे हैं उन्हें पहली पीडी में उनके पूर्वर समान थे अर्थात भे एक ही माता-पिता की संतान है लड़की के चशेरे में मेरे भाई भी उसे सम्मान देते हैं परन्तु उसके अपने भाई सिक्का में इसका मुख्यकारण है कि उनके पूर्वर समान है अर्थात दादा दादी उनसे दो पीडी पहले के थे के हैं ना की एक पीडी पहले के अब आप इस पात की भाई को भली बात प्रकास से समझ सकते हैं कि इस पिसी जीवों का बर्गी करण उनके विकास के संबंदों का पिती बिमिक है या है कि खहने का मतलब है कि आपके चाचा हैं और आपकी पिताजी हैं तो आप आपका भाई और आप बहन दोनों एक तरह से आप या आपकी बहन एक समान होंगे कुछ लक्षों में ठीक है एक समान पूरी तरह से जैसे नहीं होंगे लेकिन काफियत तक समान होंगे लेकिन आपके चाचा के जो लड़के होंगे बच्चे होंगे वो भी आपके समा काफियत तक समँन होगी लेकिन भिनदताएं उन्मे भी देखने को लेकिन आपके भाई से जानधन भिनदताएं चीट पते कुटकता कहने का मतलब है काता ही नही कि आप सुचें कि वह उनके तीन पेर हो जाए या तीन हात हो जाए ठीक है कि कड़ियों का निर्मार करती हुए हम विकास की परभी किस्तित पहुंच सकते हैं जह मात्य की एक ही इस पिसीद थी यदि है सत्थ है कि तो जीवन की उनपत्ती अवस्ती आज्यविक पदारतों से हुई होगी और यह किस पिकार संभव होगा इसके विसे में अनेक सिद्धा करते हैं यह रोचक होगा यदि हम अपने सिद्धान का फिती-बदन कर सकें एहमेमेरक इंधरक हिचश vaccini मद्श मन उस समझातं ज्यड़ें कि समाननं समझा तेयाा है विकास किये समंद्ध खुझना अगर विकास किये समन्द खुझ लेते हैं जब हम gwikas किये समंधों को जानने का प्रयास करते हैं तो हम समान अप aspirations कि कि पहिचार किस पेकार करते हैं विभे ने जीवों में या विलक्षन समान होंगी क्योंकि वे समान जनक से वनसा नुगत हुए उधारन की तौर पर इस वास्तिविक्ता को भी लेते हैं कि पक्षियों सरी से एवं जल इस्तरचर की भाती ही इस्तंधारियों की चार पाद यान में रूपांतन हुआ है तदापी पात की आधारवू सरजना एक समान है ऐसे समझात अब लिक्षनों से भिणने दिखाई देने वाले भिणने इस वीच सीच के वीच विच विकास की संबंद की पहिचान करने में साहता मिली है आप सोचते हैं कि आपने विकास ही तो हुआ अब नहीं देखा है बंदर चार पयरों पर चलते थे उसके बाद लोगों ने विकास किया और आज अब लोग दो पयर एक तरह से हाथ जो कहलाते हैं इन्हें हम लोग ने मुक्त कर दिया कि और काम करिए जाईए दो काम दो पयर से भी हम लोग काम चल सकता है चल सकते हैं फ कि अंग एक नमने कारण पुर्वर्ज परंपरा नहीं है चमगादर it's also compare it और क्ष कeking पपक्षी और हाल कि पन्क होते हैं मैं परन्तु इब घ्लारी और फिपकली के नहीं तो क्या पक्षी और फिए चमगादर की संबन्द्ध घ्लारी आपप Ag bark tr audi इवी चाहद है इससे पहले जिकाले हमें पक्शी और चमगादर के पंखों को और बारी के से देखना होगा जब हम ऐसा करते हैं तो हमें पता चलता है कि चमगादर के पंख मुक्ता उनकी दिरगिव अंगली के मद्द दुचा के फैलने से बनाए पप्षी परंतु पप्षी के पंक उसकी पूरी अग्वावों की तुचा के फ्लाव से बनता है जो परों से ढखी रहती है अता दोनों पंकों की अभी कल्प उनकी सरजना इव्हों संगटनों में संगटकों में बहुत अंतर है वे एक जैसे दिखाई देते हैं क्या क्योंकि कि वे उड़ने के लिए इसका उपयोग करते हैं परंतु सभी की वे उत्ति पूर्णता समान नहीं है इस कारण उन्हें समरूप अविलक्षन बनाता है ना कि समझात अविलक्षन अब यह विचार करना रोचक होगा कि पक्षी के अगपाद इवन चमकादर के अगपाद को सम अगपाद माना जाए अद्वा समरूप एक तरह से आप मानिए कि आप ने देखा होगा कि आप एक सहर से दूसरे सहर जाते हैं तो कभी कभी आपको पानी सूट नहीं करता है समझ रहे हैं लेकि वो सब जगह पर आपको साल रुखते हैं तो आपको सब कुछ सूट करने वरण उनसपैसीज पर भी की जा सकती है जो अब जीवत नहीं है हम कैसे जाने पाते हैं कि विलॉपतेस कभी अस्क्तित हमें थी यह हम जीवासमद्वारग ही जान पाते हैं जीवास क्या है आके जीव की मित्व Trump के बाद उसके सरीर उसके सरीर का अफगटन हो जाता है तथा हुआ समात्थ हो जाता है परदु कभी-कभी जीव अथवा उसके कुछ भाग ऐसे बातवर्ण में चले जाते हैं जिसके कारण इसका अफगटन पूरी तरह से नहीं हो पाता है उधारन के लिए यदि कोई मेट कीट गरम मिट्टी मे सूख कठोर हो जाए तथा हुआ उसके कीट के सरी की चाप सुरक्षित रह जाए जीव के इस पकार के परिरक्षित आउसिस जीवास कहलाते हैं आप भी सुनते हैं कि वहां खुदा ही गई तो जीवास में ले इस में उसके दिर परानी के थे या इस पीसेज के जाती के थे फिविन पेकार के जीवास में विविन आविर्वाव अधवा परियरक्षित विस्तित अवस्थाओं को देखे डाइनसौन का कपाल जीवासम को दिखाया गया है कुछ बरस पूर नरवदा घाटी में पाया था जीवासम पेड़ कातना ठीक है जीवासम आकसे रुपी आमो इसे राजा सोरस भी कहते हैं हम यह कैसे जान पाते हैं कि जीवासम कितने पुरा है इस बात के आकलन के दो गटक है एक है साफिक्ष यदि किसी स्थान की खुदाई करते हैं और यह गहराई तक खुदने के बाद हमें जीवासम मिलने प्यारब हो जाते हैं तब यसी स्थी में सूचना तरक संगत है कि पितवी की सतय कि निकट वाली जीवासम में गहे रेजिस्तर पर पाए गए जीवासम की अब एक चादिक नए है दूसरी विदी है कि फौसिल डेटिंग जिसमें जिससे क्या होता है कि जीवा स्वाहिस्थानिकों के अन्भाद के आदार पर जीवासम में की निधारण किया जाता है यह जानना रोचके कि या विधी किस पकार कारुकरती है एक आप लोगों के क्रवन डेटिंग सुना हुए ठीकरूइब हूँ है तो यह उसी तरह से एक तरह से यह भी है जीवास में एक के बाद एक पलत कैसे बनाते हैं आईए दस करोड यानि कि आप देखेंगे सौ मिलियन बर्स पहले से प्यारण करते हैं समधितल पर कुछ आकिस कसी रूखी है जीवों की वित्ती हो जाती है तथा भी रेत में दब जाते हैं धीरे दीरे और अधिक रेत एकतित होती है जाती है और तथा अधिक ताओ दवाव के कारण चटान बन जाती है कुछ मिलियन बर्सों के बाद छेत में रहने वाले डाइनासोर मर जाते हैं तथा उनका सरीर भी मिट्टी में दब जाता है तो पहले वाले आकसोर कस्वी रूपिये जीवासमाली चटान की उपर बन दिया फिर इसके कुछ और मिलियन बर्सों बाद इस सेड़ी में चित में गोडे के समान को जीवासमें चटानों में दब जाते हैं इसके काफी समय उपराद मेरता परतन माल लीजिए जल प्रवा के कारण कुछ चटानों फट जाते हैं तता गोडे के समान जीवासमें पिकट होते हैं जैसे जैसे हम गहरी खुदाई करते हैं वैसे वैसे पुराने अत्वा और पुराने जीवासमें प्राफ्त होते रहते हैं और और आप लोग उन्हें देखा होगा है, यह तो आपके आसपास भी देखा दिया होगा, कई बार आप खुदाई करते हैं, तो मानव कंकाल मिलते हैं, और कई जीवों के शरीर के एक तरह से भाग भी मिलते हैं, ठेक है, तो एक तरह से वही है, कि पहले आने अब यह कोई उ प्योग गिता के आधार पर होता है, तो बेटी एने में मात एक परिवर्तन द्वारा किस पेकाल सम्भाव है, निश्चित रूप से ऐसे जटे लंगों का विकास करमिक रूप से अनिक पीणिगों में हुआ हुआ हुआ, परन्तु बीच के परिवर्तन किस पेकाल चैनित हो जो बास्ता में नेतिबिंदू हैं जो पेकास को परिचान सकती हैं, जैसे कि अभी अल्प वर्धितान किसी सीमा तक उपयों हो सकती हैं, या योगता कुलाप के लिए परियापत हो सकता है, बास्तो में पंकिकी तरह आँग भी एक व्यापक अनुकूलन है, यह कीटों में जाती है, उसी पेकार आक्टोपस तथा कसे रूखी में भी अत तथा आँखी सरचना इन सभी जीवों में बहन है, जिसका मुखकारण अलाग अलाग विकासी है, उद्पत्ती है, आथी एक परिवर्तन जो एक गुड के लिए उपयोगी है, कलांतर में किसी अन्यकार के लि लिए पर जो संभवता ठंडे मौसम में उसमा रोधन के लिए बिक्सित हुए थे, कलांतर में उड़ने के लिए भी उपयोगी हो गया, बास्तों में कुछ उड़ने में समर्थ नहीं थे, बाद में संभवता पक्चियों ने परों को उड़ने के लिए बनाया, डाइनोस औ हम यह अर्थ निकाल सकते हैं कि पक्षी बहुत निकटता से सरीशेप से संबंदित थी यह डाइनासों और परिवार का छोटा डाइनासों में ठीक है इसे देख रहे हैं आप लोग डाइनासों की इस अस्तियों के साथ परों की चाप भी परिरक्चित हो गई थी और यहां हम बहुत अगबाहू परिख और परों की चाप देख सकते हैं यहां आप देखेंगे जीवासों की सीसरेप परों पर निकटत चित यहां इसका अल अल उल्ले करना रोचप होगा कि अदिक भिन दिखने वाली सरचना है इक समान परिखल्फ से वीकसित हो सकती हैं यह सतल से कि विवेचन लगाने में सहाय हो सकता है कि विकासी सम्हण कितना पीछे जा सकता है। क्या इस पे करम की उधारन नुपालो दें। जंगली गोवी इसका एक अच्छा उधारन है। 2000 पूर्व में मनुस जंगली गोवी को एक खाद पौधे की रूम में उगाता था। तथा उसकी चैन द्वारा इससे विवेचन सब्जियां विक्सित की। और परन्तु यह प्राक्तिक वरन ना होकर किंतिम चैन है। कुछ किसान इसकी पत्तियों की भीच की दूरी को कम करना चाहते थे। जिससे पत्ता गोवी का विकास हुआ। जिसे हम खाते हैं। कुछ किसान पुस्मों की विद्धी रोकना चाहते थे। अता रोकोली विक्सित हुई, अत्वा बंदी गोवी से फूल गोवी विक्सित हुआ। कछ ने फूले हुए भाग कचैन किया, अता Also, गाउः गोवी विक्सित हुई। कुछ ने केबल चोड़ी पत्तियों को यही पसंद किया, केल, तब केल नामक सब्जी का विकास हुए, याद ही मनों से निस्वय में ऐसा नहीं किया होता, तो क्या हम कभी ऐसे सोच सकते थे, कि उपयोग सभी समान चनक से विक्सित हुए है, यहां आप लोग देख सकते हैं, जंगली गोवी का विकास, एक गाट गोवी हो गया, यह आपको जंगली गोवी, सिकेल, लाल गोवी, गोवी, ब्रोकूली, यह ब्रोकूली है, ठीक है, फूल गोवी आप लोग देखते हैं, यह पत्ता गोवी भी जानते हैं आप लोग, ठीक है, विकास की समद्ध खूजन गटना है, यदि यह सब्त है कि सब्त है तो विभिन स्पीसीज के DNA की सरचना की तुल्ला से हम सीधी इसका निधारन कर सकते हैं, कि इस इन स्पीसीज के उध्वाव के तौरान DNA में क्या-क्या और कितने परिवतन आये हैं, विकास की सम्मद इस्थापित करने में इस विदी का ब्यापक इस तरफ पर प्रेयु हो रहा है, इस पॉइंट को भी देख लिए टॉपिक एक पैराग्राप दिया गया है, आडविक जाती वेट, हम इस बात की चल्चा करते हैं कि कुछ का विभाजन के समय DNA में होने वाले परिवतन से, उस प्रोटीन में भी परिवतन आएग में यह विचा सन्हित है कि दूरस्त संबंधी जीवों के DNA में इस बहुंनेता है, आधिक संख्या में संचित हो भी, इस पिगार के अध्यन विकास की यह संबंधों में कुछ खोचते हैं, तथा यह अतिन्द माजपूर है, कि वेभाजने जीवों के बीच आडविक जाती द्वारा संबंध वर्गी करने से सुमलित होते हैं, जिसके विसाय में हम कच्छा 9 वी में पढ़ चुके हैं, इसलिए गहता हूं आप लोगों को इतने द्यान से पढ़ा करिए हैं कि आप देखेंगे कि एक दूसरे से जोड़े रहते हैं हर टॉपिक आपका, ठीक है, तो इसलिए तो आपको क्रम से पढ़ने के लिए का जाता है, पहले 6 पढ़िये, 7 पढ़िये, 8 पढ़िये, बना आपको डारेक्ट आप 10 में चले जाए, क्या प्रक पढ़ता है, अब बात करते हैं, विकास को प्रग्यती के समान नहीं मानना चाहिए, इस पीसीज के बन सिव व बिलुप्त हो जाए, एक नई स्पीसीज की उपत्ती हुई है, बरंगे के उधारन में देखा था हम दोगों ने, नई स्पीसीज की उपत्ती के लिए आवासक नहीं है कि पहली बिलुप्त हो जाए, यह ऐसा पर्यावन पर निवा करता है, और इसका अलतेय भी नहीं है कि विक्सित हुई नई स्पीसिज अपने पूर्वाज स्पीसिज से उत्तम ही हो। केवल प्राक्टिक वरण एवं अनुवांसिक बिचलन के सयुप्त प्रभाव से ऐसी समश्टी बनी जिसके सदस्त पहली स्पीसिज के समान जनन के साथ जनन में आसमर्थ हैं। एक अथाओधारन के लिए सत्त नहीं है कि मानो का विकास चिम्पेजी से हुआ है। बरन पहले मानो यह दून के पूर्वाज समान थे। बेनाथ चिम्पेजी की तरह थे और नहीं मानो की तरह थे। यह भी आवस्सक नहीं है कि पूरवजों से विलग होने के पिथम, चरण में ही आधुनिक चिंपजी आपमानों की उपत्ती हुई हो, परन्तु इस बात की संभावना अदेख है कि दोनों स्पीसिच का बिकाज अलग अलग धन सी, बिविन साखाओं में अपने तरीके से जय बेकास में प्रग्वित्ती की यदि कोई प्रवित्ती दिखाई पड़ती है, तो वह है समय के साथ सारे रिक अभीकल्ब की जटलता में बिद्धी, लेकिन इसका अरत यह कदभी नहीं है, कि पूर प्राचीन अभीकल्ब आदक छिन, अनिक अती प्राचीन एवं सरल अनिकल्ब, बाला एक समु जीवाडू विसम, पर्यावन जैसे की ओषन, जरने, गहरे समुते की गरम, सरोथ, अत्वा अंटारे की टिका की बरब में भी पाय जाते हैं, दोसरे सब्दों में मारोज जय बिकास की सिखर पर नहीं है, वरन जय बिकास सिंखला में उत्पन एक और इस पिसीज है, अब लग लग खुद देखिए, इसमें इस टॉपिक में आपको दिखा हैं अगर ऐसा दिखा है, आप लोग बताईएगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है, मैं बार-बार एक सब्द को दोरा रहा हूँ, आप खुद से पढ़ते हैं यथा उत्खनन समय निधारन तथा जीवास में अध्यन के साथ DNA अनुकरम का निधारन मानों विकास के अध्यन की मुख सादन, इस धर्ती ग्रह पर मानों के रंग रूप एवं आकृती में अत्यदिक विवित्ताएं द्रेश्टी को चरूती हैं, इस विवित्ताएं इतनी अधिक एवं पिकर हैं कि लंबे समय तक लोग मनुस्त की प्रजातियों की पहचा की बात करते थे, आमतों कर तुचा करन ये इस पिकार की प्रजाती के निधारन के लिए पिवत्त किया जाता है, कुछ को पीला, कुछ को वो काला, सफेद या पिभूरा कह जाता था, लंब कभी मानों ये की स्पीसीज के सदस है, कि बल यही नहीं है कि हम पिछले कितने हजार वर्सों से कहां रह रहे हैं, बलके हम सभी का उद्वाव अफीका से हुआ है, आप समझे कि हम आलार सब का अफीका महादीब देखते हैं ना आप लोग, जब हम लोगोंने मैप्स कवर कि की हुई थी, वो समय पूरा मैप्स का आपका पार्ड कवर के लिए, आपके सभी महादुविपों को, सभी देशों को सब कुछ जान चुके हैं उसमें, मुझे लगता है कि वर्ल एक तरह से विस्त वोगोल का आपका 70-80% कवर भी हो चुका है उसमें, मैप्स के एक तरह सभी में होमो सीपियंस के सरव रिथम प्राचिम सम सदस्तों को वहीं पर खोजा जा सकता है हमारे अनुवासिक चाप को काल गर्थ में, अपीकी मूल में ही खोजा जा सकता है कुछ हजार पर पूरुव हमारे पूर्वजों ने अफीका छोड़ दिया जबकि कुछन वहीं रहे गए जबकि वहां के मूल नवासी पूरुव अफीका में पहल गए, उत प्रवासी दीरे-दीरे समूचे ग्रह संचार में पहल गए अफीका से पश्चमी एसिया, तथा वहां से मद्द एसिया, यूरेसिया, दच्छन एसिया और फूरुव एसिया वहां से उन्होंने इंडोनीसिया की दूइप तथा फिलिपन से उस्टिलिया तक का सफ़र किया वेरिंग लेन ने बिरिच को पार करके अमेरिका पहुंचे, क्योंकि वे मात ते यात्रा के उदभाओं से सफर नहीं कर रहे थे अता उन्होंने एक ही मार्क का चुनाव नहीं किया, वे विभिन ने समूव में कभी आंगे, तथा कभी पीछे गए समूव कई वार परसपर बिलग हो गए, यानि यलग हो गए, कभी-कभी अलग होकर विभिने दिसाओं में आंगे बढ़ गए, जबकि कुछ वापस आकार में परसपर मिल गए, आकर मिल गए, आने-जाने-आने का वह सिलसला चलता रहा, इस ग्रह की अनिस्पिसीज की तरह है ही उनकी उत्पत्ति जय विकास की ये घटना माती थी, तथा बे अपना जीवन सरवुतन तरीकी से जीने का परियास कह रही थी, ये भी आपके questions दिये गए हैं, एक तरह से आप समझी कि आज आज आप देख रहे हैं कि हमारे भारती है, लोग कई देशों में फैल चुके तो आप लोग क्या कहेंगे कि ये भारती लोग हैं, वहां से आये थे, यहां बस गए, यहां और लोग ने एक तरह से कप जगर के इनकी ही सरकारें चल रहे हैं, तो एक तरह से इसी तरह फैला हुगा है, आपने क्या सीथा है, जनन के समय उत्पन विभिन्नताएं बंसागत बंसागत हो सकती हैं, इन विभिन्नताओं के कारण जीव की उत्तर जीवता में विद्धी हो सकती है, लेंगिक जननल वाले जीवों में एक अविलक्षन के जीन के दो पिती रूप होते हैं, इन पिती रूपों के एक समान ना होनी की स्थिती में जो अविलक्षन प्रेप बेक्त होता है उसे प्रभावी लक्षन तदा अन्ड को आप्रभावी लक्षन कहते हैं विविन लक्षन किसी जीव में सुतंतरोप से बंस अन्यवत होते हैं संतत्ती में नए सयोग उत्पन होते हैं विसे विविन स्पीसी जानी की जाती में लिंग नेदारन के कारक भिन होत मा का भी रहता है, लेकिन मा की कोई गल्दी नहीं रहती है, ठीक है? कि समय के किसी बिंदू पर अजयव पदार्थों से नहीं जीवन की उत्पत्ती की है, जैब विकास को समझने के लिए केबल वर्टमार्स मिसेज का अध्यन परयापत नहीं है, वरन जीवास मत देन भी आवस तके हैं, अस्तित लावितु मद्धवर्ती चैड़ों द्वारा ज नकूलित हो गए है, विकास को निमने अवि रूम से ऊच्छतर अवि रूम की प्रचती नहीं कहा जा सकता है, वरन यह कि विकास से अधिक सारेडिक अविकल्ब उत्पन किया है, जबकि सरल्टम शारेडिक अविकल्ब भलीभारती अपना अस्तित बनाय हुए है, मारों कि विकास के अध्यन से हमें पता चलता है कि हमें हम सभी एक ही इस पिछीच के सदस हैं जिनका उधाय अफिका में हुआ और चर्ण में कई चर्णों में आप देखें कि विसके बिवने भागों में फ्हला भी नहीं यह आपके questions दिए गए हैं यह आप लोग देख सकते हैं इसी topic से इसकी पीवी पीडियाप आपकी टेलीग्राम पर डलीवे हैं वहां से आप लोग आरहम से से डाउनलोड करके और रख सकते हैं और पढ़ते रहेगा तो चलिए यह आपका नौवा चेप्टर था दसभी चेप्टर में हम लोग मिलते हैं पिकास परावरतन और अबढ़त यह भी बहुत ही मात्मों टॉपिक है इस पर हम लोग बात करते हैं तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में इसमें हम लोग कच्छा चटवी से लेकर दसभी तक की सभी बुक्स से कंप्लीट कर चुके हैं और कच्छा दसभी की लास्ट बुक है आपकी बिग्यान इसमें आपके नौ चेप्टर हम लोग देख चुके हैं लास्ट नौवा चेप्टर था आपका अनुवान सिक्था एवं जैब विकास के बारे में तो इससे पहले जितनी भी आपकी किलासन ले गई है वो NCEIT पूल कवरेज के नाम से जो आपकी सूची ब ले तो आप जानते हैं कि आपके लिए एक तरह से NCEIT का कितना मात है तो समय रहती हुए इने पढ़ ले मैं तो गहता हूं कि इने के लिए आपको किसी की मदद की जरूरत नहीं है आपकी दिमाग में इतना ही कुश्चेंस रहते हैं कि वो कौन सी NCEIT पढ़िया और कहां कहा मिलेगी तो वो सभी आपको टेलीग्राम पर डाल दीगें वहां से डावलोड करके आप लोग अपने आप से पढ़ती रहें एक से दोबार कम से कम पढ़ दें ठीक है देने लगती है वह एक्या है जो बस्तूओं को दरस्मान बनाता है देनी की समय सूर का प्विकास बस्तूओं को देखने में हमारी साहेता करता है कोई बस्तू उस पर पढ़ने वाले प्रकास को प्रावर्तित करती है या प्रावर्तित प्विकास जब हमारी आखों द्वा प्रिकास से समध अनेक सामान तथा अध्बुत परिगठनाएं जिसे दरपणों में द्वारा पिदीवं में का बरना तारों का टिम्टेवाना इन द्धनों से कि सुंदर रंग किसी माध्यम द्वारा पिकास को मूरना आदी प्रिकास के गुड़ों का अध्यान इनके वस्तुगों झां चमगादर के बारे में आप लोग सुनते हैं कि उसे रात में दिखाई नहीं देता है तो इन सरल रेखाओं में चलता हुगा अफितीत होता है यह अतथ है कि एक छोटा पिकास सरोत किसी अपारदर्सी बस्तू की देख्चन छाया बनाता है पिकास के एक सरल रेखिये पत की वो एंगित करता है जिसे पुरा पिकास करन कहते हैं क्या कहते हैं पिकास करन या पिकास की करन क कह देते हैं आप लोग यदी पिकास की पत्व में रखी अपारदार सी बस तू अतिन छोटी हूं तो पिकास सर लेखा में चलने की वजए इसके किनारों पर मुड़ने की पेवित्ती दरसाता है इस पिरभाव को पिकास का विवर्तन कहते हैं आप समझ रहे हैं इसका कहने का म पगल से उसके फैल के निकल जाएगा ठीक है क्योंकि अंदर से निकल नहीं सकता है क्योंकि आप जाते हैं कि वह एक तरसे अपारदसी है तो इसे भी आप लोग देखते रहते होंगे तब वह एक पिकास की जिसकी वह सरल रखिये बिभार के आदार पर केड़ों का उपयोग करते हैं आसफल होने लगते हैं या पिर पेड में आपने देखा होगा इस घटना को बिवर्तन जैसी परिघटनाओं की व्याख्या करने के लिए पिकास को तरंग के रोग में माना जाता है जिसका अविस्तर तद्यान आप उच्च कक्षाओं में करेंगे पुनहा बीसवी सिताप दी कि आरम में यह इस पष्ट हो गया कि पिकास की दर्व के साथ अन्योन की यहा कि बिवेचन में पिकास का तरंग सिध्धान आपर याब दे तथा पिकास करा कणों के प्रवाह की भाती बिवार करता है पिकास की सही प्रक्किती के बारे में या उल्जन कुछ वरसों तब चलती रही जब तक कि पिकास का आधुनिक क्वांटम सिध्धान उभर कर सामने नहीं आया जिसमें पिकास को ना तो तरंग माना गया और नही कर्ण इस नए सिध्धान्द ने पिकास के कर्ण सम्मंदी गोड़ों तथा तरंग प्रक्यति के भी सावंजस इस्तापित किया है किसमें क्वाइन क्वांटम सिध्धान दें ठीक है इस सध्याय में पिकास की परावर्तन तथा अबबर्तन की परी घटनाओ का पिकास की चाल मुण का उपयोगद करके अध्यान करेंगे यह दो घटनाएं आप लोग काफी सुनते रहते हैं कि परावर्तन की घटनाए या अबबर्तन की घटनाएं प्रक्यति में घटने वाली कुछ प्रक प्रक्यति Ilking me हमारी इसाहत करेंगी इस अध्याइंस अब बात करते हैं पिकास का परावर्तन सबसे पहले उची कोटी की पॉलिस किया हुआ प्रिष्ट जिससे जैसे की दरपन अपने पर पढ़ने वाले अधिकास पिकास को परावर्तित कर देता है सीधा से कहने का मतलब है परावर्तित करने का मतलब लोटा देता है आप पिकास के परावर्तन की नीमों से पहले से ही परचेते हैं आईए इन नीमों को इस्तियाद कर लेते हैं वैसे आप लोगोंने जब कर्च्छ 9B, 10B, 8B, 6B में पढ़ते होंगे तब भी आप लोगोंने दरपन के आपतर मिंदू पर अविलम तफा परवर्तित करन सभी एईकी तल में होते हैं इन नीमों को भी आप लोग याद रकिए हैं परावर्तन की नीम गोलिये पेश्टे साय त सभी बगार की परवर्तक पेश्टों के लिए लाग होते हैं आप समतल दरपन द्वारा फि पिती विम में बनाय जाएगा वो सधियों आवासी होगा और सीधा होगा पिती विम में का साइज बिम बस्तू के साइज के बराबर होता है पिती विम का जो साइज होगा वो क्या होगा बस्तू के साइज के बराबर होगा पिती विम में दर्बन के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दोरी पर दर्बन के सामने विम यानि की बस्तु रखी हो इसके अतरिक पितिविम पार्स परिवर्तित होता है यदी परावर तक प्रिष्टे बक्कित हो तो पितिविम कैसे बनेगे आईए इसे भी देख लिते हैं लेकिन इसमें आपको कुछ गठनाव को या इतनी दूरी पर दर्बन के सामने विम रखा होगा ठीक है इनी पॉइंटों को आपको परगर मना है और निकल जाना है और जो क्रिया कलाब होते हैं इने आप लोग पढ़िये और एक से दो बार पढ़ सकते हैं और निकल सकते हैं इसमें आपको करने की ये प्रियोक शाला लगाने की जरूरत नहीं है ठीक है एक बड़ी चमकदार चम्मच लीजे इसके वक्कित पेस्ट में अपना चहरा देख देखना का पहरतन कीजे क्या आप पितीविम देख पाते हैं या चोटा है या बड़ा चम्मच को दीरे दीरे अपने चहरे से दूर ले जाए और पित चिविम के अभी लक्षण की तुला कीजिए देखे किरिया कलाब के बार जो नीचे टॉपिक दिया होता है एक तर अगर इसे जरूर पढ़ लिया करिएगा उबर आप किरिया कलाब करने बैठेंगे तो बहुत समय आपकी पास बरबाद होगा तो आप अगर टैंथ में चमकदार चमच का वक्कित पेष्ट एक वक्कित दरबन की भाती माना जा सकता है सबसे अधिक उभ्यों में आने वाले सामान वक्कित दरबन का प्रियोग पैरू गोलिय दरबन है इस पिकार की दरबनों के परावर्तक पेष्ट किसी गोले के पेष्ट का एक भाग माना जा सकता है ऐसे दर्पन जिनका परावर्तक फेष्ट गोलिय दर्पन कहलाते हैं अब हम गोलिय दर्पन के बारे में कुछ विस्टाल से अध्यन करेंगे क्या करेंगे अध्यन करेंगे गोलिय दर्पन के बारे में सबसे पहले हम लोग जानते हैं गोलिय दर्पन का परावर्तक फ अंदर की और अर्थात गोले के केंद की और वक्यत है वह आउतल दर्पन कहलाता है क्या कहलाता है आउतल दर्पन कहलाता है एक तर ऐसे आउतल दर्पन की ये परीभासा है ठीक है वह गोली है दर्पन जिसका परावर्थक पेष्ट बाहर की और बग कित होगा उसे आप लोग उत्तल दर्पन कहेंगे तो उत्तल दर्पन की परिभासा भी आपको माली चल गई है आउत्तल दर्पन की इन दर्पनों का आरेकी निरूपन चित 10.1 में किया गया है इन चित्तों में नोट कीजिए हो कि दर्पनों का पेष्ट भाग चायांकित है यानि पहले आप लोग देखते हैं यह देख रहे हैं आप लोग, यह क्या है आउतल दर्पण, यह आपका उतल दर्पण, गोलिय दर्पण का आरेक्चे निरुपण, छायंकित भाग परावर्टिक नहीं है, अब हम समझ सकते हैं कि चमज का अंदर की और वक्कित पेश्ट लगवग आउतल दर्पण जैसा होता गोलिय दर्पण के बारे में और अधिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए, से पहले आईए हम कुछे सब्दों अधबापदों को जाने, तथा उनका अर्थ समझे, इस सब्द गोलिय दर्पण के बारे में चाच्चा करते समय, सामानता प्रियोग में आते हैं, गोलिय और इसे पी अक्षर से इसे दर्शा देते हैं, गोलिय दर्पण का परवर्तक पेष्ट एक गोले का भाग है, इस गोले का केंद गोलिय दर्पण का वक्ता केंद कहलाता है, और यह अक्षर C से निरुपित किया जाता है, वक्ता केंद को किस से निरुपित करते हैं, अक्ष सीजी के पी उत्तल दरपण में यह दरपण की पीछे इस्तित होता है यह तत है आज चेते 10.2 और 2 A और 10.2 B में नोट कर सकते हैं, यहां देखिए आप लोग, यह आउतल दर पढ़ें, देख रहा होगा आपको, A C, A आपको P दरोब दिखाई दे रहा है, अनन्त पर, यहां आपको दिखाई दे रहा है, यहां देखाई दे रहा होगा, देखें, ओतल दर इसी तरह है कि आपके प्रेलेंस में क्विश्चन बन जाते हैं और इसलिए आप लोगों को याद रखना चाहिए और पुरा NCEIT को पढ़ने का उद्देश में यही है इन्ही सब्दों को आप लोगों पढ़ना चाहिए और जैसे आपने देखा होगा कि अब तो दर्पन का व पहा गया है उसकी तिज्ञा दर्पन का वक्ता तिज्ञा कहलाती है इससे एक्षा आर्थी निरूपित किया जाता है द्यान दीजिए कि पीसी दूरी वक्ता तिज्ञा के बराबर है गोली दर्पन के धरोप तता वक्ता तिज्ञा से गुजरने वाली एक सीधी रेखा की क कीजिए इस रेखा को दर्पन का मुख अक्च कहते हैं क्या कहते हैं मुख अक्च याद कीजिए कि मुख अक्च दर्पन दुरुप में पर अविलम है आईए दर्पन से सम्मंदित एक मात पूर्ट सब्द को एक क्रिया कलाब द्वारा समझते हैं क्रिया कलाब 10.2 चेतावनी पेश्ट को सूर की और केंदित की सूर की और कीजिए दरपन द्वारा परावर्थिक विकास को दरपन के पास रखी एक कागज की सीट पर डालिए कागज की सीट को धीरे धीरे आंगे पीछे कीजिए जब तक कि आपको कागज की सीट पर विकास का एक चमकदार तीक छेंबि के लिए उसी स्तिती में पकड़के रखिए आप आप क्या देखते हैं ऐसा क्यों होता है सरपेथम कागज सोलगना प्यारम होता है और दुना उटना लगता है आपने देखा होगा यह बच्पन में आप लोग देखते हैं आप जो बॉक्स लेते थे उसमें आप निकलता था एक लेज उसे भी आप लोग आग लगाने में इस तरह की प्रयोग करते रहते थे अताहा यह आग भी पकड़ सकता है यह क्यों जलता है सूर से आने वाली विकास की दरपन के द्वारा एक तीप चमकदार बिंदू के रूम में अभी केंदित होता है बास्तों में कागज की सीट पर बिकास का यह बिंदू सूर का पिती में सीधा था कहने का मतलब की पूरा एक तरह से सूर को वह बिंदू में बदल दीता है उसका आपमान के कारण आप देखते हैंगी आग सुलजने लगती है या आग जलने भी लगती है यह बिंदू आउतर दरपन का फोकस है सूर के पिकास के सांथ के अंदरन से उत्पन उसमा के कारण का आगज जलता है दरपन की स्तिती से इस पितीवे में की दूरी दरपन की फोकस दूरी का सन्निकट माझ यह आपसे बन जाएगा को इस चेंस बन सकता है या इंटर्विव में भी पूच ले आपसे कि जब आप चोटे थे एक बॉक्स से लेते थे आप लोग उसमें एक दरपन निकलता था उसमें किस कारण से आग लगती थी या कौन सा दरपन होता था तो आप याद रख सकते हैं ठीक है आईए इस पेक्षण को एक किरन आरेक से समझने का पेतन करते हैं चेत्य दस दतमलब दो एक को ध्यान पूरग देखिए इससे इसकी बात करों ठीक है यह आउतल दरपन है आउतल दरपन पर मुख अच्छी के समानतर कुछ केड़ने आपतित हो रही है एक केड़ने परावर्तित केड़ों का पेक्षण कीजिए बेस अभी दरपन की मुख अच्छी के एक बिंदू पर मिल रही है और यह बिंदू आउतल दरपन की मुख फोकस कहलाता है क्या कहलाता है मुख फोकस कहलाता है इस पिकार चेते 10.2 B को ध्यान पूरुग देखी यहां इसकी बात कराओं मैं उत्तल दरपन की और उत्तल दरपन की मुख अच्छी के समानतर किरने किस पिकार परावर्तित होती है परावर्तित किरने मुख अक्ष पर एक बिंदू से आती हुई पितीत होती है यह विंदू उत्तल दरपन का मुख फोकस कहलाता है यहां और मुख फोकस को अक्षर एवद्वारा निरूपित किया जाता है दिखाई देरा है यह है गोली दरपन की दरप तथा मुख फोकस के विंदू की बीच की दूरी फोकस दूरी कहलाती है गोलिय दर्पण के धुरुप और जुमुक फोकस से इसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं फोकस दूरी इसके यक्छा एल्ब द्वारा आप लो निरूपिय त्यानी की दर्साते हैं गोलिय दर्पण का परावर्तक पेष्ट अधिकांस्ता गोलिय ही होता है इस पेष्ट की एक वित्ताकार सीमा रेखा होती है गोलिय दर्पण के परावर्तक पेष्ट की इस वित्ताकार सीमा रेखा का प्यास दर्पण का द्वारक कहलाता है चित 10.2 में दोरी MN द्वारक को निर्विपित करती है, अपने वेवेचर में हम केवल उन्ही गोली दर्पणों पर विचार करेंगे, जिनका द्वारक इनकी वक्ता तिज्या से बहुत चोटा है, क्या गोली दर्पण की वक्ता तिज्या आर्क और फॉकलस दूरी F के बीच क दूरी होती है, हम इस सब्मंद्य को आहर बरावर 2, 2M द्वारप्यक्त कर सकते हैं, यह दर्स आता है कि इसी गोली दर्पण का मुक्त फॉकस उसके दुरोप्त था, वक्ता केंद को मिलाने वाली रेखा का मद्ध बिन्दू है, अब बात करते हैं, गोली दर्पणों द्व बारे में भी जानते हैं, बोली दर्पणों द्वारा बने पिती विम कैसे होते हैं, किसी अवतल दर्पण द्वारा बिम्म की बिविन, इस्तितियों के लिए बने पिती विम्मों की, इस्तिती का नेधार हम किस पेकार कर सकते हैं, यह पिती विम में बास्त्विक हैं, अत् फिर समान साइच के हम एक क्रिया किलाब द्वारा इसका अनविशन याद जानते हैं इसके बारे क्रिया कलाब 10.3 आप आउतल दर्पन की पहुक्सदूरी ग्याद करने की विधी पहले ही सीख चुके हैं क्रिया कलाब 10.2 में आपने देखा है कि आपको कागज पर मिला प्रिक फोकस्दूरी ग्याद की थी एक आउतल दर्पन लीजिए उपर वौड इत विधी में से इसकी संदिकट फोकस्दूरी ग्याद कीजिए फोकस्दूरी का मान नोट कीजिए आप किसी दुरस्त वस्तू का फितिविं में एक कागज की सीट पर बिराफ्त करके भी जोटे दारा के गोली के मुखः, फॉकस, धुर पी वाट्ता केंद C को मिलाने वाली रेखा के मत बिंदू परिस्तित होता है एक चंकीला बेमे जैसे एक जलती हुई मौंबत्ती सी से बहुत दूरी दूर किसी इस्तिति पर रखिए एक आगज़ का परदा रखिए तथा और इसको दरपण के सामने आंगे पीछे तब तक इसका आईए जब तक कि आपको इस पर मौंबत्ती की लोका तीछन तथा चंकीला पितिवे में प्राप्त न हो जाए पितिवे में को ध्यान पूर्वख देखिए और इसकी प्रक्किती इस्तिति और बेमे के साइज के सापिक इसका सापिक चिक साइज नोट किये इसके किरियागलाब को मौंबत्ती की निमने स्थितियों के लिए दोहराईए, ए C से थोड़ी दोर, फिर आपका स्थी पर, फिर F तथा C के बीच, F पर और P और F के बीच, इनमें से एक स्थितिय में आप पर पर पितीविम प्राप्त नहीं कर पाएगे, इस अबस्था में बिम्मिकी स्थिति को अभी निर्धारित कीजिए, अब इसके अबाती पितीवम को सीधे दर्पर में देखिए, अपने पेक्षड़ों को नोट कीजिए, और श्राइडी बत कीजिए, सीधी सी बात कितना आपने देखा है कि रियाकल आपको, इससे आपको बड़े ध्यान से पढ़ना है केवल, क्या करना है, बड़े ध्यान से पढ़ना है, और निकल जाना है, और क्या करना है उसके बाद, इसको जो नीचे दिया रहता है, इसी जरूर आप लोग अच्छे से ध्यान से पढ़ लिया करेगा, आप लोग उनको ये प्रियोक साला मे करी अखलाब होता है उसका का अपीक री अकलाब में आप देखेंगे कि आउतल दरफण द्वारह बने हैं पितिविम की प्रक्यति स्थिति तो था शाजी बिंदू पी एप, सी के साब एक बिंदू की इस्तिती पर निर्वर्ट करते हैं विम्य की कुछ इस्तितियों के लिए बनने वाला पिति विम्य बास्तविक है विम्य की कुछ दूसरी इस्तितियों के लिए यह आवासी होता है वहीमि की स्तिति के अरंसारी पिति वहिंब आवर्थि चोटा या फिर समान साइज का होता है इन पेक्षणों का संच्छति विविणण आपकी नेजदेसन के लिए साइड़े 10.9 में दिया गया है यह आपका दिया गया है किसी आउतल दर्बन द्वारा विम्य की विवन इस्तितियों के लिए बनी पितिवन, विम्य की इस्तिति होगी, पितिविम की इस्तिति होगी, आप क्या पितिविम की साइज होगी या पितिविम की प्रकिति होगी, आनंद पर बात करें गया हम लोग, आउतल दर्बन की बात पर बात करें तो इसमें F तत्हां C के बीच होगा चोटा होगा और बास्तविक तत्हां उल्टा होगा अब बात करते है किरं आरेक कोंका उपयोग करके गोली ये दरबनों द्वारा बने पीती विंवो चांद म कते किरं ये कर सकते हैं बेमे के पिती बेम का इस्था निधारन करने के लिए किरन आरेक बनाते समय किसी बिंदू से निकलने वाली किरनों की विसाल संख्या में से सुविधार रुसार कुछ को चुना जा सकता है। तदापी करन आरेट की इस वश्पता के लिए दो केड़ों के पर विचार करना अत्यादिक सुभिधा जनक है। एक करने ऐसी ओं की दरपन से परावर्तन के परचात उनकी दिशाओं को जानना आसान हो। कम से कम दो केड़ों के पिती शेदर से किसी बिंदू बेमे के पिती विमे के स्थान निदारन के लिए निम्डम से किनी दो केड़ों पर बिचार किया जा सकता है। मुझे खुद समझ में नहीं आता है कि इसमें इन-बुक्स में क्या बताओं आप लोग को। कौन सा सब्द ऐसा है जो आपको समझ में ना आता हूँ कि आप मुझे लगता है कि सिविल सर्विस या इस्टेट वी से इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग तभी करते हैं जब आपकी स्थिति अच्छी होती है अगर आप समझेए कि आपको 10-12 तक की अगर NCEAT पढ़ना नहीं आ रहे हैं तो साइद आपकी स्थिति वहेंगर खराब है तो इसमें बैसे मैंने बोलाया कि करवा दूँगा सभी तो मैं तो करवा देता हूँ लेकिन आप लोग अपने आप से भी पर सकते हैं दरपर्ण की मुख अक्चे के समानंतर प्रिकास करण परावर्तन की पत्षात अउतल दरपर्ण की मुख फॉकस से गुजरेगी अत्वा उतल दरपर्ण की मुख फॉकस से अपसरीत होती पिधीत होगी या चित 10.3A और B में दर्साया गया है यहां इसकी बात करा हूँ आउतल दर्पण के मुख फॉकस से गुजरने वाली करण अत्वा उतल दर्पण के मुख फॉकस की ओर से निल्देशित करण परावर्थन के बश्चात मुख खक्च के समानतर निकलेगी इसे चित 10.4A और चित 10.4B में दर्साया गया है इसमें आउतल दर्पण के बक्ता केंद से गुजरने वाली करण अत्वा उत्तल उत्तल दर्पण के बक्ता केंद की ओर निल्देशित करण परावर्थन के परच्चात उसी पत के अनुदिस परावर्थित हो जाती है इसे चित 10.5A और 10.5B में दर्साया गया है यहां आपको दिखाई देरा हुआ परिकास की करण उसी पत से इसलिए वापस आती है क्योंकि आपतित करणे दर्पण के बार परावर्थित पिष्ट पर अभी लंग के अनुदिस परती है आउतल दर्पण चित 10.6A और उतल दर्पण चित 10.6B के बिंदू पि यानि की दर्पण का दर्पण की और मुख अक्ष से तर्यक देशा में आपतित करण तर्यक देशा में ही परावर्थित हो दिए यहां देखे लिए आप लोग आउतल और उतल में आपत्त तह्य था प्रवर्ति किने आपतृ बिंदू بिंदू पी पर मुख्य अक्श्य के समान, कौर बनाते हुए प्रवर्तण की नियमों का पालन करती है, याद रखिएक कि उपएविवकött सभी इस्तितियों में प्रवर्तन की कि बराबर होता है जो आपने नियम पढ़ाता है उपर हुज है अब बात करते हैं एप दर्पन त्वारा पिधि विं बनना चित्दसचन सब्लाई शाथ को और अ कि इस पिभिम की विभिन इस्तितियों के लिए आउतल दर्पन द्वारा पिभिम बनना किरन आरई त्वारा दर्स आये गया है इसे देख़ी जेए फिर हम लोग क्रिया किलाप देखते हैं यह आपको आनंद पर ए आपको दिखाई दे रहा है वी से भी अच्छे देख लिए सी यह आपका डी है यह आपका यह और यह आवतल दरबन वारा पिती बिम पर बनना दर्स आने के लिए किरन आरिक क्रिया कलाब 14.14 माप करिए 10.14 16.1 में दर्स आई गई कि बिम्मे की पिते की स्तिती के लिए सब्सक्राइब करने के लिए पूर्फ अनुछे वह बाड़ित कोई दो केने ले सकते हैं अपने चित की तुल्ला चेत दससंबलाव साथ में दिये गए चितनों से कीजिए जिते की दसा में बनने वाली पिती बिम्म की प्रक्ति इस्तिती और अफिक्चिस साइच का वाइडन कीजिए अपने परिडामों को सविधाजनक प्यारूम में साहडीवद्द कीजिए इसी तरह आप ने देख लिया है सबसे जरूरी अगर आपसे कहा जाए कि जो महतूर है आप लोगों के लिए आप लोगों को एक तरह से पढ़ने का उद्देश क्या रहत है तो यही है एक मैंस के हो या ऑंटे। किसी सब्जेक्ट के हो या प्रश्ण की तरही कर रहे है तो तो यह आपसे पूंच लेता है कि आउतल दर्बून के उपयोग की बात करें तो टाच, सर्च लाइट, बाहनों के अग्यदीपों में बिकास का सक्टी, साली, समानतर किरान पुन्ज प्र मरीजों की दातों का भड़ा पितिविंद देखने के लिए ड़ीष का उपयोग कि आ गों में कुछ से एकों से डरपडू का उपयोग किया जाता है तो आपको याद रखना है आउतल दरपन का उपयोग किन इस्तितियों में किया जाता है नीचे 4-5 ओप्सन देदेगा फिर आपको आपको देखना होगा कथन दिये होंगे उन्हें से आपको सही चुनना होगा अब बात करते हैं उतल दरपन द्वारा पितीविम बनना हमने उतल दरपन द्वारा पितीविम बनने के बारे में अध्यन किया उपर अब हम उतल दरपन द्वारा पितीविम बनने के बारे में अध्यन करेंगे किरिया गिलाव 10.5 कोई उतल दरपन लिए इसे एक हाथ में पक में कऱिए दरपड में पैंसिट का पितीम सीधा या उलटा क्या ये चोटा है अथ्मर विवर्थित यानिकी बड़ा है सोट फेंसिल को दीरी दीरे दर पंशेल में दूर ले जाए क्या पीतीम चोटा होता जाता या फिर बड़ा होता जाता है प्रोर्ष ह首 कि जब विम्मे को दर्पण से दूर ले जायते हैं तो पिती विम्मे फोकस के निकट आता है अत्वा उससे और दूर जाता है उत्तल दर्पण द्वारा इस क्रियाकल आपको पढ़ने के बाद जो नीचित दिया रहता है पॉइंट इन ही को आप लोग अच्छे से पढ़ लि निकस्च्छ दूर है दूसरी क्राम च्राला विम्मे के लिस्ती से एक निच मिश्चित दूरी पर हो प्लेविक इन notion दो इस्तीयों की लिए 8 म को भर उत्तल दरपन द्वारा पिटिवेंब बनना Ăए आपको दिखाये दे रहा हुगा यह हो गए आपका B ए अनंध पर यह आपको दिखाय दे रहा हुगा उत्तल दरपन द्वारा बने पिटिवेंब की प्रकृति, इस्तिती और आफिकचिन साइख पहले हम लोग ने आउतन दर्पन के बारे में जान लाता है देखा होगा अगर विम्म की स्थिति की बात करें और ये पिती विम्म की स्थिति हो गए ये आपका पिती विम्म का साइज हो गया पिती विम्म की प्रकिति हो गए अनन्थ पर फोकस अपर दर्पन की बीछे आत्य तो पीति था एप के डर्पण के पीछे इसके पीति में की स्तिती रहेगी, छोटा बनेगा और आवासी और सीधा रहेगा. अभी तक आपने समतल दर्पण, आउत्तल दर्पण, तो था उत्तल दर्पन दवारा पिती विम बनाने के बारे में अध्यन किया है इन में से कौन सा दर्पन किसी बड़े पीम में का पूरा विम में बनाएगा आए इस किरिया कलाब को भी हम लोग जानते हैं किरिया कलाब 10-9 लोग छे समतल दर्पन में किसी दूरस्त विम में जैसे कि कोई दूरस्त पेड का पिती विम देखिए या पूर्ण लंबाई का पिती विम देख पाते हैं विमिन साइज की समतल दर्पन लेकर प्रेयोग दोहराईए किया आप दर्बण में भइम का सम्पूर पितीमिम देख पाते हैं इसकी रियाकलप को अ उत्तल दर्बन लेकर दोहरा आईए ज्या दर्बण भइम की पूरी लंबाई का पितीमिम बना पाता है अब एक उत्तल दर्बन को लेकर इस प्रेयोग को दोहराईए क्या आपको सफलता मिरी है, अपने पेक्षणों की कारण सहित ब्याक्या कीजिए, आप एक चोटे उत्तल दरपण में किसी उचे भवन, पेड का पूर्ण लंबाई का पितिविम देख सकते हैं, आगरा किले की एक दीवार में ऐसा ही एक दरपण ताजमहिल की ओर लगा ज़िए चट पर उचे चे स्थानबर खड़ा होना होगा, समझ में आया, एक पर ऐसे आप सोचे कि उत्तल दरपण में आप किसी कितना भी उचा भवन हो, पेड हो, उसकी पूर्ण लंबाई को देख सकते हैं, ठीक है? उत्तल दरपणों के उपयोग की भी बात कर लिजिए, क्योंकि इनसे भी आप देखते हैं कि गुष्चन साथा रहता है, उत्तल दरपणों का उपयोग सामनता भाहनों की पश्च, द्रस से दरपणों के रोम में किया जाता है, यानि कि कहने का मुतल है ही, पीछे आने बाल इस दरपन बाहा वाहन के फार्स में लगे, साइड में लगे होते हैं, इनमें ड्राइवर अपने पीछे की बाहनों को देख सकते हैं, जसे भी सुरक्षे दूरूप से वाहन चला सकते हैं, और उत्तल दरपन को इसलिए भी पिरात्मिक्ता देते हैं, क्योंकि ये सदेव सीध इसको देखने में समर्थ बनाता है, कहने का मतलब है कि कितना भी बड़ा बहान हो, लेकिन ड्राइवर उसे आरांसते देख पाता है उत्तल दरपन में, इसलिए उत्तल दरपन का उपिव वहां किया जाता है, ठीक है? ये भी आपने देखा होगा कि कई बार कुश्चन से ब देखते रहिएगा, अब हम बात करते हैं गोली दरपन द्वारा परावर्तन के लिए चिन परिपार्टी, गोली दरपन द्वारा फिकास के परावर्तन पर विचार करते हैं, हम एक निश्चित चिन परिपार्टी का पालन करेंगे, और जिसे नई कालती है, चिन परिपार् परिपाटी में दर्पण के धरोप P को मूल बिंदू मागते हैं, और चित 9.9 में इतर साया भी गया है, गोली दर्पण के लिए नई काटती है, चिन परिपाटी, ए दायोर की ओर दूरी, पिलस में, ए बायोर की ओर दूरी में माइनर से आने की रडात माद, उंचाई, उंच बायोर है, दर्पण के मुख अक्ष को निदेशांग पद्दि का एक सक्ष लिया जाता है, यह परिपाटी निमने पिकार है, बिम्मे सदेव दर्पण के बायोर रखा जाता है, इसका जाता है कि दर्पण पर बिम्मे से पिकास बायोर से आप्तित होता है, मुख अक्ष के सबानता सभी दूरियां दरपड के धरोग से मापी जाती है, मूल बिंदू के दाइं ओर, पिलार से एक्स अक्ष के अनुदिस मापी गई, सभी दूरियां धनात्मक मानी जाती है, और जब कि जो आप देखें, मूल बिंदू के बाइं ओर, माइनस एक्स अक्ष के अनुदिस आपने के लिए जाते हैं तो माईनस एस तरफ की बात करहाँ तो माईनस वाई अक्ष के अनुदिस्मा पी जाने वाले दूरिया रिडात्मक माने जाते हैं उपरवडित नई काती है चिन परिपाटी आपको संदरप के लिए चित नौ 10.9 में दर्शाई गई है या चिन परिपाटी दरपन का सूथ प्राप्त करने तथा समधित आंकेक पिष्णों को हल करने के लिए प्युखत की गई है अब बात करते हैं दरपन सूथ और आवर्ध गोलिय दरपन में उसके धरप से विम्मे की दूरी विम्मे दूरी यू एक संबंध है जिससे दरपन सूत द्वारा पिस्तुर किया जाता है इस सूत को निम्ने पिकार ब्यक्त करते हैं वन अपॉन वी फिलस वन अपॉन यू बरबर वन अपॉन एफ यह आप देखते होंगे बच्पन में आप लोग जब टेंथ ट्वल्थ में होंगे उस समय भी काफी आप लोगों नहीं पड़ा होगा लेकिन कहां याद रहता है आपको उस समय का यह संबन्द सभी पेकार के गोलिये दरपन के लिए तथा बिम्मी की सभी इस्तितियों के लिए मानें इसनों को हल करते समय जब आप दरपन सूत में यू भी एप तथा आर के मानें पिती स्थावित करें तो आपको नई कारती है चिंद परिबाटी का त्रियो करना हम लोग वख्त किया जाता है यदि यदि लन यह धृ 6-जाय हो ए उiform की उछए तो गोलिये दरपन दुवारा उत्पन आवर्धन reflecting और चाहिd मैं सिंद इस तर् द्यान दीजे की विम्री की उंचाई धनात्मक लेना चाहिए पितीविम आवासी है एक तरह से आपने है कि रिडारत्मक चिन ने क्या दर्जाता है पितिविम वाफ्स्तविक है और धनागमत आभास्ती है पितिविम इसे भी देख लिजए देखिए इस तरह की questions आपकी परिच्छा में कमी मुचे जाएंगे लेकिन फिर भी आप लोग देख लिजए किसी automobil में पीछे का देखने के लिए उपयोग होने बाला बाले आउत्त तल दरपण की वक्ता तिज्या 3.00m है यदि एक वर्स इस दरपण से 0.00m दूरी पर है तो पितिविम की स्तिति प्रक्ति तथन साइज ग्याद करना है आपको वक्तिया तिज्या क्या है आप बराबर पिलस 3.00m बिमे की दूरी की बात करें तो यू बराबर माइनस 5 माइन लिया जा रहा है ठीक है पितिविमे की दूरी निकालना है तो पितिविमे में की उंचाई भी हमें निग्याद करनी है फॉकस दूरी की बात करें तो f बराबर 2, r upon 2 यहां रखेंगे इससे और इस तरह से क्योंकि उत्तल दरपण का मुख है फॉकस दरपण की पीछे और क् दरपण की और आप लोग ने उपर देखा था यहां आप मान रखेंगे इस तरह से भी का मान भी आपको निकाल लेंगे क्योंकि बाकि आपको मिल गए तो इसका भी का भी निकाला है पितिविमे दरपण की पीछे 1 upon मात करिये 1.15 meter की दूरी पर है आवर धन m राबर h इस त सीधा साइज में 25 से चोटा है, यानि कि 0 दो समलोग 23 गुना, इसे भी आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है, इतने तो आप लोग पगड़े लिखे हैं, कि वही कि आपको X, Y, Z है, आपके पास X, Y के मांद हैं, तो Z के आप वैसे भी निकाल सकते हैं, इतना तो आप लोग जाना पड़े लिखे हैं, इससे जाना, पिकास का आप बरतन की बात करते हैं, किसी पारदरस्ती माद्य में प्रवेश सरल, पिकास सरल रेखा में गमन करता पितीत होता है, जब पिकास एक पारदरस्ती माद्य में से दूसरे में प्रवेश करता है, तो क्या होता है, क्या य इसे ही पकार जब कोई मोटा कांच सिलेव यानि की सिली के किसी मौद्रिक सामगरी पे रखा जाता है तो कांच के सिलेव के उपर से देखने पर अक्छा उठे हुए पितीत होते हैं इसा क्या होता है इसदे आप लोगों ने किसी ऑपस में जाते है तब आप लोग दिखते हैं इस तरह की इसी की सिती को ठिक है! जा आप ने किसी कांच के वर्तन में रखे पानी में किसी पैंसल को आंसी गरूप से डूवे देखा है? यह बायू तथा पानी की अंतरपिष्ट पर अर्थात पानी की उपरी सतय पर टेड़ी पितीत होती हैं आपने देखा होगा कि पानी से भरे किसी काज के वर्तन में रखे नीवू पार्ट से देखने पर अपने वास्तविक साइज से बड़े पितीत होते हैं के बड़े दिखाई देते हैं इन अनुभावों की व्याक्या आप किस पिकार करेंगे आए पानी में आजिक रूप से डूवी पैंसल के जुड़े मुड़े होने की करणा पर विचार करें लोग पैंसल के पानी में डूवे भाग से आपके पास पहुंचने वाला पिकास पैंसल के पानी से बाहर के भाग की तुल्ला में भिंदर जैसामे से आता हुआ पितीद होता है इसी कारण पैंसल मुठी हुई आपको दिखाई देगी और इन्ही कारणों से जब अपच्छा के उपर काँच का स्लैब रख कर देखते हैं तो उसे बे उपर उठे हुई पिति होते हैं क्या होते हैं, ऊपर उठे हुए पितीत होते हैं, यदि पानी की स्थान पर हम कोई अन्य द्रब जैसे करोसीन या तारपीन का तेल पेवग के नहीं, तो क्या तब भी पैंसिल उतनी ही मुड़ी हुई दिखाई देखी, यदि हम काज के स्लैब को पारदर्सी पिलाश्टिक के स्लैब से पिती स्थावित करने, क्या अब भी अप्छर उसी उचाई तक उठे पितीत होते हैं, आप देखेंगे कि अलग-अलग माद्यमों के योगमों के लिए इस अर्वहों का विस्ताल अलग-लग होगा, यानि कि ऐसा पहले जैसा नहीं होगा, ये पेक्चक सूचित कर करता है, यानि कि अलग-अलग माद्यमों से अलग-अलग दिशा में गवन करता है एक तरह से, ऐसा पितीत होता है कि जब पिकास एक माद्यम से दूसरे माद्यम में तिरच्छा होकर जाता है, तो दूसरे माद्यम में इसके संचन की दिशा परिवर्तित हो जाती है, इस कीहने के एक बार प्राइख को कि fire class लियुके पहला हुआ उपर किसी पार्ट में रखकर शिक्के को एक बारम हमें उठाने का प्रातन कीजिए किया आप सिगा उठाने में शफल होता है इस करी आखको दोहरा हीए आप आपसे एक बार में करने में क्यों सफल नहीं हो पाए, अपने मित्रों से इसे करने के लिए कहिए, उनके साथ अपने अनभों की तुल्ला कीजिए, इसे आप लोगों को पढ़ना है, मैं बार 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 बोल रहा हूं कि आप किरिया कलाब के विल पढ़िये और निकल जाए ग सिक्के को विचुब्द किसी कि ये बगेर कटोरे में पानी डालने ही को कहिए, अपने इस्टिती से सिक्के को देखते रहिए, क्या सिक्का उसी स्टिती में से पुनाह दिखाई देने लगता है, या किसे संभव हो पाता है, काटोरे में पाली डालने पर सिक्का पर इसे द पर लिया करिए था किरिया किलाब 10.9 की बात करेंगें मिलों तो मेच पर राखी एक सफेद कागच की सीठ और एक मोटी सीधी रेका खीची इस रेखा के ऊपर इसकी एक कोर इस रेखा में कोई से कोई कौर बनाए सलेब के नीचे आए रेखा के भाग को पार्स साइड से देखिए आप क्या देखते हैं क्या काज के सलेब के नीचे रेखा कोरों के पास मुणी हुई पितित होती है अब काच के सलेब को इस पगार रखिए कि यह रेखा की अभिलमत हो आपके आप क्या पात देखते हैं क्या काच के सलेब के नीचे यह रेखा का भाग मोडा हुआ पितीत होता है रेखा को काच के सलेब के उपर से देखे क्या सलेब के नीचे रेखा का भाग उठा हुआ पित उन्हें बहुत आसानी भी होती है, एक तरह से उन्हें रिवीजन ही करना पड़ता है, एक बार वो पढ़ते हैं और निकल जाते हैं आराम से, लेकिन आप विविन बोडों से आते हैं तो आप देखते हैं आपको परेशानी होती है, क्योंकि इस तरह की घटनाय आपको पढ़ की रोप रेखा ते खिंचे इस रोप रेखा का नाम एवी सीडी रखिये, चार एक समान और पिन लीजे, दो पिने माल लीजे, ए तथा एप उड़द्वा दरद, इस पेका लगाई कि पिनों को मिलाने वाली रेखा कोर एवी से कोई कौर्ड बनाती हो, पिन ए तथा एप क के पिनों को विपरीध फलक से देखे, दूसरी दो पिनों माना जी तथा एप को इस पेका लगाईए कि ये पिने ये तथा एप एप पिनों तथा सलेप को अटाइए, पिनों इ तथा एप की नोकों की इस रेका को आवी तक बढ़ाएए, माल लिजे कि एप एप ए- माल लेज़े कि SG CD से O dash पर मिलती है, O dash को मिलाईए और E F को भी P तक बढ़ाईए, जैसा कि चित्र 10 असमला 10 में बिंदू की रेखा द्वारा दर्सायागा, आपको फिर से बता रहा हूँ कि यह अकला आप बिल्कुल नहीं करना इस तरह की बैक्ति, आपको नीचे जुक्चित्र दिया गया, इसे ही देख लेना और एक तरह से अपने मन में बैठा लेना, यह आपको देखा ही दे रहा हूँगा, आयताकार काच के सलैब से पिकास का आप बढ़तन, एक काच बायू, काच का सलैब हो गया है, इस करिया अगलाब में आप नोट करेंगे कि पिकास करन ने अपने दिशा बिन्दू O, A आपका O बिन्दू, और O डेस पर परिवर्थित की है, O डेस A आपका, और O अआपका, नोट कीजिए कि दौनों बिन्दू O तथा O डेस दौनों पार दरसी मात्यम को पिठक करने वाले प्रेश्टों पर इस्ते थे, AB के बिन्दू O पर एक अभिलम N एन एन डेस कीचिए, इस पर अज़से, AB, N और N डेस, दूसरा अभिलम M, M डेस, CD के बिन्दू O पर कीजिए, यहां की बात कराओं, देखिए, M1, M डेस और M, बिन्दू O पर पिकास करन्द विरल मात्यम से सगन मात्यम में अर्थाच बायू से कांच में प्रवेस्ट कर रही है, यहां, ठीक है, दोट कीजिए कि पकास करन्द विलंग की ओर जोब जाती है, और देस पर पकास करन्द से कांच से वाईू में अर्थाच सगन मात्यम से विरल मात्यम में प्रवेस्ट कर किया है, पकास करन्द विलंग से दूर मुड जाती है, दोनों अपबर्तक सतों AB और CD का आपतन कौर्ण तथा आप बर्तन कौर्ण के मानों की तुल्ला कीजिए यहां की बात करो AB और CD जित्ते दस दसमलों वो दस में सता है AB पर एक किरन EP क्या यह है आपका E और P दिखाई दे रहा हुआ EP तिरची आपतित होती है जिसे आपतित क्रण कहते हैं क्या कहते हैं आपतित क्रण O O डेस अपबर्तित क्रण तथा O H O डेस H यहां की बात कर रहा हूँ निर्गत क्रण है आप देख सकते हैं कि निर्गत क्रण आपतित क्रण की दिसा के समानतर है ऐसा क्यों होता है आयताकर कांच के स्लैब के विपरीत फलकों A.B. बायू कांच अंतरा अंतरा फेश्ट तथा सीडी कांच बायू अंतरा फेश्ट पर पिकास करण की मुढ़ने का बैडाम समान दथा विपरीत है इसी कारण से निर्गत करण आप्दित करण के समानता निकलत है तदा भी पिकास करण में थोड़ा सा पार्ट से विस्थाफन होता है यदि पिकास करण दो माध्यमों के अंतरा फेश्ट पर अभी लंबबद आप्दित हो तब क्या होगा स्वैम करकेश का ग्याद कर सकते हैं अब आप पिकास के अब बरतन से परचित हैं अब बरतन प माध्यमों को पिथक करने वाले पेश्ट के अब बिंदु पर अभी लंब सभी एक तर में होता है फिकास किसी निष्ट्रंग तथा निष्चित माध्यम के योगों के लिए आप बरतन कोंड की जया कनपाद इस पिर होता है इस नियम को सिर्ण का अब बरतन का नियम भी कहत पहले माध्यम के साफिक अपवरतनांग कहते हैं, आई अपवरतनांग के बारे में कुछ विस्तार से हम लोग अध्यन कर लेते हैं, अपवरतनांग, आप पहले ही अध्यन कर चुके हैं कि जब प्रिकास की करण तिरची गवन करती हुई, एक पारदसी माध्यम से दूसरे में प्रवेस करती है तो यह दूसरे माध्यम में अपनी दिशा में परिवतित कर लेती है किनी दिये हुए माध्यमों के योगों के लिए होने बाली दिशा परिवतिन के विस्तार को अफवरतनांग के रोम में भी वेक्ट किया जा सकता है जो समीकर 10.4 में दाइपक्ष में भातिक रासी विवेन माध्यमों में परवे कास के संचैन की आपक्षि चाल से समय्भी किया जा सकता है यह देख घा गया है कि विवेन माध्यमों में पुरभ्य पिकास अलग अलग चालों से संचित होता है निरवाद में पिकास रस के ओम ऑनेलकृ टेण में यह यथिश्ट रूप से घटती जाती है और दोनों माध्यमों के योगमों के लिए अभवरतनान का मान दोनों माध्यमों में प्रिकास की चाल पर निर्वर करता है जैसा की नीचे दिया भी गया है चित्ध 10.11 में को देखिए पहले माध्यम बाई है और यहां माध्यम कहांच है दूसरा चित्य 10.11 में दर्साय अनुसार एक प्रिकास की किरन पर विचार करें जो माद्यम A से माद्यम 2 में प्रिकास कर रही है मान लिजे कि प्रिकास की चाल माद्यम 1 में B1 और माद्यम 2 में B2 है माध्यम 2 का माध्यम 1 की साफिक अपवरतनांग माध्यम A में पिकास की चाल था माध्यम 2 में पिकास की चाल के अनुपाद द्वारा वेक्ट करते हैं इसे प्रया संकित N21 से निरूपित करते हैं इसे समीकड के रूम में निम्नेपकार वेक्ट कर सकते हैं तम एक निर्वात की साफिक्ष माना जाता है यह माद्यम का निरफेक्ष अपरवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर W बरावर 1.33 है, इसका अरत है कि बायू में पिकास का बेग तथा जल में पिकास का बेग का अनपाद 1.33 है, इसी पेगार क्राउन काच का बढ़पनाग NG बरावर 1.52 होता है, ऐसे आकरे अनेक इस्थानों पर उपयोगी होते हैं, आपको इनको कंठस्त याद करने की आवसि आप लोग अगर अपने ऐसी पड़े में बार-बार कह रहा हूं, तो मुझे लगता है और बढ़तर रहेगा आपके लिए, ठीक है, ओनलाइन पढ़ने पर कमी भरोसा किया करिएगा, और कमी पढ़ा करिएगा, इससे आपके दिमाग पर और आखों पर भी एसर पढ़ता है इससे अच्छा ओप लाइन आप लोग के दावे निकल वाई है और पढ़ते रहे हैं, कुछ नहीं भी देख सकते हैं, कुछ सामान याद रखना आखों और बाकी छोड़ देना, जो भी जिदमें भी याद हो जाए, कुछ दिब्यात्मक माध्यमों की, निरबेक चपल वरत तो ये भायू 1.0003, बर्ब का बात करें तो 1.31, जल का 1.23, अल्गवल का 1.36, केरूसीन का 1.44, संगधित को आट का 1.46, तारपीन का तेल 1.47, बेंजीन का 1.50, क्राउं का 1.52, कनाडा वालसम का 1.33, खनेज नमक का 1.56, कारवन डाई सलफाइट का 1.33, सगन डाई सलफाइट फलेंड काज का 1.65, रूवी, मडिक का 1.70, नीलम 1.77, हीरा का 2.22, साधी 10.3, से नोट कीजे कि आवसक नहीं कि पिकासिक सगन माध्यम का दिरमां घनत भी अधिक हो, उधारन के लिए केरूसीन जिसका अबवरतनाग जल से अधिक है, जल की अपेक्षा पिकासिक सगन है, य जल से कम देखने को मिलेगा, यहां भी देख लेते हैं, इसे भी यहां क्या दिया गया है, किसी माध्यम की पिकास को अबवरतन करने की चमता को इसके पिकासिक घनत के द्वारा भी व्यक्त किया जा सकता है, पिकासिक घनत एक निश्चित संप्रतार्थ होता है, या द्रमा जान जनत के समां नहीं है, इस अधियाय में हम बेरल माध्या तत्धा सगन माध्या सब्दों का प्रयोग कर रहे है। सकते हैं 2 क्यक्त तोANS करने के अधिक अपैक्ज महार्तेय करने अधिक अफ उर्दनांग बाला माध्या, दूसरी की अपिक्चा पिकासिक सगन है दूसरा कम आप हुआ तरंग बाला माद्यम पिकासिक बिरल माद्यम है बिरल माद्यम में पिकास की चाल सगन माद्यम की अपिक्चा अधिक होती है अता विरल माद्यम से सगन माद्यम में गवन करने वाली पिकास की करने धीमी हो जाती है तथा अभी लंब की और जोगी भी जाती है जब ये सगन माद्यम से विरल माद्यम में गवन करती है तो इसकी चाल बढ़ जाती है तथा यह अभी लंब से दूर भी हट जाती है, क्या हो जाती है, दूर अट जाती है, यह कुछ श्र्स देगा है, नवीज आप देख सकते हैं द्यान से, अब बात करते हैं, दरबन देख लिए गोली है, लेंसों द्वारा अब बर्तन की बात करते हैं, आपने किसी घड़ी सा हो जाती है, यह बंतल है या बंकित है, या बीच से मोटा है, या पर कनारों से, चस्मे में हम लेंसों का भी उपयोग करते हैं, घड़ी साइच के अवर्दक में भी लेंस लगा होता है, लेंस क्या है, यह पिकार केस के पिकार मोड़ता है, इस स printers में हम इसी विशे में अध Viv이हmmar Nazi मात्व. जिसका एक या फिर दोनो पिष्ट गोली हो उसे क्या कहते हैं लैंस कहते हो, इसका आरत है कि लैंस का कम से कम एक पिष्ट गोली होता है, यानि कि ये जरूरी भी है ऐसे लेंसों में दूसरा पिष्ट सम्तल भी हो सकता है किसी लेंस में बाहर की ओर ओबरे दो गोली ये पिष्ट हो सकते हैं ऐसे लेंस को हम लोग दूई उत्तल लेंस कहते हैं क्या किते हैं दूई उत्तल लेंस कहते हैं इसे केवल उत्तल लेंस भी कहते हैं यह किनारों की लिए इसलिए उत्तल लैंसों को अभी सारी लैंस झाल सुगरता है उत्तल लैंसों को आप लोग अभी सारी दसंबला बारहे, B में दर्साय अनुसार अफसरी इस तरह से कलते हैं, ऐसे लेंसों को अफसारी लेंस कहते हैं, दो या आउतल लेंस पर आउतल लेंस भी कहलाते हैं, ठीक है, तो एक तरह से उतल लेंस और आउतल लेंस में आपको फर्ण भी मालूप चल गया है, यह उतल ले यह गोले का भाग होता है, इन गोलों के केंद lens की वक्ता केंदा हैं, lens का वक्ता केंद परा अप्छर C द्वारा निरूपित किया जाता है, यहाप लोगोंने देखा ना, देखें, और क्योंकि lens के दो वक्ता केंद होते हैं, इसलिए अपन इन्हें C1 और C2 द्वारा किसी लैंस के दोनों अक्षर से गुज़रने वाली सीजी रेकाlen्स की मुख अप्षे कहलाती है। लैंस का केंदरी विंदू इसका प्रभावी ब्यासिक का द्वारक कहलाता है। इस अध्याय में अपने विवेचन मेहम केवल उनी लेंसों तक सीमेत रहेंगे, जिनका द्वारक इनकी वक्ता तिज्जा से बहुत छोटा है, और दोनों वक्ता केंद पिकासे केंद से समान दूरी पर होते हैं, ऐसे लेंस छोटी द्वारक की पतली लेंस कहलाते हैं, और इसे चेताओनी मतलब आपको टोक रहा है एक तरसे, समझा रहा है कि आपकी खतरा भी हो सकता है, कहीं मोड होती है, तब भी आप देखते हैं चेताओनी, इसके रियाक आपको करते समय तबा अनधा भी, सूरी की ओर सिधे या लेंस से ना देखिए, यदि आप ऐसा करते हैं इसे सूर की ओर नेदिष्ट कीजिए, सूर के प्यकाज को एक कागज की सीद पर वॉक सेथ कीजिए, सूर का एक टीक चमकदार रितिमिन में फरापत कीजिए – कागज ज अतना लेंस को कुछ समय के लिए इसी स्तितिमिन में पकड़ कर रखे, कागज को देखते रही है К्या क्या होता है क्या एसा क्यों होता है कि रियाक लब 10 देसंवलों दो के अनुभवों को इसमाइट के लिए जब आपने देखा होगा आप या सुजनने लगा था ठीक है कागल सुलगने लगता है और धुआ उत्पन होता है कुछ समय पष्च्छा दयाद भी पकड़ सकता है ऐस होता है कि सूर से आने वाले पकास की केड़ने समानतार होती है लैंस द्वारा एक रट करण एक ठीक्छन चमकदार बिंदु के रूम में चाघज़ पर अभी कैंदित गार दी जाती है बास्तों में कागज की सीट पर एक चमकदार बिंदू सूर का पिदिविम है, एक बिंदू पर सूर के पिकास का सकेंदरन उस्मा उत्मन करता है, इसके लिए कारण कागज जलने लगता है, सीधा सा आप सोचे, कि वहाँ सूर को छोड़िया आप लग सीधी बाद, आप देख जलता के जलने लोग यान को पूरा सूर की lig GI was something really? पूरा सूर की जो नाम उल्वा बूर їकैंद पर ऑगा के करा तो क्या होगा? यानि कि पूरा एक तरह से तामान एक बिंदू पर आ गया है अभी हजार जगए वो फैला हुए था वो एक बिंदू पर आ गया हो जलने लगता है ठीक है एक तरह से यही है अभी हो भी आए चित्ते दस्दसमलाव बारे एक कुध्यानपूर्वग देखिए उत्तर लेंसे के मुख्य अक्ष के समांदर प्यकास की बहुत सी केरने आपतित हैं क्या है आपतित हैं और एक करने लेंस से अब बर्दन के परच्छात मुख अक्ष पर एक बिंदू अभिसरत हो जाती है, मुख अक्ष पर बिंदू लेंस का मुख फोकस कहलाता है, आईए हमें एक अवतर लेंस का विवान देखते हैं, चित्ते दस्दसमलों वारे वी को ध्यान पूर्वक देख के एक बिंदू से अब सरित होती होती है, मुख चब पर याए बिंदू आउटर लेंस का मुख फोकस कहलाता है, यदि आप किसी लेंस के विपरीद परच्ट से समानतर केणों को गुजरने दें, तो आपको पहले से विपरीद दे सामें दूसरा मुख फोकस प्राप्त किसी लेंस के मुख के फोकस की पकासिक क्यंद से दूरी फोकस दूरी कहलाती है, फोकस दूरी को अच्छर एब, इसमाल एब द्वारा आप लो दर साते हैं, आप किसी उत्तर लेंस की फोकस दूरी किस प्रेकार गयाद करते हैं, कि रिया अकलाब दद्दसरा मुख गयारे क लेंस पिदीवम कैसे बनाते हैं लेंस पिकास के अब बर्दन दवारा पिदीवम बनाते हैं उने पिदीवमों को परक्किती क्या है आईए पहले उत्तर लेंस के लिए इसका अध्यान हम लोग करते हैं और उसके बाद हम लोग अउतर लेंस के लिए देखेंगे किरिया कलाब 10.11 बारे एक उत्तर लेंस लीजे और किरिया कलाब 10.11 में वड़ित विधी द्वारा इसकी संनिकट फॉकस दूरी गयाद कीजे एक लंबी मेज पर चौक का प्रेव करके पांच समांतर सीजी रेखा है इस प्रेकार कीजे कि किनी दो उत्तर रेखाओं के बीच की दूरी लेंस की फॉकस दूरी के बरावर हो लेंस को एक लेंस स्टेंड पर लगाईए इसे मंदर रेखा पर इस प्रेकार रखे कि लेंस का प्रेकासिक केंद इस रेखा पर इस्तितों, लेंस के दोनों और रेखा दो रेखा हैं, क्रमसा लेंस के एप और टू एप के तद नुरूपी होगी, इन्हें उचे तक्ष्णों द्वारा अंकित कीजिए, जैसे क्रमसा टू एप बन, एप बन और एप डू, तथा टू एप डू, एक जलती हु कीजिए, इसके लिए अकलाब में विम्म को टू एप बन से थोड़ा दूर एप बन, और टू एप बन के बीच, एप बन पर तथा एप बन और वो के बीच रखकर दोराईए, अपने पेक्षण को नोट कीजिए, और साइड़ी बत कीजिए, विम्मी की विम्मिन इस्तिति इसके लिए उत्तरले इस द्वारा बने पिति विम्म की परक्रिति, इस्तिति और आप एक्षित साही आपको दे गए हैं, इन सब को याद नहीं रख सकते हैं, काफी होते हैं, लेकिन इसलिए द्यान से पढ़ लिया गया, कहीं उपयोग के लिए होता है, तो आप लोग बिद्वाकार का, और इसमें अगर हम लोग पिति विम्म की परक्रिति की बात करें, तो वास्पिक तथा उल्टा रेखने को मिलेगा, अगर तू एप बन से परेख बात करें हम लोग, और तू तो इसमें आपको एप तू तथा टू एप तू के बीच देखने को छोटा, और वास्पिक तथा उल्टा, अगर हम लोग टू एप बन पर बात करें, तो टू एप टू पर समान साही देखने को मिलेगा, और वास्पिक तथा उल्टा भी, अगर आपके बात करें हम लोग एप बन तथा टू एप बन के बीच, तो इसमें आपको टू एप टू से परे देखने को मिलेगा बड़ा यानि कि विवर्थित देखने को मिलेगा और बास्किविक तथा उल्टा फोकस एप बन पर अगर बात करें तो अनंत पर देखने को मिलेगा और इसमें आपको द्वारा बनी पितिव्यम की भी बात कर लेते हैं और इसे भी एक क्रिया गलाब की द्वारा समझ लेते हैं क्रिया गलाब 10.13 को देखते हैं एक आपको आउतर लेन्स से लेना है इसे एक लेन्स से स्टेंड पर रखते हैं लेंस के एक और जलती हुई मुहमबत्ती को रख दिजे, लेंस की दूसरी और आप देखेंगे पितिवेम का पेक्षण कीजे, पितिवेम को यदी संभाव हो तो परदेख पर प्राफ्ट करने का प्राफ्ट करने का प्यातन कीजे, यदी ऐसा संभाव ना हो तो पितिवेम को आपक्षिस साइच और सन्डिकट इस्तिति नोट कीजे, मुहमबत्ती को लेंज से दूर ले जाए, प्यटी बह्म के साइच पर क्या प्रभाव आपको देखने को मिलता है, इसे आप लोग इस साइच में देख सकते हैं, दस दसम्लाव माच में, यानि की बस्तु की बेबने इस्तितियों के लिए आउतरलेस द्वारा बनी, पिती बेबने की प्रकिति इस इस्तिति और आपक्षिस आईए, इसे मुझे लगता है कि आप लोग पढ़ लें, जाना कुछ इसमें नहीं लगता है, इसमें जाना कुछ नहीं पूछेगा, वस सामान अगर पूछ सकता है, तो यहीं पूछ सकता है, ठीक है? और प्रयोग करने के लिए इसलिए नहीं बोला हूं कि आप देखेंगे कि बहुत टायम बरबाद होगा इसमें आपका, अनन्त पर बात करें तो फॉकस एप बंद पर इसका आपके देखने को मिलेगा, इस फिकार इसकी रिया कलाप से आप निसकर्स निकालते हैं कि आवतर लेंस सदेओ एक आवासी सीधा छोटा किती में बनाएगा, चाहे बिम्म कहीं वी इस्तित हो, किसी वी स्तिती में देखने को आपको मिले, अब बात कर लेते हैं हम लोग किरन आपकों के उपयोग द्वारे लेंसों से पितिवम्म, बिम्मों के बनने को निरूपित कर सकते हैं, किसी आरेक लेंसों में बने पितिवम्मों की परक्किती, इस्तिती और आपक्षि साइच का अध्यन करने में भी हमारी साहता करेगी, लेंसों में करन आरेक बनाने के 10.13A यह आपको दिखाई दे रहा हूँ, मैं 10.14A दरसाइ निसा लेंज की दूसरी ओर मुखे फोकस से गुजरेगी, आउतर लेंज की इस्तिति मैं पिकास किरने ने 10.13B की मैं 10.13A लेंज की इसी इस्तित लेंज आप सिर्प फोकस से अपसरित होती, पितीत होती है, चित B में आपको दिखाई दे रहा हुआ, दूसरा है मुख फोकस से गुजनने वाली पिकासिक किरन उत्तर लेंस से अब बर्तन के पश्चात मुख अप्च के समान अंतर नेगत होगी, इसे आप चित 10.14 A में दर्साया गया है, और उत्तर लेंस के मुख फोक से अब बर्तन के पश्चात मुख अप्च के समान अंतर नेगत होती है, इसे आप लोग 10.14 B में देख सकते हैं, यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, जित 10.16 A में उत्तर लेंस द्वारा किसी विम्म की कुछ इस्तितियों में पिती विम्म बनने को किरन आरेकों द्वारा दस आए गया है, जित 10.17 A में उत्तर लेंस द्वारा विम्म की विम्म इस्तितियों में पिती विम्म बनने की को किरन आरेकों द्वारा दस आए गया, आपका उत्तल द्वाना पिती विम्मी की बिमिन इस्तिति हो कि यह पिति विम्मीक स्दितीं साइ nee देख सकते है आप चौै सब गर एंच करहा है अतल का कि निया कि अथि कि अthree वित द्वाना बनेगे पिती विम्मी की की परक्षते इस्तिती और सो यह अंतर भी आपको काफी लिख सकते हैं अगर दोनों में अंतर आता है कभी कभार अब बात कर लेते हैं गोलिये लेंसों के लिए चिन्य परिबाटी लेंसों के लिए हम गोलिये दरपण जैसे ही जैसे ही चिन्य परिबाटी अपनाएगी दोरियों के चिन्यों के निर्धार अगले लेंस सूथ की बात करें और आवर्धन की बात करें तो इसमें भी आप देख सकते हैं जिस पेकार हमने गोलिये दरपण के लिए सूत ग्याद किया था, उसी पेकार गोलिये लेंसों के लिए भी लेंस सूत भी स्थाभित कर सकते हैं, और यह सूत भी में दूरी U, और पितेवे में की दूरी B, और पॉकस दूरी आपको F की बीच संबन्द जरसाचा है, एक तरह से इसे आप सूत में भी वैक्ट कर सकते हैं, 1 upon B, minus 1 upon U, बराबर 1 upon F, ओपिते लेंस सूत भ्यापक हैं, तरहां किसी भी गोलिये लेंस के लिए सभी इस्तितियों में मान हैं, लेंसों से संबन्दी पिस्नों को हल करने के लिए लेंस सूत में आंकिक मान, पिते इस्ताफित करके समय विवेन रासियों के चिन्नों का ध्यान रखना चाहिए, इस तरह से यह आनि कहने का मतलब है कि B, U, और इनमें F में, इनमें से 2 का अगर मान आपकी पासुप लब्द अवरधन को नोर्भी जाने को पक्षर N द्वार निरूगित किया जाता है, यदी F è h हो, तथा less द्वारा बनाएगेे Ps आवरधन अवर्दग होगा, m ब़बocket अबर drops, F is, इस तरह से आप लिवेन ने रहुरा होगा. किसी ओतल लेंस की फोगस दूरी 15 cm है बिम को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा बिम की का लेंस से 10 cm की दूरी पर पितिवम बने लेंस दूरा उत्पन आवर्धन भी गाद कीजे तो इसमें आप देखेंगे, आउटर लेंस , दिवार सधीया हुई, और पितीवम हाँ की 등 दोरी देखनेकोम पिलेगी 10 cm, खोट दोरी −15 cm, आपको एब्राबर , u का मान निकालना है, आप आराम से निकाल सकते हैं और यहां आवर्दन भी आप लोग निकाल सकते हैं, इसी तरह आपका उधारन 10.4 भी है, इसे भी आप लोग देखते रहिएगा, यह भी आपका कई बाद पूछ लेता है, लेंस की चंपता भी देख लेता है, आप जानते ही कि इसी लेंस की पेकास से करण को अफसरीत, पन्यवार करती हैं, और उधारन के लिए कम फोकसदूरी का एक उत्तर लेंस पेकास करणों को बड़े कोड़ से मोड़कर उन्हें पेकासिक केंदे कि निकट फॉकसित कर देता है, इसी पेकार हम कम फोकसदूरी पर का एक आउतर लेंस, आधीक फोकसदूरी के लेंस की आधीक दरसाते हैं, किसी एक फोकसदूरी के लेंस की चम्ता की बात करें तो पी वर आवर वन अबॉन आयद होगा, यह देखा होगा आपने वन डे एक जाम में कई बात पूछा जा चुका है, क्या पूछा जा चुका है, लेंस की चम्ता का ऐसा ही मातरक यानि लेंस की चम अधीक चम्ता को दायद उट्वर में वेक्ट किया जाता है, इस बेकार यह दायद उट्वर उस लेंस की चम्ता जिसकी फोकसदूरी एक मीटर हो, वन डी बरावर वन एम माइनस, एम की पावर माइनस बाड, आप नोड कर सकते हैं कि उत्तले लेंस की चम्ता धनात्मक और आउतर लेंस की चम्ता तो रणात्मा चस्मा बनाने वाले जब संसोधी लेंस निर्दायद करते हैं तो उनकी चम्ता का उल्ले कंते हैं आपने लोगों ने देखा भी होगा भी कहते हैं माइनस 1.2 है 1.3 है इस तरह से संते हैं ना रणा प्ठायद का नारमल है आपका यानि honestly-2.5, इस नारमल में आता है мар लिए एक ने-जानी की चम्ता 2.0D है इसका आदत है कलिए लेंस उपतल है और उसकी पॉकसद Васटोरी पलस 0.5 0 यानि की पचाज मेंडर है इसे बेकार minus 2.5D हमता ustah की फकसदोरी मानिस जीरो दसंवलो 40 मिट एम होगी और यह लेंस आउतल होगा यह आपका आउतल है यह आउतल होगा इसे भी देख लिते हैं अनेक पिकासिक प्यंतों में कई लेंस लगे होते हैं उन्हें पितिविम को अधिक आवर्दित तथा सुष्पर्ष्ट बनाने के लिए सहयोजित करने के सहयोजित करक किया जाता है इस पेकास संपाक्रिम रेक्टि लेंसों की कुल चमता पी उन्हेंसों की पितक पितक चमताओं कभी गड़ती है योग होती है जैसे पी बरावर पी बन प्लस पी टू पी थी फ्लस डॉट डॉट अनंत तक चसमा बनाने वालों के लिए ल जैस्मों को टेश्ट करने वाले फ्रैम के अंदर रखता है जैस्मा बनाने वाला आवसक लेंस की चमता की गड़ना सरल वीज गड़ती है योग के द्वारा कर देता है उधारन के लिए पिलस 2.0D तथा पिलस से 0.25D चमता वाले दो लेंसों का सेयोजन पिलस 2.25D चमता के एकल लेंस के तुल है लेंसों की चमता की ये इस गुर्ध धर्म का उपयू एकल लेंस द्वारा बने पिती बंबंबह मैं कुछ दोसों को कम करने वे किया जा सकता है कि ये लेंसों को एक दूसरे किसम पाक में रखकर मराएंगे लेंस निकायों का उपयू का सामानता के Yangście के लेंस तथा सुख्षम दर्सियों एवं दूर दर्सकों के लेंसों के डेजाइन में किया जाता है यह आपके कुश्चन्स दिये गए यह नहीं भी देख सकते हैं विज्ञान पर सबसे अच्छा यह काम है कि इसमें लाश्ट में निसकर से भी दिया जाता है कि इस चैप्ट सब्सक्राओं के एक अपड़ुटिया और अपड़ुटियांस, अपड़ावर्थी पेश्ट आपबरतन कि निवों का प्रावर्टिया, शापनो लिए जल्यग गोली दर्पाल तर्था लेंसों के लिए नई कार्थिया अपना ही जात गुत दापन हमने और गोलिय दर्पन की पॉकस्तूरी आपको एब देखने को बिलीगे। किसी गोलिय दर्पन की पॉकस्तूरी उसकी बक्ता तिज्ज्यागी कितनी होती है आदी है। इत्ति की पॉएंट मापकरी त्री न्टू दसकी बावर आठ यानिकी तीन बोड़े दसकी बावर आठ एंपिती सेकेंड की अतिदिक चाल से गमन करता है। की दिशा की समानतर होती है, लैंस सुथ की बात करें, तो अनफॉन भी, माइनस अनफॉन you, बरावर अनफॉन एब, यहां भे में दूरी you है, पिदुथीं भे में दूरी भी है, और गोले ये लैंस की पॉकस्दूरी एब देखने को मिलेगी, किसी लेंस की चम्ता उसकी पाउकसदूरी का भी उत्कम होती है और इसका लेंस की चम्ता का ऐसा ही मात्रक आपको डायोप्टर है ठीक डायोप्टर है ठीक ऐसे भी आप एक कुश्चन से दिएगा है नहीं आप लोग देख सकते हैं इसकी भी पीडिया आप आपकी टलियर आप पर डाल देथी वहां से आप लोग डाउंलोड कर लीजी और रख लीजी वहां से भी आप लोग इन्हें सब को पढ़ते रहे हैं क्या करना है पढ़ते रहना एक से दुबार वहां से भी आप लोग पढ़ लेंगी तो कंप्लीट हो जाएगा मझे लगता है तो यह आपका दस्वा चेप्टर था चली व्यार्वी चेप्टर में मिलते हैं हम लोग मानों नेत्य दत्त रंग बिरंगा संसार देखेंगे बहुती मज्यदार चेप्टर हैं तो चली हम लोग बात कर रहे थे आपके इसमें हम लोग कक्छा दस्वी की बिग्यार यानि की साइंस के बारे में बात कर रहे थे याद रखिए इसमें हम लोग 10 चेप्टर अभी तक कतम कर चुए है यह आपका 11 चेप्टर है इससे पहले आपकी कक्छा 26 से जितनी भी बुक्स कवर की गई है उन सभी की किलासे और पूरी 12 तक कवर करवा दूंगा ठीक है चलिए तो 11 में में देखते हैं लोग मानो नित और रंग विरंगा संसा पिछली अध्याय में हम आप अध्याय में आपने लेंसों द्वारा फिरकास के आप वर्तन के बारे में अध्यन किया है आप लोगों द्वारा बनाएगे पिती विम्मो की प्रकिती इस्तिती और उनके आप एक्षी के साइच के बारे में भी अध्याय कर चुके है या ज्यान मानो नित के अध्याय में हमारी किस पिकार सायता कर सकता है मानो नित प्रिकास का उपयोग करता है और हमारे चार ओर की वस्तूं को देखने के लिए हमे समर्थ बनाता है, इसकी सरचना में ये एक lens होता है, और मानो नेत्म में lens का क्या पिकार है, चसमों में प्रेयोग किये जाने वाले lens द्रिश्टी दोस्वों को किस पिकार संसोदित यानि कि शही करते हैं, इस अध्याय में हम इन ही पिस्मों पर विच्यार भी करेंगों, आप देखते होंगे कि आपकी state PCS हो, या फिर civil service हो, आप लोग आचकल देख रहे होंगे कि NCEIT के बिना कुछ नहीं हो खटने वाला है, इसलिए तो कहता हूँ कि दो से तीन बार कम से कम NCEIT पढ़ ले, ठीक है पिछली अध्याय में हमने प्रिकास और इसके गुड़ों के बारे में अध्याय किया, और इस अध्याय में हमें इन्हे धार नाओं की प्रकिती में कुछ पेकास किये, परिगट नाओं की अध्याय में उपयोग करेंगे, हम इन्हें दनों स्पन्ने, सोईत पेकास के प्थोंने तथा आकास के नीले रंग के बारे में भी चल्चा करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग मानव नेत के बारे में। यहां यानि की हम अपनी आग के बारे में। यहां चित्त भी दिया हुगा है देख लिए जित्त ए आपको क्या है कच्छाब दिर्प ए द्रक तंतिका ए द्रिष्टी पटल ए आपको देखाई देरे होगी ए फक्ष माभी पेशियां ए आपकी सौक्ष मंडल परितारिका ए पुदली नेत्तोद ए क्रिष्टली है लेंस ह आपका मानोनित एक अतिन्द मूलवान एउनसुप ग्राही ग्यानिंदी है यह हमें इस अद्वो संसार तता हमारे चारों और के रंगों को देखने में योग बनाता है आत बंद करके हम बस्तूओं को उनकी गंद स्वाद उनके द्वारा उत्पन दोनी या उनको इस परस क करके कुछ सीमा तक पहचान सकते हैं तदा पी आपों को बंद करके रंगों को पहचानना पाना अस्तंब हो है इस वेकार समस्त ग्यानिंदियों में मानोनित सबसे महत्पूर है क्योंकि यह हमारे चारों के रंग वरंगे संसार को देखने योग बनाता है एक बात और आप याद रखी आप लोग खुद भी अनुवह करते होंगे कि आँख ना हो तो क्या होगा इसे आप लोग बहतर जानते होंगे मानोनित एक कैमरी की भाती है इसका लेंस निकाए एक प्रिकास ग्रही पर दे जिसे आप लोग रेटीना या पर दिश्टी पटल कहते हैं पर पित प्रिकास एक पदली जिल्ली से होकर नेत में प्रवेस करता है इस जिल्ली को आप लोग कौर्णिया या पर स्वक्ष मंडल कहते हैं जिल्ली नेत गोलक के अगड़ पेश्ट पर एक पारदर्स्टी उभार बनाती है और नेत गोलक की आकरती लगवग गोलाकार होती है और इसका व्यास आपको देखने को मिलेगा लगवग 2.3 cm होता है नेत में प्रवेस करने वाली प्रिकास कहिनों का अधिकांस अफवर्टन कौनिया के बाहरी पेश्ट पर होता है क्रश्ट लिए लेंस केवल बिवेन नेतूरियों पर रखी बस्तूओं को रेटीना पर फॉकसित करने के लिए आवरसर फॉकस तूरी में सूक्ष में समायोजन करता है कौनिया के पीछे एक सरचना होती है जिसे अब लोग परी तारिका कहते हैं परीतारिका गहरा पेश्ट यह डाय पराम होता है जो पुतली के साइज को नेत्त करता है और पुतली नेतू में प्रवश करने वाले पेकास की मातरा को नेत्त करती है अभी नेत लेंस रेटीना पर किसी बस्तू का ओलटा तथा बास्टविक क्यदीवम बनाता है रेटी न ये कॉमल सूख में जिल्ली होती है, जिसमें बियार संक्या में प्रिकास सुख्राही कोश्काएं होती है, पिदीप्त होने पर प्रिकास सुख्राही कोश्काएं सक्रिय हो जाती है, तथा विद्व संगनल उत्बन करती है, ये संगनल द्रक तंतिकाओं द्वारा मस और उस्थिस्ध को की सबस्थित करता है सब्सक्राइब Q7 उस अन्भाव करता है जिसेफीर अंत्तितोय को यह अन्णेस थे वश्टू तो यह सब्सक्राइब यह कर एक तरह से इसलिए आपको दिखाई दे रहा हुगा जो ना समझ में आ रहा हूँ इसलिए तो कह रहा हूँ कि आपकी सभी जो एक पर अबलम ए थी आपकी कि कौन सी किताब है पढ़ी जाए कहां मिलेंगी तो यह मैंने आसान बना दिया है कि आपकी सभी पीडियेप हैं टेलीग्राम बट डाल द लेकिन आप अपने से भी पढ़ते हैं तो बहुत जल्दी पढ़ लेंगे और आसानी से पढ़ लेंगे इसमें कोई किसी की आपको मदद भी जरूरत नहीं पढ़ेगे आप लोग खुश से भी पढ़िए अगर कहीं आपको जरूरत पढ़ती है अगर लगता है कि यह समझ म हो सकती है उधाराण के लिए पेकास अंचन में सम्मलित कोई भी सरचना जैसे की कॉर्णिया पुदली अभी नेतलेंस नेतोध तथा कच्छाब दिरब अत्वा रेटीना जैसी सरचना जो पेकास को बिद्धूत सिग्नल में परिवक्ति करने के लिए उत्तर दाई है या फिर द्रिक तंधिका जो इन सरचनलों को मस्तिस्क तक पहुंचाती है भी छती आपू श्तर बियत ऑर집 दिरब आप नहीं कि छी किर्वी निधा प्रस्टों करते हैं, तो आर Mang में कुछ देर तक आप उस कमरे की बस्तूओं को नहीं देख पाते हैं और तल आपी कुछ समय परश्यात आप उसे उसी मन्द-Prikas की कमरे की बस्तूओं यहुखै आंगी पुदली पंदल करती है जिसके साइच को परिटारिका की साहिता से बन्ला जा सकता है। आंग में कम पिकास प्रवेस कर सकते हैं लोग ise कर तो परिटारिका नेश्क पड़ाय चन्वारणी का सबकर पुदली की बड़ा बना देती है जिससे आप में अधिक प्रिवकास प्रवेश कर सके इस पेकार मंद प्रिकास में परितारिका की सिथिलता से पुदली पूर रूप से खुल जाती है इससे तीक है अब बात करते हैं हम लोग संबन्जन चमता अभिनेत लेंस रिसेदाल जलीवत पदार्थ का बना होता है जो अभिनेत लेंस होता है इसकी वक्ता में कुछ सीमाओं तक पक्षाम भी पेसियों द्वारा रूपांदर्ण किया जा सकता है अभिनेत लेंस की वक्ता में परीवतन होने पर इसकी फोकस दूरी भी परीवते हो जाती है जब पेसिया सिथेल होती है तो अभिनेत लेंस पतला हो जाता है इस विकार इसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है और इस इस्तिति में हम दूर रखी वस्तूओं को इस पर श्क्र द जाती है और अभिनेत्र लेंस जा अम मोटा हो जाता है पर डाम स्वरूप अपनेत्र लेंस की फोगस्दूरी घट जाती है इससे हम निकट रखी बस्तूओं को इस पर देख सकते हैं और अभिनेत लेंस की वह चमता जिसके कारण वह अपनी फोगस्तोरी को समाई विजित कर लेता है, उसे हम लोग सामन्जन कहते हैं, तदा पी अभिनेत लेंस की फोगस्तोरी एक निश्चित नियूंतम सीमा से कम नहीं होते हैं, किसी चपे हुए पेश्ट को आपके अध्यन् कर उसे पढ़ने का प्रयास कीजिए, आप अनुभाव करेंगे कि पितिवें में धुन्दला है या इसे आपकी नेत्रों के तनाव पढ़ता है, किसी बस्तु को आराम से सो इसपष्ट देखने के लिए आपको इसे अपने नेत्रों से कम से कम 25 cm दूर रखना होगा, तो एक सो इसपष्टर दर्सन की अल्गतम दूरी कहते हैं, इसे नेत्र का निकट बिन्दू भी कहते हैं आप तो, किसी सामान दिरिष्टी के तरोंड ववायस के के लिए निकट बिन्दू की आँख से दूरी लगबग 25 cm होती है, वह दूरतम बिन्दू जिस तक कोई नेत्रों को से इसपष्ट देख सकता है, नेत्र का दूर बिन्दू कहलाता है, सामान नित्र के लिए यह अनन्द दूरी पर होता है, दूर बिन्दू की बात कर रहा हूं, अनन्द पर होता है, इस बेकार आप नोट कर सकते हैं कि एक सामन नेत्र 25 cm से अनन्द दूरी तक रखी, सभी ब प्रेक्तियों के नेत्व का कृष्टलिये लेंस दुदिया या फिर धुंदला हो जाता है इस इस्तिती में मौतियाविंद कहते हैं आपने सुना भी होगा काफी हमारे देस में काफी समस्या बनी हुई है इसके गारण नेत्व की दरिष्टी में कमी या पूर रूप से कर देविंद की सल्चे किसा के बश्चात दरिष्टी का बापस लौटना संबाव होता है अब बात करते हैं दरिष्टी के लिए हमारे दो नेत्थ क्यों है किवाल एक ही क्यों नहीं है यह भी काफी कुश्चन्स पूच लेता है कोई कई बार इंटर्व्यू में भी आपका पूछ लेता है कि दो नेत की क्या जरूरति जब एक से काम चल सकता है तो एक नेत की वज़ाए दो नेत के हमें अनेक लाव है कौन को उसे लाव है इससे हमारे हमारे दिरिष्टी छेत विष्टित हो जाता है और मानाओ कि एक नेत का छेत दिरिष्टी से छेत लगवख 150 बात्ता में किसी मंद्र प्रिकासित बस्तू के संसुचन की सामर्थ एक की वज़ये दो संसूचकों से बढ़ जाती हैं आप भी अपनी देन्क जीवन चर्या में मतलब देखते होंगे कि एक कि क्यों जरूरत दो की है एक की क्यों और एक पर काम क्यों नी चल रहता है सिकार करने वाले जन्तूओं के दो नेत प्रया उनके सिर्व पर विप्रीत दिशाओं में इस्तित होते हैं जिससे कि उन्हें अधिक्तम विस्तित द्रश्टी छेत प्राप्त हो सकें परन्तु हमारे दोनों नेत सिर्व पर सामने क्योर इस्तित होते हैं इस बेकार हमारा दृष्टी चेत्य तो कम हो जाता है परन्तु हम त्री विम चार चुकी का लाब में जाता है एक नेत बंद कीजिए आपको संसाल चप्टा कीबल दुई विम लगेगा दोनों नेत को लिए आपको संसाल की वस्तू में गहराई की तीसरी विमा दिखाई इसलिए पितेक नेत किसी वस्तू का थोड़ा सा भिन पितिविम में देखता है हमारे मस्तिस्क दोनों पितिविमों का सहयोजन करकी एक पितिविम बना देता है इस पेकार अत्यरेक्त सूचना का उपयोग करके हम यह बता देते हैं कि कोई वस्तू हमारे हमारे कितनी पास ह तो आप दो से जल्दी काम कर लेंगे और अच्छा बेहतर काम करेंगे तो इसके लिए एक तरह सी आनी है कि यहां से आपका डारेक्ट पूछ लेता है दरश्टी दोस्त तथाउन का संसोरन इससे प्रेलिम से में कुश्चन सापके कई वार आ जाते हैं कभी कभी नेत धीरे-धीरे अपने समझस से चमता पूर सकते हैं ऐसे ही स्थितियों में बैक्ती वस्तूओं को आराम से कि कुश्चन फेपर पुरान है देख लेना जिस भी परीक्षा में हो मैं यह नहीं बोला हूं कि सिविल सर्वेस हो या कोई स्टेट फीशिक्स आप जो भी परीक्षा की तर्यारी करा है ठीक है इसलिक है रहता है एक अंदाजा लग जाता है कि कहां से कितने कुश्चन पू कि और आपके सिविल सर्वेस की उनकी सभी आप मिल जाएंगे प्लेलिस्ट सुची में जाए मुझे लगता है सिविल सर्वेस हो या पर कोई भी एकजाम हो जी के जीएस काफी कवर करवा दिया गया है इससे बाहर नहीं जाएगा परमक रोप से दरश्टी के तीन सामान को पयोग से संसोधित किया जा सकता है हम नहीं दोस्तों तथा उनके संसोधन के बारे में संशेप में नीचे चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करते हैं निकट दरश्टी दोस के बारे निकट दरश्टी दोस की निकट दरश्टिता भी कहते हैं से क्या कहते हैं निकट दरश्टिता भी कह देते हैं निकट दरश्टी दोस कोई बेखती निकट रखी बस्तूं को तो इसपर्ष देख सकता है परन्तु दूर रखी बस्तु को यह वह इस पर्ष्ट रूप से दिखाई देगी लेकिन दूर की बस्तु इस पर्ष्ट रूप से आप नहीं देख पाएंगे ठीके और दूर दिरिष्टी में इसका उल्टा हो जाएगा ऐसे दोस्त योगत ब्यक्ति का दूर बिंदू अनन्त पर ना होकर नेत के पास आ जाता है ऐसा ब्यक्ति कुछ मीटर दूर रखी बस्तु को ही सो इसपच देख पाता है निकत दृष्टी दोस्त नेत में किसी दूर रखी बस्तु का पितिमें दृष्टी पटल रेटीना पर परनकर द्रश्टी पतल के सामने बनता है इस दोस्ट के उत्पन होने की कारण, अभी नेत लेंज की वक्ता का द्यधेखोना और नेत गूलक का लंबा हो जाना, इस दोस्ट को किसी उपयोग चम्ता की आउतर लेंज, इसे भी याद रखना, आउतर लेंज अपसारी लेंज की यह उपयोग दारा संसोधित किया जा सकता है यहां कुछ दखाई दे रहा होगा निकट दरश्टी दोस्ट चेत का दूर बिंदू ठीक है और निकट दरश्टी दोस्ट इव्थ नेथ हो गया है यह आपका यह निकट दरश्टी दोस्ट का संसोधित आउतल याद रखी इसमे दोसी, 11.2 यहां में दर्साया गया है यह है आपका क्या है आउतर लैंस, ओबिव चम्दा का आउतर लैंस बस्तु के पितिविम को बापत दरिश्टी पटल प्रेंटीना पर ले जाता है और इस पेकार इस दोस्त का संसुदर याने की ठीक किया जा सकता है तुर आप देखें इसमें क्या होता है दूर दरिश्टी दोस में दूर की बस्तु तो आपको इस पश्ट दिखाई देगी लेकिन जो निकट की बस्तु हो गई इस पश्ट आपको दिखाई नहीं देगी ठीक है और निकट दरिश्टी दोस में गया था जो पास की बस्तु थी वो तो इस पश दिखाई नहीं देर दिए ऐसे दोस योगत ब्यक्ति का निकट बिंदू सामान में निकट बिंदू 25 cm से दूर हट जाता है और ऐसे ब्यक्ति को आराम से स्विस्पर्ष्ट पढ़ने के लिए पथल सावगरी हो नेत से 25 cm से काफी अधिक दूर पर रखना पढ़ता है इसका का करने यह हैं कि पास रखी बस्तू से आने वाली पेकास के ने दिरिश्टी पटल यारी के रेटिना के पीछे होक्सित होती है जैसा कि चित 11.3 B में दर्साया गया है इस दोस को उत्पन होने कारण क्या है अभी नेत लेंस की पॉकस दूरी काहत देख हो जाना और दूसरा है नेत लोलक का छोटा हो जाना है इस दोस को उपयोक्त चंथा के अभी सारी यानि की उत्तर लेंस का उपयोक एक संसो दित यानि की सही कंगा जा सकता है इसे चित 11.3 सी में दर्शाय गया है, उत्तलेंस युक्त चस्में दरिश्टी पेटल पर वर्स्तु का पिती विम फॉक्सित करने के लिए आफसे अतरिक्ष चम्ता पितान करते हैं, यह आपको दिखाई दे रहा हुआ, दिरीग दरिश्टी दोस्त नेत का निकट बिंदू, और यह दिरीग दरिश्टी दोस्त युक्त नेत हैं, और यह सही किया गया है, दिरीग दरिश्टी दोस्त का संसुद है, देकए एक बात तेओर बड Mund Day इसमें जो निकट दरिश्टी दोस है, इसे सही कैसे किया जा सकता है, अब उत्तर लेंस या फिर अफ सारी लेंस का उप्योग करके, ठीक है, और दूर दरिश्टी को उत्तर लेंस या फिर इसे दूर दरिश्टी दोस को किस से सही किया जा सकता है, उत्तर लेंस या अभी सारी टीक है यसे याद रखी कई बार वंडे एक्जाब में डारेक्ट कुश्चन्स पूछ लेता है या फर एक इंटर्वीव में भी पूछ लेता है पर तीसरा एक जरा दूर द्रिष्टिता जरा दूर द्रिष्टिता आयू में विद्धी होने के साथ मानवश नित कर कि समयन चम या पक्ष मापभी पेसियों की धीरे-धीरे दुर्वल होने तथा क्रिस्टलिये लेंस के लचीलेपन में कमी आने के कारण उप्पन होती हैं कभी-कभी किसी व्यक्ति के नेत्त में दौनों ही पेकार के दूर्व निकट द्रिश्टी तथ दूर्व द्रिश्टी दोस्त हो सकते हैं ऐसे व्यक्तियों को वस्तुओं को सुइस्पस्ट देख सकने के लिए प्रया दूई-फॉक्सी लेंसों की आप सकता होती है सामान पिकार की दूई पॉक्सी लेंसों में उतल तथा उतल दोनों लेंस होते हैं उपरी भाग उतल लेंस होता है या दूर की बस्तूं को सोईसपष्ट देखने में सहायता करता है निचला बाग उतल लेंस होता है, या पास की बस्तुओं को सुस्पर्स देखने में सहायत होता है, आजकल संस्पर्स लेंस अत्वा सल लेंस दिरिष्टी दोसों का संसोधन संभा भी है, तो निकट दिरिष्टी दोस में आप आउतल लेंस का, दूर दिरिष्टी दोस में उत यो किया जाता है इसमें अउतल भी होता है और उतल भी होता है एक कुश्चन से दिए गए हैं तो इने भी आप देख सकते हैं ओपर जो टॉपिक आप लोग ने पढ़ा है अब बात करते हैं लोग प्रिजी में से पिकास का अब वर्तर आप अध्यन कर चुके हैं कि एकायता क काच की सिलेब से गुजर्ने पर पिकास किस पिकार अबवर्तित होता है समानंतर अपनले तक kwest पिश्ण Herset लीए जैसा कि काच की सलेब में होता है अब वर्तित करण आप्टित करण के सबन्तर होती है तिदामी पार्ष में यह कुछ हे बेस्तापित हो जाता है किसी पारदर्सी पिजम से गुजरने पर प्रिकास किस पिकार अबर्टित होगा काज की एक तिरबुज पिजम पर विचार किए इसके दो तिरबजा कर आधार तथा तीन आयता कर फार्स पिष्ट होते हैं इफिस्ट एक दूसरे पज्युके होते हैं, इसके दो फार्ज फल्कों के बीच कोण को पिजम कोण कहते हैं, क्या कहते हैं? पिजम कोण. और आएए हम एक क्रियाकलाप के द्वारा अध्यान करें कि काज के तिरोग पिजम से गजरने परपिकास किस पिकार अबवर्जित होत कि जरा सोचिए क्या सोचिए आद्भूत बस्तुमों का बैडन करते आप जिन्हें देख सकते हैं आप चंकीला दीप्त सूर कहते हैं कहते हैं आप अनुभव मैं भी अनुभव मैं भी करता दीप्त सूर का ताफ पर समय ना पाया अब तक यह मैं बनाता कैसे वह दिन और रात सी सिब बेर द्वारा अंगरी ही भासा में रचित कविता की कुछ पंगतियां का हिंदी रोपांतन है उपर क्या आप जानते हैं कि हमारे नेथ हमारी वित्यू के वश्चात भी जीवित रहते हैं अपनी वित्यू के परश्चात नेत्य दान करके हम किसी नेत्य ही वैक्ति की जीवन को प्यकास से भार सकते हैं हमारे देश में इस तरही परंपरा कह लिजे आप लोग की चाहे कुछ भी कह लिए कम ही देखनी मिलत कम ही अपना तरी का कोई यह किया जाता है आप agreement है आप देखते हैं कई लोगों इक तरह से comfort की परिवार बाले भी मुझे करते हैं मुझे लगता है कि करना चाहिए इससे क्या होगा कि कई लोगों की जिन्दगी भी बचाई जा सकती है समझ रहे हैं वेकास की देशों की लगभग 3.5 करोड़ बैक्ती दरश्टी है और उसमें से अधिकास की दरश्टी ठीक की जा सकती है कौणिया अंदेता से पीडिल लगवग 45 लाग बैक्तियों को नेतदान द्वारा प्राफ्त कौणिया के त्यार उपन से ठीक किया जा सकता है इन 45 लाग बैक्तियों में 60-30 बच्चे 12 वर्ट से कमायों की है अताहा यदि हम द्रिष्टी का बर्दान प्राफ्त है तो क्या ना इसे हम उन्हें अपने नेतदे कर जाए जिसके पास द्रिष्टी नहीं है नेतदान करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इससे क्या होता है कि देखी आप लोग कोई माल नी जाए कि मैं तो चाहता हूँ कि भगवाल किसी के साथ द्रोगन ना हो एक्सिदेंट ना हो फिर भी अगर हो जाता है तो आप सोची उसे तो बचाय नहीं जा सकता है अगर कोई दूसरा जिंदा देख पा रहा चल पा रहा तो यह तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ी पुसी की बात है लेकिन हमारे आप देख देख्ञी समाल में इस तरह कि एक दरह से देखा ही नहीं जाता है किया ही नहीं नेत्यदान करने बाला व्यक्ति किसी भी आयू वर्ग अत्वा लिंग का हो सकता है चस्मा पढ़ने वाले या मौती अविंद या ओप्रेशन करा चुके व्यक्ति भी नेत्वार कर सकते हैं इसमें कोई भेदभाव नहीं है मधू में यह अद्वा उच्छे रक्तिदाप से पीड़ित व्यक्ति दमे की रोगी बाब वे व्यक्ति जिने कोई संक्रमक रोग नहीं है वे भी नेत्य कर सकते हैं मित्यू के बश्छा 6-6 गंटे की वीता नेत्य निकाल ले जाने चाहिए अब समीब की नेत्य बैंक को तुरंथ सुचे करने चाहिए नेत्य बैंक की टीम दिवंगत व्यक्ति की घर पर यह पर अस्वताल में नेत्य निकाल लेगी नेत निकालने में मात 10-15 मिनिट का समय लगता है यहीं एक सरल पिक्रिया है और इसमें किसी बगार का विरूपन नहीं होता है ऐसे व्यक्ति जो AIDS है या Hepatitis B या फिर आप देखेंगे सी जलवी ती या ती लिव लोक कीमिया धनुस्तम एहजात परीका सोथ या फिर मस्तिस के सोथ से संक्रित हैं जिनकी इसके कारण मित्यू हुई है नेत दान नहीं कर सकते हैं तो यह भी ध्यान रखना होगा ठीक है नेत बैंक दान किये गए नेत्रों को इकतित करता है उनका मुल्यान करता है और उन्हें बिद्रित करता है सभी दान किये गए नेत्रों का चिकिस्टा के उच्छ मांदनों द्वारा मुल्यांकन किया जाता है पित्यारोपन की मानकों पर खरे ना उतरने वाले नेत्रों को म अंता से पीड़े चार व्यक्तियों तक को दरिश्टी पिदान कर सकता है आपने देखा हुगा कई मोविया भी बनाई गई हैं इस पर लिकेन आप लोग क्या करते हैं कि सही चीजों को फलू नहीं करते हैं आप लोग गलत चीजों को तुरंद फलू कर लेते हैं किरिया कल आप 11.01 को देखते हैं आंगे बढ़ते हैं एक ड्राइंग बोड़ पर ड्राइंग पिनों की सायता से सफेद कागज की इस सीट लगाई है इस सीट पर काज का पिजम में इस पेकार रखिए कि इसका तिरभोजाकार फलक आधार बन जाए एक पेंसिल का प्रियोग करके पिजम की सीवा रेखा खीचिये पिजम के किसी एक अबवर्थक पेष्ट एवी से कोई कौन बनाती हुई एक सरल रेखा पी खीचिये रेखा पीई पर दो पिने बिंदू पी और क्यू पर गाड़िये जैसा कि चित 11.04 में दरसा आए गया हा आला केसी की और से पी तथा क्यू पिनो के पिती विम्मो को देखिये आर तथा एस बिंदू पर दो और इस पिने इस पिकार गाड़िये कि पिन आर और एस पिन पी और क्यू के पिती विम्मो की एक सीधी रेखा में दिखाए देती है देखिए सीधा मतलब है कि पिती में म के कांच के पिजमे को हटाईए रेका पी पिजमे की सीमा रेका के बिंदू ई पर मिलती है चित 11.4 बहें दिखाया भी गया है देख लेते हैं आगे यह बात की जा रही है चलिए और इसे देख लेते हैं फर वच्छे से देख लेए इस पिकार बिंदू आर तथा एस को एक रेका से जुड़िया और तथा इस रेका को इस पिकार आगे बढ़ाईए कि आप पिजमे के फलक AC से एब पर मिले हैं हम पहले ही देख चुके हैं कि पेनों पी तथा क्यू को मिलाने वाली रेका फलक AB से इस पर मिलती है वो इस एब को मिलाई है पिजम के आप वर्तक पेश्ट AB तथा AC पर करमसा बिंदू E तथा F पर अभीलब कीची चित्थ 11.4 में दर्साय अंसर आपतन कोंड आप वर्तन कोंड और निर्गत कोंड को निचिनिच कीजिए यह आपको देखाई देरा हुगा और A, B, C, A, S, R, F, E कोंड, M, M, N, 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 H, G, E, Q, P, P, क्या, P, E, A, आप देद के रहने हैं, E, F, E, F, E, F, E, F, A अब देद के रहने हैं, F, S, F, S, P, E, F, I, F, E, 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 F किरन और EF अफ़वर्टिक किरण है, EFS निर्गत किरण है, आप देख सकते हैं कि पहले पेश्ट TAB पर पेकास कि करण भायू से काच में प्रविश कर रही है, आप रवर्टन के परश्चात पेकास की करण अभी लंब की और मुड़ जाती दूसरे पेश्ट पर एसी पर विकास की करण कांच से वायू में प्रिविस कर रही आता या अभी लंब से दोर मुर्ती है पिजमे के पितेक अब वर्तक पेश्ट पर आपतन कौंड तथा आपको वर्तन कौंड की तुलना कीजिए क्या है कांच की सलेब में हुए जुकाओं क के समान ही है पिजम की पिषय से आकिरती की कारण निर्गत किरन हापातित किरन की दिसाने कौंड बनाती है इस कौंड को विचलन कौंड कहते है इसस तरव है मैं कौंड धि दिचले कौंड है उप्तिक रिखली एगलाब में कौंड की त esti stap शरहं अब बात कर दें काट के Archie इस पेशन पर विचार करने से पहले हम फिर से पिजमे से होने वाले पिकास के अबबर्दक को देखते हैं काज के पिजमे के जुके हुए अबबर्दक पेश्ट एक रोचक परिगंटना दर्सा आते हैं आईए इसे क्रिया कलाब दोरा समझते हैं क्रियाकल आप 11.2 गत्य की एक मोटी सेट लेजिए और इसके मत्य में एक छोटा चित दिया आए आप एक पतली च्री बनाजिए पतली च्री पर सूर का पिकास पढ़ने देजिए इससे सुईत पिकास का एक पतला किरंट पुंच प्राप्त होता है आप काँच का एक पिजम में लीजिए और इससे ततंचित 11.5 में दरसा इंसाल जिरी से पिकास को इसके एक फलक पर डालिए पिजम को धीरी से इतना गुमाईए कि इससे बाहर निकलने वाला पिरिकास पास रखे किसी परदी पर दिखाई देए आप क्या देखेंगे आप व पढ़ना है उसके पढ़ने के बाद आपको क्या करना है नीचे जो आपका इतर सिपहराव गिराफ दिया जाता है इससे जरूर देखना है आपको क्योंकि यही इसका नेस्केस रहता है संभावता प्रिजम से आपते स्वेद पिकास को रंगों वर्डों की पट्टी में विवक्त कर दिया है इसे रंगीन पट्टी के दोनों सरों पर दिखाई देने वाले वर्डों का क्रम है क्या है दिखाई देने वाले विवन वर्डों का क्रम क्या हो रंगों का क्रम क्या ह हो गया सुइद पिकास कुन यहां को दिखाए भी दे रहा हो तो इस पिकास का स्पेक्ट्रम पिसिद परिवर्डी सब्द विग गयोर आपको बर्डों के क्रम याद रखने में साहता करेगा इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं हजर्ट पिकास के अब अभी वर्डों की इस बेंड को स्पेक्ट्रम करता हैं क्या केते हैं वुषए पर अपने देखा है कि स्वेथ पिकास पिंच में द्वारा इसके साथ अब अब भी वर्डों में यानि की रखों में विच्चभित हो जाता है हमें यह वर्ड क्यों पर आप्त होते हैं किसी पिजम से गुजरने के बश्चात पिकास की बिविन वर्ड आफदित किरन के साफिक्च अलग-अलग कोड़ पर जुखते हैं और मुड़ते हैं लाल पिकास सबसे कम जुखता है जबकि बैगनी आपको सबसे अधिक जुखता हुआ दिखाई देगा इसलिए पितेग बर्ड की कहने अलग-अलग पफों के अनुदिस निर्कत होती हैं और गतना सोइस्पर्ट के दिखाई देती हैं या सोइस्पर्ट बर्डों का बेंड ही हमें इस्पेक्ट्रम की रूम में दिखाई देता है सुईद पिकास के इस्पेक्ट्रम का पुनरही हो जन्हें दिखाई दे रहा होगा आई एक नीटन ने सरवपितम सूर का इस्पेक्ट्रम प्राप करने के लिए काज के पिजम का उपयोग किया एक दूसरा समान पिजम उपयोग करके उन्होंने स्वेध पिकास कि इस्पेक्ट्रम के वर्डों को और अधिक विवक्त करने का पैतन किया किन्तु उन्हों उने और अधिक वर्ड नहीं मिल पाए। फिर उन्होंने चित 11.6 की भाती एक दूसरा सरफ सम पिजमें पहले पिजमें की साफिक छुल्टी इस्तिती में रखा। इस स्पेक्ट्रम के सभी वर्ड दूसरे पिजम से फोका गुज़िए। उन्होंने देखा क कि दूसरे पिजम से सुईत पिकास का करेट पुझ निर्गत हो रहा है। इस पेक्ट्रण से न्यूटन को यह विचार आया कि सूर का पिकास साथ बढ़नों से मिलकर बना हुए। कोई भी पिकास जो सूर के पिकास का साथ दिरिशत स्पेक्ट्रम बनाता है यह सुईत पिक परीड छेपन के कारण होता है। इंद्धन उस्तधियों सूर के विपरीद दिसाब में बनता है। जल की सुक्ष मूने छोटे पिजमों की बादीकार करती है। सूर के आपतित पिकास को आप वर्थित तथा विच्छेब Praise करती है। तत्क शायत अंतरिक परवर्थित करती है। और अंधताजल की वूने से बाहर निकलते समय पिकास को पुणहा अभूबर्थित करती है। इस तरह से इंदेधन उसका बनना पिकास के परीड चेपन तथा आंत्रिक परावर्तन की कारण बिभेंट वर्ण पे छड़की नित्रों तक पहुचते हैं यदि सूर की आपकी पीट की ओर हो और आप आपकास की ओर धूब बाले किसी दिन किसी जल पर पाद अध्वा जल के अध्वारे में देखें तो आप इन दिन उसका द्रस्त देख सकते हैं अब बात करते हैं वायू मंदली ये अब बर्दन की बारे में आपने संभावता कभी आगया भटी अध्वा किसी उसमें ये बीवी रख बिकी रख की उपर उठती गरम वायू की विच्छोब्द पर अधिक गरम हो जाती है गरम बायू अपने ऊपर की ठंडी वायू की तुल्ला में हल्की यानि की कम सबन होती है और इसका अब बर्दनांग ठंडी वायू की अब एक्टा थोड़ा कम होता है क्योंकि अब बर्दन अब वर्दक माध्यम बायू की बहुतिक अवस्था हैं इ लगू इस तर पर बाई मंडली अब बरतन इत्वी के बाई मंडल के कारण पिकास का बरतन का ही एक प्रभाव होते हैं तारों का टिम्टमारा बिढ़ है इस तर पर एक ऐसी परिगटना है आए देखे इसकी ब्याक्याम किस पेकार कर सकते हैं यह भी आपसे पूछ लेता है कि तारों का टिम्टमारा किस कारण टिम्टमारते हैं तो चलिए इसके बाई मंडली अब बरतन के कारणी तारे टिम्टमारते पितीत होते हैं याद रखना बाईमनदल ये अफोवरतन के कारण है पंधमी की बाईमनदल में प्रवेश करने के मरक्षाथ पिथभी के पेश्ट पर पहुंचने तक कारे के कब्रिकात नें तर आ परिवर्थित होता है और दाइमंटल अ बरतन उसी मातजह में होता है जिसका क्रमेक परिवर्थित अब असको आविलंग कि यो जुखा देता है और अता हा तारी की अवासी इस्तिति उसकी वासथवोय की तेसी से कुछन होती है। झेतिज के निकत देखनये पर को यी तारा अपने अपणी वास्थवेक की इस्तिती से कुछ ज़्य उचाई होता है और इसके आरिक्ट जैसा की ऐसी पर इस्तिती में पिछली अनुभाग में बैर्ण किया जा चुका है, तारी के यह है आवास की इस्तिती भी इस्ताई नावकर धीरी धीरी थोड़ी बदनती भी रहती हैं, क्योंकि पिधवी के वाईमनल की बहुत तिक आवस्ताई इस्ताई नहीं हैं, क्योंकि तारे बहुत दूर हैं, और अत आपों में फिर्वेश करने वाले तारों की पिकास मात्रा जिल मिलाती रहती हैं, इसे ही हम लोग टिम्टिमाते भी कहते हैं, जिसके कारण कोई तारा कभी चमकिला पितीत होता है, तो कभी दुंदला, जो की टिम्टिमाहाट का प्रभाव है, बाईमनली अपवर्तन के कार ग्रह तारों के बेक्षा इधभी के बहुत पास है, जो इसलिए उन्हें 32 ऑस्रोत की भाटी माना जाए सकता है, यदि हम ग्रह को बिंदु साइच के अनेग प्रिकास रोतों का संग्रह मान लें, तो सभी बिंदु साइच की प्रिकास रोतों से हमारा, हमारे नेत्रों में प्रवेश करने वाले पिकास की मात्रा में पुल परिवतन का उसत मान सुन होगा, इसी कारण टिम्टमाने का प्रभाव निश्प्रभावित हो जाएगा, यही कारण है कि ग्रह नहीं टिम्टमाते हैं। कौने बाइओ बंडली अप वर्तन का सूर्योदर तरता सुरियास्त पर क्या प्रभाव當然, अर्धिम सूरियोदर और विलमीच सूरियास्त बाइओ यहारि कि सूर उगने से 5 Desde 1992 दोभने से 2 मेंच बाक ततक दिखाई दिदता हैं गया राते सूर का वस्ताव में 6 को पाहर करना है 11.10 में सूर की छेची साफक के वास्तिविक द था आवासी सितियार दर्साई हैं गये हैं चप्टी पितेत होती है, सूर की आवासी इस्तिती है, अब बात करते हैं, पिकास का पिकीड़न, पिकास था हमारे चारोर की वस्तूओं के बीच, अन्योन की रिया के कारणी है, हमें प्रक्किती में अनेक आश्चेजनक परिगटना है, देखने को मिलती है, आकास का नीला र पिछली काक्षा में आपने कोलाइडी कड़ों द्वारे पिकास के पिकीड़न की विसय में अध्यन भी किया था, किसी वास्तविक विलियन से गुज़ने वाले पिकास करण पोजी का मार्ग हमें दिखाई नहीं देता है, तो आपकी किसी कोलाइडी विलियन में जहां योग एक तरह से करके बताया जाता है, पूरा चित्य का सहरा लिया जा रहा है, इससे अच्छा मुझे लगता है कि NCE IT इतनी सरव भासा में लिखी हुए, तो हर कोई समझ लेगा, और मुझे लगता है कि आप सिविल सर्वेस या इस्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो इन करणों में दुआ जल कि सोक्ष मुझे दोल के निलंबित कर बायू के अडूं समलित होते हैं, जब कोई पिकास करण कुझ ऐसे महीन करणों से टगराता है तो उस करण कुझे का मार्ग दिखाई दिने लगता है, इन करणों से विसरेट पिकास प्रावर्दित होकर हमार पिकास करण पुझे प्रिविस करता है तो इस परिगटना को देखा जा सकता है, इस पिकार पिकास का पिकीडन करणों का द्रस्ट बनाता है, जब किसी घने जंगल की बितान से सूर का पिकास गोजरता है तो टेंडल प्रवाह को देखा जा सकता है, जंगल की कोहासे में ज सूर की एक चोटी सी करण दिखाई देती है या आप वेर्प के नीचे आप बैठे होंगे तब दी आपको दिखाई देंगे पिकीडित पिकास का वर्ड पिकीडन करने वाले करणों के साइच पर निर्वा करता है अतरग अध्येंद सूच्म करण मुख रूप से नील पिकास को पिकीडित करते हैं जबकि वर्ड साइच के कड अधिक तरंग धहर्ड के पिकास को पिकीडित करते हैं जदी पिकीडन करने वाले कड़ों का साइच बहुत अधिक है तो पिकीडित पिकास स्वेधी पितीत हो सकता है अब बात करते हैं स्वक्ष आकास का रंग नीला क्यो एक तरह ऐसे कुश्चे फॉम में दिये जा रहे हैं और आपको नीचे आंसर भी बताया दिये जा रहे हैं बायू मटल में बायू के अडू तथा अन सूक्षम कड़ों का साई दिरस्त पिकास की तरंगधर के पिकास की अपिक्षा नीले वर्ड की ओर के कम तरंगधर के पिकास को पिकीडित करने से मैं अधिक प्रभावी है लाल वर्ड की पिकास की तरंगधर नीले पिकास की अपिक तिक मान नीला पिकास हमारे नेत्रों में प्रिविस्ट करता है।श क्लम दोना gångरा करें, यह क्लिए को यूदि कत अभित है, अग्रिष क ओड़िये होता है।म क्ला से लिएगोर झा Kayla का उड़ाती हो स्वाहेन, इतने उछाइब करता है। कि चैनलिता POL ॐ। यहाइं दूर से देखने पर भी लौनakahी दिखाई देखला ही देता है कि आप चौराहओं पर लाज रहती है यह संक्यकित कि सिलिट लगे रहती है लाल रंग में क्यें होती हैज तो इस आपका उत्रेसका भी हो गया अब बात करतें सॉर्योदर और सूरास्त के समय सूर का रग किया आपने सूरियोदर अधान सूर्यास्त की समय प्रक्रों कुछ देखा है युद इस अने देखा होगा क्या आपने सोच है कि सूर्य तढ़ा उसके आसबास का ल्यका आकास रगताब क्यों कितीत होता है कि आकास के नीलेonterन ततीत होने को समझने के लिए आई एक किरिया कलाभ करें किरिया कलाभ 11.3 कोई अभिशारी lens L1 उत्तर lens लेकर इसके focus परसोईत पिकास का तेपय सुरोद रखिए लेंस पिकास का एक समानंतर करण पुंज पिदान करता है पिकास की समानंतर करण पुंज को स्वक्ष जल से बरे एक पारदर्सी काश के ट्रेंट से गुजारी है किसी एक गत्ती में बने एक बिट्टा का चित सी से इस पिकार करण पुंज को गुजरने दीजे कि चित 11.11 में दरसाय नुसार एक दूसरे अभिसारी लेंस कब्रेव करके वित्कागर चित का इसपर्ष्ट कितीविंब पर्देपर बनाई। टैंक में लगबग 2L स्वक्ष जल लेकर 200 ग्राम सोडियम थायो सल्कृट हाइपो गोलिए। जल में लगबग 1-2 ml सांद सल्कृट अब आप क्या देखेंगे। कोलाइड बिलेन में पिकास के पिक्षट करने का एक प्रबंद है। लगबग 2-3 मिनिट के बच्चाद आप सल्कृट के सूप्ष में कड़ों को आओ छेपित होते देखेंगे। जैसे ही सल्कृट के कड़ बनना प्यारम होते हैं। आप कांच के टैंक के 3 पार्ट से नीला पिकास देख पाएंगे। और यह सल्कृट के सूप्ष में कुलाइडी कड़ों द्वारा कम तरंग है कि पिकास के बिगेडन के कारण होता है। और कांच के टैंक के चौथे पार्ट से बित्ताकार छित्दिकीवों से पारगत पिकास के रंग का पिच्छे बिक्चन कीजिए। यह पिक्चन हती रोचक है क्यों भी परदे पर पहले नारंगी लल, लाल और पर चमकीला, किरमीजी, मीजी लाल रंग दिखाई देता है। यह क्रियाकला प्रिकास के पीगी रंग को नेदेशित करता है, जिससे हमारे आपको आकास के नीले रंग और सूर्यादतता सूर्यास्त के समय सूर के रखता पितित होने को समझने में सहयता भी करता है, लाल रंग। और डिया चेतिच की समी विष्टे सूर से आने वाले प्रिकास हमारे नेत्म तक कहुंचने से पहले पित्वी के वायुम्डल में बाई की मोटी परतों से गुजयता है इस तरह से सुर्य दर्दना सूर्यास्त के समय सूर का रख्थाब यानि कि लाल चेतिच के निकर सूर नी तब उर्दू वर्ष्थ, नीले पिकास का कम पिकीड है, तद आपी जब सूर्ष सर्ष से ठीक ऊपर हो तो सूर्ष से आने वाले करम पिकास, अब एक छाक एक कम दूरी चलेगा, दोफेर के समय सूर स्वेध पितित होता है, क्योंकि नीले तथा बैगनी वर्ष की बहुत थो ने वाला फिकास अधिक तरह निम्दहर का होता है, और इससे सूर्योदे या सूर्यास्त के समय सूर्ष रखताव यानि कि लाल पितित होता है, तो सबसे अच्छी बात है है कि जो भी इस चेप्टर पढ़ते हो, उसके नीचे आपको एक निस्कस भी दे दिया जाता है, कि पार्ट को पढ़ने का क्या उद्दिश था आपका, क्या-क्या सीखा है अपने, नेत की वाय चमता जिसके कारण हुए अपने फॉकस दूरी को समाय विजित करके निकट दूरस्त बस्तूं को फॉकसिक कर लेता है, नेत की समझन, चमता कहलाती है, वह है अलपतम दूरी जि दुर्ष्टी के साम्हां रउवर तक दोस्त की भात करें तो निकट दरिश्ती दूर, दिरुइग दूर दूर दिरुष्टी दूर ता तीन पेकार के हुटते हैं, निकट दुर दूर्ष्टी दूर रखी बस्तू का कि अथियर दुर दृष्टी की बात करें, ने करें सूर रखताव यानि के लाल पितीत आपको होता है तो ए था आपका ग्यारवा चप्टर इससे सम्मधित कुश्चन्स दिए गए हैं इन्हें आप लोग देख सकते हैं याद रखे आपकी जो भी जितनी भी पीडियेफ आपकी टेलीग्राम पर डाल देगें तो चलिए वारव आपके लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में इसमें हम लोग कच्छा दस्वी की ग्यान के बारे में बात कर रहे थे इसमें आपके 11 चेप्टर हम लोग कतम कर चुके हैं और आज बात करेंगे बारेवे चेप्टर के बारे में बिद्दुत के बारे में ठीक के जा रही है जो आपकी civil service और state PCS के लिए महत्पूर्ण है, उसी के point भी उसे पढ़ा जा रहा है, ठीक है? बिद्धुत, आप लोग देखते होंगे कि आज के समय में नभी करनी ये उर्जा पर ध्यान दिया जा जा रहा है, यानि कि कहने का मतलब है कि आप जानते हैं कि पेट्रॉल हो, प्रिचाहिकर्चा तिल कोई भी हो, डीजल हो, आप देखेंगे एक उस समय के बाद कोईलावी हो जाएगा, ये भी खतम हो जाएगा, तो उसके बाद भी नुमारे सावने बिद्धुत के लिए समस्या खड़ी हो सकती है, इसलिए हम ऐसी उर्जा यानि कि बिद्धुत पर ध्यान दे रहे हैं, जो मानाओ की जिंदगी के साथ चलती रहे, जैसे आप सोच चिए, सूर उ बेएगी, ठीक है, बिद्धुत का अधुनिक समाज में एक महत्कूरिस्तान है, ये घरों विद्ध्या लेएं और अस्पतालों, उद्ध्योगों तथा यैसे ही अन संस्थानों के बिवित उपयोगों के लिए, एक नियान्तित कर सकने योग और सुविधा जनक उर्जा का रोग है, वह एक क्या है, जिससे बिद्धुत बनती है, किसी बिद्धुत परिपत में ये कैसे प्रवाहित होती है, वह कौन सिका रखें, जो किसी बिद्धुत परिपत की बिद्धुत धारा को नियान्ति तत्वा नियमित करते हैं, इस अध्याय में हम इस पेकार की फिस् जल धारा से परचित है, हम जानते हैं कि बहते हुए जल से नदियों में जल धारा बनती है, और इसी पेकार यदि बिद्धुत आवेश किसी चालक में से प्रभावित होता है, उधारन के लिए किसी धातु कितार में से, तब हम कह सकते हैं कि चालक में बिद्धुत धारा है, क हमने यह भी देखा है कि torch तभी प्रिकास देती है, जब उसमें उसके switch को on करते हैं, यानि कि current को चालू करते हैं एक तरह से. स्वीच क्या कार करता है? स्वीच सेल तथा वल्व के वीच चालक संबंद जोड़ता है, किसी विद्धुधारा के सतत तथा बंद पत को विद्धुध परिपत कहते हैं, अब यदि परिपत कहीं से तूट जाए, अत्वा torch के switch को off कर दें, तो विद्धुधारा का परवास सम भारते हैं, तो इसी तरह की बात हैं, हम विद्धुधारा को कैसे ब्यक्त करते हैं? विद्धुधारा को एकांग समय में किसी विशेश छेत से परवाहित आवेश के परवाह द्वारा ब्यक्त किया जाता है, अगर दूसरे सब्दों में हम कहें तो विद्धुधारा की पर प्रिगटना का असर अप्रितम पेक्षन किया गया था, एलेक्टोनों के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, अधा बिद्धुद्धारा को धनावेसों का प्रवाह माना गया था, और धनावेस के प्रवाह की दिशा को भिद्धुद्धारा की दिशा माना गया, परिपार्ट और आपको आराम से समझ में आ जाएगी अगर आप एक से दो बार पढ़ते हैं आराम से, देयानक का, तो इसलिए आपकी टेलीग्राम पर सभी बुक्स डाल दी गई हैं, और आपकी प्रॉब्लम इतनी ही थी कि आप कौन सी बुक्स पढ़ दी हैं, कौन सी नी पढ़ दी, कहा भी टेलीग्राम पर डाल दी हैं, अब आपने आप से पढ़ सकते हैं, और मेरी ने जो कहा था कि सभी कंप्लीट करवा दूगा, तो कप्छा छट भी से कंप्लीट करवा दीगी, और बार भी तक मैं करवा दूँगा, लेकिन मुझे खुद लगता है कि इसमें क्या समझाए करेंगी उसका, यदि किसी चालक की सेमा, चालक की किसी भी अनफरस्थ कार्ट से समयट T में नेट आविस Q प्रवायत होता है, तो उस अनफरस्थ कार्ट से प्रवायत बिद्धुदारा I को इस पेकार बेक्त करते हैं, I वराबर आप देखेंगे Q अपॉन T, बिद्धुद आप इसका तुल होता है, हम जाते हैं कि एक एलेक्टॉन पर एक दसमलोग 6 गोड़े 10 की पावर माइनस उननेश सी यानि की कूलॉम आप इस होता है, बिद्धुदारा को एक मातरक जिसे एम्पियर कहते हैं, बिद्धुदारा के ये भी एक तरह से मातरक है, एम्पियर भी मैं बैक्ट किया जाता है, इस मातरक का नाम अंद्रे मेरी एम्पियर इनका जीवन रहा है, 1775 से 1836, इने के नाम के इस तरह से यानिकी एम्पियर रख दिया, इसे ए से आप लोग बैक्ट भी करते हैं, ए फ्रांसी सी बिद्धुदारा की रचना 30 सेकंड एक कूलॉम आवे 30 सेकंड अलब परीडाम की बिद्धुदारा को मिली एम्पियर अत्वा माइक्रो एम्पियर में बैक्ट करते हैं, परीबत की बिद्धुदाराम आपने के लिए जिसे अंत का उप्यों करते हैं, उसे हम क्या करते हैं, इसे सदियो जिस पत में बिद्धुदाराम आपी जा विवस्था आरेक दिखाए गया है, जिसमें एक सेल, एक विद्धूद, बल्व, एक एमिमीटर, तथा पिलग कुंजी जुड़े हैं, ध्यान दीजी की परिपत में विद्धूद्धारा सेल की धन टर्मीनल से, सेल के रिड टर्मीनल तक बल्व और एमिमीटर से होकर प्रव विवस्था आरेके, ठीक है, कूला, एम्पियर, इसे भी देख लिए उधारन को वैसे आप से डारेक्ट उधारन कभी पूछा नहीं जाएगा, लेकर फिर भी याद रखी, किसी बिद्धूद बल्व कि तन्तू में से 0.5 एम्पियर, बिद्धूद्धारा आप 10 मेंट तक प्रभावित होती है, बिद्धूद परिकत में से प्रभावित बिद्धूद आवेस का पईडाब गयाद करना है आपको, हमें दिया क्या गया है, आप देखेंगे हमें आई बराब 0.5 और एम्पियर दिया गया हो, और इसमें आउट बराबर 10 मिनिट दिया गया है, तक सा इनने भी देख सकते हैं, अब बात करते हैं, तार की बिद्धूद आवेसों का प्रभावित, कोई धातु बिद्धूद चालन कैसे करती है, आप सोचते होंगे कि निम्न उर्जा के एलेक्ट्रोनों को किसी ठोस चालक से गुजरने में बहुत कटनाई होती है, ठोस के भी परवाडू एक दूसरे के साथ संकुलित होते हैं, और इनके बीच बहुत कम इस्थान होता है, परंतु यह पाया गया है कि एलेक्ट्रोन किसी आधर से ठोस क्रिश्टल से बिना रुकावट ठीक बैसे ही आसानी से यात्रा कर लेते हैं, जैसे की भी निर्वात में हों, अब उसके भीतर एलेक्ट्रोन एक निश्चित आउसत अभवाहाचाल से गति करते हैं, किसी प्रायरूपी होपर की तार के लिए जिससे कोई लगू बिन्दुद्धारा प्रवायत हो रही है, इस अभवाहाचाल का परिकलन किया जासे सकता है, और यह वास्ताव में अत्य ऐसा नहीं हो सकता है कि विद्धुद्धारा किवल अब तब आरभ हो, जब कोई इलेक्ट्रोन विद्धुता पूर्टी की एक टनमीला से स्वयन चलकर बलवग से होते हुए, दूसरे टनमीला तक पहुँचे, क्योंकि किसी चालकतार में इलेक्ट्रोनों का बहुतिक अभ पहार है, क्या आप इस तर पर इस पैसन की गहराई तक पहुचना चाहते हैं, अब बात करते हैं, बिद्धुत, बिर्भाव और बिवहांतर, यह भी काफी एक बार आप सुनते रहते होंगे, वह क्या है जो बिद्धुत आवेश को प्रभाहित कराता है, आईए जल के प्र को किसी उच्चे तल पर रखे जल टैंक से जोड़ दें, जैसे नली के दो सिरों के बीच कोई दावांतर बन जाए, तो नली के मुक्त सिरे से जल बाहर की वर प्रभाहित होता है, इसी चालक तार में आवेशों की प्रभाह के लिए बास्तों में गुरुत वल्क का कि कोई भूमिका नहीं होती है, एलेक्टोन के वल तबीकती करते हैं जब चालक की अनुदिस बिद्धुदाफ में कोई अंतर होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, बेवहांतर कहते हैं, ठीक है, बेवहों में यह अंतर एक या फिर अधिक बिद्धु सेलों से बनी बैटरी तवा दुसरे बिन्तु तक नहीं लिजाते हैं, जब सेल को किसी चालक परिवत अवाख से सयोजित करते हैं, तो विवहांतर उस चालक के आविशों में गती या देता है, और विद्धुदाफ में विद्धुदाफरा बनाय रछने के लिए सेल अपनी संचित रशानी कूरजा ख कि आजाता है ठीक है दोविन्दूओं के अगर वीच के व्यवांदतर की बात करें वीच से बेक्ट करते हैं ठीक है किया गया कार अपन इसमें बटे आबिश्ट इस तरह से आप दोविन्दूओं के वीच विवांदतर निकाल सकतें जीAmerica सुप्त के द्वारा वीभेक्ट कर रखा गया है, यदि किसी विद्दु धारा वाही चालक के दो बिंदुओं के बीच ये कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में एक जूल कार किया जाता है तो उन दो बिंदुओं के बीच बेवांतर एक बोल्ट होता है याद रखी क्या रहता है कि वन डेक जाम में भी कई बार आपका प्रेलिम्स में भी कुश्चन सा जाते है मात रख पूछ लेते हैं तो इन सभी के मात रख जरूर याद रखना है एक बोल्ट बराबर एक जूल अपोन एक कुलम इसे इस तरह से ब्यक्त कर सकते हैं आप लोग एक बोल्ट एक जूल कुलम रख आत्मत बेवांतर की माप एक यंद की द्वारा की जाती जिसे आप लोग बॉल्ट मीटर कहते हैं बॉल्ट मीटर के उस तदे उन बिन्दूओं से पार्णशू क्रम में सही जित करते हैं जिसके बीच ब्यवांतर माप ना होता है यहां है आप देखते हैं वह जिसको धारण भी दिया गया है बारे ब्यवांतर के दो बिन्दूओं के बीच दो कुलम आब इसको ले जाने में कितना कार कर किया जाता है बिभान तर भी बराबर 12 बोल्ट हो गया कि दो बिन्नियों के वीच पिरवाहित आवेस का पईडाम Q यानि कि दो कूलाम है इस पेकार आवेस को इस्थानादित करने में किया गया कार समीकेंड 12.2 जो आप लोगों ने उपर देखा था उसमें जैसे ही आप मान रखेंगे इसका आप निकाल लेंगे 24 जूल ठीक है यह भी देख सकते हैं इन कुश्चन को आप लो अब बात करते हैं विद्धूत परिपत आरिकी हम जाते ही कोई बिद्धूत परिपत जैसा की चित बारेद असमलो एक में हम लोग ने दिखाया है एक सेल अत्वा एक बैटरी एक पलक कुंजी बिद्धूत अवयवों तथा सयोजी तारों से मिलकर बनता है बिद्धूत परिपतों का प्रया ऐसा बिवस्ता आरिकी कीचना सुख्ध्या जलना को Kaiilkiau को त्वारा निरूपीत किया जाता है सायजी बारे दासरंपलब-1. परिपफ एक में सावान ले जाता है कुछ बिद्धूत अवयवों को निरूपीत करने वाली रोड नोट की पिती के बिद्धुस सेल यहां देखते होंगे पिलस माइनस बैटरी अत्वा सेलों का स्टैयोजन तो आप इस तरह देखते होंगे पिती के खुली पिलक कुंजी अत्वा सुईच बंद की बात करने कुछ तरह है तार संदी बिना संदी के तार क्रोसिंग बिद्धुद बलब पिती रोधक परिवर्थी पिती रोधक अत्वा धारा नियन तक एमीटर बॉल्ड मीटर ठीक है अब बात करते हैं ओम का नियम आप लोगोंने बच्पन में काफी ओम का नियम कोई संबन्द है आईए इस किरिया कलाब द्वारा इसकी चानवीन करते हैं एक बात और याद रखी किरिया कलाब को किवल आपको पढ़ना है और निकल जाना है नीचे किरिया कलाब के बाद नीचे जो पॉइंट दिये रहते हैं उन्हें जरूर पढ़ लिया करेगा क्यों आई एक एमी मीटर एक वोल्ट मीटर और चार सेल जिसमें पितेक में एक दसमलों पाच वोल्ट काउं जोड़ी है निक्रोम, नेकेल, कोरोमियम, मैगनीज और ऐरन की एक मिस्दार्टू इस तरह से ओम के नियम के अध्यान के लिए पिद्दुत परिपत सबसे पहली विवांतर के लिए बोल्ट मीटर का पाठेंग भी लिजे, इन्हें दी गई साइड़ी में लिखे, इसके परिपत में दो सेल जोड़ी है और निक्रोम के तार में प्रभावित होने वाली विद्दुधारा, उसके सिरों के बीच विवांतर का मान ग्याद करके करने के एमी मीटर और बोल्ट मीटर के पाठेंग नोट कीजे, ओपियोक्त चैड़ों को पहले तीन सेल और फिर चार सेलों के परिपत को परिपत में पितक पितक लगाईए और दोराईए, विवांतर भी और विद्धुधारा आई के पिते के उगल के लिए अनपाद भी अपन आई प आपके पास इतना समय नहीं है, आप लोग बस एक से दोवार पढ़ियों और निकल जाएए, मैन आपको इसके लिए रहता है कि आपको एक सामन जानकारी हो जाए, आप देखते हैं इतिहास हो पे चाहिए, आपकी भूगोल हो, या आपका समिधान हो, या आपकी अर्द्व में उस्ता हो, उसमें बड़ा मजायता है आप लोगों को पढ़ने में, और देखिए हम भी साइंस से उतना ही एक तरह से फरची थें जितने की आप फरची थें, जान्दा ना तो मुझे आती है साइंस, ना ही कोई ग्याता नहीं हो है, ठीक है, लेकिन जो जरूरी थी वो इस किरिया के लाब में आप देखेंगे कि पितिक पिकरण में, भी अपोन, आई का लगबग एक ही मानपराप्त होता है, इस पेकार भी आई ग्राप, चित्ने बारेत असमलाव तीन में दिखाया है, मूल बिंदू से गुजरने वाली, एक सरल लेखा होती है, इस पेकार भ परवाहित बिंदुद्धारा आई, उसके सिरों के बीच विभांतर में परसपर संबंद का पता लगाया, एक बिंदुद्ध परीबत में धातु के तार के दो सिरों के बीच विभांतर उसमें परवाहित होने वाली बिंदुद्धारा की समानपाती होता है, परंतु तार क मान ताप समान रहना चाहिए इसे ओम का नियम कहते हैं दूसरे सब्दों में अगर हम कहें तो भी इसमें अनपाती आपका व्यूत के नमाद अनपाती क्या होता है यह आपका आई भी अपॉन आई बरावा नेतांग आर समय के आप देखेंगे 12.5 में किसी दिये गए धातू क आपके लिए दिये गए ताप पर आर एक नेतांग है जिसे तार का प्तिरोग कहते हैं किसी चालक के यह ऺ़ह क्ढ़ है कि वह है अपने में होने वाले आपेस के परवा का प्तिरोध करता है और प्तिरोध का ऐसा ही मातरक ओम है इसे गِّरीग भाहसा की शब्द ओम से निरू ये विद्दुधारा प्रवाहित होगी, तब उस च्यालक का पितिरोद देखने को मिलेगा आद नेतंग और एक ओम होता है, इसमें, एक ओम बरापर वन वोल्ट यानि कि एक बोल्ट बटी एक एंपी है, समीकर बारत देसम्बला पास से हमें यह संबंद भी प्राप्त होता ह इस तरह से, समीकर बारत देसम्बला पास से स्परश्ट की किसी पितिरोध से प्रवाहित होने वाली दिद्दुधारा और उसके पितिरोध की बियुत कर्मान पाती होता है, यदि पितिरोध दोगना हो जाए, तो बिद्दुधारा आधी रह जाती है, विवार में कई बार किसी विद्धूत परीपत में विद्धुत धारा को घटाना या थवा बढ़ाना आवस्रक हो जाता है। सुरोध की मौल्टता में बिविणा कोई परिवतन कि ये परिपत की विद्धुत धारा को नियंतित करने के लिए उपयोग किया जाने वाले अवेब को परीवर्ती पितिरोद कहते हैं किसी बिंदूद परीपत में परीपत के पितिरोद को परीवर्ती करने के लिए प्रा एक युक्ति का उपयोग करते हैं जिसे हम लोग धारा नियन तक कहते हैं अब हम नीचे एक किरिया क्लाप की साहता से किसी चालक की, ये बिन्थूद, चालक की बिन्थूद कुद, इसकी साहता से, किरिया क्लाप 12.2, इसे के वल पढ़ी है आवलो, ज्यादा टेंसर मत लीजे, एक नीक्रोम तार, एक टॉर्च बल्व, एक 10 वोल्ट का वल्व, और ए एक एमी मीटर, एक पलक कुझी और एक कुछ सायोजी ताल विजे, 400 के सहलों, पिते एक दसमलो पांच वोल्ट का, वो सेडी में क्रम में एमी मीटर से सायोजीद करके चित बारे दसम लो, चार में दिखाए नुसर परिपत के एक अंतराल में एक्स वाई जोड़कर एक पर परिपत को पूरा कीजे, कुझी लगाईए और एमी मीटर का पार्टिंग नोट कीजे, पलक से कुझी बाहर निकालिए, ध्यारेगी परिपत की धाराम आपने की परच्छात सधी हुए, पलक से कुझी बाहर निकालिए, निक्रॉम तार के इस्थान पर लगवा अंतराल, X, Y में टोर्च वल को परिपत में जूड़िए और M.E.M का पाढ़ांक पाढ़ांक लेकर बनप से प्रवाहिद विद्धुद्धारा मापी अंतराल X, Y में विविन अभयवों को जोड़ने पर M.E.M के पाढ़ांक बिनमेन है। उपयुक्त पेक्चण क्या संकित देते हैं। आप अंतराल XY में किसी भी पदात का अवयव जोड़ कर इस करिया कलाब को दुरा सकते हैं। पिदेग इस्तिती में एमी मीटर के बाठ्यां का पेक्चण कीजिए। और इन पेक्चण का विसलेशन कीजिए। सबसे ज़रूरी रहता है कि इस करिया कलाब को पढ़ने के वार नीचे जो पॉइंट ये पॉइंट आप लोगों को पढ़ देना चाहिए। इस करिया कलाब में हम एह अवलुकन करते हैं कि विभिन अवयवों के लिए बिद्धुधारा भिन्ने या भिन्ने क्यों हैं। कुछ अवयाब बिद्धुधारा के पिर्वावा के लिए सरल्पत पिदान करते हैं जबकि अन्न इस पिर्वाह का विरूद करते हैं। जानते हैं कि एलेक्टोनों कि किसी परीपत में गती के कारणी परीपत में कोई विद्दुधरा बंदी है तदा भी चालक की वीतर एलेक्टोन गती करने के लिए पुमूरता सुतंत नहीं होते हैं जिन पर्माड़ों के विए गति करते हैं, उन्ही के आपरषन के द्वारा, इनकी गति नेर्दित हो जाती है, इस परिकार किसी चालक से उकर अपर, एलेक्टरों की गति, उसके पिति रोद द्वारा मंद हो जाती है, और एक साइज के चालकों में, वहाद चालक, जिसका पित ती रोड लगाता है हीन चालक कहलाता है समाल साइच का कोई विद्धुत रोजी इससे भी अधिक भी ती रोड लगाता है इसे भी जान लेते हैं यह भी आपका टॉपिक वाय कारक जिन पर किसी चालक का भी द्रोड निर्वर करता है कौँसी कारक ही किरिया कला 12.3 कुपएले हम लोग पढ़क लेते हैं इसमें उनका आरकों जिन पर किसी चालक तार का भी द्रोड निर्वर करता है का ध्यान करने के लिए विद्धुत परिबद को अब पर लागे में कुझी लगाएंगे और एमिमीटर में बिद्धारा नोट किजिए इस नेक्रोम तार को अनन नेक्रोम तार से पितिस्था पित किजिए जिसकी मौटाई समान परतु लंबाई दोगनी हो और दो एल यानि की दो लंबाई तार लीजिए इसे चित बार सिर्फ पिती स्थापित कीजिए, मौटे तार की अनुपर्ष्ट काट का चितपल अधिक होता है, परीपत में प्रवाहित, बिद्धुधारा फिट, फिर नोट कीजिए, नेक्रॉम तार के इस्थान पर तामिक अतार, चित बारेद इसमलों 5 में, जिस पर चिन्न 4, इसकी बा मौट कीजिए, पिते पिकरन में बिद्धुधारा की मानों में अंतरक को ध्यान से देखिए, क्या बिद्धुधारा चालक की लंबाई पर निर्वर करती है, क्या बिद्धुधारा उपयोग की जाने वाले तार के अनुपर काट की छितपल पर निर्वर करती है, ठीक है, तो इस प्रिया कल आपको आपने जैसे ही पड़ा इसे जरूर में बार-बार बोलना हूँ, इसे आपको जरूर देहान दे रहा है, यह पाया जाता है कि जब तार की लंबाई दोगनी कर देते हैं, तो एमी मीटर का पाठ्यांग आधा हो जाता है, या तार की लंबाई दोगन है जब परीपत में भिन्न, पदार्थ परंतु समान लंबाई जैसा समान अनपर्स्त काट के छितफल के तार को जोड़ते हैं, यानि कि अलग-लग पदार के तार को, ओम के नियम को अनुपयोग करने पर हम यह बात देंगी किसी चालक के पितिरोद, चालक की लंबाई उसक और उसकी अनुपर्स्त काट की छितफल एक वियुत करवान पाती होती है, इस तरह से, यह अनुकरवान अनुपाती है, वह यह आपकी वियुत करवान पाती है, चीक है? समी कहें नो 12.8 और 12.9 को सायुजित करने पर हमें प्राप्त होता है इस तरह से यहां आपको यह दिख रहा है ना पी आकर का इसे रो कहते है अनुपातिक्ता इस रांक है जिस से चालकई पदार की विद्धुत पिती रोधक्ता कहते हैं पिती रोधक्ता का और यहादी किसी पदार का अभी लाप्चन एक गुरध्रम है धातू तता मिस्ष्र-धातू की पिति-रोधकता अतिंद्कम होती है, जिसका परिस्फोर 10 की पावर माइनस 8 ओम मीटर से 10 की पावर माइनस 6 ओम मीटर है, ये बिद्धुत की अच्छी चालक होती है रवर तथा काथ जैसे बिद्धुत रोधी पदाज़तों की पिती रोधागता 10 की पावर 12 और 10 की पावर 17 ओम मीटर कोटी की होती है किसी पदाज़ता पिती रोधागता दोनों ही ताप में परिवतन के साथ परिवर्दित हो जाते हैं, साइडी की बात करें तो बारत असम्बल दो में हम यह देखते हैं कि ब्यापक रूप से में मिस्द धातुओं की पिती रोधकता हो उनकी अब अभी धातुओं की अपेप्चा अधिक होती है, मिस्द धातुओं का उचिताप पर सीखी उपनें, उ तो एक मात टंगर्ष्टन का ही उपयोग किया जाता है, जबकि कॉपर और अलुमिनियम का उपयोग विद्धूद संचैन के लिए उपयोग होने वाले तारों की निमाड में किया जाता है, यहां साइडी में कुछ आपके अबारत असम्बल दो में 20 डिगरी सैसियत पर कु अपर की देखें तो 1.12 x 10-8, अलुमिनियम की बात करें तो 2.3 x 10-8, टंगिश्टन की बात करें तो 5.20 x 10-8, निकेल की बात करें तो 6.84 x 10-8, आरेन की बात करें तो 10.0 x 10-8, मंगिनियम की बात करें तो 12.9 x 10-8, मर्करी की बात करें तो 94.0 x 10-6, मैंनिच की बात करें तो 18.84 x 10-6, यह में से धात हुए हैं, तो कन 10-10, इसकी यह CO अर देखें की दात हुए हैं, ओर इसकी 99 x 10-6, और यहां मैंनिच की भी दिगिए हैं, टेकें, विद्धुत, रोदी, लिकांच, कठोर, एबुनाइट, डायमंड, ये डारेक्ट आपसे questions नहीं पूछा जाएगा, बस आपको याद रखना होगा, थोड़े बहुत अगरिफ बन सकते हैं, बनना इस तरह के questions कम ही आते हैं, तीक है, आप इसलिए बोल रहा हूं कि कम से कुछ साल के questions पेपर देख ल मिलते होगे, ठीक है, एक अच्छा दस्वी के वच्चों के लिए काफी रहता है, इस तरह के questions देखते हैं होगे, आप लोग, देखते रहे न, आप लोग, वीडिया आपकी टेलीर आपड डाल देगे, इस तरह के उधारण है, ये तो ऐसा ही है, आप लोग मैंत लगाते थ के बारे में ठीक है, हमने यह दिखा है कि इसी चालक से प्रभाहित होने वाली गिद्दुधारा का मान, किस पिकार उसकी पिती रोद तथा उसकी सिरों के बीच बेवानतर पर निरुवर करता है, विवित पिकार के विद्दुदुप करणों यथा तथा युकतियों में हम प्रया पिती रोदकों के विवित सयोजन देखते हैं, इसलिए अब हम हमें यह विच्चार करना है कि पिती रोदकों के सयोजन पर ओम किनियम कुकिस पिकार अनुप्यूप किया जा सकता है, पिती रोदकों के वो परिस पर सयोजन, सयोजित करने की दो विदिया होती है, च पिती रोधकों के साधी क्रम साधी क्रम कहा जाता है, क्या कहा जाता है, साधी क्रम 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 सा आपकी पूछे जाए या मैं पूछ नहीं की सम्भावना है, ठीक है? यह जितना पूछ सकता है कि सैडी में जो लगे रहते हैं, उन्हें सैडी करम कहते हैं, ठीक है? चित बनाने के लिए मुझे नहीं लगता है कि यह लेकिन टैंथ में जो पढ़ता होगा उनके लिए यह काहिता से समझने का प्रियास करती है, किरिया किलाब 12.4, बिभेंद मानों की तीन पिती रोतकों को सैडी करम में जोड़ी है, चित 12.6 में दिखाए अनुसार इन्हें एक बैटरी, एक एमिमीटर और एक प्लग कुंजी में से सहयोजित कीजिए, आप एक ओम, दो ओम, तीन आदी बानों के पिती रोतकों का उप्योग कर सकते हैं, और इस किरिया कलाब के लिए 6 बोल्ट की बैटरी उप्योग में ला सकते हैं, कुंजी को प्लग में लगाईए तथा एमिमीटर का पाठ्यांग नोट कीजे, एमिटर की इस्तिती को दो पिती रोतकों की बीच कहीं परिवतित कर सकते हैं हम एक बार एमिमीटर का पाठ्यान नोट किजिए क्या आप एमिमीटर के द्वारा बिद्धु धारा के मार में कोई अंतर पाते हैं इसके बाद जो आपका नीचे दिया रहता है इससे जरूर बढ़ लिया करेगा आप यह देखेंगी कि एमिमीटर में बिद्धु धारा का मान वही रहता है या परिवत में एमिमीटर की स्तिती पर निर्वर नहीं करता है इसका तात पर यह है कि पिती रोतकों के सैणी करम सयोजन में परिवत के हर भाग में बिद्धु धारा समान होती है और थाक पिते एक पिती रोत से समान बिद्धु धार का प्रवायद होती है इसे भी देख लेते हैं किरिया कलाब 12.5 को किरिया कलाब 12.4 में चित 12.6 में दिखाए अनुसा तीन पिती रोतकों के सैडी करम सैयुजन की सिरों परीपत में कुझे और तफह बोल्ड का पाठिया कि दोना किन दुलना की इसे कंजि निकालिये और बोल्ड मीटर को भी परीपत से हटा दीजी अब बोल्ड मीटर को चित 12.9 आठ में दिखाए अनुसा पहले पिती रोधक कि सिरों एक्स कथा आप पी के बीच चोड़िए, पलेग में कुझी लगाईए और पहले पिती रोधक के सिरों के बीच विवहंतर्म आपिए, माली जी कि ये आप भीवन है, इसके बाद आप लोगों ने क्रियाकल पढ़ लिया अर्थाद पिदी रोधक के सिरों के बीच कोल पिवहंतर पिदी रोधक के बीवहंतर पिवांतर की बीवहंतर की युग के बराबर होता है यानि के एक तरबह आपका वी में सिरों की बराबर ये ऑ्огीडिए, इस इस तरह से, माल लिए चित के 11e.8 में विद्धुत ssä humility के द्वारा पीती स्थापित करना संभ़ करने से परीपत में जुड़ने पर इसके सरों पर पिती बधी और परीपत में प्र tratira हम् peng 003R करने पर हमें इस तरह से प्राप्त होगा इस तरह से करते हैं कि जब बहुत से पिती रोधक सैंडी करं में सहयोजित होते हैं तो सहयोजन का कोल पिती रोध R1, R2, R3 के योग के बरावर होता है इस पेकार से योजन का पिती रोध किसी भी वेस्टी का पिती रोधक के पिती रोध से अधिक होता है अब आप समझ गया होगी कि मुझे लगता है कि बड़ी बोरेंग है आप देखिए साइंस अगर आप एक्टी कल जांब करके उप्योग करते हैं पूरा करिया कलाब आपके सामने पैक्टी कल रहता है तो बड़ी इंटरेश्टिंग है बड़ा मज्या आता है लेकिन आप देखेंगी कि ऐसे मैं आप लोगों को बड़ी गोरेंग लगती होगी लेकिन क्या कर सकते हैं आपके पास उतना हमारे बास दूसरा ओप्सन नहीं है यह उधारन है इने भी आप लोग देखते रहे हैं मुझे लगता है कि इवल परिभासा हैं आपको एक तरह से इनकी सब्द जो है उनकी बारे में मालूप होना चाहिए और निकल जाना चाहिए क्योंकि इसलिए आपकी पढ़ने की सलाय भी दे जाती है त्रिजिस अब बात कर ली थे हम लोग पार्स करम में सहयोजित् पितिरोधक के आए अप चित बारे दिसम्लों साथ में दिखाए फिल्मसाद जोड़े गए 1987 सैलों के एक सहूजन तबाप्टरी से फार्स करम M में सेयोजित् तीन पितिरोधकों की वयूस्ता कीजिए इस शित्वारत असमलों 10 में दिखाए हैं साथ इस सयोजन को एक बैटरी एक फिलक कुझी और एक एमिमीटर से सयोजित कीजे, पिती रोधकों के सयोजन के फार्स करम में एक बॉल्ट मीटर भी सयोजित कीजे, फिलक में कुझी लगाई है और एमिमीटर का पाठ्यंग नोट कीजे, इससे पार्स सयोजन के सिरों के वीच विवहंतर भी प्राप्त होता है, पितेग पिती रोधक के सिरों के वीच विवहंतर भी है और इसकी जाज पितेग पिती रोधक की सिरों पर पितक पितक बोल्ट मीटर सयोजित करने की करके की जा सकती है कुझी से प्लग बाहर निकालिए परिबत में से एमी मीटर और वोल्ट मीटर निकालिए और चित बारह दसमल लग 11 में दिखाए गए इस तरह से अनुसार एमिमीटर को पिती रोज आर्ग से सेनी करम में सेयुजित कीजिए और एमिमीटर का पार्ट टेंक I note कीजिए इस पेकार R1, R2 में प्रवाहिद होने बाली धारा भी मापी हो माना इसका मान आपको करम सा I1, I2 है आई, I1, I2 और I3 में क्या समन्दोगा इन्हें छोड़ी आप लोग इन्हें जरूर देख लिया करिया है यह पाया जाता है कि कुल बिद्दु धारा I सेयुजन की पितक धारा में प्रवाहिद होने बाली पितक धाराओं की युग के बराबर होता है इस तरह से माल लेजे कि पिती रोध को के पार्स सयुजन का तुल पिती रोध आरपी है और पिती रोध को के पार्स सयुजन पर ओम का नियम लागू करने पर हमें पराप्त क्या होगा i बराबर b upon rb पितेक पिती रोध पर ओम का नियम लागू करेंगे तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं समय के नबारत समला 15 और 12 समला 17 से हमें क्या पिरापत होगा b बराबर मकरिए b upon rb और बराबर b upon r1 plus b upon r2 plus b upon r3 अध्वाई से इस तरह से भी आप लिख सकते हैं इस पकार हम निश्कच निकाला सकते हैं कि पार्ष करम में से सहयोग जीत-पिती-रोद समुण के तल-पिती-रोद का विद्कंप पितः-पिती-रोदों के विद्कंप के यूग के बराबन लोता है यह वो धारन दिया गया है इसे भी आप लोग देख सकते हैं कोई जरूरी नहीं है जाना ठीक है आपको लगता है कि आपको देखना है तो देख चुरिए हमने देखा कि किसी सेणी वद्धे बिद्धुत परीपत में सुरू से अंतर तक बिद्धुत धारा नियत रहती है इस इस परकार इस पर्ष्ट रूप से यह विवारिक नहीं है कि हम किसी विद्धुत परीपत में विद्धुत बल्व अर्वा विद्धुत हीडर को सेणी करम में सयुजित करें इसका गारण है कि इन्हें उचित परिपार से कार करने के लिए अत्यदिक भिन ने मानों की कर नहीं कर पाता है यदि आपने तेवारों वे वहा उत्साओ आधीप भवनों की सजावट में बल्वों की सजावटी लड़ियों का उप्यों होते देखा होगा तो आपने विजली मस्तरी को परीपत में खरावी आने बाले खरावी वाले स्थान को डूडने में काफी समय खर्च करते हुए दिखा हुगा कि कैसे हुआ फ्योज बल्व को डूणन में सभी बल्वों की जाच करता है खराब बल्वों को बदलता है इसे बिपरीद पास परीपत में बिद्धुदारा बिभन बिद्धुद पर साधित्त कि आप सकता होती है इसमें क्या होता है कि आप सुचें कि एक ही एक से दूसरे में कनेक्ट रहती है इसलिए आप देखते हैं कि एक के टूट जाने से पूरा बंद हो जाता है आप लोग उन्हें जहलर भी देखी होगी दीबावली पर आप लोगाते हैं तो उसमें भी इस प्राणिकप के लिए सेल के दो तर्मेनों के बिच बेभानतर उत्पन करती है जो बैटरी से सर्योजित किसी पिदी रोधा तबा पिदी रोध को किसी निकाय में विद्धुधारा प्रभाहित करने के लिए एलेक्ट्रोनों के गती इस्ताफीत करता है हमने अनुभाग बारे प्रभाहित करते हैं जो संदित्तों के ताब में विद्धी करते हैं और इसका पेक्चण हम अपने देरिक जीवन में करते हैं उधारन के लिए हम किसी विद्धुध पंके को नेंदर काफी समय तक चलाते हैं तो वह गरम हो जाता है इसके विप्रीत यदि देखें हम लोग तो यदि विद्धुध परिपत बिसुद रूप से पितिरोधक है अर्था बैटरी से केवल पितिरोधकों का एक समोव जी सयोजित है तो सिरोधों का उर्जा नेंतर पूर रूप से उर्समा की रूम में च्छैत होती है रहती है इसे विद्धुध धारा का ताबिय और माले जी कि इसमें क्यूआ T में Q आविस प्रभावित होता है तो क्यूआ Q आविस एक क्यूभांतरक में प्रभावितród से प्रभावित होने वाले इन टू टि है जो भी आई टि के बरावर है सुरोध द्वरा खर्च की जाने वाले इस उर्जा का क्या होता है यह उर्जा उस्मा के लूब में पिति रोधक में छहत हो जाती है इस पिकार किसी स्थाही विद्धुद्धारा आई द्वारा समय टी में उत्पन उस्मा की मात्रा है H वरावर आपकी ये BIT ओम का नियम समझी के अरबारत असमला पॉइंट लागु करने पर यहां आपको देखने को भी लिगा इस तरह से इसे जूल का अतापन नियम कहते हैं जूल का अतापन नियम कहते है इस मिए इस पशक कि किसी विति रोद्धक में उत्फन होने वाली उस्मा दिये गए पिति रोद्धक में प्रवायत होने वाली विद्दुद्धारा की होगभ की अनुकरॉपाति है और दी गई विद्दुद्धारा के लिए पिति रोद के अनुकरमानफाती और उस समय के अनुकरमानफाती होती है जिसके लिए दी गई पिति रोद से विद्दुद्धारा प्रभायत होती है बेवहारी परिस्तितियों में जब एक विद्धुत संदित को किसी ग्याद बोल्ट ता स्रोज से सेवजित करते हैं तो संबंध आई वरावर भी अपून आर के द्वारा उससाद दित सिर्परभाहिट विद्धुत धारा परिकल्पित करने के पच्छाद संदित का उपयोग करते हैं यह आप देख रहे हुए चित देख रहे हुए विद्धुत परिकल्पित में आप परिवत अंसील बिद्धुत धारा यह आपके उधारन दिये गए हैंने भी आप लोग देख सकते हैं ठीक है यह किसी भी कारण से जल्दी खतम करनी है फिर आप देखेंगे समझाने में भी मज़ा आता है यहां क्या समझाए जाए आपके सामने कि सब कुछ दी जा गया है बिद्धुत धारा के ताप यह प्रवाव के विवहारेग अगर अनुपयोग की बात करें दो तो किसी चालक में उस्मा उत्पन होना बिद्धुत धारा का अवस भावी परि विद्धुत उर्जा को उसमा में रुपांतित कर देता है बिद्धुत परिपत में आपर यहारे तापन परिपत के अवेवों के ताप में बिद्धी कर सकता है जिससे उनके गुड़ों में परिवत्तन हो सकता है बिद्धुत इस्तरी बिद्धुत टॉस्टर बिद्धु केदली और बिंदुत हीडर जूल के तापन पर आधारित कुछ सूपरचित इवतिया हैं बिंदुत तापन का उपयों प्विकास उपन करने में भी होता है जैसा कि हम बिंदुत बलब में देखते हैं यहां पर बलब के तंतु को उस्मा उत्पन उस्मा को जितना संभव हो सक करेंगे ताकि वह अतंत तब्ध होकर तब्ध होकर विकास उपन करें इसे इतने उच्छे ताप पर विगलाना नहीं चाहिए बलब के तंतु को बनाने के लिए तंगिश्टन यानि की गल्लान तीन है अजार तीन सो अस्ती डिगिल सेंस का उपयोग किया जाता है आप जो उच्छे गल्लान की एक प्रवल धातू है विद्ध रोधी टैक का उपयोग करके तंतु को या था संबवताब बिल्गित बनाना चाहिए फरया बलबो में रसानिक दृष्टी से अक्रिय नाइटोजन और आर्गन गेस भरी जाती है आप सोचिए और ऑक्सीजन मज़ जाए तो वो जलेगा इने कुछ हाली आप जैसे ही उसमें विद्धुत चालू करेंगे आप तुरंच वो फिउज हो जाएगा जिससे उसके तंतु की आयू में बिट्टी हो जाती है तंतु द्वारा उपयोगत गोज्या का अधिकांस भाग कूसमा की रूम में पिकट होत है आप सोचिए कि जब बलब कोई एक तरह से फोट दीजिए फिर आप जला के देखिए मुझे नहीं लगता है कि जलेगा जोलतापन का एक और सामान उपयोग विद्धुत परिपतों में उपयोगोंने वाले फ्यूज यानि कि आप देखते हैं एकम होती रहती लाइट ज होगे यदि परिपत तता संदिगों की सुरक्षा किसी भी अनावसक रूप से उच पिद्धुत धारा को उसमें पिरवाहिट ना होकर होने देख करता है फ्यूज को युपती के साथ रहनी करम में सयुजित करते हैं फ्यूज किसी ऐसी धातु अच्पा मिस्स्द्धातु क युज के तार का टुकडा होता है जिसका उचित कलना होता है उधारन के लिए अलुमिनियम कॉपर आयरण लेड आधि का हो सकता है यदि परिपत में किसी निद्रिष्टे मान से अधिक मान की विद्धुत धारा पिरवाहित होती है तो फियूज तार के ताम में बिट्थी में रखा जाता है घरेली परिपतों में उपयोग होने वाली फ्यूज की अनुमत बिद्धुदारा एक ए दो ए तेन चार ए और पांच दसे आधी होती है उस बिद्धुद इस्तरी की परिपत में जो एक किलोवाट की बिद्धु सक्ती उस समय उपयोग करती है इसे आप 220 ब बरावर यहां देखने हैं आपको 4.54 एंपयर विद्धुदारा प्रभायत होती है इस पर करार में 5 एंपयर अनुमत तांक कफियोग किया जाता है लास्ट में हम लोग बात करते हैं विद्धु सक्ती के बारे में भी देख लेते हैं आपने पहली पिछली एक्छा में अध बिभासा हो चुकी है आपके लिए समय कहाना बारे देख मलव 21 से हमें किसी बिद्धु परिपत में उपयुकत अत्वा छेद बिद्धु पूर्जा की दर पराप्त होती है इसे बिद्धु सक्ती भी हम लोग कहते हैं सक्ती पी को इस पिकार वेक्ट कर सकते हैं पी बराब सक्ती के जिसमें उस समय एक MBR बिद्धु थारा प्रिभायत होती है ता उसे एक बिभांतर पर्फिचाली कराया जाते है इस पर कार लिए सकते हैं टेक है वाट सक्ती का चोटा मात्रक है वाट सक्ती का गया है छोड़ा मांट अत्भास्तवी गुहारे में हम इसके काफी बड़े मात्रक किलोगार का उप्योक करते हैं एक किलोगार्ट्स एक हजार वाट के बराबर होता है जोकि बिद्धुत उल्जा सक्ती तदन समय का गोडनफल होता है इसलिए बिद्धूत उर्जा का मातरक वार्ट गंटा होता है जब एक वार्ट सक्ति का उपयोगत एक घंडे तक होता है तो उपयोगत उर्जा एक वार्ट गंटा होती है बिद्धूत उर्जा का पारेक मातरक किलोवार्ट गंटा है जैसे सामन्त आप बोल्चाल में यूनेट कहते हैं, आप देखते हैं कि एक यूनेट का इतना पैसा लगता है, आप लोग सब चांचते होंगे, ठीक है, बहुत से लोग एह सोचते हैं कि कि किसी विद्धूत परीपत में इलेक्टोन उप्लोगत होते हैं या गलत हैं, हम लेकिन सबसे अच्छी बात भी है आपकी साइंस में, कि आपको लाश्ट में इसकरस बता दिया हैं एक तरह से, कि ये आपको पढ़ा है, क्या-क्या पढ़ लिया है, किसी चालक में गतिसी एलेक्टोनों की धारा गिद्धूत धारा की रचना करती है, पई-पार्टी के इन अच्छी विष्था के भीफ्री धारा की दिसा मना जाता है, विद्धूत धारा का इसाई मात्रा का आप लोग एमपियर है, किसी विद्धूत परिवत में इलेक्टोनों को गती इपदान करने के लिए हम किसी सेल अधबा बैटरी का उपयो करते हैं, सेल अपने सरों के बी जिसे इस तरह से चन से ब्यक्त करते हैं। आम के नियम की बात करने तो किसी पितिरोध रोधक के सरों के बीच बेवांदर उसमें विद्धुद्धारा की अनुक्य नमानपाती होता है। परन्तु एक सर्थ है कि पितिरोधक का बाताब शमान रहना चाहिए। किसी चाला का पिती रोध उसकी लंबाई पर सीजे उसके अलपरस्त काट की चितपल पर पिती लॉमता निर्भर करता है और इस पदार्ज की प्रकिती पर भी निर्भर करता है कि जिससे वह बना होता है साइडी किरम में सजोजीत पिदीरोदों का तौल पिदीरोदों की युग के पराबर होता है। तक रिखत सक्ती 1 बार्ट होती है बेथ्धृ तो र जागा ब्याबार मात्रा तzone किलोगार्ट होता है जिसे यूनिट भी आप लोग कहधे ते करें यह इन है प्लेउन कर लिए के लोग तो यह प्शिश्च्निस दिगें यह नहीं आपटे रहेगा ठीक है परीड अब की प्रभाव के बात करेंगे विद्दुद्धारा की चुमगी है प्रभाव के बारे में यह दो तीन चप्तर आपके विद्दुद्धारा से संपोड़ देते हैं क्रिये तो चलिएं हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT books के बारे में इसमें अपके भाष्चा 10B के बिज्ञान के बारे में बात कर रहे थे इसमें आपके 13 वाच चेप्टर में इस खिलास में बात करेंगे अब लोग विद्धु धारा की चुम्मिकिये प्रभाव के बारे में जानेगे याद रखिए इससे पहले आपकी जितनी भी किलासर ली गई है कर्चा चटवी से लेकर अभी तर वो सबी आपकी एक प्लेलिष्ट सूची में डली हुई है उसका नाम है आपका NCEIT पूर कवरेज नाम से ठीक है और याद रखिए जितनी भी आपकी 12 तकी जितनी भी कलासे होगी वो भी इसी प्लेलिष्ट सूची में आपको मिल जाएगी इसकी जितनी भी PDF है वो सबी टेलिग्राम पर डाल दिए याद रखिए NCEIT इ और कौन-कौन सी क्लास की कहां मिलेंगी तो इसका सब्सका समाधान कर दिया गया है इसकी सभी PDF आपकी टेलिग्राम पर डाल दे गए है वहां से डावलोड करके आप लोग पढ़ लीजिए एक से दो बार आप लोग पढ़िए आराम से निकल जाएए सब कुछ हो जाएगा चली हम लोग जान लेते हैं विद्धुधारा की चुमकिये प्रभाव को विद्धुत की पिछली अध्याय में हमने विद्धुधारा की तापिये प्रभाव के वारे में अध्यन किया था विद्धुधारा की अन्य प्रभाव क्या हो सकते हैं हम जानते हैं कि समलाओ एक में दर्साय अनुसार विद्धुत परिवत के दो विन्दूओं एक्स और वाई की भी रखिए तार एक्स वाई कागज की सतय की लंबबत रखा है इस तार के तामी के तार के निकट छेते रूप में एक छोटी दिख सूचक रखिए इसकी सुई की स्तिति नोट की कीजिए वलाग में कुझी लगा कर विद्धुत परिवत्त में विद्धुत दारा प्रभाहित कराई है और दिख सूचक सुई की स्तिती में परिवत्तन का पेक्षण कीजिए आप लोग याद रखिए इस तरह की किरिया कलाब जो भी होते हैं उन्हें आप लोगों को पढ कर लिए इसलिए आप लोग किरिया कलाब पढ़िए लेकिन उसके नीचे जो एक तरह से आपका निस्कस दिया रहता है इन लाइनों में इसे जरूर ध्यान से पढ़ लिया करिए जाए इस चित को देख लिए धातु के चालक से बिद्धुत दारा प्रभाहित करने पर अप लोगा देखते होंगी हूं कि हम देखते है कि इसका क्या पर इसका ayam के तार से प्र Calvin हे एक चुमिक प्रभाह उत्पन किया है और questa by कह सकते हैं कि की विद्धोत और चुमकत एक दूसरे से सम्बंद हैं इनके बारे में आप लोगों ने सुना हुआ हैंस किष्टियन और और ट्रेड और ट्रेड और ट्रेड इनका जीवन राय सत्रेशो सुदक्तर से अठारे सो इंक्या बंत है उन्नी सीवी सताथी के अग्णी बिग्यारिकों में से एक हैंस किष्टेन और टैन ने बिद्धु चुमकत को समझने में एक नेडायक उनक्या नेवाई सन उन्नी सन अठारे सो बीस में उन्होंने आकस्मा किया है आकस्मात यह खोजा की किसी धातु कितार में बिद्धु दार आप प्रभाहित करने पर पास में रखी देख सूची में बिच्छे उत्वन हुआ है अपने पेक्षरों की आधार पर और ऑसर्टेड ने यह प्रमाडित किया की बिद्धु तथा चुमकत्त परसपर स सम्मान में चुमकिय छेति की तीपिता का मात्रक और ट्रड रखा गया बड़ा उचाराइट में आप लोग सही उचारन कर लिएजेगा उचारन करने में मुझे कई जगे ऐस तरह की प्रॉबलम होने लगती है तब गतिवान चुमकों के विद्धु दिये प्रभाहों की उ हम विद्धु चुमकों तथा विद्धु मौडरों के विशाय में भी आध्यन करेंगे जो विद्धु धारा की चुमकिय प्रभाहों पर आधारित होती है इसके साथ ही हम विद्धु जनित के विशाय में भी जानकारी पराप्त करेंगे जो गतिमान चुमकों की विद्ध से बहतर तरीके से कर सकते हैं चुमकिये छेत और रेखाओं की बात करें अगरू तो हम इस तत्र से भलिभाती पर चित है कि किसी छड़ किसी छड़ चुम्मक के निकट लाने पर दिख्षूचक की सुई विच्चेपित हो जाती है बास्तों में दिख्षूचक की सुई एक छ किसी दिख्षूचक के सुई के लगवक, उत्तर देशा की उर संकेत करते हैं। उत्तर देशा की उपर, उत्तर द्रु संकेत करते हैं। विद भेद किरिया कलापों की द्वारा हुमने ये पेच्छर किया है कि चुमकों कि सजाती धुरूमें परिस्वर किती करशन तथन विद धुरूमें परसपर आकरशन होता है यह आप लोग चुमक जटोर देखिए चुमक आप लुग चिपकाते होने तब आपको अरभाव भी होता होगा इसके रियागल आपको भी देख लेते हैं किसी चिप के चिप चिपे पदार्थ का उपयोग करके ड्राइंग बोड पर एक सफेद कागल लाईए इसके बीचों बीच एक छड चुम्मक रखिए और छड चुम्मक के चार ओर एक समारूप से कुछ लोह चून च इसकार के लिए नमक छेत रावब का उब्योग किया जा सकता है अब बोड को धीरे से थप थप आईए आप क्या पेक्षण करते हैं इस तरह चुम्मक के निकर्ट का लोह चून स्वैम ही चुम्किये चेत रिखाओं के अनुदिस संरीकित हो जाता है लोह चून स्वैम को च च्छित में अपना प्रभाव आरूपित करता है अता लोह चून एक बल का अनुभाव करता है इसी बल के कारण लोह चून इस पेकार के पैटर में विवस्तित हो जाता है इसी चुम्मक के चारोर का वह च्छित जिसमें उसके बल का उसके बल का संसूचन किया जा सकता है उ प्र उったरफ जिस और पोई कि अन्वीयर ग्रविश करें पूरे घ्खीश होता है तुमकिये चेत रह पर गरकें पूछ पुलोर होता है। जिनके अंध्यसOs होता है चुमकिये चथित रहें के मिद्ध द्रहें इसमें आप लोग करते नहीं बैठ जाना है फिर आप चुम्मक के खटा करने लगे छड़े खटा करने लगे इसी में मालू चला कि दो से च्यार महीन एक ही चेप्तर में आपको खतम गो जा रहे हैं ऐसा नहीं करना है एक चड़ चुम्मक तथा एक सूची दिख सूची लीज ले जाइए यह कैसे बेवार करता है दिख सूची का धच्यट धुरूप चुमक के उत्तरी धुरूप की ओर संकेत करता है दिख सूची के दोनों सिरों की स्थितिया नुकली पहिशन से आंकित किया है अब दिख सूची को इस पैकार रखिए कि इसका देख्ट एद्ध से सित्धी पर आजा है। यह पहले उत्री द्रुप की इस नई स्तिती को अंकित कीजी है। उत्तर धुरुप की इस नई इस्तिती को अंकित कीजिए और चित तेरे दसमलों तीन में दर्साय रुपसा चुम्मक की दच्छिट धुरुप पर पहुंचने तक इस क्रिया को दोहरा दे जाए अब कागज पर अंकित बिन्दुओं को इस पेकार में लाईए कि इस निस्त पक्ट पराप्त हो जाए यह हूवा कि चुम्किय छेत रेखा को निरुपित करता है वह पहर दोहराईये और जिकनी संभा हो सके छेत रेखाई कीजिए आपको चीत तेरे दसमलव चार में दर्साय जैसा पैटर पराक्त होगा ए रेखाएं चुमंक की चारों के चुम्किय देख़ड कीजिए चुम्मक के धुर्मों के निकट जाने पर सुई के विचे में बिद्धी होती जाती है इन चित्रों को देख लेजिए तेरे देसमलों तीन को देख सूचक की साहता से चुमकिये चेत्र रेखाएं आरेके करना नौर्थ, साउथ, साउथ, नौर्थ, किसी चड़ चुमक के चारो और छेत रेखाएं आप लोगों ने देखा होगा आप लोग की एक तरफ आप देखते थे कि चुमक को चिपाते थे दो चुमक एक चुमक को दो हिस्सों में मारते थे एक तरफ लाते थे तो वो चिपक जात तो दूसरी तर प्लागते थी तो यह दूसरे से दूर भागती थी आप बच्पन में इस तरह की खेल खेलते रहते थी अपने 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 इसको पढ़िए सबसे जरूरी यही रहता है चुमकी इच्छेत एक ऐसी रासी है जिसमें परिमार तथा दिसा दोनों होती है किसी चुमकी इच्षीत की दिसा हुए मानि जाती हैं जिसके अनुद्ष दिख सूची का उत्री धुरूर उस छेत के बीदर गमन करता है इसलिए परिपाटे के अनुसार चुमकी इच्छेत है चुमक के ओऊ उत्तर धुरूरूर से पिकट रहती है तथा दच्ष्षट पर होती है екस्ड युक कटा की निकटता की कोटी द्वारा दर्शाय जाता जहाँ पर चुन्य खेत रेखा है अब एक चक्लिस अधिक्त निकट होती है वहाँ कि दोसरे को पितीचेद नहीं करते हैं। यदि वे ऐसा करें तो इसका अर्थ होगा कि पितीचेद बिंदू पर दिक सूची को रखने पर उसकी स्वी दो देशाओं की और संकित करीगी जो संबब नहीं हो सकता है। फिर बात करते हैं कि किसी विद्धुद ध्रवाही चालक की कारण चुंकी इचित के बारे में जान लेते हैं। क्रिया कलाब 3.1 में हमने देखा कि किसी धातु के चालक में विद्दुदारा प्रवाहित करने पर उसके चारों और एक चुमकी अच्छेत उद्पन हो जाता है उद्पन चुमकी अच्छेत की दिशा को ग्याद करने के लिए आईए हम इसी क्रिया कलाब को नीचे दिए गहता हम से करते हैं इस तरह क्रिया कलाब 13.4 एक लंबा सीधा तामिक अतार एक दिसमलो पांच वोल्ट के दो या तीन सेल और एक प्लक कुंजी लेजिए इन सब को चित तेरह दिसमलो पांच ये में दर्सायनुसार सडी करम में सहयोजित कीजिए और सीधे तारिक को दिख सूची के ऊपर उसी सुई के समानता रखिए अपलक में पुंजी लगा कर परीपत को पूरा कीजिए सुई के उत्तरी धुरों के विच्छेव की दिसा नोट कीजि जदी बिद्व दारा चित तेरह दुसमलो पांच एक में दर्सायनुसार उत्तर से दचिद की और परवायीत होती है तो दिख सुची का उत्तर धुरो पूर की और विच्छेव की तुदा आ हैं दख्षड से उत्तर की ओर जाएगी। दिख्षूची के विच्छेवत की दिशा में परिवतन का पिक्चुन कीजे। आप यह देखेंगे कि अब सुई विफरीत दिशा में अर्था पर्चिम की ओर विच्छेवित होती है। इसका अरत्या है हुआ कि विद्धुधारा द्वारा उत्पन चुम्कीचित की दिशा भी उत्किर्मित हो रही है। एक सलल विद्धुध परिफद जिसमें किसी लंबे तामे के तार को किसी दिख्षूची के ऊपर रतना उसकी सुई के थमालता रखा गया है। जक्तार में विद्धुधारा की परिफद दिशा उत्किर्मित होती है। तो देख्षूची का विच्छे विख्री दिशा में होता है। देख लिएजे से। अब बात करते हैं सीधे चालक से विद्धुधारा परिफद होने की कारण चुम्कीचित के बारे में। किसी चालक से बिद्धु धाराव द्रवाहित होने पर उद्वपन ने चुमकिये चित का पैटर्न कैसे निधारित होता है, क्या यह पैटर्न चालक की आक्रती पर निर्भर करता है, या इसकी जाच हम एक क्रिया कलाव द्वारा करेंगे, पहले हम किसी बिद्धु धाराव आ तक जो जीरो से पांच एम्पीयर परीसर का एमी तक एक पलक कुंजी और एक लंबा मौटा सीधा ताभी का एक तार लीजिए आप लोगों को इसलिए रोकता हूँ क्रिया अगलाब करने के लिए क्यूंकि आप देखेंगे इने सब को एक खटा करने में आपके पास कितना टा में इस्ते रहे ऊपर नीचे हेले टोलेने चित्ते तेरे देसंबलों 6A में दरसाय नमसार तामे कितार को उर्द्वाधर बिंदू हो एक सबाई के बीच सैडी करम में बैटरी एमीटर और धारा नियंतर को पलक कुंजी से सायोजित कीजिए इस तरह से तार के चारोहर कायबोर्ड पर कुछ लोहें चूंड एक समारोप से चिपकाई है इसके लिए आप नमक छित रावक को अपका भी उप्योग कर सकते हैं धारा नियंतर के परिवर्दक को किसी एक नियत इस्तिती पर रखिए और यह वी टर में बिंदू धारा का पाठ्या न कि मैं लगा तामे का तार उलता था सीधा रहें कार्डबोर्ड को हल्गे से कुछ बार थप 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 आईए लोह चूंड के पैटर्न कपेक्षण केजिए आप यह देखेंगे कि लोह चूंड संरेखित होकर तार की चारोहर सकेंदरी बिट के रूम में विवस्तित होकर ए चुमकिये चित रेखाओं को निरूबित करता है यह में आपने देखा है किसी बित्वदारा हुआ ही सीधे चालक तार के चारोहर के चुमकिये चित की चित रेखाओं को निरूबित करता सकेंदरी बिटों का पैटर्न बिटों पर अंकी तीर चित रेखाओं की दिसाओं को दरसाता है और इसमें आपका प्राप पैटर्न का समीब दरस है बीच चेत में ठीक है इस पर कारुत्पन में चुमकिये चेते की दिशा कैसे ग्याद करें बिर्द के किसी बिंदू जैसे की पी पर दिख सूची रखें सुई की दिख सूची का उप तर धरोब बिंदू it by the Fit दिशा को और कि आद घरोबोती कर दें तो किसी दिए के बीच्छी के विच्चे पर क्या पर पड़ता है इसे देखने के लिए तार में बिंदू धरोग को परिवर्टित कीजिए हम यह पाते हैं कि सुई के बिच्छेव में भी परिवतन होता है बास्तों में जब बिद्धुद्धारा की परिमाड में बिद्धी होती है तो बिच्छेव में भी बिद्धी देखने को मिलती है इससे जैसे तार में परवाहित बिद्धुद्धारा क वही रह दिये, परन्तु दिख सूची तामे के तार से दूर चला जाता है, तब दिख सूची के विच्छे पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसे देखने के लिए हम दिख सूची को चालक तार से दूर इसे किसी बिंदू यानि की क्यू पर रखत देते हैं, आप क्या पर यह वतन देखते हैं, हम यह देखते हैं कि दिखसूची का विच्छे घट जाता है और इस पेकार किसी चालक से प्रवाहत की गई, विद्धुत दहरा के कारण उत्पन चुमकिय च्छे चालक से दूर जाने पर घटता है, जित के 13.6 से यह देखा जा सकता है कि जैसे जैसे विद को दच्छिद् खस्त अंगुष्ट नियम, यह भी काकि आप लोग ने सुना होगा, दच्छिद् खस्त अंगुष्ट नियम, चुमकिय च्छे औव बिद्धुद धारा, किसी बिद्धुत धारा भाही चालक से समद चुमकिय चेत की दिसा ग्याद करने का एक सुगम उपाय नीचे दिया गया है काउटना कीजिए कि आप अपने दाहिने हाथ में बिद्धु धारावारी चालक को इस पेकार पकड़े हुए कि आपका अंगुठा बिद्धु धारा की दिसा की दोर संकेत करता है तो आपकी अंग्लियां चालक के चारोर चुमकिये चेत की दिसा की चेत की रिखाओं की दिसा में लिप्टी होंगी जो जैसा की चेत 13 दिसमलोग साथ में दर्स आए गया है इसे दच्चे धस्त या दाया हां या फिर अंगुष्टि का नियम आप लो कहते हैं इसे उधारन को भी पढ़ लीजे किसी चेति सकती संचर लाइन पावर लाइन में पूर्प से पश्चिम की दिसा की ओर बिद्धुदारा प्रवायत हो रही है इसके ठीक नीचे के किसी बिंदू पर किसी बिंदु पर चुमकिये चित की दिसा क्या है इसे हल करें तो बिद्धुदारा पूर्प से पश्चिम की ओर प्रवायत हो रही है और दच्छिड हस्त अंगुष्ट नियम को लाव करने पर पूर्पी सिरे से अउलोकन करने पर चुमकिये चित की दिसा तार के उपर या नीचे किसी भी बिंदु पर तार के लंग बतल म में दच्छडा वर्थ होगी और इसी ही पेकार सितार की पश्चिमी सिरेंट से अउलोकन करने पर चुमकिये चित की दिसा बामवर्थ होगी यह आपके कुश्चन्स दिए गए जो उपर हम लोग ने टॉपिक पढ़े हैं तो आप लोग देख सकते हैं चली आगे बढ़ते आप लोग बेदुद्दारावाही विट्ताकार पास की कारण चुमकिये चित देखिए मैं बार-बार बोलना हूं मुझसे आप अगर पढ़ते हैं तो मुझे लगता और बहतर रहेगा क्योंकि साइंस में ना तो मैं कुछ जान्दा ग्यानी हूं और ना ही आप बरावर ल पॉलिटी यह हो तो बड़ा मज़ा भी आता है पड़ने में इसके लिए आपका प्रेक्टिकल हो तो असाइंस भी आपका मजय जाल बन जाता है अब हम अब तक हमने किसी सीधे विट्दारावाई चालक की कारण उसके चारो उत्पन चुमकिये चित रेखाओं का पैटन द जानते हैं कि उध्तागार पैका पैस कि उसके रेखाओं की कि किसी बिद्दागारावाई चालक के कारण ऊठबण चुमकिये चित ऊससे दूरी के वियुतकम पर निर्वर करता है इसे पिगार किसी विद्धुदारा हुआ ही पास की पिदेग गिंदु पर उसके चारों और उटपन चुमकिये चित को निरुबित करने वाले सार केंदरी विद्धों का साही तार से दूर जाने पर नियंतर बड़ा होता होता जाता है इसे आप लोग इस तरह से देख सी भी सकते हैं वे जैसे कि हम जैसे ही विद्धागार पास की कद्र बहुंशते हैं तो इन पे बीयत बैटों के चाप यह सहल रहा हो जैसे पितित होने लगते हैं विद्धोधारावाई तार के पितेग बिंदु से वुद्बन चुमकिये च्हेत और पास के पर सरन रेखा जैसे पितीत होती है और दच्छिड हस्त अंगुष्ट नियम को लागू करने के करके इस बात की आसानी से जाज की जा सकती है कि तार का पितेग भाग चुमकेच्छेत रेखाओं में यह उदान देता है और तथा पास के भीतर सभी चुमकेच्छेत रेखाओं एक की दिसा में होती है हम जानते हैं कि कि किसी बिद्दुद्धारा वाही तार के कारण किसी दिये गए बिदू पर उपन चुमकेच्छेत पर वाही बिद्दुद्धारा पर अनु लॉम्ता निर्भर करता है अता है यादी हमारे पास एन फेरों की कोई कुंडली है ओ कि कि दुल फेरे द्वारा वाही तोधपन चुमकेच्छेत की तुल्ला में एन गुना आधिक प्रवल होगा इसका कारण है कि पितेग फेरे में बिद्दुदारा की परभा की दिसाएक समान है अता ब्रष्टी गद्ध फेरों के चुमकेच्छेत सहीयोजित हो जाते हैं क् किरिया गलाब 13.6 को भी देख लेजिए इसे एक ऐसा आयताकार कारण बोर्ड लीजिए जिसमें दो चित्धों एक एसे वित्ताकार कुंडली लीजिए जिसमें फेरों की संख्या काफिया देखो और उसे कारण बोर्ड के तल के अभी लंगवत लगाया हो चित्ते 13.9 में का परिपर्थ खूरा कीजें काड़ बोर्ड को हलके से कुछ बार ठप ठपाईए काड़ पर जो पैटर्न बंता दिखाए दे उसका पिक्षण कीजें इसकी बात कर रहा हूं धारवाही वित्ताकर कुंडली द्वारा उत्पन चुमकिय चित्त आगे चलते हैं परीन आलिका कहते हैं इस तरह किसी बिद्दु धारावाही परीन आलिका के कारण उसके चारों कुद्पन चुमकिय चित्त रेखाओं का पैटर्ण चित्त 13.10 में दरसाए गया है इस चुमकिय चित्त के पैटर्ण की तुलना चित्त 13.4 में दरसाए गए छड़ चुमकिय चित्त रेखा करता है परीनालिका के भीतर चुम्किय छेतर रेखाएं समांतर रेखाओं की भांती होती है या नेडिस्ट करता है कि कि किसी परीनालिका के भीतर सभी बिंदियों पर चुम्किय छेतर समान होता है अर्थात परीनालिका के भीतर एक समान चुम्किय छेतर होता है परीनालिका क बीध्धु चुम्मक कहलो है क्या विध्धु चुम्मक कहते हैं अचे आप मिध्धु दढ़ावायी परिणालिका का उपयोकर उवे उसके भीता रखी इस्टील की छड़ को चुम्कित करने में किया जाता है एक बिद्धु चुम्मक ठीक है एक क्विश्चन से भी आप लोग देख सकते हैं हम ने यह सीखाएगी किसी चालक में फिर वाही बिद्धु Sei उसके उत्पन कर दिए हैं इस पेकार उत्पन छुम्कित चेट इस चालक के निकट रखी किसी चुंबक पर आरुपित करता ह। प्रांसी सी विज्ञानिक आंद्रे मेरी एंपियर इनकी जिन्दगी रही 1875 से 1836 के बीच इन्होंने यह विचार पिस्तुत किया कि चुम्मक को विद्धुद दारवाही चालक पर प्रेमाड में समान परंतु दिशा में विपरीद बल आरूपित करना चाहिए किसी विद्धुद दारवाही चालक पर चुम्किय चित के कारण लगने वाले बल को निम्लिकित क्रिया कलाब द्वारा आप लोग निर्दी सित किया जा सकता है पढ़ लीजे इस क्रिया कलाब को 3.7 को एलुमिनियम की चोटी चड लगवा 5 cm लीजे चित तेरह देसमलाव बारे में दर्साइज अनुसार इस चड को दो सही हो जग तारों द्वारा किसी स्टेंड से से छेती चिता लटकाईगे इस तरह से एक तरवल नाल चुमक इस पेकाल से में सुभवस्तित कीजे चड के चड नाल चुमक के दो दर्मों के बीच हो तथा चुमकिय चित की तेसा उपरी मुखी हो ऐसा गरनने के लिए नाल चुमक का उपरी तरुप एलूमिनियम की चड की उर्द्वा धर नीचे एवं दच्छ दुरुप उर्द्वा धर उपत रखे और एलूमिनियम की चड को एक बैडरी एक कुंजी और एक धारा नेंतक के साथ 3 परों में सयोजित कीजे एलूमिनियम चड में स्रे B से A की ओर विद्दुद्धारा प्रवायत करेंगे और आप क्या देखते हैं हम देखते हैं कि वि दाई दिसा में विवस्थापित होती है अब छड में प्रवायत होने वाली विद्दुद्धारा की दिसा उतक्रमित कीजिए और चड के विस्थापित होती है चड क्यों विस्थापित होती है इसे देख लिए पहले आंगे बढ़ते हैं कि पिद्दुतारा वाही छड़ एवी अपनी लंबाई ततना चुम्किय चित के लंबा देख बलका लुबाउ करती है और सर्था के लिए चुम्मत की टैक नहीं दर्शाएंगी है किरिया कलाब के बाद इसे जरूर पढ़ना है आपको किरिया कलाब में चड़ की विस्ताफन से हमें यह संकीत मिलता है कि चुम्किय चित में रखने पर अलुमिनियम की विद्धुत धारा वाही चड़ पर एक बल आरोपित होता है और यह भी संकेत मिलता है कि चालक में प्रवाहित बित्थुधारा की दिशा उत्किमेट करने पर बल की दिशा भी उत्किमेट हो जाती है अब चुम्मक के दुर्मों को परस पर बदल कर चुमकी छेत की दिशा उर्द्वादार अध्वो मुखी कीजे एक बार पुनाहत यह दिखाई देता है कि बित्थुधारा वाहि चड़ पर आरूपित बल की दिशा उत्किमेट हो जाती है इसलिए पिदर्सित होता ही कि चालक पर आरुपित बल की दिशा बिद्धुद्धारा की दिशा और चुमकिय चेत्थी की दिशा दोनों पर निर्बार करता है प्रियोगों द्वारा यह देखा गया है कि चालक पर आरुपित बल की दिशा की दिशा की दिशा का पता हम एक सरल नियम द्वारा लगा सकते हैं ठीक का एटिशा बिद्धुद्धारा की दिशा और पर लेंग दिशा की दिशा को परसपर लंबत रखकर विचार किया था यह पाया की चालक पर आरुपित बल की दिसा इन दोनों की लंगवत है इन तीन दिसाओं की व्याक्या एक सारल नियम जिसे हम लोग खलेमिंग या कावाम हस्त बायाहाथ नियम कहते हैं दौरा की जा सकती है इस नियम के अंसार अपने बाय हाथ की तरजनी, मद्यमा और अंगूठा को इस पिकार फेलाईए कि ए तेनों एक दूसरे के परत पर लंबर्त हो यदि तरजनी चुमक्चेत की दिसा और मद्यमा चालक में प्रवायद विद्धुतहरा की दिसा की ओर संकेत करती है तो कि अंगुछ ऐसी उक्तिया है जिनमें बिद्धुत दारावाही चालक तथा बिद्धुत चुमक्चेत का उप्यव होता है आगे क्यों कुछ अनुभागों में हम बिद्धुत मौट्रों और विद्धुत जन्रतों के बारे में विसाय में हम लोग अध्यान करेंगे इस पर आरूपित वल की दिशा क्या होगे इसमें ईह करी पर चार ऑ्समर दिये गए हैं दाई ओर भाइवे कागाज और और बीटर की और जाते हुए best взять बिंटक होगा बिकल्फ नियम के अनुषा आरूपित बंध की दिशा दिशा के लंभबत होती है याद किजिए की इक तोन की दिशा के विद्रीत होती है अता आरोपित बल की दिशा कागज में भीतर की हो जाते हुए दिखाई दिखिए आपको ठीक है यह भी कुश्चन्स दिए गए हैं यह भी आप लोग देख सकते हैं आराम से अब बात करते हूं अवसद में चुमकत बितुधारा सदेव चुमक चुमकिय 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 चुम और आपका मस्तिस है, सरी के भीतर चुमकिये चित, सरी के विभिन निभागों के पिती विम्में प्राप्त करने का आधार बनता है, और ऐसा एक विसेश टकनीक जैसे चुमकिये अनुनाद पिती विम्मन कहते हैं, कि उपयोग द्वारा किया जाता है, चिकिस्ता निदान में इन पिती विम्मों का विसलेशन सहाएक होता है, और इस पेका चिकिस साख बिज्ञान में चुमकिये मत्कूड उपयोग भी है, क्या है मत्कूड उपयोग है, अब बात करते हैं विद्धूत मोटर के वारे में, किस्ते विद्धूत मोटर के वारे में, विद्धूत मोटर में एक तरह से रूपांत्र हिंट करता है एक मत्तूर अवयप की रूम में विद्धूत मोटर का उप्या विद्धूत पंक्कों रेपिजिरेटरों विद्धूत मिस्कों वासिंग मसीन कंप्यूटर MP3 प्लेयरों आधी में भी किया जाता है कि आप जानते हैं कि विद्धुत मोटर कैसी कार करती है इस चित को देख लिए सरल विद्धुत मोटर है यह चित 13.15 में दरसाइब विद्धुत मोटर में विद्धुत रोधी तार की एक आयता कर कुंडली ABCD होती है ABCD और यह कुंडली किसी चुमकिय चेत के दो दर्वों के बीच इस पेकार रखी जाती है कि इसकी वजाए AB और स्टेडी चुमकिय चेत की दिशा के लंपत रहे कुंडली के दो सरे विभक्त वले के दो अर्थ भावों P तथा Q से सयोजित होते हैं इन अर्थ भावों की भीतरी सथाय बिद्धुद्रोध होती है और तथा धुरी से जुड़ी होती है Q के बाहरी चालक से रेट करम सा दो स्टेर्शालकों ब्रॉख एक्स और बाई से इसवर्स करते हैं X और Y यह X और यह Y बैटरी से चलकर चालक बुरुस X से होते हुए बिद्दुधारा कुंडली A-V-C-D में प्रवेस करती है यहां से इस तरह से और चालक बुरुस Y से होते हुए बैटरी के दूसरे टर्मिनल पर वापस भी आ जाती है और ध्यान देजे कि कुंडली में बिद्दुधारा इसकी बुजा A-V में A-B की ओर और बुजा C-D में C-D की ओर प्रवाइद होती है अता A-B और C-D में बिद्दुधारा की दिशाएं परस पर विपरीत होती है चुमकी इचित में रखे बिद्दुधारा वाई चालक पर आरोपित बल की दिशा ग्याद करके करने के लिए फ्लेविन का वाम हस्त्रियम अनुब्योक्त करने पर हम यह पाते हैं कि बुजा A-B पर आरोपित बल इसे अधो मुखी धकेलता है जबकि बुजा C-D पर आरोपित बल इसे ओपरी मुखी धकेलेगा इस पेकार किसी भी अक्षपर घूमने के लिए सुतंत कुंडली और धुरी वामबद घूमने लग घूडन करते हैं और आदे घूडन में Q का संपड़ गुरुफस X से होता है और P का संपड़ गुरुफस B से होता है ता कुंडली में विद्धुधारा उतकिरमित होकर का कारे करता है और विद्धुधारा की उतकिरमित होने पर दो बुजाएं बुजाओं A, B और C पर आरोपित बलों की दिसाएं भी उतकिरमित हो जाती है इस पेकार कुंडली की वजा एवी जो पहले अधो मुखी धकेली गई थी अब उपरी मुखी धकेली जाती है तथा क आदे घूडन के परशाद विद्धुधारा की उतकिरमित होने का किरम दोहराया दोहराता रहता है जिसके परडाम फलस्वरू कुंडली और धुरी कन्यंतर घूडन होता रहता है बेवसाइक मोटरों में आप देखेंगे इस्थाई चुमुकों के इस्थान पर होती है और कुंडली नरम लोग करोण पर लपेटी जाती है वह नरम लोग करोण जिस पर कुंडली को लपेटा जाता है तथा कुंडली दोनों मिलकर आर्मेचर कहलाते हैं इससे मोटर की सक्ती में विद्धी हो जाती है क्या हो जाती है मोटर की सक्ती में क्या होती है विद कार रखा जाता है कि चालक में परवाहित बित्तुधारा की दिसार चुमकिय चित के लंबबत हो तो ऐसे चालक एक बल का अनुभाव करता है इस बल के कारण हो एक चालक गती करने लगता है अब हम एक ऐसी स्तिती की कल्पना करते हैं जिसमें कोई चालक किसी चुमकिय चित मे विवर्तित हो रहा है, इस स्तिति में क्या होगा? इसका सरपत्रम अध्येन 1831 में माइकल फिराडी ने किया था, कब 1831 में फिराडी की खोजने फिराडे की इस खोजने किसी गती सी चुम्मक का उपयोग किसी किस परीकार विद्दुधारा उत्पन करने के किया जा सकता है विग्याने चित को एक नई दिर्शा पिदार की और इस प्रभाव का अध्यन करने के लिए देख लेते हैं लोग इस किरिया कुलाब को देख लेते हैं और इसके उत्री धरोब को कुंडली किसरे B की वो ले जाएए, क्या आप गेलवी नो मीटर की सुई में कोई परीवतन पाते हैं, गेलवी नो मीटर की सुई में छड़िक दिच्छेप होता है, माली जी कि यह दाई हो है, यह कुंडली यह भी में विद्धुधारा की उपस्त किसुई वाईं और विच्छेपित होती है, जो यह दर्स आता है कि यह परीपत में उपन विद्धुधारा की दिस्ता पहले की विप्रीत है, यहाँ आप गड़ी भी देख रहे होंगे, ठीक है, यह नौर्थ पोल हो गया, यह साथ पोल, चुमक का, चुमक को कुंडली की कि वह ले जाने पर कुंडली के परिपत में विद्धुधारा उत्पन होती है, जिससे गलवे 9 मीटर की सुई के विच्छेप द्वारा इंगित किया जाता है, कुंडली के निकट किसी चुमक को इस्थे रवस्था में इस पेकार रखिया कि चुमक का उत्तरी धरोब कुंडली को चुमक के उत्री धरोब की उले जाते हैं तो गलवे 9 मीटर की सुई दाइं और विच्छेप भितु होती है, इस क्यिया कलाप को आपसे निकल सक्ते हैं तो इस क्रिया कलाब की बाद जरूर नीचे जो लाएने दी रहती हैं उन्हें जरूर पढ़ लिया करीगा क्योंकि पूरा एक निश्कर सुसी में छुपा रहता है आपका क्रिया कलाब पढ़ने का क्या करने का उद्देश रहता है वो आपका इसी में रहता है आप यह जान सकते हैं, जा सकते हैं कि यदि आप चुम्मक के दच्छिड ध्रुप को कुंडली के 20 रे की और गती कराते हैं, तो गैलवे 9 मीटर में बिच्छिपन पहली इस्तिती उसके जिसमें उत्तर ध्रुप का उप्यव किया गया था, कि विपरीत होगा, जब कुंडली कदर चुम्मक दोनों इस्तिर होते हैं, तब गैलवे 9 मीटर में कोई विच्छिपन नहीं होता है, अता इसके रिया कलाप से यह सबस्ट है कि कुंडली के साब चुम्मक की गतिये पेरित बेवांतर उत्पन करती है, जिसके कारण परीपत में पेरित विद्धुधारा प्र जर्मानी के मद्दे पर रहती है, और यह आपने सुनी चिन्न की या तो बायोर या पर आपको दायोर विच्छेपित हो सकता है, या विच्छे विद्धुधारा की दिशा पर निर्वार कलता है, यह आपका गैल गैल 9 मीटर, ठीक है, यह चितन है, इनके बारे में भी आप चारिक सिक्छा पर आप नहीं की थी, अपने जीवन के आरंभी काल में उन्होंने जल्द साजी की दुकान पर कार किया, फ्राडे जल्द साजी के लिए दुकान पर आने वाली पुस्टकों का अधिन किया करते थे, और इससे उनकी विज्ञान में रूची उत्पन हुई है उन्हें रोयल इंस्टिट्यूट के विज्ञानिक सरहम फ्रे, डेवी की सारवजने विख्यान सुनने का आउसर भी पराप्तुगा, उन्होंने सावधानी पूरवक डेवी के विख्यानों के नोट तेयार किया, और उन्हें सर डेवी के पास बेज दिया, सीगी उन्हें र इस पिकार के सम्मानों को ठोकरा दिया, फ्राडे को किसी भी सम्मान की तुल्ला में अपने विख्यानिक कारियों से अधीक प्यार था, एक समझ गये आप लोग कि अगर आपको एक तरह से कुछ सीखना है, तो आप माईकल फ्राडे इन विख्यानिकों से सीख सकते हैं, इस कुछ आपको सीखने की मिल सकता हैं, आईए अब हम किरिया गलाब 13.8 में कुछ परिवतन करते हैं, और गतिमान चुम्मा को ऐसी विद्धु धारवाही कुंडली से पिद्धी स्थाबित करते हैं, जिसमें विद्धु धारा के परिमाड को परिवर्थित किया जा सकता है, क कुंडिली को चित 13,17 में दर्साय निसार किसी विद्वत रोधी, खोखले विलन पर चाहिए, आप मोटे कागच को भी खोखले विलन के रूम में लपेट कर या कार कर सकते हैं, कुंडिली 1 को जिसमें फेरों की संख्या अपेक्छा के अधेक है, साडी करम में बैटरी तथा कुंडिली से सयोजित कीजिए, और अंडर कुंडिली जो आपकी 2 है, इसे चित 13,17 में दर्साय निसार गलवे 9 मीटर से सयोजित कीजिए, कुंडिली को प्लेक में लगाई हो, गलवे 9 मीटर का पेक्छन कीजिए, क्या इसकी सुई कोई विच्छेट दर्साती है, आप यह तुरंट ही एक दिसा में तीब गती से विच्छेपित होगार उसी गती से सीग वापस सुनने पर आ जाती है, यह कुंडिली 2 में छड़िक विद्दुद्धारा का उत्पन होना सूचित करता है, यहां कुंडिली 1 होगे, एक कुंडिली 2 आपको दिफाई दे रहा हो, कुं इसकी दिसा पहले से विच्छेपित होती है, इसकी रिया अकलाब में हम एक पेक्षण करते हैं कि जैसे ही कुंडिली 1 में विद्दुद्धारा इस्थाई होती है, कुंडिली 2 से सयोजित गैलवेनों मीटर कोई विच्छेप नहीं दर्साता है, इन पेक्षणों में से यह इन इसकी निकलता है कि जब भी कई वही कुंडिली 1 में प्रवाहित विद्दुद्धारा की परिवार्ण में परिवतन होता है, विद्दुद्धारा आरम तथा अत्वा सवाप्त होती है, तो कुंडिली 2 में एक विवांतर पेरित होता है, कुंडिली 1 को प्रात्मी कुंडली के चारों की चुमकिये च्छेत रिखाए में परिवर्थित होती है, अता है दू-3 कुंडली से सम्रद्न चुमकिये च्छेत रिखाओं में परिवत्न ही उसमें पेरि बिद्धु धारा उतफन करने का कारण होटता है, वह एक्षरम जिसके द्वारा किसी चालक के प वेवार में हम किसी कुंडली में पेरेद विद्धुधारा को या तो उसे किसी चुमकिय च्छेत में गती कराकर अतवा उसकी चारववर की चुमकिय च्छेत को परिवितित करके उत्पन कर सकते हैं। आधिकांस इत्परिश्तितियों में चुम्की चेत्व में कुंडली को गती कराकर बेरिथ वित्दुधारा उत्पन करना अधीक सुविधाजनक होता है। जब कुंडली की गती की दिशा चुमकी है, छेती की दिशा के लंगवत होती है, तब कुंडली में उत्पन वेरित बिद्धुद्धारा अधिक्तम होती है, इस इस्तिती में पेरित बिद्धुद्धारा की दिशा ग्याद करने के लिए हम एक सरल नियम का उपयोग कल सकते है इस नियम के अज़सर अपने दाइने हाथ की तरजनी मद्धिमा और अंगुठी को इस पिकार फिलाईए की तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबत हो इस तरह से और इस पिकार यदि तरजनी चुमकेचित की दिशा की और संकेत करती है तथा अंगुठा चालक की गती की दिशा की और संकेत करता है तो मर्दमाद चालक में पेरिद विद्धुधारा की दिशा दरसाती है इस सरलनियम को हम लोग फिलेविंग का दच्छिड अस्तनियम कहें बात कर लेते हैं हम लोग बिद्धु चनित के बारे में बिद्धु चुमकिये पेरण की परिगटना पर आधारिक जिन पिरयोगों पर हमने का हमने ऊपर अध्यान किया है उसमें उत्पन पेरिट बिद्धु धारा का परिमाड प्रयाब बहुत कम होता है इस सिध्धान के लिए अत्यदिक परिमाड की बिद्धु धारा उत्पन करने में भी किया जाता है बिद्धु जनित में यांतरी कुज आप उप्योग चुमकिये छित में रखे किसी चालक की को घुड़ी गती पिदान करने में किया जाता है जिसके पर फलसरों बिद्धु धारा उत्पन होती है बिद्धु जनित के सिध्धानतों को दर्सान है इस तरह से चित्य तेरह दसमलों 19 में दर्साइड उसार बिद्धु जनित में एक गुड़ी आयताकार कुंडली ABCD होती है जिससे किसी स्थाई चुम्मक के दो दर्वों के वीच रखा जाता है इस कुंडली के दो सिरों जो सरे दो बल्यों R1, R2 से सहोजित होते हैं यहां, ठीक है, R1 और R2, दो इस तरह चालक ब्रोसों B1 और वीटव को पितक पितक रूप सिक्रम सा बल्यों R और R2 पर दवाकर रखा जाता है, B1, ठीक है, B2 B1, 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 B2, B2, दोनों बल्यों R तथा R1 तथा R2 के भीतर से धुरी से जोड़े होते हैं चुमकिय छित के भीतर इस्तित कुंडली को गोड़न गती देने के लिए इसकी धोड़ी को यांदिर के रूप से बाहर से घुमाया जा सकता है दोनों ब्रोसों के वाहरी से वाहरी परिवत में बिद्धुधारा की प्रवाफ उदर्साने के लिए गैलवोनो मीटर से स्योजित होते हैं जब दो बलेओं से जोड़ी दुरी को इस पेकार गुमाया जाता है कि कुंडली को की भजा एवी की एवी ऊपर की उर्ग तथा बोजा सीडी नीचे की उर्ग और इस थाई चुमक द्वारा उत्पन चुमकिये चेते में गती करती है तो कुंडली चुमकिये चेते इस पेकार कुंडली में एक सकती साली विद्दुधारा का निर्माड करती है इसका तात पर रहा है कि बाहर परीबत में बीटू से बीवन की दिशा की दिशा में विद्दुधारा प्रवायत होती है अर्थ गुडन के परच्चात बुजा सीडी उपर की ओर तथा बुजा एवी नीचे की ओर जाने लगती है फासरोप इन दोनों बुजाओं में पेरिद विद्दुधारा की दिशा बायत होती है अताहा पिते काधि गुडन के परच्चात क्रमिक रूप से इन बुजाओं में बिद्दुधारा की दोवर्टा परिवर्थित होती है ऐसी बिद्दुधारा जो समानकाल अंतरालों के परच्चात अपनी दिशा में परिवर्थन कर लेती है उसे हम लोग पित बिवगत वुय वर्ण सदेयों ही उस भुजा की संपट में रहता है, व भुजात आप decisions ठीजिक by विद्धुदधारा उत्पन ही है , उन्हें टिर्ष्ट धारा दिर्ष्टानाति मीत favor, द्रश्ट धारा और तत्म पित्यावर्थी धारा की वीचिया अंतर है कि द्रश्ट धारा सदेव एक ही दिशा में प्रवायत होती है जब कि पित्यावर्थी धारा देखेंगे कि निश्चित का अंतराल की पश्चा अपनी दिशा उतक्रमित करती रहती है आजकल जितने विद्धुद सक्ती सेयंत स्थाफित किये जा हैं, उनमें से अधिकांस में पित्यावर्थी विद्धुद धारा का उत्पादन होता है। एक तार को जिस पर प्राल विद्धुद धारा को जिस पर लाल विद्धुद धी आवरन होता है। तार कहते हैं। और आप लोग देखते होंगे, सेलों में वैट दीओं में भी आप लोग इसे देखते होंगे। अनमे तार को जिस पर प्राल विद्धुद धारा वरन होता है। इस धनात्मक और जो रेडात्मक होता है वो काला होगा। घर में लगए मीटर में एतार मुख फ्यूज से होते हुए एक बिद्धुद मीटर में प्रवेस करते हैं। अनमे जोड़ दिया जाता है। इतार घर के पितख पितख परिपत में विद्धुद आपूर्ती करते हैं। प्रया घरों में दो पितख परिपत होते हैं। एक 15 एंपियर विद्धुद आरा अनुमतांग के लिए। जिसका उपियूँ उच्छे सक्ति वाले विद्धुद संधिकों जैसे गेजर हो गया बायुसीतित या कूदर हो आधी के लिए जाता है। दूसरा विद्धुद परिपत 5 एंपियर विद्धुद आरा अनुमतांग के लिए होता है। जिसमें बलब पंके आधी चलाए जाते हैं। भू संपक्तार जिस पर प्राहरे विद्धुद रोधी आवरन होता है। घर के निकट भूमी के वीतर बहुत गहराई पर उसके दादु के पिलेट से सयोजित होता है। इस तार का उपयोग विद्धुद इस्त्री, टॉस्टर, मेज कापंका, रेफजिरेटर, अधी, दादु के आवरन वाले विद्धुद सयोजित्तों में सुरक्षा की उपाय के रूम में किया जाता है। इससे आप लोग देखे, सामार घरेली विद्धुद परिपत में एक परिपत विवस्ता आए। भू संपग्ध तार, विद्धुनमय तार, यानि कि रेड, यानि कि लालंका, वदासिन तार, यानि कि रडात्मक, विद्धुद पिदायक बोड का फ्यूज, एक विद्धुद मापी, वित्रर वक्स जिसमें मुख सुईचे उम्पित एक परिपत के लिपितक पितक भू संपक्तार, विद्धुद धारा के लिए अल, पितीरोद का चाननपत पिस्तुद करता है, इससी ऐस उनिश्चित हो जाता है कि सद्धित्य के धात्विक आउरण में, विद्धुद धारा का कोई चरण होने पर उसे संदेग्य का वेवव, भूमी के वेवव के बराब बिध्धुद परिपत में, विद्धुन में तथा ओदासी न तारों के विद्धूद सद्धुद को सहय क्या जा सकता है, बिध्ध संधिद्ध का अपना उन-उप स्वीच होता है, ताकि शक्रण, इससे विद्धुद धारा परवाहिद करा हो सेके समान बोल्टता मिल सकी और इसके लिए उन्हें परसपर पार्शुक्रम में सहयोजित यानि की जोड़ा जाता है बिद्धुद फ्यूज सभी घरेली परिवत का इक महत्मूरावया होता है पिछले अध्या अनुभाग 12.07 में देखिए हम बिद्धुद फ्यूज के सिद्धा इसका एक तरह से उपियोग इसलिए रहता है कि आपके उपकरण सुरक्षित बने सकें क्योंकि जब आपकी विद्धुद एक तरह से बिजली ऊपर नीचे होती है यानि कि खराब होती है तो उसमाई सुरक्षा कर सकते हैं विद्धुद परिपत में लगा फ्यूज परिप उधन चती खराई हो जाता है अथवा सध्धित में कोई दोस आता है ऐसी परिष्तितियों में किसी परीपत में विद्धु धारा आकस्माग बहुत अधिक हो जाती है इसे लगूपथन कहते हैं क्या कहते हैं लगूपथन विद्धूत परीपत देता है जिसे विद्धूत परीपत टूट जाता है और आपूर्थी बोल्टता में दुरगतना वस होने वाली विद्धी से भी कभी कभी अतिवारन हो सकता है कभी-कभी एक ही रोक सौकेट से बहुते विद्धो साथ देखतों को सयोजी त्यारी की जोड़ने से करने से भी अतिवारण हो जाता है आपने क्या सीखा है सबसे अच्छी बात है कि जितना बोरिंग है चैप्टर जो अभी कुछ चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं इसका एक फायदा यह भी है कि इसमें लाश्ट में आपको निसकर्स बता जिया जाता है कि इस चैप्टर को पढ़ने का मतलब क्या था क्या था तो यह अची बात एक तरह से इस देखसू जी एक छोटा चुम्मक होता है इसका एक सिराथ जो तर की ओर संकीत करता हो तुत्तरी दरो कहला था हो दूसरा सिरा जो दच्छिन की ओर संकीत करता हुत्ै पहесने हिसे किसी चुमके चेतर करता है जिसमें वो चुमक की बल का संसूचन किया जा सकता है किसी चुमकिय चेत की निरूपड के लिए चुमकिय चेत रेखाओं का उपयोग किया जाता है चुमकिय चेत रेखा हुआ है पते हैं जिसमें अनुदिस कोई परिकल्पित सुतंत उत्तर ध्रो माप गमन करने की प्रवित्ती रखता है और चुमकिय चेत की किसी बिंदू पर चेत की दिशा उस बिंदू पर रखे उत्तर ध्रो की गती की दिशा द्वारा दर्साया जाती ह जहां चुमकिय च्छित प्रवल होता है, वहां च्छित रेखाएं एक दूसरे के निकट दिखाई जाती है, किसी विद्धु धारावाही धातू के तार से एक चुमकिय च्छित संबिट्ध होता है, तार के चारोवर च्छित रेखाएं अनेक सक्यंदरी विट्टों के रूम बल का अरुभा करता है, यदि चुमकिय अच्छे तथा विद्धुधारा की दिसाएं परस पर एक दूसरे के लंभवत हैं, तब चालक पर आरुभवे बल की दिसाओं, इन दोनों दिसाओं के लंभवत होती हैं, जिसे आप लोग फ्लेविंग के वाहत्त नियम द्वारा प् परिवर्थित होता है, एक पेरेद विद्धुधारा उत्पन होती है, चुमकिय चित में परिवतन किसी चुमक तथा उसके पास, किसी कुंडली की वीच आप इक शित गती के कारण हो सकता है, यदि कुंडली किसी विद्धुधारा वाही चालक के निकर रखी जाती है, अच्छिड हस्त नियम द्वारा प्राप्त की जाती है, बिद्धुध जने तियांतरिक उजा को बिद्धुध उजा में रुपांतित करते हैं, और यह बिद्धुध चुमकिय पेरण के आधार पर काल करता है, हम अपने घरों में पित्यावर्थि विद्धुध सक्ती 220 व होता है, ठीक है? दूसरा काला होता है बिद्धुध रोधन होता है, जिसे उदासी नियानी के र क Hue wiped के लृद अथमा कैते हैं, इन दोनों तारों की वीच 220 वार्ट नवार्ड का वर्ड का विवांतर होता है, तीसरा थार भू संपर्क तारों होता है जस पर हरा विद्धुत रोधन होता है, यह तार भूमी में गहराई पर दवी धातु की विलेट से सयोजित होता है, वो संपर्ग करण एक सुरक्षपा है जो यह सुनिश्चित करता है कि संधित्य के धात्विक आवरण में यदि विद्धुत धारा की कोई भी छरण होता है, तो उस संधित्य का उपयोग करने वाले विद्धुत परिवत की लगूपथन अत्वा अत्ती भारण के कारण होने वाली हानी से सुरक्षा की सबसी मत्मूर युकती फ्यूज है, फ्यूज आद लोग संदे रहते हैं, इसी चैप्टर के आपके कुश्चन्स दिएगा है, इन्हें आप लोग देख लीजे, और फिदी फिसकी पीडी अब भी आपकी टेलिग्राम पर डाल दी थी, वहां से डाउलोड करके रख लीजे, उससे एक से दो बार पढ़ लीजे, बहुत है, समझ में आए या ना आए, जाना दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है, चलिए त आपका 12-13 चेप्टर, मिलते हैं हम लोग 14 चेप्टर में उज्जा के स्रोथ के बारे में जानेगे, बहुत दी मातफ़ों चेप्टर है आपका चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में, इसमें हम लोग अच्छा दस्वी की बिग्जान के बारे में बात कर रहे हैं, इसमें आपके 13 चेप्टर हम लोग खदम कर चुके हैं, अभी इससे पहले हम लोगों ने जो चेप्टर खदम किये, दो-ती 13 चेप्टर इतने बोरिंग थे कि आपको ही बोरिंग नहीं लगे हमें, हर किसी को, क्योंकि अगर आप प्रियोग साला में बैट करकर उन्हें पढ़ रहे होते हैं, वो प्रियोग कर रहे होते हैं, तो आपको बड़ा मजा आता करने में, लेकिन आप लोग पढ़ रहे थे अपने दिमाग में बैठा रहे थे, तो आपको बड़े बोरिंग लग रहे थे, पर याद रखिए इन्हें आप लोगों पढ़ना है, अब बोरिंग लगें, कुछ भी लगे, और ये लास्ट बुक है आपकी विज्ञार की, इसके बाद जो 11 और 12 की बुक्स हैं, हिस्ट्र तो इसमें आप लोगों ने लास्ट चेप्टर आपका देखा था कि बिद्धुत धारा की चुमकिये प्रभाव के बारे में जाना था, आज कि इस चेप्टर में बात करेंगे इम लोग उर्जा की स्रोत, आज कल वैसे भी आप लोग देख रहे होंगे कि जब से नई सरकार छाए भी हमारी 2014 तो उसके बाद आपने देखा है नभी करनी है उर्जा पर ध्यान दिया जा रहा है, यानि कि आप देखते हैं अप लोग भी तेली गराम पर डाल दे गए है, और हम लोग भी आपकी कवर करवा देते हैं, आपने आप से पड़ सकते हैं, कोई ऐसा सब्त न सब गों मिलती गई हैं सभी एंसी ही आईटी कक्छा नौभी में हमने यह सीखा था कि किसी भौतिक अत्वार असानी पिक्करम की समय कुल उर्जा सरक्षित रहती हैं तब फिर हम क्या क्यों उर्जा संकट के विशे में इतना कुछ सुनते रहते हैं उर्जा को यदि ना तो उ कि उर्जा को तो ना तो उत्पन किया जा सकता है यह ना ही एक तरह से नश्ट किया जा सकता है लेकिन इसका एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकता है आप कहिए कि पानी को ना तो नश्ट किया जा सकता है यह भी पानी आज जितना है और आज से 50 साल पहले भ बदल जाता है, आप सोचिए कि आपके पास एक लीटर पानी है, वो गंदा हो जाए, तो पानी है तो पानी है, लेकिन उसका उपयोग आप नहीं कर सकते हैं, तो इसी तरह उर्जा भी होती है, कि अन रूपों में ऐसे रूपों में बदल जाती है, कि उसमें आप लोग उपय किया जा सकता है उधारन के लिए यदि हम किसी पिलेट को किसी उंचाई से गराएं तो पिलेट की इस्तितिक उर्जा का अधिकांस बाद फरसर टकरादी समय धौनी उर्जा में परिवर्तित हो जाता है देखिए आँ भी आपका उर्जा से कारूपांतर भूड़ा है इस्तित और क्या अन उत्पाद प्राप्त होते हैं किसी भी भौतिक अत्वा रसानिक प्रिक्रम में कुल उर्जा आप औरी वर्तित रहती है परन्तु यदि हम जलती हुई मौमबत्ती पर पुना विचार करें तो क्या हम किसी भी पिकात से अभिकरिया में उत्पन उस्मा और पिका 255C में है तो इसे किसी कमरी में रखा रहने देते हैं जिसका ताम मान 299C यानि 25C है को समय पर चाथ क्या होता है ऐसा क्यों एसा कोई उपाय है इसके द्वारा परियाबन में लुप्त हुए समस्तूसवा को इकत्तित करके करके जो जल एक बार ठंडा हो गया है उससे गरम क किया जाए ऐसे पितेक उधारें के बारे में बिचार करने पर हमें पायेंगे कि प्रियोज रोब में उपलब्द उर्जा चारों और के वातावर्ण में अफिक्चके कम प्योज रूब में छैत हो जाती है अताहा कार करने के लिए जिस जिस किसी उर्जा के सिरोत का उप्य हो जाता है और उसका पुना उपयोग नहीं किया जा सकता है। इन सब के बारे में हम लोग इनके answer नीचे ढोवने की skills करेंगे। तो सबसे बहले हम बात करते हैं कि उर्जा का उत्म सिरोथ क्या है, सबसे अच्छा, तब फिर किसे उज़ा का अच्छा सुरोत माना जाना है, जाए, देनेक जीवन में कार करने के लिए हम उज़ा की विवित सुरोतों का उपयोग करते हैं, और इस समय मुझे लगता है कि आप उज़ा के बिना जीवन संभव हैं, ए नहीं कह सकते हैं, रेल गा जल्ना आपको प्राथा काल सोकर उठने से विद्याल идет पहुँचने तक आप जिन ऊर्जाओं को उप्यों करते हैं उन में से उर्जा की कि दिमाक नहीं करें नीचे और ऊभ्दिुप को चलाने के लिए बिधत उर्जा, भौजन पकाने अत्वा, बाहनों को दोड़ाने के लिए 지acitick screamed our. अभि खोरी उर्जा किसी ना किसी उर्जा सुरोश जिप्राप्त होती है. हमें जानना आवस्त है कि उर्जाप उसके प्रियोज रोग से में प्राप्त करने के लिए आवस्त प्रोतों का चैन किस प्रेकार किया जाता है अब किरिया कलाब 14.2 को भी पढ़िए उन बेविद बेकलपों पर विचार कीजिए जो भोजन पकाने के लिए इंधन का चैन करते समय हमारे पास होते हैं किसी इंधन को अच्छे इंधन की सेड़ी में रखने का परयास करते समय आप किन मापदनों का विचार करेंगे क्या आपको पसंद भिन क्या तब आपकी पसंद भिन होती है जब आप मन में जीवन निर्वा कर रहे होते हैं किसी सुदूर परवर्टी ए ग्राम अत्वा चोटी दूई पर जीवन निर्वा यानि कि जी रहे होते हैं नई दिल्ली में जीवन निर्वार कर रहे होते हैं, पांस अताब्दियों पहले जीवन निर्वार कर रहे होते हैं, उपयुक्त पितेक परिस्तिती हिंधन की उपलाद्धता की दृष्टी से, किस भिन्न पिकार भिन्न होती है, आप जहां भी रहेंगे उससाब से इसे जान करने के पश्चात हमें ग्याद होता है कि कुछ कारियों को करने के लिए किसी विसेस उर्जा सरोत अथवा इंधन का चैन अनिक कारकों पर निर्वर करता है और धारन के लिए किसी इंधन का चैन करते समय हमें स्वैम से इन पिसनों को पूंचना चाहिए कौन-कौन से पिसन य यानि कि जलामने में कितनी उसमा आपको मिलेगी, क्या यह है अत्य देख धुमाउपन करता है, क्या यह है आसानी से उपलब्द है, एक तरह से प्रिसन है आपको, क्या आप इनन के विसे में तीन और प्रासंगित प्रिसन सोच सकते हैं, जितने भी वर्गों के इनन आज उप करता है, वो धारन के लिए क्या हम सर्दियों में भूजन पकाने के लिए, एक इनन, अत्वा कमरे के गरम करने के लिए, कोई दूसरा इनन चुनेंगे, इस पेकार अब हम कह सकते हैं कि एक उत्तम उर्जा कसरोत हुए है, जो पिती एकांक आयतन, अत्वा पिती एकांक द्र वह अधिक कार करें, सरल्ता से यानि कि सुलब हो सके, असरल्ता से mulheres सके, भन्रान परीबन में आसान हो, यानि कि आपको भंदारंग करना है या उसे ले आना है, तो उसमें आसानी हुकम खहत रहे है। कदाची सबसे अधिक मत्पूर है कि वस्तस्ता भी हो आप देखते हैं कि अबले और लगडियों से खाना क्यों बनाया जाता है क्योंकि वो आसानी से बिल जाती है वह गेसलेंडर काप्त देखिए लेकिन आपने देखा है कि नई सरकार आने के बाद काफी उज्वलाई हो जिन्हाप लोगोंने सुनाया इससे आप देखिए कि मैलाओं की इस्तिटीप जो खराब होती थी उनके स्वास्त पर जो परवाब बढ़ता था उसे भी रोपा जा सक होगा तो इसका पी यगदान मिला इसमें महला सक ठीके इनके लिए उपर आपने जो टॉपिक पड़ा है एक तरह से पराग्राफ उसी से संबंदीत एक कुश्चन से इन्हें भी आप देख सकते हैं उर्जा के पारंपरिक सिरोतों की बात करें उर्जा की पारंपरिक सिरोत पारंपरिक जैसे ही सब्द आपके मन में आता है आप पुराने जमाने में चले जाते हैं अब कह देते हैं कि हम पारंपरिक जीवन जी रहे हैं ठीक है जीवासमी इन्हन के बारे में बात कर लेते हैं ये भी पारंपरिक इन्हन है पराचिन काल में वह उसमी ये उर्जा का स सबसे अधिक सामन सुरोत लगडी था, आज भी कहीं जगे आप देखेंगे इसका उपयोग आज भी होता है, कुछ सीमित किरिया कलापों के लिए पवन तथा हुआ है ते जलकी उपयोग का भी उपयोग किया जाता था, क्या आप इन में से कुछ उपयोग बता सकते हैं, ओर्जा सुरोत के रूम में कुछिके उपयोग ने उद्धोगी करांती को संभव बनाया, बढ़तियों उद्धोगों ने समस्त विश्म में जीवन की बोड़वत्ता में बिद्धी कर दी है, और इसके कारएं समस्त विश्म में ओर्जा की मांग में आश्चे जनक दर से परन्तु ये इंधन करोणों वर्सों में बने हैं और अथा अब केबल इनके सीमित भंडार ही सेश हैं, जिवास में इनन उर्जा के आनवी करने सुरोत हैं, अथा इन्हें सरक्षित करने की आवल सकता है, यदि हम इन उर्जा सुरोतों का उपयोग इसी चिंताजनक दर से करत करते रहेंगे, तो हमारे इन उर्जा से भी रिक्त हो जाएंगे, ऐसी इस्तिती को टालने के उर्जा के विकल्पिक सुरोतों की कोच्की है, परन्तु आज भी हम अपनी उर्जा की अधिकान सावक्तताओं की पूर्ती के लिए जिवास में इंधन पर भी बहुत कुछ निर कम समय में ही खर्च कर देते हैं आप लोग, तो इसी दर से अगर हम लोग इन्हें खर्च करते रहें, यानि कि इनका उप्यूप करते रहें, कुछ समय के बाद एक खतम हो जाएंगे, लेकिन आप देखिए कि कुछ समय के बाद खतम हो जाएंगे, उस समय आपके पास क्या option रहेगा और इनसे आप देखेंगे पिदोसन की जानदा फैलता है तो ऐसी विकल्पों पर जोड़ दिया जा रहा है जो पिदोसन भी कम फैलाते हूँ यानि कि हानिकारक भी कम हो और अधिक समय तक चल सकें अब आप सोचिए पानी से अगर उज्जा बनाई जाए या आप सोचिए कि बायू से यानि कि पवन से उज्जा बनाई जाए या आपके सूर से उज्जा बनाई जाए तो एक अब तक रहेंगी यह तब तक रहेंगी जब तक आपका जीवन रहेगा और तब तक आप बारत में हमारी उर्जा की अवसक्ताओं के लिए उर्जा के वेहुन सरोतों को दर्शाने वाला बितारिक है अभी की बात करा हूँ आंगे आने वाले समय में क्या होता है इसे आख लोग देखते रहें जीवास में इधन कुछ जलाने की अन हनिया भी है हमने कैक्छा नोवी म से होने वाली बायू पीजुझन के बारे में सीखा था और आज आप देखिए कि बायू पीजुझन की समझ्तिया इतनी वड़ी चुकी है कि आयूख बनाने पड़ रहे हैं समतिया बनाने पड़ रही इस से बर्टने के लिए दिल्ली में आप लोग आए दैन सुनते रहे इसे ना कि वह सांस लेने में ही फिरोबल्म हो रहे है इतना वायू पिदूसञ होचुकी है तो आप सोची एक तरफ होती है और इनमें अम्ली वरसा होती है जो हमारे जल तथा मिर्दा की संसादनों को प्रभावित करते हैं वाई पिदूसन की समस्या के अतरिक्त कार्बन और डाय ओपसाइड जैसें ग्रीन हाउस पॉदगार प्रभाव को याद कीजिए एक बात और आपको उताम एक आपने देखा हुआ दीबाबली पर आगे आप लोग जाल ले आते हैं जलाने के लिए बलब ले आते हैं चोटे-चोटे एक लाइन में कई बलब लगे रहते हैं जैसे ही आप देखते हैं कि एक बलब में खरावी आती है पूरा मतलब एक तरह से चौपत हो जाती है वो तो याद रखे कोई भी वो पिदूसन सब को आप सूचिए वाई पिदूसन और बाकी छित्रों को भी प्रभावित करता है इसमें कोई दुराय नहीं है ठीक है एक दूसरे से सब जोड़े हुए है जीवास मीनन के जलाने के कारण उत्पन होने वाले पिदूसन को कुछ सीमा अद्धाओं तक दहिन पिक्रम की दर्चता में बिद्धी करके कम किया जा सकता है इसी के साथ दहिन के फलस्वरूप निकलने वाली हानिकारक गैसने तसा राकों की बातावणव में पिलायन को कं-कने वाली विवित टकनीकों द्वारा गटाया भी जाए सकता है क्या आप एक चोटा सा साइन्त बनाकर इससे कुछ बिद्धुद उत्पन करें और यह देखें कि गूर्जा के सरल एवं उत्यों की रोप को उत्पन करने के लिए क्या-क्या करना होता है तो चलिए इसके दिया कल आपको आप लोग पढ़ लीजे 14.3 को एक टेबल टेनिस की बॉल लीजे और उसमें तीन जिरियां बनाईए धातु की चादर सिव अर्दवित्याकर पंकुडियां काटिये उन्हें बॉल की जिरियों में लगाईए धातु का एक सीधा तार लेकर इसे बॉल के केंद से होकर गुजाईए तथा तार को धुरी की भा धारा अत्वा दाव कुकर में उत्पन भाब डालिए आप क्या देखते हैं तो इससे क्रिया कलाब पढ़ने के बाद नीचे जो पॉइंट रहता है इस पर बारवार जोड़ते रहा हूं इससे आप लोगों को जरूर पढ़ना है क्रिया कलाब करते हुए नहीं बैठ जाना है और रोटर को उर्जा बिनान करता है इस परकार हम देखते हैं कि मोल रूप से हमें रॉटर की पंखोड़ियां को यह गतित देनहीं होती है ताकि वह आंतिर की उर्चा को बिद्धुत उर्जा में रूपांतित करने के लिए डायनेमो की सेट को घुमा देती है बिद्ध प्रेकित अनुभावों में हम एह देखेंगे कि तर्वाइन को घुमा कर विद्धुत्पन करने के लिए उज्जा के विवित शरोतों का किस प्रियोंग किया जा सकता है। ताप विद्धुत्पादर की विक्रिया को निदेशित करने के लिए मोडल एक तरह से दाप कुकत उसमा नीचे से भाप नहीं टेविल टैनिस बॉल में धातु की पंकुड़ियां डायनेवो और वलप इस तरह से आप बिल्ली उत्पन कर सकते हैं अप नयाप में भी ठीक है आप सूझेगे अब बात करते हैं टापी विद्धु सेयंत की बिद्धु सेयंतों में पिती दिन विसाल मात्रा में जीवास में इन्हन का दहन करकी जल ओबालकर भाप बनाई जाती है जो टरवाइनों को गुमा कर विद्धुत्पन करती है समान दोरियां का कोईले तथा स्थापित की जय गहा होँए, कि पेटोलियों की वरीवहन के तुला में अधिक दर्ख होती ہیں, और यही कारण हिए कि बहुषर ताप्ये विद्धुक्रक्यांद मिल्चेंद कर देंध report को शुइले, थेल की और स्थापित किये गहे, इन सयधों कभूत को टापिये विद्धु विद्दु उर्जा में रुपांतित किया जाता है, तर आप सुनते हूँए जल बिद्दु सेंथ, यह तो कपी आप लोगोंए जाते हूँए, कई डेमों के पास जाते हूँए, वहां भी इरसलें लगा हूँए, देखते हूँए. उर्जा का एक अन्य पारंपरिक सिर्थ बेढ़ते जल की गतिज उर्जा अधवा किसी उचाई पर इस्तित जल की इस्तितिक उर्जा होती है जल विद्धु सेयंतों में गिरते जल की इस्तितिक उर्जा को विद्धुत उर्जा में रूपांतित किया जाता है यानि कि आप समझेए कि उपर से कोई नहर छोड़ा रहे हैं आप तब भी उर्जा उत्पन कर सकते हैं आप जल से टिक है इस्तितिक उर्जा से आप लोग बिद्धत उर्जा में कर सकते हैं चुकि ऐसे जल प्रफातों की संख्या बहुत कमें जिनका उप्यु इस्तितिज उर्जा के स्रोथ के रूम में किया जा सकता है अता जल विद्धत सयंतों को बाढ़ों में से समझ किया जाता है पिछली सतापदी में सारे विष्टो में बहुत बड़ी संख्या में बांध बनाएगें जैसा कि हम चित 14 असमलों एक में देख सकते हैं भारत में हमारी उजा की मांग कि चौथाई बाग का पूरती जल बिद्धु सायनतों द्वारा होती है आप लोग किसी बांध को देखते हैं तो कह देते हैं बहुत देशी है बांध है कहने का मतलब है कि उससे बांध से कई उद्देश आपके पूरे होने है जल, सिचाई, आपको पीने के लिए जल भी मिल आया है बिद्धुत उजा भी उससे उत्पन हो रही है जल विद्धुत उत्पन करने के लिए नदियों की बहाव को रोक कर बड़े जलासे हों किंतिम जीलों में जले करतीत करने के लिए उँचे-उचे बांध बनाया जाते हैं इन जलायसेयों में जल संचेत कुता रहता है जिसके भलसुरूप इनमें भरे जल का तल उचा हो जाता है बांध के उपरी भागव से पाइपन द्वारा जल बांध की आधार की पास इस थाफिट तर्वाइन की विलेड़ों पर मुत रूप से गिराया जाता है खलसुरूप तर्वाइन की विलेड़ भूडन करते हैं और जनेत द्वारा विद्धुत उपादन करते हैं इस तरह से आप देख सकते हैं जला से हो गया, जल कपाट हो गया, यह तरह से आप देखते भी होगे, यह तर्वाइन हो गई, यह घूमरीगी, यह नदी हो गई, और पावर लाइन यानि कि यहां पावर हाउस लगा हुआ, और बिद्धुत आपको मिल लें, माता टीला आप लोगों ने सुना होगा, जाना जल्विद्धुत उज्या को एक नभी करनी उज्जा सरोत भी माना गए है, अता हमें जीवास में इनन की बाती, जो किसी ना किसी दिन अवस्य समाप्त हो जाएंगे, जल्विद्धुत सरोतों की समाप्त होने की कोई चिंता नहीं होती है, याद रखिए, पारंपरिक उज एक तरह से वो सरोत हैं, जो एक दिन समाप्त हो जाएंगा, आ नभी करनी उज्जा भी कहते हैं, और नभी करनी उज्जा की बात करें तो यह ऐसे सरोत हैं, जो आपकी जिन्दगी के साथ चलते रहेंगे, मुझे नहीं लगता है कि इस दिन आप सोचिए कि सूर खतम हो इसके लिए परवर्ती चित अच्छे माने जाते हैं, बांदों की निर्मार में बहुत सी कृस्तियों गूमी तथा मानावावास डूबने के कारण नश्ट हो जाते हैं, बांद की जल में डूबने के कारण बड़े-बड़े पारिस्तिकी तंत नश्ट हो जाते हैं, जो पे गंगा नदी पर तेहरी बांद के प्रयोक्त्या पर जानते हैं कि Vault उसकिया पर होते हैं वही काम अगर रहे हैं, तो आप लोग उसमें 50% ठानी है, 50% नुकसान है, समझ रहे हैं आप लग, आप माल लीजे तयारी कर रहे हैं, तो इसमें भी तो जोखिम रहता है, लेकिन आप जोखिम पर दिहान नहीं देते हैं, और आंगे बढ़ते जाते हैं, तो इस तरह की हर्ट उर्देनावन निकलते हैं, यह तो गलत है, उर्जा के पारंपरिक सरोथों के उपयोग के लिए प्रुद्विकी में सुधार की अगर बात करें हम लोग, तो जैब मात्रा, बायो मास्, हम यह वाइडन कर जी चुके हैं, कि प्राचिन का से लगडी का इंधन के रोम में विशाल संक्या भी हमें इंधन के इस्थाई सरोथ की उप्रव्द्विता के बारे में आस्वास्ते कर सकते हैं, चुकि इंधन पादप एवं जनतु खुत्वाद हैं, अता इन इंधनों के सरोथ को हम जैब मात्रा कहते हैं, परन्तु इंधन अधिक उस्मा उत्मन नहीं कर तथा आवसेस के रूम में चारकुल रह जाता है, चारकुल बिना ज्वाला की जलता है और इससे आप इप्चा के कम दुमा निकलता है, तथा इसकी उसमा उत्पन करने की दक्षता भी आधिक होती है, आप समझेगे कि आप लोग जब देखते होंगे बच्पन से आप लोग निकल रहे होंगे, तो अपने घर के आसपास ही देखते होंगे कि बहुत सारे बेक्ष लगे रहते थे, आज उनको देख ही आप लोग, क्या आप लोगों ने कोई संतुलन बना के रखा है, आप समझेगे कि आपने एक बेक्ष काटा है, तो दूसरा लगा भी तो देते, ल समय एक दो बेक्ष आप आरहम से लगा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉबलम भी रहती है, आप सोचे ही पारिटी में आप हजार, दस जार, पचास जार, एक लाग कर देते हैं, एक छोटा सा व्यक्ष लगा दीगे, वो आपकी जीवन के साथ चलता रहेगा और आपकी याद भ सकते हैं, और एक-एक करेगा तो आप सोचे कितना आगे बढ़ जाएगा, इसमें कोई दुहरा नहीं है, इसे पिकार गोवर फसलों की कटने की पश्चात बच्चे अफसिश्ट, सबजीयों के अफसिश्ट जैसे विविद पादप्त मल, जब ऑक्सीजन की अनुपस्किती में अगठित होते हैं, तो बायो गेस यानि की जैब गेस निकलती है, चुकि इस गेस को बनाने में उप्यों होने वाले आरंभिक पदात मुखता गोवर है, इसलिए इसका पिचलन नाम गोवर गेस भी कहते हैं, जैब गेस को एक सैंत में उत्पन किया जाता है, जिसे चित में इटों से बनी गुम्मत जैसी सरज़ता होती है, जैब गेस बनाने के लिए मिस्तरन टंकी में गोवर प्रता जल का गाडर गोल जिसे करदम कहते हैं, बनाया जाता है, जहां से इसे संपाधित यानि की डाल दिया जाता है, यहां से, संपाचित चारवोर से बंद एक आप आई भी यह सूपमजीब जिसे जिवत रहने के लिए ऑक्सिजन के आवसक्ता नहीं होती है, गोवाई की सलेरी के जटेल योगेकों को अफगटन कर देते हैं, और अफगटन पिक्रम पूरा होने तथा इसके फ़स्तरूप मेथेन, कारवन डायोकसाइड, हाइडोजन और हाइडोजन सल्फाइड जैसी गैसें उत्पन होने में कुछ दिन लगते हैं, जैब गैस को संपाचित के ओपर बनी गैस टंकी में संचित किया जाता है, जैब गैस को गैस टंकी की से ओपयोक के लिए पाइकों द्वारा बहान निकाल लिया जाता है, जैब गैस एक उत प्रचात राक जैसा कोई अपसेश्टे सेस नहीं बचता है, इसकी इताबन चमता भी आपको उच्छे देखने को मिलीगे, जैब गैस का उपयोग प्रिकास की सरोत के रूम में भी किया जाता है, जैब गैस सायंत में सेस बची सलेरी को कम सा समय समय पर सायंत से बाहर निकालत है, जो इस तरह की खाद अभी जो आ रहे हैं, इन से जादा उत्वालक होते हैं, इस विकार जैब अपसिष्ट वा बाहित, वाहित मल के उपयोग द्वारा जैब गैस निर्वित करने से हमारी कई उद्देश की पूर्ती हो जाती है, इस से हमें उर्जा का सुधाजनक दक् अब बात करते हैं, जै मात्रा के बारे में, याद रहे हैं हाइडोजन गेस को आप लोग भविस्ट का इनन भी कहते हैं, क्योंकि हाइडोजन गेस के जलने से आपको कि दूसर और फिल्कुल यह देखने को नहीं मिलता है, त्टिंगे, पवण उर्या की बात कराएं, इससे देखते होंगे, पवन उर्या, कच्छा नौभी मैंने देखा हैं कि किस पेकार सूर के भीकरणों द्वारा भूखंडों तथा जलासेयों कि आसमान तब्थ होने के कारण वायू में गति उत्पन होती है, तथा पवनों का परवाब होता है, पवनों की गतिज उर्या का उठाने वाले पंपों में प्वन चक्की की पंखुडियों की गोडी गति का उफिव कूर से जल खिचने के लिए होता है, आजकल पवन उर्या का उफिव विद्धुत संपन उच्पन करने में भी किया जा राया है, पवन चक्की की सरचना बस्तूता, किसी ऐसे विसाल वि विद्धुत उत्पन करने के लिए विद्धुत जनित के टरवायन को गुमाने के लिए किया जाता है और इसी एकल पवन चक्की का निरगत अर्था दुत्पन बिद्धुत बहुत कम होता है जिसका ब्यापारी उत्योग संभाव नहीं है अता किसी विसाल शेत में बहुत सी पवन चक्कियां लगाई जाती है और इस शेत को पवन उज्जा फाव कहते है ब्यापारी के इस तर पर विद्धुत प्राप्त करने के लिए किसी उज्जा का फाव कि सभी पवन चक्कियों को परस पर योगमित कर लिया जाता है जिसके फल्सवरूप प्राप्त नेट उजा सभी पवन चक्कियों द्वारा उत्पन विद्धुत को उर जाओं के योग के बराबर होता है और याद रखी पवन यानि की बायू आप लोग सोचें कि उस समय तक रहेगी जब तक हमारा अस्तित रहेगा धन्तीपत तो यह एक नभी करनी उड़ जाए ठीक है एक बाद और आपको बता दूँ कि आप लोग बच्पन में देखते होंगे एक पंखड़िया करीटते थे ना वो उडाने के लिए आप बायू की दिसा में दौरते थे तो इसी तरह से आप सोचें कि यह भी चलती है पवन चक्की भ अब होगा आपने देनमार्क को पवनों का देश भी कहते हैं और आप याद रखें कि आपका वंडेक जाम में पूछ लेता है या आपका इंटर्व्यू में भी पूछ लेगा कि देनमार्क किस कारण से इसे पवनों का देश कहा जाते है देश की 25 पी 30 से भी अधीक बिद् करने वाले देश में 5 वाइस थान है यदि हम पवनों द्वारा विद्वत उत्पादन की अपनी चंता का पूरा उपेप करें तो अनमानों के अंसान लगबग आप देखेंगे 45,000 मेगावार्ट विद्धो सक्ती का उत्पादन कर सकते हैं तमिलारू में कन्या कुमारी की स नीचे बात करते हैं पवन उर्जा नभी करनी उर्जा का एक परियावर्णी है यह तैसी और दक्छोट सरोत है क्योंकि इससे कोई आप देखेंगे परियावर्ण पिदुसन नहीं पहलता है इसके द्वारा विद्धूत उत्पादन के लिए बारबाद धन खरच करने की आ पवन चलती है यानि कि जहां अधिक पवन चलेंगी वहीं आप लोग इन्हें स्थाफित कर सकते हैं टर्वाइन की आवस्तक्ता आवस्तक चाल को बनाये रखने के लिए पवन की चाल भी 15 km पिती गंटे से अधिक होनी चाहिए इसके साथ ही संचाल संचायक सलों जैसे कोई पूर्थी का सुविधा भी होनी चाहिए जिसका उपयोग उठ्या के आवस्तकदां भी पूर्थी के लिए उस संबय किया जा सके जब पवन नहीं चलती हो और जाव में स्थापित करने के लिए एक बिसाल उकंट की आवस्तकता भी होती ही इसमें कोई सख नहीं एक को लगबल दो हेक्टर भूमी चाहिए पबन उर्जा फार मिस्ताफित करने की आरंबिक लागा अतलिक होती है इसके पर अत्रिक पबन चक्कियों के दर्ड आधार पर पंकुरियां बाई मंडल में पुले होने के कारण अंधर चकवाद धोग बरसा आधी प्राक्तिक थपेड होने वाले अगर इनके बीच आते हैं तो उनकी मौत भी होती रहती है तो उन्हें भी एक तरह से नुक्सान होता है तो उपर जो आपने टॉपिक पढ़ा है उससे समद्धिते कोश्चन्स दिये गया है इनने भी आप लोग देख सकते हैं अब आप कलते हैं विकल्पिक अत लेकिन कैसे वायकोट करेंगे आप लोग आपके पास कोई दूसरा ओप्सन तो होना चाहिए उसके लिए तब तो आप कर सकते हैं मालेजे कि आपके मौले में एक दुकान है किराने की आप कहते हैं कि उसके यहां से दुकान से सामान नहीं लेंगे तो आपके पास दूसरा क जोड दिया जा रहा है, प्रफदूग की की में उणडती के सास्त ही, हमारी उज्या की मांग में दिनपिती दिन बिद्धी हो रही है, और हमारी जीवन से लिमें भी नहेंतर परिवतन हो रहा है. हम अपने कारेओं को करने के लिए आधिकारिक मसीनों का उपयोग करते हैं जैसे जिसे उद्धूगी करेंट थे हमारी जीवन इस तर उन्नत हो रहा है हमारी मुल आवसकताओं में भी नियंतर वित्धी हो रही है आज से कुछ साल पहले आप देखिए आप कितनी उर्जा का उपयोग करते थे आज आप देखिए कितनी उर्जा का उपयोग कर रहे हैं पहले आप गाओं में एक आज गाड़ी मॉटर साइकल हो बहुत बड़ी बात हो जाती थे आज देखिए गर में मुझे लगता है कि चार भाई है तो च्छे गाड़ी होंगी आप खुद देखते हैं भली वो यूज हो रही हूँ है या नहीं हो रही है इसे दिल्ली में बाईू की दूसरान का एक मामला ये भी है आप देखे गाड़ी होंगी मुझे लगता है जितने लोग नहीं है वाँ उन से जादा आपको गाड़ियां देखने को मिली हैं हर गहर में आप देखेंगे दो से चार गाड़ियां रखी रहीं काम की हो या ना हो फिर भी रखी रही चलती रहीं किरिया कला आप 14 असमलों चार को पड़ लीड़े क्या इन अंतरों में कोई अंतर है यदि हा तो किस इस्तिति में बाहर शुरुतों से अधिक उजा होती है आप देखते हैं थे कि आप बच्पन में पांस किलो मीटर तक भी पैदल चले जाते हैं आज आप देखिए आपका बच्च अगर 500 मीटर भी जा रहा है तो आप बाइक से छोड़ने जा रहे हैं या बस आ रही है उसे लेने की यह टैंपू आ रही है समझ रहे हैं यह बदला हुए है जैसे जैसे हमारी उल्जा के मांग में विट्टी होती रह जाती है वैसे वैसे ही हमें अधिक उल्जा सरोतों की आवसकता होती है आधिक दक्ष उपयोग के लिए पुरुद्गी जानदा जिनका हम उपयोग करना चाहते हैं तथा उन पुरुद्गी कीज़िए और जिसे हम सुरुद्गों से संचित उपयोग करने के लिए डेजांग किया गया है अपनी द्रिष्टी से डालेगे कुछ विचार करने लाइक है आप लोग करते रहिएगा पीडिया आपके पास है अब बात करते हैं सौर उर्जा की सूर लगवक 5 करोड वर्स से नेंतर वर्ड मांदर पर विसाल मात्रा में उर्जा विक्सित करा है यह आपका नभी कर पीड़ के बायव मंडल की बायव परतों पर पहुच भाता है इसका आदावाग बायव मंडल से गुजरने Health सुलिः वर्स आप देखेंगी कि अर्थाद इसे आप लोग पढ़ते रहिए, जीरो जोड़ते रहिए, अर्थाद 5,000 एलियन किलोवाट गंटा सौरुजा पराप्त करता है, सौक्ष आकास बादल रहे की स्तिती होने पर, इत्वी के किसी चेत में पिती देत पराप्त होने वाली सौरुजा का उसत पाइमाड चार से साथ किलोवाट हवर, प्लट मीटर स्क्वार की बीच होता है, पित्वी के वाइबिडल की परीरेखा पर, सौर की गेनों के लंबबद इस्तित, खुले छित के, पिती एकांग छित्फल पर, पिती सेकेंड पहुचने वाली सौरुजा को सौर इस्त्रांग कहते हैं, जब कि श्चेत्य को सौर से पित्वी के वीच की वहसत दूरी माना जाता है, अनुवानता इसका सन्निकट मान 1.4 किलो जूल, पिती सेकेंड पिती बरग मीटर अथवा, इस तरह से आप देख सकते हैं, आधिक जीरो जब आप लिख रहे होंगे, जैसे आप 10 लाक लिखना ह दो 10 लाक बोलने से अच्छा है, अगर कहीं पड़े लिखे लोग हैं, तो हाँ बोल दीजे आप लोग की एक मिलियां, तो इससे क्या रहता है, फायदा रहता है, अब आप आँगे जैसे बढ़ते जाएंगे जीरो, देखिए ऐसाथ कोई नहीं है कि आप लोग अगर जीरो सफेद पेंट से पोद दीजे, दोनों में जल भरिये, इन संग्वाकार फलासकों को एक से डेर घंटे तक सीधे धूम में रखिए, दोनों फलासकों को इसपास केजिए, इनमें कौन तब थे, आप इन दोनों फलासकों के जल, किताब, तामापी द्वारा भी माप सकते हैं क्या आप कोई ऐसा उपाय सोच सकते हैं कि जिनके द्वारे इस ग्यान का उपयोग आप अपने दिनेक जीवन में कर सकते हैं, इस तरह से देखिए, काज की सीध होगी, परावर्तित होने ते हुए पिकास करन और दरपण, सौर को करन, सरपितम परिस्तितियों में परावर् कपड़ा पहनना पसंद करते हैं, और अधिकतर आपके देखते हों कि स्वाटर हो गया रावर्तितों या जर्कन ओगी एक इस ितरह के कुछ भी, काली कपड़ी के बनाते हैं क्योंकि या उसमा को आउसुसित करते हैं और गर्मी बना रगते हैं, और गर्मी ओंके दिनों मे को फॉक्सित करने के लिए दर्पणों का उपयोग किया जाता है, जिससे इनका ताप और उच्छ हो जाता है, सौर कुकरों में काज की स्थीद का ढखकन होता है, याद कीजिए कि पौद घर प्रभाव के विसे में हमने क्या सीखा था, क्या इसके काज के ढखकन को उपयोग क करने का कारण इस पर होता है कि रियाग लाग 14 असमलोग 6 को बढ़ लिए किसी कोकर सौर कोकर अथबा सौर जल तापक की सरचना तथा कारपणाली का विसेश कर इस तुरिष्टिक से अध्यान कीजिए कि उसमें उसमा रोधन कैसी किया जाता है तता अधिकतम उसमा आउसोसन क कैसे सौनिशीत करते है सस्ती सौलब समगरी का उपयोग करके किसी सौर कोकर अथबा सौर जल तापक का बिजयन बना कर उसकी सरचना किजिए और यह जांच करिए कि आप इस निकाय में अधिक्तम ताप कितना प्राफ्ट कर सकते हैं सौर कुक्रों आत्वा सौर जल्द आपकों के उपयोग की सीमाओं यह विसेश्टाओं पर चर्चा किजिए यह आप सौर पैनल यह तो आप लोगों ने कई जगह देखा होगा आप भी अपने घर में उपयोग कर सकते हैं ठीक है यह सरलता से देखा जा सकता हैं कि यह अपतियां दिन के कुछ निश्चे समय पर की उपयोगी होती है सौर उजा के उपयोग की इस सीमा पर सौर सेलों का उपयोग करके पाया जाता है सौर सेल में सौर उजा को वित्भूत उजा मेर उपनतिक करते हैं धूह में रखे जाने पर किसी प्यारूपी सौर से जी 0.5 से 1.0 वर्ड तक बोल्टता बिश्चित होती है सब्सक्राइब कर सकते हैं जब बहुत अधिक संख्या में सौर सेलों को सायुजित करते हैं तो यह विवस्त था सौर पैनल कहलाती है जिससे विवारे को प्योग के लिए परयाप बिद्धुत प्राप उती है अभी आपने रिवा में सुना भी होगा बहुत बड़ा एक तरह से सौर पैनल लगाया गया है प्रोजेक्ट इस तरह का ठीक है कभी जाकर वहां देख भी आएगा सौर सेलों के साथ समध्ध प्रमोख लावया है कि इनमें कोई भी गतिमान पोर्जा नहीं होता है इनका रख्रकाव सस्ता होता है यह बिना किसी फॉक्षन युक्ती के काफ खर्चीला होता है तथा ब्यापारिक दिरिष्टी से बिवारिक नहीं होता है और याद रखिए यह जब लगाते हैं आप लोग तो महिंगे पड़ते हैं लेकिन बाद में आपको देखा गया कि इसमें कम मतलब आपको खर्चा आएगा ठीक है सौर सैल बनाने के लिए सिलीकोन का उपयोग किया जाता है जो प्रकेती में फिचौर मात्रा में उपलब दे परंतु सौर सैलों को बनाने में उपयोग होने बाली विसेश चंडी को सिलीकोन की उपलब शिमित करती है करके और सौर पैनल बनाने में सिल्वर चांदी का उपयोग भी होता है जिसके कारण लागत में और बित्दी हो जाती है उच लागत तथां कम दक्षता होने पर भी सौर सेलों का उपयोग बहुत से विग्यानिक तथां प्रोधगी की अनुपयोगों के लिए किया जाता है मानो निर्मित उपगरों तथा अंतरिक छनविस सब युगतियों जैसे मार्च और विट्रों में सौर सेलों का उपयोग फिरमो पूच्चा सरूत के रूम में किया जाता है आप लोगों में से भी अधिक लोगों की घरों में इस तरह का उपयोग होता हुआ टेक है कि एके बार लगाने के आंग लगाने के बाद, आपको सर्ल मतलख कम महेंगा पड़ेगा, लेकिन जब खरीदेंगे आपनों, तो आपको महेंगा पड़ेगा, वह ही है कि आप मानिए कि आप जाते हैं कहीं, यातरा करते हैं, तो आप देखेंगे कि बस में किराया जाना लग जाता है, टैक्सी वाले जाना ले लेते हैं, आपके बास बाईक है तो आपको उसरू पड़ता है, लेकिन जब बाईक खरीदते हैं तो महेंगी पड़ती है, उसी तरह है, ठीक. अब आप क्योंते हैं, समुद्रों से भी उर्जा प्राक्त की जाती है, और आप देखते हैं, हमारे आसपास समुद्र है, हिंद महासागर, हमारे देश के नाम पर पड़ा हुआ है, इसका नाम हिंद महासागर, और आप जामते हैं कि अधिक तर जल है, ज्वारी है उर्जा, गोड़न गरती करती पितवी पर मुक्रों से चंदमा की गुरुत्य खिचाओ के कारण, सागरों में जल का इसतर चड़ता गिरता रहता है, यदि आप समुद्र की निकट रहते हैं, अधिवा कभी समुद्र की निकट किसी इस्थान पर जाते हैं, तो प्रियास कीजे कि परिवर्तित होता है, इस बर्ग की घटना को आप जौर भाटा, ऊपर आना और नीचे गरना, फ्रमज रहे हैं, इससे दिए आप लोग विद्धुत उर्जा में खिल सकते हैं, जौर भाटी में जल के स्तर के चड़ने तथा गिरने से हमें जौरीय उर्जा प्राप्त होती पर आप सुनते हैं तरंग उर्जा, इस पिकार समुद्ध तट के निकट विसाल तरंगों की गतिज उर्जा को की विद्धुत उत्पन करने के लिए इसी दंग से ट्रैप किया जा सकता है, महसागरों के पेष्ट पर आरपार बहने वाली प्रवल पवल तरंग उत्पन करत पर आप देखेंगे महसागरियत तापी उर्जा, समुद्ध दवा महसागर के पेष्ट का जल सूर द्वारा तप्त होता है, और जब की इनके गहराई वाली भाग का जल अपिक्चा की ठंडा होता है, ताब में इस अंतर का उपयोग सागरियत तापी उर्जा, रुपांतर विद्धु सैंद में उर्जा पराप्त करने के लिए किया जाता है, ओटी इसी विद्धु सैंद के वल तभी पिचालित होते हैं, जब महसागर की पेष्ट पर जल का ताप तथा दो किलो मीटर तक की गहराई पर जल के ताप में 20 डिग्री सेल्सियस का अंतर हो, पेष्ट विद्ध के तब से जल का वपित आमोनिया जैसे वास्प सी दर्वों को वालना में किया जाता है, इस पेकार बनी दरव की बास्प फिर मां जनित के टर्वायन को उवाती है, महसागरी की गहराईों से ठंडे जल को खिंच कर बास्प को ठंडा करके फिर से दर्व में संगि निट किया जाता है, महसागरों की उजा की छम्ता ज्वारिय उजा है तरंग उजा, महसागरिय ताप्यी उजा अधी विसाल है, पंतु इसके दशितापूर विभारी दोन में काफी कट नहीं है, लेकिन आने वाले समय में आपके बास बिखलक जरूर रहेगा, ठीक है? फिर एक आप सुनते हैं भूताप ये हुजा, भूम की ये परीवतनों के कारए भूपरपटी में घहराईयों पर तप्त छेत्रों में पिगली चट्टानों उपर धकेल दी जाती है, जो कुछ छेत्रों में एकतित हो जाती है और इस छेत्रों को तप्त इस्तल कहते हैं, जब भू कभी ये भाब चर्टानों के वीच में फश जाती है और जहां इनका दाब अत्यतिक हो जाता है, तप्त इस्तलों तक टर्फाइव डाल कर इस भाब को वहार निकाल लिया जाता है, ओच्छ दाब पर निकली ये भाब विद्धुत जनित्तिक की टर्वाइन की को गमाती है, जिससे विद्धुत उत्पादन करते हैं, इसके द्वारा विद्धुत उत्पादन की लागत अधिक नहीं है, परन्तु ऐसे बहुत कम चेते हैं, जहां ब्याबारिक देश्टी कोण से इस उल्जा का दूवन करना बेभारिक है, नीर्जिलेंड तथा सहितरा जमेरिका में विद्धुत आपी उर्जा पर आधारित कई विद्धो सेंट करें, हम लोग पीछे हैं, लेकिन आने वाले समय में हम लोग भी आने होगी, अभी क्या है हमारे देश में तकनीक की का आभाव है, लेकिन आब देख रहे हैं कि आने बाले दिनों में काफी बड़ा बिला है, अब बात करते हैं, नाप की उर्जा ये भी काफी चर्चा में रहती है, नाप की उर्जा कैसे उद्फन होती है, नाप की विखंडन अभगिया एक ऐसी पिकरिया है, जिसमें किसी भारी परवारी पर्माडू जैसे यूरेनियाम, प्लुटोनियम अत्वा थोरियम के नावि का द्रमान बेश्टीकत उत्पादों के द्रमान की योग से उच्छी ही अधिक होता है उधालन के लिए यूरेनेम की एक परमाडू विखंडन में जो ओज्या मुप्त होती है वैकोले के किसी कारवन परमाडू के दहन से उत्पन वज्या की तुल्ला में एक करोड गुना जिसमें नियंतित दर पर उज्या मुक्त होती है और इस मुक्त उज्या का उप्यूप भाब बना कर विधुत उत्पन करने में किया जाता है यहां आप लोग पढ़ लीजे इसको नावकी विखंडन में मूल नाभिक तथा उत्पाद नाभिकों के द्रमान का अंतर जाती है जहां सी पेकास की निर्बात में चाल है और आपकी विग्ल्या में ओउज्या को प्रेया लग टॉन बोल्ट यानि कि एई-वी के मातरों को में व्यक्त किया जाता है और उत्प्यस कि समीकर द्वारा या असानी से जाचा जा सकता है कि एक पर्माडू द्रमान मातर लगभग 931 मेगा एलक्टोन बॉल्ट उड़ जाके तुल होता है तारापुर महराष्ट इन्हें में याद रखे तारापुर महराष्ट में राणा पिटाप सागे राजिस्तान में कलब पक्तम तरमिलाडू नरोरा उत्तरपिदी से उकातरा पार गुजरात उपकेगा अवसकता कि 30-30 से भी अधिक पूर्ती नापकी बिद्धो सहयंतों से कर सकते हैं और हमारे देश में अभी आप देख रहे हैं मात 3-30 से भी कम आपको देखने को मिलेगी नापकी बिद्धो सकती सहयंतों का प्रमुक संकट पूर्ता उपियों होने के पस्चा सेस बचे नापकी इन्हन का भंदारन तथा निप्टारा करने से क्योंकि सेस बचे इन्हन का यूरीनियम अभी हानिकार घातक कणों विकरणों में छहत होता है यही एक तरह से इसमें समझ्या बनी विए और यदि नापकी अप्सेश्टों का भंदारन तथा निप्टारा उचित पेकास नहीं होता है तो इससे परियावन भी संदूस्चि बेया दिश्टार पर नापकी उर्जा का उपयोक पूर निसिदक बना देते हैं और नापकी विद्धु सकती सेखेंतों की निर्मार से पूर नापकी ऊपयोक पहले बिनास के लिए किया गया किसी नापकी हतियार में होने वाली जिए सिंखला विखंडन अकिया का मुल परन्तु दोनों दोत आयत नाफ की एकोतियों का निरवार्ट एक दूसरे से पूर्टा भीनुलता है आप नाफ किये उत्यारों की विता बात करते रहते हैं, तो यह ही है, ठ्क है? अब बात करते हैं नाफ की है सल्लेल आजकल ड़ो इस एक अपट्रा की विखतन रही है परन्तु ये कंध अपेक्था की सुरक्षित विक्किरिया जिसे नापकी ये सल्लिण करते हैं द्वारा भी नापकी ओर्जा उत्पन करने की संभाना बैक्त की जा रही है सल्लिण का आयत है कि दो हल्की नाविकों को जोड़कर एक भारी नाविक बनाना जिससे सामान नता हाइडोजन अतवा हाइडोजन समिस्थान को से हीलियम उत्पन की जाती है और इसमें भी आईस्टीन समिकरंड के अनुसर विसाल परिमार की ओर्जा निकलती है ओर्जा निकलने का का राणय है कि अविकरीं में उत्पन-उत्पाद का द्रहान अविकरीया के भाग लेने वाले मूल नाविकों से वेक्ति का द्रहानों के से कुछ कम है इस पेकार की इस पेकार की नापकिये सलगन अभकिरिया सूर तता अन्यतारों की विसाल हो जा का सुरोत है नापकिये सलगन अभकिरिया में नाभिकों को फरस्वर सलेद होने को वाद्य करने के लिए अत्यदिकूर्जा चाहिए नापकिये सलगन पिकरिया के होन की उत्यों के बिखन्दन पर आधारित किसी नावकी एवम को रख देते है यह आपकी एवम ऐसे पदारतों में 10,000 की पावर 7 Kelvin तक पहुच जाता है और यह है अती उच्चित ताफ हल्की नाविकों को सलेद होने के लिए परयापत उजा उत्पन कर देता है जिसके फलसुरू अती विसाल परिवाट की उर्जा मुपत होती है इसके रियाकल आपको पढ़ लीजी अब एक और लाश्ट में आप लोग पढ़िए परयावण विसयक सरूकार पिछले अनुभाग में हमने उर्जा के बेदे सरूतों के विसयमेद धिन किया था इन में से किसी भी पिकार की उर्जा कदुवन परयावन में किसी या किसी रूम में विच्छो बुत्वन करता है किसी भी परिस्तिती में जब हम किसी उर्जा स्रोत का चैन करते हैं तो वह निमलेखित कारकों पर निर्वर करती है उस उर्जा सरोथ से उर्जा प्राप्ट करने में सलता, उस उर्जा सरोथ से उर्जा प्राप्ट करने में मितबेता, उस उर्जा सरोथ से उर्जा प्राप्ट करने की उबलग्द प्रुद्ध की दक्षिता, उस उर्जा सरोथ को उप्योप करने से परयावन को होने वाली हान इनधन जलाने से बायू की दूसित होती है कुछ प्रिकरणों में जैसे सौर सेल जैसे कुछ यूगतियों का बास्तविक्त चालर पिदूसंड मुठ्थ हो सकता है परंतु हो सकता है कि उस यूगति के सायोजन में पर्याबन चती हुई हो और इस चत में नियंतर अनुसंदार हो रहे हैं और इस विकार की युक्तियान के निर्माण के लिए प्रयास भी के जा रहे हैं जो अधिक समय तरकार कर से हो अपने समस्त कारकाल में कम से कम चती पहुंचा है पर चाहे वो परयाबन की हो या किसी और यह आपके फुश्चिन्स दिये गए हैं इसी अध्याए से समात हो जाएंगे उन्हें उर्जा की समात सिरोत अथवा आनवी करने सिरोत कहते हैं इसके विप्रीत यदि हम लकडी जलाने में उप्यों होने वाले व्यक्षों की पिते स्थावित करके जैमात्रा का प्रवंधन उचित प्रकाल से करें तो हम किसी निश्चित दर पर उर् उर्जा की सतत अथवा आवर्ती धाराओं की रूम में अथवा भूनीकत भंडारों में इतनी विसाल मात्रा में संचित है इन भंडारों की खाली होने की दर ब्यवारिक दृष्टी से नगन भी है तो सबसे अच्छी बात है कि इसमें लाक्ष्ट में आप लोगों ने क्या सीखा है ये भी बताएगा है हमारे जीवन से लिए कि इस तर में बिद्धी के साथ हमारी उर्जा की आवसकताओं की पूर्ती करने के लिए हमें उर्जा की अवा निजी नए सरोतों के लिए पर अदृकष्टार का पर्यास भंड़ करना चाहिए हमारे वो उर्जा स्रोच का चैन उपलगत मिष्यलता और ओर्जा निसकरश्ण की लागतव 27 के उपलगत। प्रुद्रगीकी की लक्षता कम उर्जा स्रोच के उपयोग पर प्रयाव्णन पर विल्भाव किसे कारग निर्वा करते हैं हमारे एक्यांस उर्जा सरोध अंतता सूर से प्राप्त उर्जा से बुद्पन्ध होते और यह आपके कुश्चन से दिये गए सद्ध्या से संबंदित यह भी कर सकते हैं आप लोग खुद देखेंगी कि इस चेप्टर को पढ़ने में कितना मजा है क्योंकि आप देखेंगी कि पुराने चेप्टर क्या है कि क्रिया कला मतलब प्रियोक साला मांते हैं और आप और हमारे पास प्रियोक साला नहीं है ठीक है चलिए तो यह था उजा कि स्रोद्दे की हम लोग ने बेभिन पिकार की उजा को देख लिया है अब हम देखेंगी आंगे अंगला चेप्टर होगा हमारा परियावार यह सभी चेप्टर आपके बहुत ही मात्पूर है प्रिलेम से में भी कुश्चन्स बनते रहे हैं और मै कुश्चा दसबी की विज्ञान के बारे में बात कर रहे हैं अभी तक आपक है 14 चेप्टर हम लोग खतम कर छुए लास्टा आपका 14 चेप्टर था उजिशा की से विश्चार में विस्तार से जाना था वह बहुत अच्छा है आपका का 3Wow पूर चेप्टर था, आज हम 15 चेप्टर के बारे में बात करेंगे हमारा पर्यावर्ण, याद रखिए इसते पहले आपके कक्छा छटवी से लेकर कक्छा दस्वी की सभी बुक्स कंप्लेट करवा दी गए है, ए लास्ट बुक्स है आपकी कक्छा दस्वी की, इसते बाद 11 बारवे की बुक्स बचती है, और इनकी जो आपकी PDF है, जो आपके सिविल सर्वेस हो, फिर इस्टेट PCS हो, उन सब के लिए जो जरूरी है, वो सब भी टेलिग्राफ पर देली हुई है, वहां से आप लोग दाउनलोड कर सकते हैं, जो जो बुक्स आपको पढ़ दी है, उ हम पर्यावन सद्द से परचित हैं, इस सब्द का प्रयोग टेली वीजन पर समाचारों पत्रों में, तथा हमारे आसपास के लोगों द्वारा प्रया किया जाता है, हमारे बुजुरुग हम से कहते हैं कि अब बातावन नहीं रहा, जैसा कि पहले था, दूसरे कहते हैं कि ह इस पिकार अन्यों क्रिया करते हैं, तथा हम परयावन पर क्या प्रवाव डालते हैं, इससे पहले एक बात आप लोग और जान लिए, कि इन बुक्स में कोई ऐसा सब्द आपको नहीं मिलेगा, जो आपको समझ में ना आ सकी, अगर आप अपने आप से भी पढ़ते हैं इन पारितन्त इसके संगठक की बात करें अगर हम लोग, तो सभी जीव जैसे की बहुते जन्तू, सूक्षम जीव एवं मानों तथा भौतिक कारिकों में फरस्पल अन्यों किरिया होती हैं, तथा प्रक्किती में संतुलन बनाया रखते हैं, किसी छेत के सभी जीव तथा वात आपके, उधारन के लिए आप बगीचे में जाएं तो आपको बेंड पौते जैसे घास हो गया, बैक्छ हो गया, गुलाब, चमेली, सूर्मुकी, जैसे फूल वाले, सजावटी पौते, तथा मैड़ा, केट, पक्ची, जैसे जन्तू दिखाई देंगे, यह सभी सजी परस पराक्तिक पारीतंते, जबकि बगीचा तथा खेत मानावनेर में किंदिम पारीतंते, याद रखेए, पर्यावन पर जितना अधिकार हमारा है, उतना यदिकार है हर जीप का है, लेकिन आप जानते हैं कि हम, यानि कि इत इंसान बराबर मतलबी कोई नहीं होता है, इसलिए आप देखते हैं कि हम जिस ठाली में खाते हैं, उसी तरह से एक तरह से छेद कर गए हैं, यानि कि हम पेड़ काटते जा रहे हैं, लगाने की बात हम से मत करिएगा, हम देख रहे हैं कि सबसे जान्दा लालची हम लोग है, हम लोग साफ करते जा रहे हैं, सब पर्यावन को क पर्यावन को सुरक्षित ना रखते तो आज हम लोग खुली वायू में हवानी सांस नहीं ले पा रहे होते या इतना अच्छा जल नहीं भी पा रहे होते आज के समय में आप देखिए दिल्ली वायू की दूसर तो आप लोग सुनते रहते हैं कि सांस लेना दुस्वार हो कुसी का देने तो आप एक पीड लगा सकते हैं आप देखते हैं कि हजानों लाख मर रुपे खर्च कर देखे हैं आप एक दिन में एक पीड लगा पिर आप अपने एक तरह सी यादगार उस पल को रख सकते हैं कि वो पेड जैसे जैसे बढ़ता जाएगा हमेशा आपकी य प्यास करें कि जो हमने सुनी रुभाव फारीतन स्वैम बनाया था कौन से जीव सूर के पेकास वक्त एवं किलोरोफिल की उपस्तिती में आकार्मिनिक पदार्थों से कार्मिनिक पदायत जैसे की सरकरा चीनी मंड का निर्माड कर सकते हैं सभी हरेपोदे एवं नील हरे से जिनमें पेकास संसिलेशन की चंता होती है इसी बर्ग में आते हैं और उत्पादर कहलाते हैं क्या कहलाते हैं उत्पादर कहलाते हैं क्रिया कलाब 15.1 याद रखिए इस क्रिया कलाब को आपको पढ़ना है जीवन और उसके नीचे जो लाइनी दी जाती है उसे ध्यास से प परियास करते हैं, जल जीवसाला बनाती समय हमें किन बातों का ध्यान रखना होगा, मचलियों को तेरने के लिए परयापतिस्थान एक बड़ा जार भी ले सकते हैं, जल ऑक्सीजन एवं भोजन, हमें एक बायू पंप द्वारा ऑक्सीजन पंप कर सकते हैं, तथा मचली का भ परांद इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं, यदा कता इसकी सफाई की क्या अवस्ता है, क्या हमें इस पेकार तालावों एवं जीलों की सफाई भी करनी चाहिए, क्यों और क्यों नहीं, अब यहां जो नीचे दिया रहता है, इसे जरूर पढ़ लिया करिएगा, सभी जीव पित अब भोगता है एक तरह से, अब देखिए सीधा अब भोगता की परिवास आई है, कि जो मतलब दूसरे पर एक तरह से पितेक चपरोप चुरूप से निर्भर है, ठीक है, वो भोगता को मुखता साकारी और मासाहरी तथा सरवाहरी या पर परजीवी में बाटा गया है, आ जैसे इस्तिती की कल्पना कीजिए जब आप जल जीवसाला को साफ करना छोड़ दें, और तथा कुछ मचलिया आएवें पौदे इसमें मर भी गए, क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होता है जब एक जीव मरता है, जीवानों वो कब अब जैसे सूक्चम जीवी मेट जिव आउसेसों का अपमार्जक करते हैं, एक सूक्चम जीव अपमार्जक हैं, क्योंकि ये जगल कार्वनिक पदार्थों को सरलकार अकार्वनिक पदार्थों में बदल देते हैं, जो मिट्टी में चले जाते हैं, तसम पौधों द्वारा पुना उपयोग में लाई जाते हैं, इनकी अनुपस्तिती में मेट जन्तुओं, एवं पॉधों पर क्या प्रभाव बढ़ता है, क्या आप मार्चकों के ना रहना पर मर्दा की प्राक्तिक पुना फूर्ती होती रहती है, इसे किरियाकल आप देखते हैं 15.2, जल जीव साला बनाती समय क्या, आपने इस बात का ध अच्छा कीजिए कि उप्योक्ति समूव में जीव एवं एक दूसरे परकिस पेकार निर्वर करते हैं, जलिये जीवों के नाम उसी करम में लिखिए जिनमें एक जीव दूसरे जीव को खाता है, तता एक ऐसी सिंकला की स्थाफना कीजिए, जिसमें कम से कम तीन चार्ण हो क्या आप किसी एक समूव को सबसे अधिक मत्त का मानते हैं, क्या अत्वा क्यों नहीं, आईए नीचे देखते हैं, आहर सिंकला एवं जाल, यह समझ दिए आप लोग कि इससे कुष्टेंस आपके प्रिवलिम से में हमेशा आते रहते हैं, ठीक है, इससे अच्छे से समझ ल निर्मार करते हैं, आहर सिंकला का पितिक चरण अत्वा कड़ी एक पोसी स्तर बनाती है, सौपोसी अत्वा उत्पादक पिथम पोसी स्तर और सौर उर्जा का इस्तरीकान करके उसे विसम पोसी अत्वा उभोकताओं के लिए उपलब कराते हैं, साकाहरी अत्वा प्रात्मे उब भोकता दुद्ये पोसी स्थर, छोटे मासाहरी अत्वाद दुद्ये उभोकता तीसरे पोसी स्थर, बड़े मासाहरी अत्वा निर्मार करते हैं। तहने का मतले में कि देखे, प्रैक्ती में हर सिंखला बंध, फिर आप देखेंगी घास देखेंगी ताला ठीक है आप देखे एंगहास को हेरन खा रहा है, हेरन को कौन का जाता है? सेर, 通 फिर्पहें धास क्icks खा रहा है, एक टिड़ा क्पॉन खाता है, मैड़क क्न क्पॉन खाता है, साप क्पॉन खा लेते हैं, एक तरह से जो आपकी क्या वखते हैं उसे? चीतल या फिर बोलते हैं से चील, ठीक है? हम जानते हैं कि जो भोजन हम खाते हैं हमारे लिए उरजा सरोत का कार करता है अताप मर्यावन की वेवन्न गटकों के परस पर अन्यों की रिया में निकाय के एक गटक से दूसरे में उरजा का प्रवा होता है जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि सौपोस्ती सौर पिकास में नेट उर्जा को गरहन करके रसानिक उर्जा में बदन देते हैं या उर्जा संसार के संपूर जयव संधाय की सभी क्रियाओं के संपाधन में साहए सौपोसी से उर्जा बिसंपोसी एवं अब घटकों तक जाती है जैसा कि उर्जा की सरोड नावक पिछले अध्याय में हमने जाना था कि जब उर्जा का एक रूप से दूसरे रूम में परिवर्तन होता है तो परियाबन में उर्जा की कुछ मात्रा का अनुपयोगी उर्जा की रूम में हरास हो जाता है परिवर्दित होता है जब हरे पौदी परात्मे उगोगता द्वारा खाये जाते हैं उगले इस यानि की कहने क मतलब है कि माल़ी यह 100% है तो उस मेंसे 90% ये आज़े सुना होगा यही है अता हम कह सकते हैं कि पिते के स्थर पर उपलब्द कार्वनिक पदार्थों की मात्रा खा ऑस्तन 10 पिती सती और भोगता के अंगले इस तर तक पहुंच पाता है यहां आप लोगों ने चित्य देखा हुगा देखे घास को यह खारा है टिटा तो यह 90 पिती सत्थ यू मात्रा उपलब्द होता है अता हारश सिंक्ला सामानता तीन आतर चार चरं की होती है पितेक चरं पर उजया का नहीं होता है कि चौथ्येगवतार इस तर परियासंग के सरवदिक होती है, विवेन आहर सिंखलाओं की लंबाई एवं जटिलता में कापी अंतर होता है, आमतर पर कतेक जीव दो अत्वा अधिक पिकार की जीवों द्वारा खाया जाता है, जो स्वयम अनेक पिकार की जीवों का आहर मनते हैं, अता एक सीधी आ आप देखिए कि ए भी खा सकती है, बिल्ली, ठीक है, आप सोचिए कि अलू भी खा सकता है, अनेक आहर सिंखला से बना आज जाले, आहर जाल होना अच्छी बात भी हो, उर्जा परवा की चित्ते 15.4 की दो बातें सपस्ट होती है, कि पहली उर्जा का परवा एक दिसी, अत सौपोसी जीवों द्वारन, गरहन की गई उर्जा पुना, सौर उर्जा में, सौर उर्जा में परिवर्तित नहीं होती है, और साकाहरियों को इस्थानेंदित की गई उर्जा पुना, सौपोसी जीवों को उपलब्द नहीं होती है, जैसे कि ए विमन ने कोसी इस्तर उपर आप देखिए कि चूहा घास को खा रहा है, तो चूहे से उर्जा घास में नहीं जाएगी, ठीक है, चूहे से बिल्डी की तरफ या साप की तरफ जाएगी, खुल्टी नहीं जाएगी, ठीक है, इसमें आप देखिए, एक पारितंद में उर्जा के परवाग का आरेक है, सूर आरे हमारी जानकारी विविनाथ ये कुछ हानिकारक रसायनिक पदात आहर सिंखला से होती हुए हमारी सरीर में प्रविट हो जाते हैं आपका अठ्था नौभी में पढ़ चुके हैं कि जल पिदूसन की किसी किस पेकार होता है इसका एक कारण है कि विवेन पसलों को रोग एवं पीटकों से बचाने के लिए पीड़क ना सक एवं रसायनों का अधिक उपिरयोग करना इस रसायन बहेकर मिटी में अत्वा जल सर जाते हैं और यह किवल एक तरीका है जिसमें यह आहर संखला में प्रविश करते हैं क्योंकि यह पदार्त अजयाब निमनीके थे यह पिदेख पोसी इस तर पर उत्रोत्तर संगीत होती रह जाते हैं क्योंकि कि किसी भी आहर संखला में मनुस्त सीसर्ष्थ है अता हमारी सर इसे हम लोग जयव आपरतन कहते हैं. यही कारण ही कि हमारे खाद्यान, ग्यों अतवा चावल, सबजिया फल, तथा मास में पीड़क रसायन की और विभिन मात्रा में उपस्तित होते हैं. उन्हें पानी से दोकर अतवा अनपकार से अलग नहीं किया जा सकता है. चलिए किरियाकला 15.03 को दिवी देख लिए. आप लोगोंने कुछ समय पहले सुना होगा कि सिख्किम जब इक खेती करने वाला पहला राज्ज बना है. और यह कई बार आपका एकजाम में भी पूछा जा चुका है. डारेक्ट कुश्चन कई बार. तो यह एक तरह से इनको पीड़क नासी को रोपने के लिए जब एक केती पर बल दिया जा रहा है. आज कल आप देखते हैं कि लौकी को ले लीजे आप लो. सुबए बच्चा होता है और आप इंजेक्शन लगाते हैं उसे वो दो से तीन किलो, चार किलो की बदल जाती है. आप सुची कि इसका कुछ तो नुकसान होता होगा. आज आप दूद निकालने के लिए गाय के लिए इंजेक्शन दे रहें कि ज़्यादा दूद दें. तो उसका भी तो कुछ नुकसान होता होगा. सुमझ रहे हैं? अब बात करते हैं हमारी किरियाकलाब परियावन को किस पेकार प्रभावित करते हैं. हम सब परियावन का समीकित भागें. परियावन में परिवतन हमें प्रभावित करते हैं. तथा हमारी किरियाकलाब गतिविदियां हमारे चारों और के परियावन को प्रभावित करते हैं. कच्छा नोभी में हम पढ़ चुके हैं कि हमारे करियाकला पर्यावन को किस पेकार प्रभवीत करते हैं इस भाग में हम पर्यावन संबंदी दो समस्याओं के विस्तार से चल्चा करेंगे तो सबसे पहले ओजौन पर्यावन को आप लोग इसी आवस्था में मानिये कि आप लोग आटा मेंसे जो आप देखते हैं कि जब आटा आप लोग चक्की से निकलवाते हैं गयों से आटा बनता है उसमें भी कुछ ऐसे हानिकारक या आवांचनी है पदात रहते हैं जो आपके लिए हानिकारक होते हैं तो आप क्या करते हैं चन्नी से चांते रहते हैं तो एक तरह से ओजौन पर चन्नी ही मान लीजिए आप लोग कि उपर से सूर से जो हानिकारक कोई केड़ने आती हैं तो उसे रोक लिता है एक तरह से ठीक है उजोन O3, इसे O3 से बैंट करते हैं, कि अडू ओजोन के तीन परमाडूं से बनते हैं, जबकि सामान आपसीजन जिसके बिसरे में हम प्रयार चर्चा करते हैं, कि अडू में दो परमाडू होते हैं, जहां ऑक्सीजन सभी पिकार के वायविक जीवों के लिए आवसक है उनी ओजोन एक घातक बिस है परन्तु बाईमंडल के उपरी इस्तर में ओजोन एक आवसक पिकार संपाधित करती है या सूर से आने वाली परावयगनी के रण विकरण से पितवी को सुरक्षा पिदान करत होती है अताय गैस मानों से तुचा का कैंसर उत्पन करती है कौँ सी आने वाली ठीक है वाय मंडल के उच्चेतं पर उच्चेतर इस्तर पर परावयगनी विकरण के प्रभाव से ऑक्सीजन ओडू अडूँ से ओजोन बनती है उच्च उड़ा वाले परावयगनी विकरण oxygen अड़ों को विक्टिद कर सुतंद oxygen परमारू बनाते हैं, oxygen की सुतंद परमारू सहीफ होकर ozone बनाते हैं जैसा कि समीकर में दर्स आए गया है O2 परावेनी और O2 और O3 को ozone कहते हैं 1980 से bimental में ozone की मातरा में तीबता से किरावट आने लगी और एक तरह से चिंता जनक भी हो जाती है किलोरो क्लोरो कार्वन यानि की CFC जैसे मानोस असले से रसायनों को इसका मुख घातक माना जाता है इसका उपयोग आप लोग रेफिजिरेटर सीजलन और अबनी समय के लिए किया जाता है किसका किलोरो क्लोरो कार्वन का 1987 में सरेक्तराष्ट पर्यावन कार करें मैं सरववानुमती बनी और CFC के उत्पादम को 1986 के स्थर पर ही स्थिमित रखा जाए अब यह अनुगार है कि दुनिया बर की सभी बीनमार्ड कंपनिया CFC रहत रेफजरेटर बनाए जाए ठीक है जो AAC की बात करते हैं AAC की बात कराऊं अब बात करते हैं कि कचरा पिरवंदन की अपने देनेक यतिविदियों में हम बहुत से ऐसे बदार्थ उत्फादित करते हैं जिनने फेकना पड़ता है इन में से अफसिष्ट पदार्थ क्या है जब हम उन्हें फेक देते हैं तो उनका क्या होता है आईए इन पिसनों का उत्तर जानने के लिए निमने के रिया कलाब करते हैं क्रिया कलाब 15.5 को पड़िए अपने घर से कच्रा इकतित कीजी इसमें पूरे दिर में गुत्पंद कूडा कुडा जैसे की संधूसीत भुजन हुगया सबजीयों के चलिक हो गया पत्तिया उग VIS, दूथ की घली होगी खाली जबब्ब्ब्ब होगै रद्दी का आगयर दवा की खाली मोटी मिटी की परद से ढग दीजिए इसे नम रखियों और 15 दिनों के अंतराल को इसका उलुकन करते रहे हैं वह कौन से पदार्थ ने जो लंबी समय भी बात भी अव परिवर्थित रहते हैं बे कौन से पदार्थ ने जिनने स्वरोप और सरजना में परिवर्थन आता है जिन पदार्थों की स्वरोप के समय के साथ परिवर्थन आता है उनमें कौन से पदार्थ अधीसिक परिवर्थ आप समझेет nhưng पिलस्टिक以前 को अपस्टरा से विक्तिव नहीं कर सकते ह। अिश parenthर है। ऐसक खतम है। नो च Dahaा पी नियुकि एक ही नियुकों सब्सक्राइम ने सब्सक्रा ओस्टा हम आधन के लिए की इसलिए कोईला खाने से हमें उर्जा पिराप्त नहीं हो सकती है और ऐसा करना भी आप तो मत इसी कारण बहुत से मानों निर्मित पदार्थ जैसे की पलाश्टिक काफगटन जीवानु उत्वा दूसरे मित जीवियों द्वारा नहीं हो सकता है इन पदार्थों पर भोते पि करम द्वारा अफगटित हो जाते हैं जैब निमनी करन कहलाते हैं आपकी द्वारा दबाएगे पदार्थों में से कितने जैब निमनी करन थी बेपदार्थ जो इस पे करम में अफगटित नहीं होते हैं जैब निमनी करन कहलाते हैं यह बदार्थ सामानता अक्रिये हैं पर बड़ी मात्रा में अखाद बदार्थों की खाली थेलियां इधर उदर फैली हुई दिखाई जाई पिछली कप्छाओं में हमने स्वेम द्वारा उतपादित इस कच्रे से निफ्टानी के लिए उपायों पर चैचा की आई इस समस्या पर अधिक गंबीरता से दिहान ले इने भी पड़ लीजिए कि वल क्रिया कला पंदर देसमलों साथ पता लगाईए गरों में उतपादित कच्रे का क्या होता है क्या किसी स्थान से से इकर्थित करने की कूल पितीवल में आज कल तो आप लोग देख रहे हुए कि कभी आपके आँ सामने गाडियां आती है उस एक अलग अलग करने की विवस्ता है गरना कीजिए कि एक दिन में घर से कितना कच्रा उतपादित होता है इसमें से कितना कच्रा जैब निमनी करना है और इस कच्रे के निफ्टान के लिए कि ओच उपाए और इस से याद रखिए खाद भी बनाया जा सकता है देसी खाद भ कि इसका उप्योभी खाद बनाने के लिए और भी बिली उत्फादन के लिए भी किया जा रहा है क्रिया कला 15 असमलो 8 की बात करें तो पता लगाई है आपके चेत में मल बेहन की क्या बेहुसता है क्या उप्चाड़ित बाहित मल से प्रभावित ना हो अपने चेत में पता लगाई कि इस्थानिय उद्दीव अपने अउसिष्ट कूड़े कच्रे उन तरल अप्सिष्ट की निप्टान का क्या प्यबंदन करते है क्या हो इस बात का प्रिबंदन है कि जिसमें सुनिश्चित हो सके कि इन पदार्थों में भूमी तथा जल का पिदूसन नहीं होगा हमारी जीवन सैली में सुधार के साथ उत्वाधित कच्री की मात्रा भी बहुत अधिक बढ़ गई है हमारी अभी व्यक्ति में परिवतन भी एक महत्पूर भूमिया निर्वार करता है हम पियोज निर्वरतनी करन बस्तू का प्रियोप करने लगी है पैकेजिंग के तरीके में वदलाओ और ने अजयब निवनी करन बस्तू के कच्रे में परयावत बिद्धी हुई है आप एक की विचार में इसका सब का परयावण पर क्या प्रभाप पड़ सकता है एक बात और बताँ हुआ आपको कुछ दिन पहले एक आर्टिकल आया हुआ था उसमें हम लोग उन्हें पिलास्टिक के बारे में बात की थी आप समझगें कि पूरी दुनिया में अगर उसत निकाला जाए तो एक आदमी यानि कि आपका बज़न अगर 50 किलो है तो आप लोग साथ में 50 किलो पिलास्टिक का उपयोग करते हैं आप समझ रहें, इसका मतलब यह नहीं कि आपने नहीं किया है, दुनिया की निकालने की ओसत की बात करूँ, जब ओसत व्याद किया जाता है, तो सब का कॉमन लिया जाता है, ठीक है, इस पर भी विचार कर लीजिए, रेल गाड़ियों में पयोज निर्वरत नहीं है, कब, य कुछ समय किसी ने भी कलपना नहीं की थी, कि फिती देन लागों की संख्या में उपयोग किये जाने वाली इन कपों का क्या समागात होगा, कुछ समय बोर कुलण, मिट्टी के पाथ विकल की रूम में लाए गए, परंतु इस पर विचार नहीं किया गया कि इतनी बड़ी स संख्या में बनाने के लिए कितना और वंटी का उपयोग होता है अप काज की尖ुर्शाल कप का इस्तिमाल हो रहा है, अब गे विचार में डिस्खोजल C. सब्सक्राइब है तो आप ने क्या सीखा है इस अध्याय में पारितंत की विभन्न ने गटक अन्योनियासित होते हैं उत्पादक सूर्थ से बरातु उर्जा को पारितंत के अंधस अधस्तनों को उखलग कराते हैं और जब हम एक पोसी इस्तर से दूसरे पोसी इस्तर पर जाते हैं, तो उजा का हरास होता है, या आर्स इंखला में पोसी इस्तर को सीमित करते हैं, हरास इसलिए भी होता है, आप समझेगे कि आप उपयोग तो करेंगे, समझ रहे हैं, आप उपयोग तो करेंगे ना उजा का, उसके बाद आमें बढ़ाएगे मानों की गतिविदियों का पर्यावन पर समागात होता है और CFC जैसे रसायनों में नए ओजोन परत को नुकसान पहुंचा है क्योंकि ओजोन परत सूर से आने वाली परावगनी केरिणों विकरण उसको सिरुक्षा पिदान करती है हमारी इस इससे समंदित आपकी कुष्चन से दिएगे हैं इन्हें भी आप लोग आरामसी देख सकते हो पढ़ते रहिएगा ठीक है तो यह था आपका बंद्रवा चेप्तर हमारा पर्यावन एक लास्ट चेप्टर वच्टा है और बड़ा ही मजीदार चेप्टर है पराप्तिक संसा चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCEIT बुक्स के बारे में तो याद रखिए आपका कप्छा दस्वी के बिग्यान का लाश्ट चेप्टर सोलेवा चेप्टर है इससे पहले आपके 15 चेप्टर खदम कर दिये गए हैं और उन सभी आपको कहां मिल जाएंगी NCEIT और इस अध्याय के खतम होने के साथ ही आपकी कच्छा चटवी से लेकर दस्वी तक की सभी बुक्स जो आपके सिविल सर्विस और इस्टेट PCS के लिए जरूरी हैं उन्हें कवर कर दिया गया है अब इसके बाद आपकी 11 और 12 वी की बुक्स बश्टी है उसे भी हम लोग जल्दी कवर कर लेंगी ठीक है प्राक्ति संसादनों का संपोसित प्रवंधन प्रकिती के साथ सदभाव में रहना हमारे लिए नया नहीं है जीवन हमेशा भारत की परंपरा और संस्किती का अभिन अंगरा है यह हमारी संपोसित लंबी परंपराओं पिथाओं रीती आपको विदेश मीति आपकी जब निधारन की जाती है तब भी आपको यह सब्द कई वार देखने को मिलता है कच्छा नौभी में हमने प्राक्तिव संसादनों जैसे कि मिल्दा बायू एवं जल के बारे में पढ़ा था और तथा यह भी जाना की विम्हेंट संगर्णों की प्रकिती में बार बार चक्रन किस पेकार होता है पिछले अध्या में हमने यह भी पढ़ा है कि हमारे क्रिया गलापों से इन संसादनों का पिदूसन हो रहा है यानि कि अभी जो बंद्रबा चेक्टर पढ़ा था उसमें इस अध्या में हम कुछ संसादनों के बारे में जानेंगे तथा यह भी जानेंगे कि हम किस पेकार उनका उपयोग कर लए हैं और हो सकता है कि हम यह भी सोचें कि हमें अपने संसादनों का उपयोग किस पेकार करना चाहिए जिससे संसादनों का संपोसंड हो सके और हम अपने परियावाण की सरक्षन भी कर सके हम बन और बन जीवन, जल, होईला, पैटोलियम जैसे प्राक्तिक संसादनों की चैचा करेंगे तथा उन समस्याओं पर भी विचार करेंगे कि संपोसित विकास है तू इन संसादनों का ब्रवंधन किस पेकार किया जाए आपने देखा होगा कि बारीवी पंचवर्शी यूजन आपकी संपोसित विकास पर आजा रही ती कि अभी उपयोग जो आप संसादन करें उनका उपयोग इस तरह करें कि आने वाली हमारी पीड़ी के लिए भी ये सुरंचित बने रहें प्रियावनी समस्याओं के बारे में सुनती आपड़ते रहते हैं यह अधिकतर बैस्विक समस्याओं हैं तथा इनके समाधान अत्वा परिवतन में हम अपने आपको आसाय पाते हैं इनके लिए अनेक अंतराष्टी कानून अमिडिये मन हैं तथा हमारे देश में भी पर्य आप लोग के बाई को दूसर जल पी दूसर आप लोग यह दो मैटर तो ऐसे सुनते रहते हैं जो हर जगए आपको समस्याओं की रूम में खड़े हैं आपके सामने आदि से अधिक जन संक्या को आप देखेंगे बाई हो मतलब दिली और मुंबई का तो एह हाल है कि वहां सास लेने में भी एक तरह से मुस्किल हो रहा है और कई सहरों में आप देखेंगे पानी इतना दूसर पिया जाता है कि वो जानबरी भी ना पिये आप समभर हैं वो करक्षा में चर्चा कीजिए कि हम इन मानकों का को प्राप्त करने ही तो किस पेकार सहयो कर सकते हैं क्रियाकलाब 16.2 को भी पढ़ लीजिए ऐसे एनेक संगठन हैं जो पर्यावण किफ्ती जागरुपता पहलाने में लगी हैं बे ऐसे क्रियाकलाब का भी प्रोसान करते हैं जिससे हमारे पर्यावण है प्राक्ति सरक्षन को वड़ावा मिलता है अपने आसपास के छेत्य सहर कस्वी काउं में कार करने बाले संग्रणों के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए पता लगए कि इस उत्देश की प्राप्ती के लिए आप क्या युगदान दे सकते ह आपको बता दें यह जो NCEIT है आप अपने आप से पर सकते हैं आपको किसी की मदद की जरूरत नहीं पढ़ेगे इसमें आपको कोई ऐसा सब्द नहीं देखने को मिलेगा जो आपको समझ में ना आए आप अगर धैसे एक से दो बार पढ़ते हैं आपका पढ़ने का आपको लगता है कोई चूटा हुआ है तो बताइए उसे भी कबर करवाने की पूरी कौसिस की जाएगी ठीक संसाधनों की आविवेक पूर्द दुहन नील सेशन से उत्पन समस्त्याओं की बिषय में जागरूपता हमारे समाज में अभेक्चकित एक नया आया में जब जब यह जागरूपता बढ़ती है तो कुछ ना कुछ कदम भी उठाए जाते हैं आपने गंगा सफाई यूजना की विषय में अवस्ती सुना होगा कई करोड की यह यूजना करीब की नई सरकार ने चलाया था अब तो आप देखेंगे काफी अद तक साफ हो चुगी है पहले क्या दिखा जाता था कि इलावाद हो फिर चाहे आपका बनारस हो या कानपुर हो जो भी गंदा जल निकलता था एक तरह सपानी वो इसी में डारेक्ट मिला दिया जाता था लेक कि गंगा जल में समपूर कॉली फायम गड़ना इसतर एक गंगोत्री रिसी केस याप दोजार साफ की बात है दोजार ग्याय की ठीक है देवगर्या लोडिकी कानपुर गिलाबाद बनारसी पतना मोकामा बहरंपुर दच्छडे सो गारन रिज पाल्टा डाइमंड हारवर् गंगा का पिदूसन गंगा हेमाले में इस्तित अपने उद्गम गंगोत्री से बंगाल की खाड़ी में गंगा सागर का सांगर तर ये पक्ची सो किलिमीटर तीक की यात्रा करती है यानि कि ये आपकी गंगोत्री से निकलती है और आप देखेंगी बंगाल की खाड़ी में जा मिलती हैं, लगबग इसकी पचीस सो किलियो मीटर तकी इसकी लंबाई है, इसके किनारे आप देखेंगों उत्तर पर इस बिहार पंगाल की सो से भी अधिक नगरों में ने इसे एक नाली में बदल दिया था, इसका मुख्य कारण इन नगरों द्वारा उत्साजित कचरा एवं मल का इसमें प्रवावित किया जाना है, इसके अतर एक नमारों के अन्य क्रियाकलाब जैसे नहाना कपड़े, दोना बेट, बैक्तियों की राख एवं सबों को बहाना, यही नहीं उत्द्योगों द्वारा उत्पादी रसायनी कुछ साजन ने गंगा का पिदूसन र प्रक्षन और राष्टी नदी गंगा के काया कल्प के प्रभावी निवनी करन के दो देशों को पूरा करने के लिए सुरू किया गया था, स्वप्चे गंगाल के लिए राष्टी विसन का रियानमन बिंग है, जिसे अक्टूबर 2016 में स्ताफित किया गया था, आप तो बत कि नए काम अच्छे काम बताना है, तो एक सौप्च भारत हो गया, एक गंगा को साफ करने की बात हो, आप देखिए फिर जन्धन बाले खाते खुलवाने की बात हो, फिर चाहे आपका ओज जुलाई ओजना हो, एक ओच ऐसे काम है जो बहुत पहले हो जाना चाहिता, ठीक ह जैसा कि आप देख सकते हैं कि मापन योग के कुछ कारकों का प्रियूप करके प्यूपते, जलकी गुडवत्ता का निधारा रितवा, पिदूसन मापन किया जाता है, कुछ पिदूसक अत्याल मात्रा में होती हुँ भी हानिकारक हो सकते हैं, इनके मापन के लिए हम सुनते रहते हैं, किरिया कलाब 16.3 को पढ़ लिए, सार्व सूचक, कि सायता से अपने घर में आपूर्द पानी का पी एच मान गयात कीजिए, अपने आड़ोस पड़ोस की जलासे, तालाव जील, नदी जहरने का पी एच मान भी गयात कीए, क्या अपने पेक्चरों के दर ला सकते हैं, आपने परियावन को बचाने के लिए पांच पिकार की आर के विशे में तू अवस्य सुनाओगा, जैसे रिफ्यूज, इसमें आप देखेंगे, इनकार, रिडियूज, यानि कि कम उप्यूज, यानि कि पुना उप्यूज, पुना प्यूज, पुना प्य सकते हैं, इनकार, इसके रहते हैं कि जिन बस्तुों की आवस्थता आव, आपको आवस्थता नहीं है, उन्हें लेने से इंकार करना, उन उत्पादफों को खरीदने से हिंकार करें जो आपको आपके परिवार और परियावन को नुकसान पहुंचा सकते हैं, प्यूज Going to the Baş कपास के थेलों का उपयोग करिए न, एक तरह से आराम से बिक्टित भी हो जाते हैं, समझ रहे हैं, प्लाश्टिक आप देख रहे हैं, जिस तरह से बढ़ रहा है, कम उपयोग, इसका आरत है कि आपको कम से कम बस्तुओं का उपयोग करना चाहिए, आप बिजली के पंके जा सकता है, एक तरह से आप सोचे कि यह भी आप कर सकते हैं, जैसे आप दूद लेने जाते हैं, या कोई और भी सावाल लेने जाते हैं, तो अपने गार से डिपा ले जा सकते हैं, ठीक है, तो इससे भी आप काफी इवदान दे सकते हैं, और पानी का आप लोग उस तमय भ समझते होगी जब आप सोकी हैं गर की टकी खाली ही एक गिलास के लिए आप ठरस जाते ही एक ग्लास मिल जाए तो मुरमा हो पुनाह उपयोग की तरीके में आप किसी बस्तू का बार-बार उपयोग करते हैं, लिफापी की फेकने की अपेक्चा आप फिर से उपयोग में ला सकते हैं, विवे निखात पदातों के साथ आई पिलास्टिकी बोतलें डिब्बे इत्यादी का उपयोग में उपयोग तो उसकी कम से कम एक भूतल आएगी उसमें तेल रख लीजे या और भी को सामा रख सकते हैं, इस तरह से उपयोग कर सकते हैं, ठीक है? पुनाह उपयोग पुनाह चक्रन इसका आते हैं कि आपको पिलास्टिक आगज कांच धातों की बस्तु हैं तथा यसी ही बदातों का पुनाह चक्रन करके उपयोगी बस्तु हैं बनानी चाहिए जब तक अती आवसक नाहो इनका नया उत्पादन संसलेशन बेवेक कूर नहीं है और इनके पुनाह चक्रन के लिए पहले हमें आप देवों को अलगलग करना होगा जिससे की पुनाह चक्रन यह बस्तु हैं दूसरे कच्छे के साथ भराव चित में ना भेक दी जाएं क्यो नेड़े लेते समय भी हम पर्यावन समंदी नेड़े ले सकते हैं इसके लिए हमें यह जानने की अवस्त लगता है कि हमारे चैन से पर्यावन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है यह प्रभाव पतकालिक दिरकालिक यह अत्वा व्यापक भी हो सकते हैं संपोसित विकास की सं कलपना मनुस्त की वरत्मान आदार बूत्स अवस्तक्ताओं की पूर्ति एवं विकास को परोसाथ तुकलती है यह है साथ ही साथ देखेंगे भावी संतत्ति के लिए संसाधनों का सरक्षन भी करती है आर्थिक विकास परियावर्ण सरक्षन से सम्मंदित है अता संपूर्सि कि वे अपने चारों और के आर्थिक सामाजी एवं परयावर्णिये इस्तितियों के पिति अपने दृष्टी कौन में परिवतन लाएं और पिते एक विक्ति को प्रक्षिती के संसाधनों के वर्दमान उपयोग में परिवतन के लिए तेयार रहना होगा क्रिया कलाब 14.00 चार को भी पढ़ लिए क्या कह रहा है क्या आप कई बरसों के बाद किसी गाउं अतबा सहर में गए है यदि हां तो क्या पिछली बार क्या पिक्षा नए घर सड़कें बन गई है आपके विचार में ने बनाने के लिए आवस्ति बस्तू है कहां से ही जा सके इन क्रिया कलाबों को आपको पढ़ना है जाना दिमाग मत लगाईएगा अगर समझ में आते हैं ठीक है वरना छोड़की निकल जाना ठीक है फिर आप सोची बनाने लगे और आप बैठके फिर अपने सहबाटियों से चच्चा करने लगे इतना डायम आपके पास नहीं है और वैसे भी आप देखेंगे अपने दिमाग में सोच लेते हैं काफी मालू चल जाता है अब बात करते हैं हमें संसाधनों के प्रबंधन की क्यों आवसकता है आकर इतना जोर क्यों दिया जाता है किवल सड़के एवा मिमारते ही नहीं परंतु बे सारी बस्तु है वह है वाधाधन जो हमें सूर से प्राप्त होती है परंतु सौर्व हैजा भी हमें प्तिभी पर उपस्ते जीवों के द्वारा प्रक ट्रमों से तद बिपैंधन में ने बहुत différentि केवं रसाइनिक प्रक द्वारा ही प्राप्त होती है हम अपने अपने अस्ञाधनों की सुधार के कारण हमारी जनसंख्या में तीब गती से विद्धी हो रही है, जनसंख्या में विद्धी के कारण सभी संसाधनों की मांग भी कई गोना तेजी से बढ़ रही है, प्राक्तिक संसाधनों का प्रवंधन करते समय दिरिख कालिक दिरिष्टी कौन को द्यान में रखन से हो ना कि मात मुट्टी वर अमीर और सक्ती सारी लोगों को निका लाब मिले एक बात और आपको बता दूँ इसमें क्या कि आप सोचे कि पर्याँ पेड़ों को इतना मत क्यों देने की बात कर रहा हूं आप खुछ सोच के देखिए जिसे आपके माल लेजिए कि फैंपरों क चलती रहती है आप समझे कि आप एक समय तरफ आप बॉल खिर रहे हैं दूसरी तरफ फेग रहे हैं दूसरी तरफ पेड़ लगे हुए हैं तो आप सोचे कहने का सीधा से मतलब है कि फैंपडों का आधा हिससा आपके पेड़ है या और वी जो वो संसादने एक तरह से जो आपके ऑक्सीजन में बदलते हैं कार्वन डायोकसाइल है इसलिए महत बढ़ जाता है और एक बात और ध्यान देने कि आवसकता है कि जब हम इन संसादनों का दोहन करते हैं तो हम परयावन की छती को पहुंच जाते हैं उधारन के लिए खनन से पिदूसन होता है क्योंकि धातू के निसकर्शन के साथ साथ बड़ी मात्रा में धातू मल भी निकलता है अता संपोसित प्राक्तित संसादनों के प्रवंदन में अपसेश्टों के सुरक्षे निप्तान की भी विवस्ता होनी चाहिए और आप लोग को देख लिए तच्छे तेल को देख लिए इसके वहनदार को आपके पास सीमित नहीं हैं सीमित हैं ना आप समझेगे कि कुछ सालों बाद खतन हो जाएगी और बनने में इने कितना टाइम लगता है लाखों साल और सबसे ज्यादा पिदूसन भी आपके फैला रहे हैं दिली में अगर आप कहिए कि जितना प्राली जलाने क संपोसित विकास वा प्राक्ति संसादनों की सरक्षन को वर्दमार बैस्विक चिंता हैं हमारे देश में प्राक्ति संस्किती की तुला में हाल ही हाल ही की है पुरू वितियासी भारत में प्रक्ति सरक्षन वा संपोसित विकास के सिध्धान्त की स्थिर्ता अपने सबसे अच्छे रूम में इस्थाफित की गई थी अपने सबसे अच्छे रूम में इस्थाफित की गई थी आप लोग देखते होंगे आपसे पहले कुछ साल पहले आप चाहिए गाव में आप किसी पेड को काटते थे तो बड़े सम्मान देते थे बरगत के पेड को नहीं काटा जाता था उसमें आप देखते थे नीम के पेड को नहीं काटा जाता था वहां आप देखते थे पीपल क को सरक्षन दे रहे थे किरिया किलाब 16.05 को बढ़ लिए अपने रोज मरया की जिन्दगी में उपयोगी बाप प्रक्ति सरक्षन के लिए परमपराग तरीकों का अउलुबन करें अपना अलुबाओ सभी सभी साहबाटियों को बताएं एक रेपोर्ट वेवरार बना कर जमा क बारती साहित जैसे उपनिसद्वा इसमीतियों में जंगलों के उपयोग प्रबंदन तथा संपोष्ट्या को एक अंतर नहीं पिसाय की रूम में जोड़ दिया गया है संस्क्रित साहित अथर्व वेद की एक तरिच्चा के अनसार ग्रस्ति परवता हिम बंतोरन ते पित्वी सियोन मस्तु बंफ्रो किष्णान रोहिनी विस्व रूपा द्ववान भूमी पित्वी बिमिन्द गुपताम अजीतु हतो अक्षित तोधिष्टा पित्वी भीहम अथर्वेवे से लिया गया है आपका देखिए संस्कित में लिए इतने अच्छी नहीं है इसलिए आप लोग संस्कित का विद्वान जो भी हो पढ़ते रहिए ये पित्वी देवी है तुम्हारे मिना बर्फ बाले और बर्फ बाले परवत और जंगल कल्यान कारी हूँ है बिविन तुन्गों बाली स्थित माते मरम में गवरी माते हिदय मर्फी पम ये भी अथर विवे से लिया गया है ये भूमी मैं जो तुम पर खड़ा घरत खोता हूँ वैसी भी ही भर जावे मैं तुम्हारे मरम चराचर जगत को और हिदय को हत करने वाला ना बनूं बाद में देवी चंद द्वारा लिखे इस तक अथर वे संस्कित टेक्ट विद इंग्लेश ट्रांसलेशन में अंगरीजी अनवात किया गया है एक भी आप देखते थे कि जब भी आप लोग कुगाप होते थे या कुछ कर रहे हैं कहीं तो आप लोग धर्दी माता के पहर चूते थे कि हे धर्दी माता मैं मात करन अब जेथे आपे देख किस तरह से कोई घर्दी मां नहीं नहीं वची होओ कोई मान भी नहीं रहा है मान रहें तो दोचाल लोग है सो में से बहुत बड़ी बात है एक तरह से हमारी संस्किती मंने बता है ना अगर अपने पैर पर कुलाडी ही औपने हातों से क्या ये बात होना, यानि कि अपने घर में अपनी ही तीली से आग लगाना सीखना है, तो भारती उसे सीखना चाहिए. यानि कि हम अब टिकेट खरीते हैं, मूवी देखने जाते हैं, अपनी संस्किती को नुकसान पहुंचाते हैं. अभी कुछी दिन पहले मैं किसी का इंटर्वियू, किसी दवंग, मतलब इस तरह के माफिया का इंटर्वियू सुन रहा था, देख रहा था, कोई MP का मुरेना तरफ का था, तो आप सोची, उसने कहा कि मैं मूवीयों को देखकर ही इस रास्ते को चला, आदमियों को मार काटन तो आप कुछ भी नहीं देखेंगे, आप सबसे जाना नुकसान अगर है, तो हमें मतलब या तो चंद नेताओं ने, या आप कहिए चंद मीडिया घरानों ने, या चंद आप देखिए कि मूवीयों ने, इन्हें ने सबसे जाना नुकसान पहुंचाए, आप सोची हमारे अगर कोई मूवी बनाई जाती है, तो उसे देखने के लिए हमारे दो से चाल लोग जाएगे, सो में से, और भी कोई असलेलता पर मूवी आ जाए, तो आप देखिए फूरे भर जाएगे, तो हमारा भी योगदान इसमें हमारी संस्किती को नुकसान पहुंचाने में है, ह हमारी संस्किती में तो बहुत था कि एक गाउं में अगर भंडारा भी हो रहा है, खाना भी हो रहा है, तो एक उस गाउं की छोड़िये, पचास गाउं की आजपास की लोग आते थे, सुख, दुख, हर चीद में, और आज देखिए आपका परोसी के यां कुछ है तिवार ह हो रहा है, तो आप नहीं जाते हैं उसके हां, अगर परोसी के यां दुख हा रहा है तो आप हसते हैं, खुसियां मनाते हैं, यह संस्किती बच्ची गोई हमारी, समझ रहे हैं आप लोग, समान दैने की बात थो, पहले कहते थे कि आदमी इस तरह की तरक्षियों को ठुपर कि अपने आपको पावरफुल मानते हैं, अपने आपको उसी मनाते हुए देखते हैं, मतलब हम दुनिया से मिल रहे हैं, लेकिन अपने आप से एक मिनिट के लिए नहीं मिल पा रहे हैं, क्या उखाड लेंगे आकिब, आप सुची आंगे बढ़ जाएं तो सतर से सो साल चलिए किसी के साथ, मैं तो कहता हूँ, देखिए भरोसा हमेशा धर्दी पर रहना चाहिए, एक दूसरे के पिती हमेशा रहना चाहिए, और इसका कदर भी और जो भी आपको करना भी चाहिए, मैं तो कहता हूँ, खेह छोड़िए, आज कल 21 सदी की बातें नहीं रहे गई ह बैदिक काल के दोरां जंगली बनस्पती के उत्वादन बाग साथ ही सुरप्षात्मक पहली दोनों पर बन दिया गया, बैदिक काल के इंद में किसी एक पिरमों के आलतिक गतिविदी की रूम में उभरी है, यदि यह वह समय था जब पवित जंगलों वा गुफाओं, अनुष्ठानों के साथ एक इकरित कलते हुए प्राक्तिक संसादों की सुरक्षा की जाती रही है, यह आपके कुश्चन से दिये गए, इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं, जो ऊपर हम लोगों ने पढ़ाया, उसी से सम्मा देते हैं, अब बात कलते हैं, वन एबं वन जै विविता के विशिष तिस्थल है, जै विविता एक आधार उस्चित में पाई जाने वाली विवन इस विसीच की संक्या है, यानि की जाती की संक्या है, परन्तु जीवों के विवन ने सौरूप जैसे जीवारू, कबक, हर्ण, फुस्पी, पादप, सूत, क्रिमी, जै विविता को सरक्षित करने का प्रयास प्राक्ति सरक्षन की मुख उध्यसों में से एक है, प्रयोगों और वस्तु इस्तिती के अध्यनों से हमें पता चलता है, कि विविता के नश्ट होने से पारिस्तितिक इश्थायत भी नश्ट हो सकता है, क्रिया गलाप 16.6 को भी पढ़ लीजे, जिन बन उत्पादों का आप विर्योग करते हैं, उनकी सोची बना सकते हैं, आपके विचार में बन के निकट रहने वाले व्यक्ति किन बस्तु का उप्योग करता होगा, अपने सहपार्टियों के साथ चल्चा कीजिए, उप्योग्त व्यक्तियों की आवस जाना, इस्टेक होल्डर, यानि की दाविदार, हम सभी बन उत्पादों का उप्योग करते हैं, परन्तु बन संसादनों पर हमारी निर्वनता में अंतर है, हम ऐसे कुछ लोगों के पास कुछ बिकल्प हैं, परन्तु कुछ के पास नहीं, जब हम बन सरक्षन की बात सोचत हैं, तो हमें यह भी सुचना होगा कि इनके दाविदार को हैं, बन के अंदर एवं इसके निकट रहने वाले लोग अपनी अनेक आवस्ताओं की लिए बन पर निर्वार रहते हैं, सरकार का बन बिवाग जिनके पास बनों का स्वामित हैं, तथा बिबनों से प्राप इसकी आद्य अवस्ता में करना चाहते हैं, आईए देखें कि पितेक समू की बन आवसकता हैं क्या हैं, अत्वा बन से उन्हें क्या पराप्त होता है, इस्थानिये लोगों को इनन के लिए जलाव लकडी, छोटी लकडी हैं तथा चाजन की कापी मात्रा में आवसकता होती भुज़खें का लगते उन्हें, शोटी रकित करने अवसदी लकडी की को फैसाइब करने zijn में बन 58 क्या लग्याव ईत्रिक्वत्त लकडी हैं आप सूच सकते है इस सम्भदा का इस प्यकार उपयोग करने से इन संसाधरों का खिरास हो जाएदा यह मत भूलिये कि अंग्रेजों की भारत आने से पहले लोग इनी बनों में सदाब्दियों से रह रहे थे अंग्रेजों ने बनों का नेंतन अपने हाथ में ले लिया और उनने से पहले यहां के मूल निवासियों ने ऐसी बिधियों का विकास किया जिससे संपोसन भी होता रहे और अंग्रेजों ने नकिवल बनों पर अधीपत जमाया वरन अपने स्वार्ट के लिए उनका निर्वामता से दुहन भी किया यहां के मूल निवासियों को एक सीमित चित में रहने के लिए मजबूर किया गया तथा बन संसादनों का किसी सीमा तक अत्यतिक दुहन भी प्यारम हुआ और सुधनता के बाद बन विभार ने अंग्रेजों से बनों का नियंतत्तों अपने पास हाथ में ले लिया परंतु प्रवंदन वेवार में इस्थानी लोगों की आवसकता हो एवं ग्यान की उपेख्चा होती रहे है अत्या बनों की बड़े चित एकी प्रकार की व्यक्षों जैसे की पाइंट, चीर, टीक, अधवार, यूकी, लिप्टस की बनों में परिवितित हो गये इन व्यक्षों को गाने के लिए सरविक्षम सारी चेत से अन्न सभी पौदों को हटा दिया गया जिससे चेत की जैवेविता बड़े स्तर परनश्ट हो गई यही नहीं इस्थानी लोगों की बिविन आवसकता हो जैसे की परसुओं के लिए चारा औस्थी, हितु, बनस्प आप देखिए कि जब से अंग्रेज्यों की एक तरह से यहां हुआ, अंग्रेज्यों का अधिपत्थ हुआया, उनकी आने से उद्धोगी करांती हुई और उन्होंने देखा कि किस तरह से पेड़ों का एक तरह से सपाया गिया, ठीक है? क्या आप जानते हैं कि कितने उद्धोग बन उफपादों पर निर्वार करते हैं? कि नहीं होती है, उद्धारम के लिए किसी बन के टीक के सबी व्यक्षों को काटने के बाद बेदूरस्त बनों किसे टीक प्राप्त करने लगेंगी, उन्हें इस बात का कोई मतलब नहीं है कि वेन का इश्प्तम उपयोग सुनिश्चित करें, जिससे हो कि वह आने वाली प प्राप्त करेंगे, उनके बदले कहीं दूसरे जंगल में आप देखेंगे पेड़ नहीं लगा जाते हैं, जहां आप लोग सफाई कर रहे हैं तो उसकी जगए दूसरी जगए ऐसी जगए आप चुन सकते हैं जहां आपके कोई पर उज्यक्ट नहीं चल रहे हैं, वहां भ देखा होगा आपके गाव में कोई रोड दला तो उसके आथ पास लगा देएगे यह लगा पर छोड़देगे। आप सोचिए कि अपने भर में अगर कोई बच्या होता है, वहां आप से पसू भी रख सेए, टो आपको देखबाल करना होग और आपकं देखबाल करनी होग एक अच्छी बात किसी ने लिखी थी कि आप गाय को भी देख लिए अगर गाय खाना खाती है दूद देती है और उसकी कोई जानदा लालच नहीं होती है और हम से मतलबी इंसान कोई दुनिया में होगा नहीं हम लोगों से कि सबसे जाना प्रयावन का दोवन कर रहे हैं और उसके लिए संरक्षित रखने के लिए या उससे सहयता कुछ नहीं दे रहे हैं किरिया गलाब 16.07 को भी पढ़ लिए किरी दो बन उत्पादों का पता लगाई है जो किसी उत्द्यूग के आधार पने चल्चा कीजिए कि या उत्द्यूग लंबे समय तक संपोसित हो सकता है अत्वा क्या हमें इन उत्पादों की खबत को नियतीत करने के आव सकता है अंत में हम चर्चा करते हैं कि प्रक्रति एवं बन जीवन प्रेमियों की जो बन पनिर्भव तो नहीं है परन्तु बनों के प्रमंदन में उनकी बात को बहुत महत्त दिया जाता है सरक्षा का प्रारम बड़े जीव जन्तु जैसे कि से चीता हांती गेंडा से पूगा तब उन्होंने संपूर जबिविता को संपूर रूप से सरक्षित रखने के महत्त को समझ लिया परन्तु क्या हमें ऐसे बैक्टियों को प्रयाप्त महत्त नहीं देना चाहिए जो बन संप्तनंत का भाग बन गयें इस बात की परयाप्त प्रमाढय की इसथानी निवासी परंपरान उनसार बन के सरक्षों का प्रयास कर रहे है उधरन के लिए राज़िस्थान के विसंवई संपताए के लिए वन एवं बन्र प्रअड़ी और सरक्षन उन्के धार्मि करन₉स् खेजीर वेक्षों को बचाने ही तो 363 लोगों के साथ अपने आपको बल्लीदान कर दिया था एक बात और सोची आप लोग कि आपने देखा हुगा टाइगर प्रोजेक्ट चलाए गया उन्नी सो तेहतर में आपने देखा हुगा कि अभी 2018 में गड़ना आई हुग है उन्ती सो सट्रेट आपकी वागें जिसमें मंद्विदेश में आप देखेंगे सब से जानदा 526 के करीब हैं जिसे आप लोग टाइगर प्यदेश भी कहते हैं मंद्विदेश को तो इन्हें बनाने के लिए नीती ह समझ रहें आप लोग इतने हद तक हम लोग इन्हें प्रभावित कर चुके हैं अर्धेनों से इस बात को भी स्थापित कर दिया है कि बनों के परंपरागत उपयोग के तरीखों के विरोध पूर्वा गयन का कोई ठोसाधा नहीं है उधारन के लिए विसाल हिमालय परंतु इस राष्टी उध्यान की स्थापना के बाद इस प्रंपरा को रोग दिया गया अब यह देखा गया है कि पहले तो यह घास बहुत लंबी हो जाती है फिर लंबाई के कारण जमीन पर गिंज जाती है जिसे नई घास की विल्दी रोग जाती है सरक्षी चेत्रों म कोई उत्तरदाई ठैराना ठीक नहीं है हम उत्दोगे का आवस्तकता हो यह विकास परियोजनाव जैसे सड़क यह बाद निर्मार से बनों के वेनास अथवा इसको होने वाली चती से आके नहीं मूझ सकते हैं इन सरक्षी चेत्रों में पर्याटकों के द्वारा अथवा उ जन्जाती रह रहे हैं उस चेत में जो गरीव एक तरह से रहे हैं अपना गुजारा वसारा करते रहते हैं और उनके द्वारा परयावन को यह आए पेडों जंगलों को कोई नुकसान नहीं कहुचा जाता है उन्हें आप रोग देते हैं उन पर आपी चलता रहती है तो वह कोई गरीव अगर इस तरह कर दे तो उसमें आप देखते हैं कि उस पर कई तरह की नियम अदी नियम लागू हो जाएं यह बोट जेल में पहुच जाएगा अगर किसी सरक्षत यानि कि आप सोचे कि जीब को अगर किसी के दौरें से कार किया जाता है बड़ी वेक्ती के मृटी सुर जाएं लिव तो ये हैल हमारौ हम नारता हुगा कि बनों की प्राक्तिक चवी में नियुक्त का हस्त त SmchiContro है हम इस हस्तीच могут की प्रक्किति स्टीमा को नेतित करना होगत बंसन्सादमों का उपयोग इस पकार करना होगा जो पर्यावन एवं बिकास दोनों की हित्मे हो दूसरे सब्दों में जो पर्यावण अधवा बं सरक्षित किये जाए तो उसके सुनियोजित उपयोग का लाविस्थानी यह निवासियों को मिलना चाहिए या विकेंदरी सेवापाज्तितिक संरक्षन दोनों साथ साथ चल सके हैं। जिस पिकार का आर्थिक्यों सामाजीक विकास हम चाहते हैं, उससे ही अंत्ता यह नड़य होगा कि उससे परयावाय का संरक्षन हो रहा है। अत्वा इसका और बिनास हो रहा है। परयावन को पौधों और जन्तुओं की सजावटी संग्राय मात नहीं माना जा सकता है। यह एक जटल विवस्ता है, जिससे हमें उपयोग हेतु अनेक विकार के प्राक्तिक संसाधन प्राक्त होते हैं। हमें अपने संसाधनों का साउधनी पूर्वक उपयोग करना होगा। लेकिन हम कितना करते हैं यह आप खुछ जानते हैं। यह खैजरी का वैक्ष है। अब बात करते हैं संपोसित प्रवंधन की है। हमें इस बात पर विचार करना होगा कि क्या उपरोग सभी दाविदारों के लक्ष वन प्रवंधन के संद्रव में समान है। और दोगों को वन संपताधिकार बाजार के अधिकतर बाजार के मुल से बहुत कम मुल पर उपलद कराई जाती है। जबकि इस्थानी नवासियों को उनकी उन से बंचित रखा जाते हैं। चिको आंदोलन एक आप ही आप न देखा होगा चर्चा में विरा है। इस्थानी नवासियों को वनों से अलग करने की नितिका ही पएड़ा में। अताहा यह आंदोलन हमाले की उची परवस इंखला में गढ़वाल की रहनी नामक गाउं में एक गढ़ना जिसे 1970 के प्यारमी के दसक में हुआ था यह विवाल लकडी के ठेकेदार इस्थानीय लोगों के बीच प्यारम हुआ क्योंकि गाउं के समय के बैक्ष काटने का अधिकार उसे दे दिया गया था एक निश्चे दिन ठेकेदार के आदमी बैक्ष काटने के लिए आये जबकि वहां के निवासी फुरोस वहां नहीं थे बिना किसी डर के वहां की मैलाय फॉरन वहां पहुंच गई और उन्होंने प्यड़ों को अपनी बाहों में भर कर चिपक कर ठेकेदार के आदमियों को बैक्ष काटने से रोका अंतता ठेकेदार को अपना काम बंद करना पड़ा एक तरह से आप कहिए कि सरकार का यह गुदान मुझ मैं तो कहता हूं चंता से जाना है आप सोचिए कहीं आप लोग किसी को प्रोजेक्ट के लिए जमीन दे रहे हैं तो अगर वह आप सोचिए कि पांच माल लेजें पांच भी पेड़ काट रहा है तो मैं तो गहता हूं दो पेड़ तो उससे कहिए कि दो पेड़ तो दूसरी जगे लगाईए लेकिन सरकार से मिली वगत होने के कारण आप देखते हैं कि जो भी एक तरसे होगे घराने होते हैं प्रयावन को कितना भी प प्रयावन की नेंदर की पित्ती हो गीता में पुनाह पूर्ती होने बाली इन संसादरों का सरक्षन अंतर नहीं थे और इसी उद्धिस से उनके उपयोग के तरीके परपिसन उठाए गए लगडी के ठेकेदार ने उस चेत के सारे वेक्षों को काट कर गिरा दिया हुता औ जिपको अंदोलन बहुत ही तेजी से बहुत से समधायों में फैल गया एवं जन संचाल ने भी इस में एउगदान दिया और सरकार को यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि बन किसके हैं और तथा बन संसादरों के संचित उपयों के लिए प्रास्मिक ताक्ताय करने के लिए विचार पर मजबूर कर दिया जाए अनुभाव ने लोगों को सिखा दिया कि बनो के बिनास से केवल बन की उपलगता ही प्रभावित नहीं होती वर मिट्टी की गड़ों तक और जल सरोर भी प्रभावित होते हैं इस्थानी लोगों की भागेदारी से निश्चत रूप स कि प्रभावित है कि आप गाउं में देखिए अगर किसी को लकड़ी की जरूरत है तो वो साखाय काटेगा वो बिल्कुल जड़ नहीं काटतेगा आप देखते हैं कि किसी पेड़ की अगर आसपास जो लट़ी हुई साखाय रहेंगी तो उन्हें काट दीजे दोबारा वो जमयाएंगी उसमें यादो और भी फूट जाएंगी ठीक है तो यह देखा जाता है लेकिन यह तो कहीं किसी का समाधान नहीं कि आपको रापेड जड़ी काट देजे कि पूरा राम नाम सत्थ हो जाएगा अब बात करते हैं बन प्रवंधर में लोगों की भागेदारी का देख लेते हैं 1922 में पश्चे मंगाल बन विभाग को पिदेश के दच्छन पश्चे में जिलों में नश्ट हुए साल की बनों को पुना पूरण करने की अपनी योजना के आस्फल होने की कारण पता चल लगा कि सतर रखता की परंपरागत विधियों और पुलिस की कारव उनको और भी हभाद दी आताहा बन विभाग ने अपनी एती में बदलाव कर दिया तथा मेदनापोर के अराव आड़ी बन चेत में एक योजना प्यारम की वहां बन विभाग की एक दूरदर्सी अधिकारी एके बनर जी ने गिरामीनों को अपना योजना में सामिल किया त साथी उन्हें वहां से उपच्च की 25-30 के उपयव का अधिकार भी मिला और बहुत कपूल मूल पर इनन के लिए लगड़ी और पस्मों को चरानी की अमती भी दी गई इस्तानी समधाई की सहमती और सक्री भागितारी से 1983 तक अरावाडी का साल वन सम्रेद हो गया और पहले वेकार कहे जाने वाले वन मूल का 12.5 करोड रोपे आंका गया एक बात और आपको बताओं आप कहते हैं स्वक्ष बारत अभियान सफल हुआ है तो मैं कहता हूँ इसमें योगदान आप लोगों का सबसे जानना रहे अगर माल लेजे कि पिधान मंत्री शाप का कह लिजे या पिधान मंत्री सरकार की जो पिसासन है उसका कह लिजे मैं मा तो आप सोची कि कहीं भी आप जानते हैं कि कहते हैं न पिदा मंत्री भी जोड़ दे रहे रहते हैं कि एक एक कदम अगर पूरा देश चला तो एक सो पचीस करोड कदम आगे बढ़ जाएंगे हम लोग तो देखिए सब को सास लेने में मुझे लगता है कि कापी हो सकता है सवलियत भी हो सकती है अकेले चना भार नहीं दोर सकता है तो ये उधारन को उसके लिए कापी फिट भी वैपता है इसके लिए आगल आपको भी पढ़ लिए 16.8 को निमनेर के द्वारा बनों को होने वाली छती पर परिच्चा चा कीजिए राष्टी उध्यानों के में परे अब चलते हैं आगे अब लोग बात करते हैं सभी के लिए जल करी आगल आप 16.9 को पढ़िए महराष्ट के गाउं में जल की कमी की देर काली समस्या से जूज रही ग्रावीट एक जल मनोरण्यन पारिक का घेराव कर लेते हैं इस पर परिच्चा कीजिए कि क्या यह बंद अब आप जल का समची तो क्यों है एक बात और मैं बदाता हूँ आप लोगों को मैंने ही काफी समय पहले देखा है कि आप सोचे हुए इतने बहर जाते थे कि उपर से पानी लेने ले लेते थे लोग यह जानदा टाइम की बात नहीं है आप दोजार पांच-छे की बात कर इस तरह की विवस्ता आपको देखने को मिले ही पहले भी तो आप देखिए लेकिन आज की समय में आप देख लिए आप बोरिंग देखिए कितने भी आप लोग ट्यूब बेल कुवाओं की इस्तिदे देख लिए कितने गहरी करते जा रहे हैं फिर भी पानी दूर-दूर आपको दिखाई नहीं देता है पहले पानी बर्साथ लोती थी तो आप देखते थे साथ-साथ आठ दिन लगाता और बर्साथ उड़ी है घर से निकलना एक तरह से बुरी हालत हो जाती थे आज की समय में देखिए नामात के लिए मालू ही नहीं चलता है कि वर साथ का तो यह हमाए हम ही लोगों का यह उदान के कारण एक तरसी देखने को मिल रहा है। धर्ती पर रहने वाले सभी जीवों की मूल आवस्क्ता जल है। हमकच्छा 9 में एक साधन की रूम में जलके मात्रत तथा जलके चक्य के बारे में पढ़ चुकी है। मनुस ने किस पेकार जल सरोतों को संविदूसित किया है। साथी मनुस की प्रक्रति में धखल से अनेक चेत्रों में जलकी उपलब्ता भी परवावित हुई है। क्रियाकलाब 16.10 को पढ़ी है। एक एटलस की सायता से भारत में वर्सा के पैटर्न का अजिन कीजिए। ऐसे चेत्रों की पहचान कीजिए जहां पर जलकी पिचोड़ता है। ऐसे चेत्रों की जहां इसकी बहुत कमी देखने को मिलेगे। राजिस खान में आप देखिए जाईए। आपको सबसे जाना देखना है कि मेगाले में जाईए। मासिन राम आप सुनते हैं बिस्क्वी सबसे जाना बर्सा वहां होती है। उपिप्त के रियाकलब के बाद आपको जान और आश्या होगा। जल की कमी वाले चेत्रों आते दे देेख, निर्धंता वाले चेत्रों में घ्णिष्ट संमन देख۔ बालसा की पती रूप निरुप के अधन से भारत के विमान ने चेत्रों में जल उपलब द सेत सामनी नहीं आता है। भारत में बर्सा मुक्दा मानसून पर निर्वा करती है, इसलिए आप देखते हैं कि आपके यहां की फसल की, यानि कि जो किरसी रहती है, उसे मानसून का जुगा कहते है, यानि कि अच्छा मानसून रहा तो अच्छी खेती हो जाएगी, और अच्छा नीरा तो राम नाम सत् आप देखिए आधिक से अधिक छेत हमारा बलसा पर निर्वार रहता है गुंदेल खंट पगेल खंट का छेत देखिए आप लोग यहां की किसानों की हालत आप लोग देखिए इसका रहते हैं कि वर्सागी और दी वर्स के कुछ महीनों तक ही सिमित रहती है और प्रकिती में मांसून के अभी दान के बाद भी चेत्रों के बनस्पती अच्छादन कम होने के कारण भू जल इसतर की उपलब्दता में काफी कमी आई है फसलों की जल की अधिक मात्रा की मांग उद्धोगों से प्रभावित पिदूसा के हमों नगरों के कूड़ा कचरे से जल को अधिकनीकों का उपयोग इस्थानी लोगों दारा की गई दखल थी ततना इस्थानी निवासी उसका प्रभंदन केसी एवं धनिक आवस्त्ताओं की पूरती के लिए कलते थे जिससे जल पूरे वर्स उपलब्द रह सके इस बंडारे जल का नियंतर भली पेकाल से किया जा जल की उपलगता और दर्सकों एवं सदियों के अनभव की आदार पर इस्थानी लोगों दारा किया जाता था अब आप लोगों पर एक जानकारी देता हूं सामान इसे इसमें कोई कखिन भासा नहीं है मैं आप लोग देते हूंगे कि मैं नेताओं को हमेशा बुरा बहला आप लोग जब तुल्ला करने लगते हैं आज की नेता से और आजादी के नेताओं से तो मैं अमिसा कहता हूं कि आप लोग गंगा के पानी से एक तरह से अपने गाओं के नाले की तुल्ला मत करिए यह बुरा आपको लग सकता है आज की नेताओं में उस समय की नेताओं मे आफ समझे कि हमें आजादी दिलाई है, इसमें को가지 सतने है आज हम गाहणी को गाली दे रहे हैं, नेरूप को दे रहे हैं, भगस्तिंग को दे रहे हैं हमारी उखाल है क्या उन्हें गाली दने के? हमने क्या उखाड़ा है अपने आपमें? उसे दी तो आप जानिए आप समझे कि बुंदेल खंड में एक समस्या मैंने अपने आखों से देखता हूं और उस समस्या के समाधान बहुत ही स्रल है, इतना स्रल है कि आप समझे कि कोई भी कर सकता है, लिकिर फिर भी नहीं देखा जाता है बगेल खंड जाईए और आप जाईए बुंदेल खंड इन शेत्रों में काफी मैंने देखा है अपने आपों से कि बुंदेल खंड में पानी की समस्क्तया है मैलाओं को इससाही है कि महला आप देखिए एक से डेड़ किलो डो किलो ओपांच-पांच किलो मीटर दूर से पाणी लाती है बुंदेलखंड में बैदवा नदी में मुझे लगता है कि इतना पानी तो हमिशा रहता है कि वहां के लोगों का पीने का पानी तो काम चल सकता है, आराम से चल सकता है तो इतना नहीं हो सकता है कि जहासी तक पानी पहुंचा दे या बुंदेलखंड के अन जो जिले हैं और चाने बाड़ी इन तक पानी पहुंचा दे आराम से तो सरकार निकम्मी इतनी देख लीगी आप लोग और बुंदेलखंड से आपको कई नेता उखते हुए देखेंगे लेकिन बुंदेलखंड का विकास पिछड़ा हुआ है मैंने हमेशा बोलाया आप लोगों से कि इसमें हमारा भी युगदान उतना ही है और निताओं से जदा हमारा युगदान है आप खुद जानिए कि हम लोग अंदभक्ती के नाम पर धरम के नाम पर जात के नाम पर चुनेगी निता तो वो क्या करेगा क्या रजल्ट देगा आपके सामने होगा हम किसे चुनते हैं एक इमांदार को ना चुनके उसे चुनते हैं जो एक बलतकारी है एक तरह से ढकेंत हैं एक तरह से चोर हैं आप कही एक तरह से मडर किये हुए हैं तो उसी का आप लोगों को रजल्ट मिलता है। चुनाओ का मुद्धा मैंसा आप लोग देखिये, सिक्षा होनी चाहिए, स्वास्त होना चाहिए, रोजगार होना चाहिए। जिस दिन ये तीन-चार मामली अगर आपके बोट बेंक की राजनीती इस पर होने लगेगा, उस दिन समझेए कि देश ही आपका आंगे बढ़ जाएगा, छित की छोड़िए, आज जो हम लोग करां से रखेल खरीते हैं, हम लोग कई देशों से कुछ सामान खरीते हैं, इनों ने अपने जिंदिगी में कुछ नहीं खाया, उन्हें आप लोग परोस देंगे, चपन भोग तो वो क्या करेंगे, बरबाद ही करेंगी, तो उसका भुकतान भी आप करेंगी, आपकी पीडी भी करेंगी, और आने वाली और पीडी भी करेंगी, आज से 70 साल से हम एक इन पारटी की वक्ती कर रहे हैं, अब एक पीडी चुटी तो दूसरी की हम गुलामी करते रहेंगे, ठीक है? और गुलामी और भक्ती का एक और, इसमें एक और कमी होती है, कि जब आप किसी के पिती अगर अंधभक्ती करने लगते हैं, तो आपकी उसमें अच्छा ही अच इच्छाई दिखना सुरूम उती है, बुराई आपको कभी नहीं दिखती है, समय रहे, खेर छोड़ी बुगती है, जो आप बोएंगे वही तो काटेंगे, वह काट भी अच्छे से रहे और काटते रहेंगे, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, मुझे कोई फर्क नहीं प बटक रहें, सौड़ी तो रुपे के लिए काम करते रहते हैं, और वो भी नहीं मिलता है, आप सोचे इसकी जगे आप पड़ लेख जाते हैं, और दिल्ली की जंदा को मैं हमेसा समझदार मानता हूँ, आपको सोचे कि सिक्छा, स्वास्त और रोजगार इतनी मुद्धे है हर किसी के अमीर हो गरीब हो, उसे सुवास्त चोईए, सिक्छा तो चाहिए उनके बच्चों को, और दिल्ली सरकार ने ये दिया है, और दिल्ली ने देखिए दोबारा अर्वेंद के जीवाल को अच बहुत अच्छे से जिताया है, क्योंकि आप में देखा है कि ग्रह मंतर थोड़ी चुन रहा है कि जात का है हमारी बात का है, आपको तो जो काम कर रहा है उसको चुनिए ना आप लो, आपको क्या मतलब है, अंग्रेजों ने भारत आकर अन्ना बातों के साथ साथ इस पदेती को भी बदद दिया, बड़ी परियोजनाओ जैसे कि विसाल बांग त सचाय के स्थानिये तरीके उपेक्षित होने होते गए, तथा सरकार धीरे धीरे इंका प्रबंधर पे सासन अपने हाथ में लेती चली गए, जसे जल के स्थानिये स्रोतों पर स्थानी नेवासियों का नेतर समाप्त हो गया, दो किसलिए होता है, मुझे कोई परबलम नहीं किसलिए होता कभी अभी कुछ दिन पहले कहीं गया था, आप इने देखा ही दो दो से कम से कम दो से तीन किलो मीटर से चोटी चोटी बच्चियां चोटे चोटे आप सोचिए कि वो मैलाय पानी भर के ला रही है, जितनी उनकी चमता नहीं है, बजन उठानी की उतनी भी, आ और रामायड देख रहे हैं, कोई महावाहरत देख रहा था, मैं तो आप लोगों से ही पूचता हम, भगवाल से रही राम होते हैं अगर इस समय भी, तो क्या वो घर में बैठके चुपके से सभी तमासा देखते हैं, मैं कहता हूं कभी नहीं देखते हैं, वो जाकर रोड कि नहरू या किसी और सुतनता सैनानी को गालियां दे रहे हैं, उससे दुगनी पढ़ेंगे, हमारे कर्मों पर लोग थूखेंगे उस समय हमारी आने वाली पीडी, कि जब देश बरबाद हो रहा था, लोग तरही तरह इमान मार तरास्दी जिल रहे थे, उस समय हम लोग ब का विकास हुआ, इन्हें कुल कहा जाता है, और जहनों से वैने वाली जल को मानव निर में चोटी-चोटी नलियों, नालियों से पहाडी पर इस्तित निचले गाउं तक लिए जाया जाता है, इन कुले से पर आप जल का प्रबंदन, छेत्र के सभी गाउं की सहमती से किया आपको जानकर सुखद आच्चे हुआ, कि किर्सी के मौसम में जल सरफितम दूरस है, गाउं को दिया जाता था, फिर उत्रोत्तर उंचाई परिस्तित गाउं उस जल काव्यों करते थे, कुल को देख देखकर एबन प्रबंदन के लिए दो अधवा तीन लो रखे जाते थे जिनें गौवाले बेतन भी देते थे, सिचाई की अतरिक ते इन कुल से जल का भूमी में अंतार सरावन भी होता रहता था, जो विविन इस्तानों पर जहड़ने को भी जल पिदान करता रहता था, सरकार द्वारा इन कुलों के अधिगहन के बाद इन में से अधिकतर निस् सकता है, जिसका उपयों किबल सिचाई के लिए ही नहीं वरन विद्धुत्र पादन के लिए भी किया जाता है, जिसके विशाय में आप पिछले अधियाय में पड़ भी चुके हैं, आप लोग सुनते रहते हैं कई बार की ये बांध है, ये बहुत देसी ये बांध है, या संतु जल के खराब प्रबंधन के कारण मात कुछ बैक्तियों द्वारा लाब उठाने के कारण, जल प्रबंधन के लाब से बहुत से लोग बंचित रहे गए, जल का समान बिदरन नहीं है, अता जल सरोथ के निकट रहने वाली बैक्ति गन्ना धान जैसी अधिक जल खबत बाली पसलों होगा देते हैं, जबकि दूर के लोगों को जल मिल ही नहीं पाता है, उन बैक्तियों की व्यत्था और भी बढ़ जाती है, तथा असंतोस होता है, जबकि उन बैक्तियों को जन्हें बान एवं नहे बनाते समय, विस्थावित किया गया था, और उस समय के कि नर्वदा बचाव अंदुलन की विस्था में भी अवस्था पड़ा रहा होगा आपने, जिसमें नर्वदा नदी पर बनने वाले जो बांत इस सदासर उबर बांत, इसकी उंचाई बढ़ाने का विरोध हो रहा था, बड़े वांत की विरोध में मुक्ता तीन समस्याओ की चैचा विसी सरूप से होती है, सामाजिक समस्या है क्योंकि इसमें बड़ी संक्या में किसान और आदिवासी विस्थाफित होते हैं और इन्हें मुआपजा भी नहीं मलता है, यानि कि एक जगए से दूसरी जगए, आर्थिक समस्याओं की बात का हैं तो क्योंकि इन में जनता का बहुत अधिक धन्द लगता है और उस अनपात में लाफ अभिक्चित नहीं होता है, पर्यावनी समस्या क्योंकि उससे बड़े इसतर पर बनों का विनास होता है, तो आप लोग में से कहीं कहते हैं कि हमें काय करनों साल, तो याद रखिए, सर देश में कुछ भी ह ख二 तो अधिक्तर लोग कहते हैं, आप अधिक्तर आरट नहीं देता हूं, तो आप टेक्स देते हैं, फिस अर्म के समभाण भी तो आप fit करतें कि आप लोग अपने जहां सरकारी खाम हो रहा है, उसकी देखिरेक करें, ऑगर वहां कुछ समस्यां देख नहीं को मिल रहीं, तो आप जानकारी लिखा भेज़ें, सिकायद करें उसकी, ठीक है? विकास की विमिन ने परियोजनाओं में विस्थापित होने वाले अधिकतर ब्यक्ति गरीब अधिवासी होते हैं, जिने परियोजनाओं से कोई लाब नहीं होता है, तथा उनने अपनी भूमी एवं जगलों से भी हाद दोना पड़ता है, जिसकी छती-पोटी भी समचित नहीं होती है, 1970 में बने तावाबांत के विस्थापितों को अभी भी कोई लाब नहीं मिल सके, चिरिनका उनको वायदा किया गया था, एक तरह से उनसे कहा गया था, अब बात कलते हैं, जल संगरन की, एक पारम पर एक पुरुदकी जवारा भारत की वाटर मेन, देश के सब्सकी सब्सकी सुखागरस्त गाउं के 1000 गरामीड़ों की जिंदी बरल पाए, दो दस्कों के प्रयास के बाद डॉक्टर राजिन सिंग ने, जल पर उस भी कहते हैं न आप लोग, डॉक्टर राजिन सिंग को, नहिराजिस्थान में पानी कट्टा करने के लिए 6600 जो हेड और अन्ड सरचनाओं का निर्मा किया राजभर की 1000 गाओं में पानी बापस लाया 2015 में उन्होंने इस्टोकम पुरुसकार जीता था यह बहुत ही पुरुसकार है जो ग्रह है और इसके निवासियों की भलाई के लिए जल सरक्षण में यह उगदान करने वाली व्यक्ति का संभान करता है इनके वारे में भी कई बार पूछ लेता है डॉक्तर आजिन सिंग के वारे जल समवर पे बंदन में मिट्टी एवं जल सरक्षण पर जोट दिया जाता है जिससे की जय मात्रा उतपादन में विड़्धी हो सके इसका प्रमोग खुद्दिस भूमी एवं जल के प्राद्मिक सुरोतों का विकास दुद्धीयक संसाधन पोदों एवं जन्तुओं का उतपादन इस पेकार करना जिससे पारिस्तिक आसंतुलन पैदा ना हो सके जल संवर प्रेवंधन ना कि बल जल और संवर संवधाय का उतपादन इस आय बढ़ता है बरन सुखे एवं बाड को भी सांध करता है तथा निचले बाद एवं जलासेयों का सेवा आपकाल भी बढ़ता है अनेक संगटन प्राचिन काल प्राचिन काली जल सरक्षें प्राल कि आपके बल्गों से जान्दा समझदार थे किसी ने अभी पढ़ रहा था कहीं आर्टीकल कोई कह रहा है कि पढ़े लेके लोगों मतलब अनपढ़ लोगों से एक तरशे पढ़े लेके लोग बेवकूप है सबसे जाना प्रयावान को नुकसान यही लोग पहुंचा रहे इन समधायों ने जल सरक्षन के ऐसे सेक्टों तरीक इविक्सित किये हैं, जिनके द्वारा धर्टी पर पढ़ने वाले पितेग भून का सरक्षन किया जा सके, यथा छोटी-छोटी गटे खुदना, जीलों का निर्मार्ज, साधरन जल समर विवस्ता की स्थाबना, मिट्टी राजिस्तान में खादिन, बड़े पात, एवण नाडी, महाराष्टी के बांधारस, एवण ताल, मद्विदीश एवं उत्तर प्यदीश में बांधिश, बिहार में आहर, पाइम, हिमाचल प्यदीश में कूल, जमू के कांधिचित में तालाब, तमिलाडो में एरिस, केरल में सुरंगम और करनाटव में कट्टा इत्यादी प्राचीन जल संग्रण हैं और तथा जल परिवान सरचा है आज भी उपयोग से में हैं उधारन के लिए चित 16.3 को देख सकते हैं जल संग्रण तकने की इस्थानिय होती है और इसका लाब भी इस्थानिय सहिमान सेमित चित को होता है इस्थानिय निवासियों को जल संग्रण का नियमतर देने से इस संसाधनों के आखुसल प्रवंधन एवं अतिदुवन कम होते हैं अता पूरता समाप्त हो सकते हैं बड़े संग्रहन इस्थाल मुकता अर्थ चंदाकार मिट्टी के गड़े अथवा निचले स्थ पारण इनके पीछे मांसूं का जल तालावों में भर जाता है केवल बड़े जलासे हों में जल पूरे वर्स रहता है परन्तु छोटे जलासे हों में यह जल छे महीने या उस्ते भी कम समय तक रहना है उसके बाद यह सूख जाते हैं इनका मुक को देश जल संग्रण नहीं है परन्तु जल पूम इस तर में सुधार करना है जल के बाद जल के रोमें सरक्षण के कई लाव निए बास पर बनकर उड़ता नहीं है परन्तु यह आस-पास में पहल जाता है बड़े चेत्र में बनसपदी को नवी प्यदान करता है मच्रों के जनन की समस्या भी नहीं हो यहां आप देखें जल संग्राइड की पारंपरी व्युस्था खादिन पदिती का आधर्स्त व्युस्थाफन जल संग्राइड खादिन अत्वा फसल वाले छेत खादिन बान्ध हो गया खारा छेत ओथर गो ठीक है यह आपके कुश्चन से इने भी आप लोग देख सकते हैं फिर लाश्ट में आप लोग देखिए कि कोईला एवं पैटॉलियम को भी आप लोग देख लिए हमने कुछ सिरोत जैसे कि वन वन जीवन तथा जल की सरक्षन एवं संपोसन से जम्मंदित अनेक समस्याओं की चर्चा की है उपर यदि हम इनके संपोसन के उपाय अपनाए तो इससे हमारी अवस्ता की पूर्टी भी होती रहेगी और अब हम एक और महत्पूर संसादन जीवास में इनन अल्थात कोईला एवं पैटॉलियम पर चर्चा करेंगे जो उर्जा के प्रमुक सरूत हैं और आप देखेंगे कि हमारे देश की आदे से अधिक उर्जा पू होती हैं आस्ते कुछ समय सालों पहले आप देखेंगे तो उर्जा के बिना आप कह सकते थे कि हाँ अपना काम चला सकते हैं लेकिन इस समय आप मुझे लगता है कि आप कोई नहीं कह सकता है मैं तो कहता हूं एक तरह से आपकी जिंदगी का एक हिस्ता बन चुके हैं कि उर् प्रवंदन अंसंसारों की अपिक्छा कुन भिन ने तरीकों से किया जाता है पैटॉलियम में कोईला लाखों बर्स पूल जीवों का जयव मात्रा के अभगटन से प्राप्त होता है अताहां चाहे हम जितनी भी सावदानी से इनका उपयोग करें फिर भी यह सुरूत भवि लगे होंगे उसे आपको सेकेंड में खतम कर देते हैं अताहां अब हमें उर्जा की बिकल्पी सुरूतों की कोच करने की आव सकता है यानि की दूसरे ओप्सन यह संसाधन अजदी वर्तमान दर्स के प्रयोग में आते रहे तो कितने समय तक उपलवद रहेंगी इस बारे म आपलों के आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारे पैटॉलियम के साधन लगबग अंगले 40 बरसों में तता कोईला अंगले 200 बरसों तक उपलन रह सकता है परन्तु जब हम कोईले यहों पैटॉलियम की खपत के बारे में विचार करते हैं तो उर्जा के अंदर सुरूतों के इन उतपादों में से नाइटोजन एवं सलफर के ओकसाईड ताथा कार्वन मोणो अकसाईड विसली गैसे हैं ताथा कार्वन डाइऑ ऑकसाईड एक ग्रीन हाउस कैसे कोईला अंगले पैटोलियम पर विचार करने का एक अन्य दृष्टिकों अड़या भी है कि यह कार्वन जलाने पर कार्वन और डायोकसाइड में परिवर्तित हो गया तो बाई मंदल में कार्वन डायोकसाइड की मात्रा अत्यजिक हो जाएगी जिससे तीब वैस्वी कुस्मन की होने की संभावन आए इस समस्तेया को अभी भी आप लोग देख रहे हैं इन संसाधनों के बिवेखून उपयोग की आओ सकता है यानि कि अपने दिमाग का उपयोग करते हुए इनका उपयोग करना चाहिए कुछ सरल विकल्पों से हमारे वोज्या की खबत में अंतर पढ़ सकता है अनुपातिक लाभानी एबं परया नूकूलन पर विचार कीजिए बस में यात्र को अधरी दें आप्मठीटों त्संशल विलोग को यानि कि असे बलौन परीओक करना जो ब्ह्ली को बचाते हुए लिफ्ट का परियोगना यां आप देखते होंगे यह सोबाट का एक आता था और देखिए अच्छी सीए फिली या लीडी तीक है और हीटर और सिगडी की जगए आप देखेंगे स्वेटर पहेंड यह कोईला इम पेटोलियम का उपयोंग हमारी मसीनी की चंता पर भी निर्वा करता है याता याद कि साध संधान इस विसे पर केंदे थे कि इनमें इनन का पूर्ण दहिन किस परगार सुनिचित की आजा सकी जिसे कि इनकी दक्षता भी बड़े और वाई पिदूसन को भी कम कर सके अब इसे भी देख लेते हैं प्राक्तिक संसाधन प्रवंदन का द्रश्या उलूखन प्राक्तिक इतको प्राद्मिक्ता देने का भरपूर बेवास करेंगे परन्तु इस भास्तिकता को देरे देरे सुएकार करने लगे कि कुछ ब्यक्तियों कि नेहे स्वायरत बहु संख्यकों की दुखों का कारण बल सकते हैं तथा हमारे परयावान का पूर्ण बिनास भी संभा है कि हमें अपनी ब्यक्ति का तो सामुई का आव सकता हो कुछ इमित करना होगा जैसे कि अवकास कर आप सभी युग को और सभी भावी पीडियों को उपलब्द हो सके तो सभी को देखे सरकार कितनी भी नियम कानून लाती रहे लेकर हम सब युगदान नहीं करेंगे तो कुछ अंपने क्या कर आएं इसमें हमारे संसाधन जैसे 1-1-1 जीवन कोईलापeli कि व्पयोग सम्पोषित रूप सांपोसित फुर्यों एक तरह से संपोसित का अरत इस तरह लेग सकते हैं कि इस तरह सा उपयोग करें कि सब को उपलबद हो और आने वाली पीडी को भी उपलबद बनी रहें काम उपियों, पुना उपियों और पुना चक्रण की नीति अपना कर हम परयावन पर पढ़ने वाले दावाओं को कम कर सकते हैं, बन संपदा का प्रबंदन सभी वक्षों के यहतों को ध्यान में रख करना चाहिए, जल संसाधनों के संगरण यह तु बांध बनाने में, सामा में जैसे की गोला, पैटॉलियम, अंत्यता समाथ हो जाएंगी, इनकी मात्रा सीमित है, इनके दहन से परयावन के दूसर भी होता है, हमें इन संसाधनों के वेवेपून उप्यूप्ती आवसकता है, और इस अध्याय से संबंदित आपके questions दिये गए हैं, इसकी PDF भी आपक आपका 10 से तक की सभी books complete हो जाती है, और बचती है आपकी 11 और 12 की books, यह मैन है आपकी, यह तो एक तरह से आप ज़िए कि बेस बनाने के लिए आप जब मकान बनाते हैं तो यह निव भरते हैं उसी तरह की इस्तितिती, कप्छा चटवी से कप्छा दस्वी तक की बहुत ही स की नहीं रही होगी, कि कर्चा चटवी से लेकर दस्वी तक की नहीं पढ़ाएं, सभी एक एक चैप्टर करके सभी books पढ़ा दी गही है, जो आपकी state PCS हो, फिर चाहे IIS हो, या MPPSC, UPPSC, बिहार PCS, सब के लिए हैं, जरूरी करवा दीगें, और 11 और 12 की हम लोग बहुत जल हो कि एक book नहीं मिल रही है, उसकी भी PDF बनवा दूए, ठीक है, बताईएगा, ठीक है, एक तो क्या है कि अखेला हो, आप समझे कोई मदद कर देता है, ठीक है, बना अखेला बैठे रही है, तो यह हालत है, लेकिन फिर भी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिस करूँगा हर सम आदान करने गिटिए,